वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि आप Unacademy Plus पे किसी भी कैटेगरी में त्यारी करना चाहते हैं तो आपको Maximum Discount के लिए PMYT Discount Code लगाना है जैसे आप PMYT Discount Code बिना Space के लगाएंगे चाहे आप UPSC की त्यारी कर रहे हैं चाहे आप Banking के Railway किसी भी कैटेगरी में आप त्यारी कर रहे हैं आपको Maximum Discount मिल जाएगा मान लेते हैं आप SSC कैटेगरी में Code लगाते हैं तो बहुत बच्चों confusion होता है कि आसर सिर्फ आपके batches मिलेंगे answer is no आपको एक single plan से सारे educators के सारे batches मिल जाते हैं उसमें 100 प्लस educators, 50 प्लस batches, सब कुछ उसके अंदर cover होता है जितने भी आपके नए batches आने वाले हैं, जितने भी पुराने batches हैं और जितने भी recorded batches है, सब कुछ इसके अंदर cover है और ऐसा नहीं है, सिर्फ Delhi Police cover होगा SSC category के सभी exams, चाहिए वो CGL हो, चाहिए उसमें Tier 1 हो, Tier 2 हो, Tier 3 हो, चाहिए वो CPO, CHSL हो, MTSO, JEO, सारे batches, सारे exams पूरे के पूरे cover होते हैं और दो साल का plan आपको पढ़ता है, 5832 का, एक साल का plan आपको पढ़ता है, 4860 का अगर आप discount code लगाते है, PMYT without space और आपको ये बाद ध्यान रखने है, इसके साथ अपने credits भी आप लगा सकते हो, जिससे कि आपको maximum discount मिल जाएगा Hello guys, कैसे हैं आप सब? चालिए, तो आज के session में हम पढ़ेंगे geometric questions, जो कि TCS ने SSC CGL 2019 PRE में पूछे हैं, ठीक है? चालिए, तो start करते हैं, first question से, first question है, ABC are three points on a circle, such that angles subtended by cod AB and AC at center O are 110 degree and 130 degree respectively, तब हमसे angle PAC के value पूछी है, ठीक है? पहले एक circle draw कर लेते हैं यह हो क्या circle, ठीक है? अब यहाँ पर हमें ABC three points लेने हैं, पहले हमने center O बना लिया, ठीक है? यह हमने ले लिया B point, यह ले लिया A point और यह ले लिया C point, ठीक है? जोईन कर देते हैं, यह होगे cod AB, यह होगे cod AC, अब क्या कहर रहा है है? यह होगे, सेंट्र पर एंगिल कितना बन रहा है यह बन रहा है 110 रगरी ठीक है और AC से कितना बन रहा है 130 रगरी ठीक है तो हम से एंगिल बी-अची वीख Ce पूछा है आप यह देखिए एंगिल बी-अची कब पता चलेगा हमें घुल angle boc पता चल जाएगा ठीक है तो boc कितना होगा angle boc यह पूरा देखिए पूरा 360 degree होगा ना तो 360 में से हम इन दोनों का sum minus कर देंगे तो हमें angle boc मिल जाएगा angle boc is equal to 360 degree minus 110 plus 130 is equal to 360 minus 240 is equal to 120 degree ठीक है तो यह हमें मिल गया 120 degree हमें देखना क्या करना है angle bac ठीक है angle bac अब बताएगे सेंटर पर तो angle बन रहा है 120 किससे arc bc से है ना और circumference पर angle क्या बनेगा arc bc से फिर यह हो जाएगा इसका half है ना तो यह हो जाएगा 120 degree का half is equal to 60 degree हमारा answer हो गया option number b 60 degree आगे सब को समझ में चलिए next question देखते हैं next question है in triangle abc mn parallel to bc सबसे पहले triangle डौ करते हैं एक ठीक है अब हमें mn डौ करना है parallel to bc ठीक है mn यह पई parallel इसके quadrilateral mbcn mbcn इसका area दे रखा है हमें 130 square centimeter ठीक है an is to nc an है 4 nc है 5 तब area पूचा है man का ठीक है अब आप देखें यहां पे यह दो parallel lines है ठीक है और इनका ratio यह है तो triangle amn का area क्या होगा यह triangle similar हो जाएंगे ना triangle man और triangle abc यह तो आ रहा है इसी तरह area of triangle abc साइड क्या है इसकी 4 प्लस 5 याने की 9 9 का square is equal to 49 ठीक है ना sorry 81 ठीक है चलिए हमें निकालना किसका है mbcn का तो area of quadrilateral mbcn क्या होगा 81-16 है ना कितना बचा यह बचा 65 लेकिन हमें दिया क्या है हमें दिया है 130 इसकी value हमें given है 130 square centimeter याने कि हमें कितने times given है into 2 65 का double है ना यह 130 जब हमने इसका double कर दिया इसका मतलब सारी values double होंगी तो area of triangle amn मन बात ही की है हमने निकालना था 16 लेकिन में क्या होगा इसका double multiply by 2 यह होगा 32 square centimeter ठीक है आगे सबको समझ में option number C is the answer चलिए next question देखते हैं in triangle ABC AB is equal to AC and AL perpendicular to BC at L ठीक है सबसे पहले triangle draw कर लेते हैं ABC AB is equal to AC given है AL is perpendicular to BC यह हो क्या perpendicular to BC at L ठीक है in triangle DEF draw कर लेते हैं यहाँ पर DE is equal to DF DM is perpendicular to EF DM right अब क्या given है given है area of triangle ABC is to area of triangle DEF is equal to 9 is to 25 ठीक है area का ratio given है तो area का ratio अगर given है तो हम side का ratio निकाल सकते हैं न ठीक है अब पूछा क्या है DM और AL में relation पूछा है DM और AL पर सब काम हो रहे है DM क्या है DM यह है DM और AL क्या है यह है यह इसकी side है और यह इसकी side है जब हमें दोलों की areas पता है तो हम दोलों की sides निकाल सकते हैं न तो अगर area of ABC और DEF ratio है 9 is to 25 इसकी हम एक side ले लेते हैं ABC की side ले ली हमने AL is to DEF की side ले ली हमने DM ठीक है इसका ratio क्या हो जाएगा इसका square root लेंगे 9 का is to 25 का square root लेंगे यह हो जाएगा 3 is to 5 है न बस हमें इन दोलों का ratio में क्या यह values यहाँ पर put कर दीजे therefore DM plus AL divided by DM minus AL is equal to DM क्या है 5 plus AL क्या है 3 divided by 5 minus 3 is equal to 8 divided by 2 यहाग यह 4 4 is the answer ठीक है आगे सबको समझ में चलिए अब देखते हैं next question ABC is an equilateral triangle ABC equilateral triangle है और AD is perpendicular to BC ठीक है AD उसमें perpendicular है जहाँ पर D लाई करता है BC पर AD perpendicular है और AD की ही length दे रखी है equilateral triangle में perpendicular जो होता है उसकी length का formula क्या होता है वह होता है root 3 by 2 A यह होता है जहाँ पर A क्या है A triangle की side है है यह हमें given है 4 root 3 centimeter solve पर लीजेगा यह हो जाएगा root 3 से root 3 cancel यह आगे हमें 8 centimeter अब क्या पूछा है parameter पूछा है यह तो बहुत easy है therefore parameter is equal to equal little triangle में 3 sides से equal होती है ना parameter क्या होता है triangle के 3 sides का sum यहने की 3 A यह हो जाएका 3 into A है 8 8 is the 24 centimeter यह हमारा answer है option number A ठीक है आगे समझगें चलिए next question देखते है in triangle ABC AB is equal to AC and angle BAC is equal to 40 degree अब आप ही देखिए angle B पूछा है हमसे ठीक है पहली बात तो AB is equal to AC given है अब त्राइंगिल हो गया ना तो यह दोनों angles equal होंगे हम यहाँ पे इसको X मान लेते हैं ठीक है अब ट्राइंगिल के तीनों angles का sum क्या होता है 180 चलिए तो करते हैं 40 degree plus X plus X is equal to 180 degree ठीक है this implies 2X is equal to 40 इदर चला जाएगा यह हुआ 140 this implies X is equal to 70 और X क्या है angle B तो बस यह ही निकालना था यह आगे 70 degree option C is the answer आगे अन्स आपको समझ में चलिए next question देखते हैं इंदा given figure AP bisects angle BAC if AB is equal to 4 AC is equal to 6 BP is equal to 3 तब हमसे CP पूछा है है यह given figure आपको ठीक है यह तिनों चीज़े दे रखी है हम है sides और यह हमसे पूछी है अब आप यहाँ पर देख रहे होंगे क्या चीज़ देख रहे हैं आपको AP क्या है angle bisector इसका मतलग यहाँ पर क्या लगेगा angle bisector theorem ठीक है angle by sector theorem ठीक है angle by sector theorem के according क्या होता है यह जो sides होती है इनका ratio इन दोनों sides के corresponding होता है यहाँ कि AB by AC is equal to BP by PC ठीक है अब value पूट कर दी जगा AB है 4 AC है 6 BP है 3 CP हमें निकालना है तो यह क्या हो गया हमारे पास CP is equal to 6 into 3 divided by 4 यह आगया 4.5 cm यह हमारा answer हो गया option number D आगया सब को समझ में चालिए next question देखते हैं इन तो given figure AP and BP are tangents to a circle with center O यह circle है जिसका center O है AP और BP tangents है यह line पढ़ते हैं हम क्या गया सकते हैं अगर O से हम यहाँ पर line डाल रहे हैं तो यहाँ पर 90 degree पर मिलेगी ना बताइए मिलेगी न 90 पर यह हो गया 90 degree और यह भी हो गया 90 degree ठीक है एंगल APP is equal to 60 degree यह एंगल 62 degree हमें दिया है पूछा क्या है एंगल A Q B यह वाला एंगल पूछा है सबसे पहले आप देखिए यह A और B P एक quadrilateral बन क्या है ना quadrilateral में सारे angles का सम चारों angles का सम क्या होता है 360 degree है ना या फिर आप यह कह लीजे आपने ऐसे पढ़ा होगा कि यह दोनों तो 90 90 हो गए तो बचा यह और यह तो इन दोनों के सम क्या होगा 90 degree दोनों में वही बात है अजिक वही लगाया उसमें ठीक है ना तो आप angle A और B क्या लेख सकते हैं angle A और B is equal to 90 degree minus 62 degree कितना आ गया यह sorry यह हो गया 360 में से इनका सम माइनस करेंगे ना sorry sorry यह हो गया 90 degree यह plus 90 degree यह plus 62 degree यह plus angle A और B is equal to 360 degree 90 degree में से नहीं है 180 में से माइनस करना था मैंने हापे गलती से 90 degree लिख दिया था चालिए तो यह हो गया angle A और B is equal to कितना हो गया यह यह हो गया 118 degree आ गया समझ में यह हो गया 118 degree पूचा क्या है हमसे पूचा है यह वाला angle अब यहां पर क्या होगा यह arc AB से center पर बन रहा है 118 degree है ना तो arc AB से circumference पर क्या बनेगा उसका half angle है ना तो angle A Q B is equal to half of 118 degree यह हो गया 59 degree option D is the answer आ गया सब को समझ में ठीक है ना चली next question देखते हैं in triangle ABC angle B is equal to 68 angle C is equal to 32 चली पर ट्रेंगल बना लेते हैं B is equal to 68 C is equal to 32 sites AB and AC are produced to point D and E respectively AB को हमने produce करा है D तक और AC को हमने produce करा है E तक राइट bisectors of angle DBC angle DBC इसका bisector क्या होगा यह यह होगा angle BCE BCE यह होगा कहा मिलता है meet at F यह इस पे मिलता है ठीक है तो मैं इसको अलग कलर से डिनोट कर देती हूं यह bisector है यह दोनों angles equal होंगे यह bisector है यह दोनों angles equal होंगे ठीक है अब हमसे क्या पूचा है हमसे पूचा है angle BFC यह आपने पढ़ा होगा theorem में exterior angle bisector theorem में कि angle BFC क्या होगा angle A का half plus sorry minus 90 degree है ना 90 degree में से minus करके सबसे पहले हमें उसके लिए क्या चाहिए angle A angle A क्या होगा triangle तीनो angles का सम 180 degree होता है ना तो angle A क्या आया मारे पास 180 degree minus 68 plus 32 क्या मिला 180 degree minus 100 degree क्या आया 80 degree अंगिल A क्या आ गया 80 degree therefore angle BFC क्या होगा BFC is equal to 90 degree minus angle A divided by 2 यह exterior angle इसको बैसक करके यह angle पूछा है इसलिए यहां पर angle A कितना है 80 degree divided by 2 यहोगे 90 degree minus 40 degree यह हो गया 50 degree यह हमारा answer हो गया आगे सबको समझ में चलिए next question देखते हैं ABCD is a cyclic quadrilateral in which यह सारी sides given है चलिए पहले हम cyclic quadrilateral बना देते हैं ठीक है इसमें यह हो गया 40 degree ठीक है A B कितना given है 16.5 BC is X CD is 11 AD is यहां लग देती हूं है 19.8 है ना अब BD is bisected by AC join कर देते हैं इनको AC BD को bisect कर रहा है bisect करने का मतलब यह equal है कहां bisect करते है at O तो यह point O है इसका मतलब OD is equal to OB है यह बहुत ही famous cyclic quadrilateral की property होती है कि जब भी यह situation होती है यह bisect करता है इसको तब क्या होता है AB into BC is equal to AD into BC देखिए आप यह bisect करी है ना तो यह trick कह लिजए आप कि इसके सामने जो साइट्स होती है यह हो गई AB और इसके सामने हो गई यह BC इन दोनों के product is equal to होता है इन दोनों के सामने जो साइट्स होती है यह हो गई AD AB और BC है ना इससे CGL 2018 में भी question आयते है इसको आप ध्यान से याज रखिएगा ठीक है माक कर लिजगा इसको ध्यान रखिएगा अब हम value put कर देते हैं AB क्या है 16.5 BC क्या है X AD है 19.8 CD है 11 ठीक है X की value निकाल ली है X is equal to 19.8 into 11 divided by 16.5 यह point से point cancel हो जाएगा यह 11 से हो जाएगा 11 बंस ए 11 फाइव जा ठीक है और फिर यह 3 से कर देते हैं 35 जा 36 जा 18 36 जा 18 यहां गया 66 by 5 यह हो गया 13.2 आ क्या समझ में C is the answer चाली next question देखते हैं in triangle PQR angle Q is equal to 85 PQR draw कर लेते हैं पहले Q दे रखा है 85 R दे रखा है 65 ठीक है S and T are points on PQ S PQ पर है T on PR T PR पर है इन्हें join कर देते हैं such that STR angle STR यह angle given है 95 ठीक है QR ratio ST QR यह हो गया 9 ST क्या है ST है यह हो गया 5 यह given है PQ के value दे रखी है हमें 21.6 cm तब हमसे PT के value पूछी है बहुत easy है यह आई है आप यहाँ पर देख रहे हैं कि यह यहाँ पर similarity होगी कैसे होगी यह देखिए यह straight line पर angle है 180 में से minus करेंगे तो यह कितना मिलेगा बताईए जल्दी यह मिलेगा 85 degree है ना और यहाँ पर यह पूरा triangle है तो 180 में से इन दोनों का sum minus करेंगे तो क्या मिलेगा यह मिलेगा 30 degree बचाई यह angle यह angle कितना मिलेगा 180 में से minus करेंगे 30 plus 85 यह हो जाएगा 65 degree ठीक है यह angle आगा है हमारे पास अब आप देखिए triangle PST को देखिए क्या-क्या angles है 30 65 85 ठीक है और triangle PQR को देखिए क्या angles है 30 65 85 सेम है ना angles इसका मतलब यह दोनों ही triangles similar हैं है ना जब यह दोनों triangles similar हैं तो इनकी corresponding sides भी equal होंगी है ना तो देखते हैं हम यहां पर हमें given है QR is to ST QR is to ST है 9 is to 5 तो QR और PQ या कोई भी side लें लें बड़े triangle की तो उसका ratio तो 9 में ही आएगा ना है ना इसका मतलब हमें क्या value given है 9 की value given है 21.6 cm यह बहुत ही short method है करने का otherwise मैं आपको पूरा करके भी दिखा सकती हूँ कि पूरा हम triangle similar करेंगे फिर divided by करके similarity apply करेंगे फिर वो होगा लेकिन I hope कि आप यह सब कर पाएं क्योंकि एक्जाम में हमें time बचाना होता है तो directly ऐसी करना चाहिए तो 9 की value 21.6 cm गिवन ह और हमसे क्या पूछा है PT PT क्या है छोटे वाले triangle का side है ना और छोटे वाले triangle की side ST इसका ratio क्या है 5 इसका मतलब हमसे 5 की value पूछी है है ना बस अब क्या है अब तो होई गया यह होगा 21.6 divided by 9 into 5 है ना इसको अप्सोल परेंगे तो क्या आएगा 12 cm यह होगा answer option number C आगे सब को स हमारा question है two circles of radius 7 cm and 5 cm intersect each other at points A and B and the distance between the centers is 10 cm अब दो circles है जो A और B पर intersect कर रहे हैं तो पहले हम diagram बना लेते हैं राइट यह होगा इनकी centers और हमें दे रखा है कि A और B पर intersect करते हैं इनकी radius given है यह होगा इनकी radius यह होगा इनकी radius यह होगी 7 और ऐसी ही यहाँ पर यह होगी 5 ठीक है अब हम इसको join कर देते हैं और यह हमें कितना दे रखा है यह हमें दे रखा है 10 cm इसको हम C और इसको हम D assume कर लेते हैं अब हमसे क्या पूछा है length of common chord A B A B हो गई यह हमसे इसकी length पूछी है ठीक है अब आप देखिए यहाँ पर आपको देख रहा होगा कि यह जो है यह 90 degree पर intersect करेगा है और जब भी 90 degree पर intersect कर रहा है इसका मदलब यहाँ पर पाइथागरा theorem apply कर सकते हैं ठीक है हमें निकालना है A B तो हम यहाँ पर इसको X assume कर लेते हैं यह भी फिर X होगा ठीक है और इसको हम इसको हम पॉइंट माल लेते हैं E ED को हम Y assume कर लेते हैं और यह पूरी CD हमें given है 10 तो हमारे पास CE क्या हो गया यह हो गया 10-Y ठीक है चलिए अब सबसे पहले पायतेगरास theorem लगाते हैं ट्राइंगल AED में यह हो जाएगा 5 का स्क्वाइर is equal to X का स्क्वाइर plus Y का स्क्वाइर चीक है तो हम मैं डालेक्ट लिख रही हूं यहाँ पर यह हो जाएगा 25 is equal to X स्क्वाइर plus Y स्क्वाइर हो गया अब हम लगाते हैं ट्राइंगल ACE में पैथागरस theorem यह हो जाएगा 7 का स्क्वाइर that is 49 is equal to X स्क्वाइर plus 10-Y का whole स्क्वाइर ठीक है अब आप देखिए हमारे पास यह वाली equation थी यहां से हम X के value निकल सकते हैं X स्क्वाइर की X स्क्वाइर की value अगर हम यहां से निकालेंगे तो यह होगी 25- Y² और वो हम यहाँ फूट कर देंगे तो यह होग्या 49 is equal to 25-Y स्क्वाइर इसको हम खोलेंगे तो यह हो जाएगा 100 प्लस y स्क्वाइर minus 20y यहां पर y square से y square cancer हो गया यहां आगया हमारे पास 20y is equal to 76 this implies y की value क्या आगई y की value आगई 19 by 5 ठीक है आगई y की value हमारे पास अब हम क्या करेंगे इस प्राइंगल में वापस स y की value पुट करके x value निकालेंगे यह कहें कि इस वाली equation में equation 1 बोल देते हैं हम इसको इसमें हम y की value पुट करेंगे तो क्या हो जाएगा 25 is equal to x square plus 19 by 5 का whole square ठीक है this implies x square is equal to 25 minus 19 का square क्या होता है 361 divided by 5 का square 25 यहां पर हम LCM लेंगे यह हो जाएगा 625 minus 361 by 25 और यह आएगा 264 divided by 25 ठीक है हमें निकालना क्या था? हमें निकालना था x x is equal to इसका अंडर रूट हो जाएगा 264 को हम लिख सकते है 2 अंडर रूट 66 और इसका अंडर रूट करेंगे तो यह हो जाएगा 5 निकालना क्या है? हमें लिख निकालना है पूरी कौड की तो इसकी कौड की लिख क्या हो जाएगी? ab is equal to 2x is equal to इससे 2 की मल्टिलाइग करेंगे यह हो जाएगा 4 अंडर रूट 66 by 5 यह हमारा आंसर हो गया option number b ठीक है? आगया सबको समझ में the sides are ab is equal to this ac is equal to 8 bc is equal to 9 हम triangle बना लेते हैं जब से पहले यह हो गया abc triangle ab is equal to 7 ac is equal to 8 bc is equal to 9 ठीक है? अब हम से पूछा वया है smallest से largest angles कौन-कौन से होंगे तो आपको यह पता होगा smallest side के corresponding opposite angle होगा वह होता है smallest similarly largest side के opposite जो angle होता है वह होता है largest यहां पे हमें smallest सबसे पहले देखना है smallest side कौन सी होगा इन में? 7 यानिकि a b to a b के opposite कौन सा angle है? angle c to सबसे पहले angle c आएगा right 7 से बड़ी कौन सी side है? 8 यानिकि a c AC के opposite कौन सा angle है angle B इसका मतलब यहाँ पे B आएगा अब सबसे largest कौन सी side है वो है 9 यानि की BC BC के opposite कौन सा angle है यह है A यानि की A आएगा तो हमारे पास कौन सा option मिला हमें option number C आगया समझ में यह तो बहुत easy था चलिए next question देखते हैं इन triangle ABC D, E, F are midpoints of sides A, B, B, C and C, A respectively triangle draw करते हैं यह हो गया triangle ABC इसमें AB का midpoint है D BC का है E और AC का है F राइट अब हम इनको join कर देते हैं ठीक है हमें value given है AB is equal to 12 BC is equal to 20 CA is equal to 15 ठीक है हमसे पूझा क्या है DE plus DF plus EF divided by 2 यहनकी यह जो triangle है DEF इसका parameter क्या होगा इन तीरो साइट का sum वह ही है divided by 2 इसका मतलब हमसे क्या पूझा है हमसे पूझा है semi parameter of triangle D, E and F आगया समझ में ठीक है अब आप देखिए यहाँ पर हमें क्या given है कि यह सब mid points है mid points है कुझ याद आया जब भी mid points होते है तो यह यहाँ पर triangle similar हो जाएंगे mid point थियोरम याद कीजिए तो यह D, E, F की length B, C की half हो जाएगी B, C अगर 20 है तो D, E, F हो जाएगा 10 similarly अगर A, B 12 है तो E, F हो जाएगा 6 और A, C 15 है तो D, E क्या हो जाएगा बोलिए 7.5 है ना तो बस हमें तीनों की length निकल गई हम तीनों को plus करेंगे divide by 2 कर देंगे और हमारा answer आ जाएगा लेकिन हमें इतना सब कुछ करने की ज़रूत नहीं है क्यों? क्यों ज़रूत नहीं है? अरे भाई, सीधी सी बात है यहाँ पे midpoint theorem लगेगी है ना? तो अगर हम बड़े वाले ट्राइंगल का semi-pirameter निकाल लेते हैं तो छोटे वाले ट्राइंगल का semi-pirameter क्या हो जाएगा? उसका हाफ हो जाएगा सीधी सी बात है ना है? चलिए, semi-parameter of triangle ABC क्या होगा यह? 12 प्लस 15 प्लस 20 divided by 2 ठीक है? यह हो गया 47 divided by 2 इसका मतलब 23.5 ठीक है? हमें बड़े वाले ट्राइंगल का semi-pirameter मिल गया ठीक है? और यह सारी साइट्स इसकी हाफ हाफ हैं इसका मतलब ट्राइंगल DEF का semi-pirameter क्या होगा? यहनकी DE प्लस EF प्लस DF divided by 2 क्या होगा यह? 23.5 divided by 2 तो यह हो गया 11.75 यही हमारा answer है that is option number B ठीक है? आगया सबको समझ में चलिए next question देखते हैं diameter AB of a circle with center O is produced to point P such that PO is equal to 16.8 सबसे पहले हम figure बना लेते हैं यह हो गया यह हो गया circle हमारा यह हो गया center O इसका diameter A भी बोल गया है तो हमने यह बना ले diameter point A, point B इसको point P तक extend करना है यह point P हो गया such that PO is equal to 16.8 यह हो जाएगा 16.8 ठीक है? PQR is a secant P secant क्या होती है? जो ऐसे करके आती है? ठीक है? तो यह हो गई PQR secant which intersects the circle at Q and R यह हो गया Q, यह हो गया R ठीक है? such that PQ is equal to 12 PQ हो गई 12 PR is equal to 19.2 यह हो गई PR 19.2 अब हमसे क्या पूछा है? AB इसका मतलब diameter पूछा है अब आप यहाँ पे देख रहे है इसका मतलब AO और OB radius हो गया इसके? हो गया ना हो गया? अब आपने इसमें एक formula पढ़ा होगा जो की होता है AP into BP is equal to RP into QP हम values पूट कर देते हैं AP हो गया हमारे पास 16.8 यह है और R यह है तो यह हो गया plus R multiplied by BP क्या हो गया? यह पूरा 16.8 है और यह R है तो 16.8 minus R is equal to RP क्या हो गया? multiplied by 12 ठीक है? अब आप देख रहे है यह बन गया A plus B A minus B का formula यह हो गया 16.8 square minus R square is equal to 19.2 multiplied by 12 इसका मतलब R square कैसे निकलेगा? 16.8 square minus 19.2 multiplied by 12 ठीक है? अब आप देखे है यह calculation थोड़ी सी difficult हो जाएगी है ना? और अप एक बर options पर अगर हम देखते है digital sum हम यहाँ पर apply कर सकते हैं क्यों? यहाँ पर देखे digital sum क्या आ रहा है? 7 8 5 9 ठीक है? यह आ रहा है सबका digital sum अलग है इसका मतलब हम यहाँ पर भी digital sum apply कर सकते हैं चली देखते हैं क्या होगा? यह हो जाएगा 6 का यह लिखते हैं 6 का square क्योंकि 1 प्रस 8 9 कैंसल हो जाएगा 6 का square बचेगा minus 9 कैंसल हो गया 3 into 3 ठीक है? यह हो गया 9 6 का square होता है 36 3 plus 6 is equal to 9 9 R is equal to 0 हमें निकालना क्या है? हमें निकालना है AB AB क्या है? 2R और 2 की हम 0 से multiply करेंगे तो आएगा 0 अब आप कहेंगे यहाँ पर तो digital sum 0 आ रहा है option में A नहीं रहा है लेकिन आप ध्यान दखिए digital sum में 9 यह 0 एक ही बात होती है हम 9 को ही 0 लिक सकते हैं ठीक है? तो यह option इससे मैच हो गया option D हमारा answer हो गया इस तरीके से हम जल्दी कर सकते हैं अगर आपके माइंड में यह चीज नहीं आती है तो आप इसको solve करिएगा मैं इसको solve करके भी दिखा देती हूं यहां लिख देती हूं यह हो जाएगा R square is equal to यहां पर देखी 12 आ रहा है और यह भी 12 से कट जाएगा इसका मतलब हम यहां से 12 square common निकाल सकते हैं इससे भी कट जाएगा यह तो 12 square हमने common निकाल लिया तो किया आएगा हमारे पास? यह आएगा 1.4 का whole square minus 1.6 ठीक है? यह हो गया 12 square into 1.4 का whole square क्या होता है? 1.96 1.96 minus 1.6 क्या हो गया? 0.36 और 0.36 को हम लिख सकते हैं 0.6 का whole square ठीक है? इस implies R क्या हो गया? 12 into 0.6 यह आगया 7.2 ठीक है? R की value आगई 7.2 cm हमें निकाल लिया है AB की value, AB है 2R तो 2 से हम 7.2 की multiply करेंगी यह हो जाएगा 14.4 cm जो की है option D. इस method से भी easy आपको जो method सही लगे उस से कर लिजएगा आगया सबको समझ में? चलिए next question देखते है Sites A, B and D, C of a cyclic quadrilateral ABCD are produced to meet at E चलिए हम draw करते है फिगर यह हो गया हमारा circle ठीक है? हम यहापे cyclic quadrilateral बना रहा है ना हम इस तरीक से draw करते है हमें साइट्स को extend भी करना है यह हो गई A, B, C and D यह हो गया cyclic quadrilateral ठीक है? यहापे A, B और C, D को extend करना है हमें point E तक यह हो गया point E and A, D और B, C कहाँ पे मिलते हैं? यह मिलते हैं F पर ठीक है? angle ADC यह हमें given है 75 BEC यह हमें given है 52 ठीक है अब पूछा किया है find the difference between angle BAD that means यह वाला angle ठीक है and AFB यह वाला angle ठीक है? चलिए हम इसे कटते हैं पहली बात तो आप यह देखिए यह angle 75 है इससे आपको कुछ दिख रहा है यह आप देखेंगे यह 75 है तो यह वाला angle भी 75 होगा न होगा न होगा alternate angle ठीक है? यह हमारे पास 75 आ गया ठीक है? अब angle BCD यह angle 75 है यह angle 52 है तो यह वाला angle कितना बचा 180 में से इन दों का सम करके माइनस कर देंगे न ठीक है तो यह कितना आ गया 53 राइट 53 आ गया न और आप यह देख रहे है DCE एक spread line है इसका मतलब यह वाला angle हम निकाल सकते हैं easily 180 में से 53 माइनस करेंगे क्या आएगा? 127 राइट? आगया 127 अब angle CDF यह देखिए यह भी spread line है ADF तो यह भी 180 में से माइनस करेंगे हम तो क्या आएगा? 105 ठीक है अब देखिए angle DCF DCF कैसे निकलेगा? यह आप देखेंगे तो opposite angles का sum extreme angle के equal होता है न होता है है ना? तो 127 is equal to 105 plus angle DFC इन दोनों का sum equal होगा 127 के तो 127 में से 105 माइनस करेंगे क्या मिलेगा? 22 degree हमें एक एंगल मिल गया पस हमें यह वाला एंगल और चाहिए ठीक है? अब जैसे हमने 75 यहां पर 75 कर दिया था क्योंकि यह alternate angle था सिमिनरली जब यहां पर 53 है तो हम इसे भी 53 लिख सकते है क्योंकि यह भी alternate angle है बताइए आ रहा है ना समझ में अब बस हमें यह दो values निकाल ली थी यह दोनों values आ गई अब देखते हैं difference एंगिल BAD difference एंगिल AFB क्या होगा? BAD क्या है? 53 माइनस AFB क्या है? 22 यह हो गया 31 ठीक है यह हमारा answer है option number A आ गया सब को समझ में चली next question देखते है इन triangle ABC angle B is equal to 90 if points D and E are on side BC such that चली हम triangle draw कर लेते हैं सबसे पहले right angle triangle draw करना है मैं आपे ABC ठीक है डो के राइट अंगिल प्राइंगे अब D और E BC पहर है such that BD is equal to DE is equal to EC यानकि यह हो गया D यह हो गया E यह तीन होई sides equal है हम assume कर लेते हैं यह है 1 ठीक है यह भी हो जाहेगा 1 और यह भी हो जाहेगा 1 है ना सबसे easy method है यह question को solve करने का बाकी आप वैसे पाइथवरस से और हम से सब कर सकते हैं but मैं यहाँ पर value putting method यूज कर रही हूँ इससे जल्दी हो जाता है ठीक है अब आप जॉइन कर लीजे A और D को A and E को ठीक है यह देखिये triangle ABD को पहली बात तो BC क्या हो गई BC हो गई हमारे पास 3 जैसे ही आपने 3 देखा और यह देखा कि यह right angle triangle है आपके दिवाब में क्या आना चाहिए 3,4,5 तो pythagorean triplet होता है तो बस AB हो गई 4 और AC हो गई 5 अब देखिये triangle ABD इसमें देखिये AD का whole square is equal to AB का square plus BD का square होगा ना होगा तो AD square क्या आजाएगा हमारे पास 4 का square यानिकी 16 16 plus 1 का square यानिकी 1 16 plus 1 is equal to 17 यह होगे under root 17 ठीक है similarly AE का square is equal to AB का square plus BE का square यानिकी 4 का square 16 plus 2 का square 4 यह आगे हमारे पास under root 20 बस इतना ही main काम था अब क्या करना है जितनी भी values हमने यहां पे निकार ली है वो सब हमें यहां पुट कर देनी है 1 by 1 option चेक करेंगा यह होगे 5 AE क्या है? AE है under root 20 AE का square हो जाएगा 20 यह होगे 2 AC square हो जाएगा 25 प्लस 3 into 80 square हो जाएगा 17 यह हो गया 100 यह हो गया 50 प्लस 51 यह आगे 101 क्या यह दोनों match कर रहे है नहीं न तो यह हमारा answer नहीं हो सकता ठीक है? अब हम second option पे आते हैं यह है 8 AE square 8 into AE है under root 20 यह हो जाएगा 20 5 AC square है 25 25 प्लस 3 into 80 square है 17 यह हो गया 160 यह हो गया 75 प्लस 51 इसको add करेंगे 120 इसका मतलब यह match नहीं कर रहा है ठीक है? अब option C रहते हैं यह हो गया 8 AE का whole square हो गया 20 3 into AC का whole square हो गया 25 25 5 into AD का whole square हो गया 17 यह हो गया 160 यह हो गया 75 प्लस 85 क्या हुआ यह 160 यहां भी 160 यहां भी 160 यह मैच हो गया इसका मतलब यह ही हमारा answer है option number C is the answer option number D भी एक बार चेक कर लेते हैं वैसे तो जरूरत है नहीं फिर भी एक बार देख लेते हैं 5 into A square है 20 2 into AC square है 25 plus 2 into AD square है 17 यह 100 यह 50 34 यह भी मैच नहीं कर रहा है ठीक है समझ में आगया सबको next question देखते है in triangle ABC M is midpoint of BC D is a point on BC such that AD is perpendicular to BC triangle draw करते है A is equal to 90 BC right M is midpoint of BC यह हो गया M D is a point on BC such that AD is perpendicular to BC हम यह पर perpendicular draw कर लेते हैं यह हो गया AD perpendicular on BC AM को भी join कर लेते हैं ठीक है अब हमें क्या दिया है AB is equal to 7 cm AC is equal to 24 cm AC is equal to 24 cm पूछा क्या है AD is to AM ठीक है सबसे पहली बात यह है 7, यह है 24 और यह है right angle triangle triangle तो क्या मिलेगा BC क्या मिलेगा 25 क्योंकि 7, 24, 25 एक पाइथोगोरियन triplet होता है ठीक है ना चालिए अब आप यह देख रहे होंगे M क्या है M एक midpoint है BC का यानि की BM is equal to MC और जब भी ऐसा होता है तो हम क्या करता है यह हम यहाँ पर circle ड्रॉव कर सकते है इसे assume करके BA और C circle पर points होंगे ठीक है BC इसका diameter हो गया तो AM भी इसी के equal होगा radius के equal BM is equal to MC is equal to AM ठीक है यह बात पता है ना सबको अब देखिए BC पूरी 25 है BM क्या हो गई 25 by 2 ठीक है MC क्या हो गई 25 by 2 ठीक है AM क्या हो गया AM भी 25 by 2 हो गया ना हो गया हमें AM तो पता चल गया अब हमें main निकालना है AD जब भी एक right angle triangle के अंदर दूसरा right angle बन रहा होता है जैसे कि यहाँ पर बना है तो वो कैसे निकलती है AD क्या होगा AD is equal to 24 into 7 divided by 25 इन दोर साइट्स का product divided by hypertonus है ना यही होता है यह सब पढ़ा होगा ना आपने AD हमारे पास यह आगया और AM हमारे पास क्या आया था AM आया था 25 by 2 ठीक है बस अब राश्यू निकाल लीचे therefore AD is 2 AM is equal to 24 into 7 divided by 25 यह हो जागे 25 उपर पहुच जागे 2 ठीक है तो यह क्या मेला हमारे पास 336 is to 625 यह ही मारा आंसर होगे option number D आ रहा है सब को समझ में next question देखते है a quadrilateral ABCD circumscribed सा circle सबसे पहले circle बना लेते है ठीक है अब यहाँ पर हम quadrilateral ड्रौ करते हैं क्योंकि इसको circumscribed कर रहा है यह हो गया quadrilateral ABCD ठीक है AB गिवन है 8 cm BC गिवन है 7 cm CD गिवन है 6 cm तब हमसे AD पूछा है ठीक है यह आपको पता होगा जब भी ऐसा होता है तो क्या होता है opposite sides का sum equal होता है तो AB plus CD is equal to BC plus AD ठीक है अब values put कर दीजे AB क्या है 8 CD है 6 BC है 7 AD हमें निकाल ला है AD क्या होगे हमारे पास AD is equal to 14-7 यह हमारा answer होगे option number B आगया सपर समझ में next question है in given figure if DE parallel to BC AD is equal to 2.5 cm BD is equal to 3.5 cm EC is equal to 4.2 cm तब हमसे AC की value पूछी है ठीक है अब आप देखिए यह दोनों lines parallel है इसका मतलब triangle ADE is similar to triangle AB and C ठीक है जब यह similar proof हो गए तो हम क्या कह सकते हैं हम कह सकते हैं इसके corresponding sides है इकल होगी है अब आप देखिए हमें निकालना क्या है हमें निकालना है AC तो हमने लिखा AC इसके corresponding side कांसी हो गई यह पूरी side 2.5 प्लस 3.5 क्या हो गया 6 हमें यह AE पता नहीं है इसके corresponding 2.5 भी नहीं लेंगे हमें पता है EC EC क्या हो गया है 4.2 ठीक है इसके corresponding यह है 3.5 इसको solve पर यह इस 7 से cancel होजाएगा 7.6 जब 42 7.5 जब 35 इस इंप्लाइज AC is equal to 36 by 5 यहनकि AC is equal to 7.2 cm यह हमारा answer हो गया option number 1 ठीक है आगे समझ सबको चालिए next question देखते है if MP is equal to 15 cm MP given है 15 cm NQ is 8 cm PA is 17 cm BQ is 10 cm तब हमसे क्या पूचा है AB सबसे पहले तो यह radius है AM हमारी और PM क्या है Tangent और radius हमेशा tangent के perpendicular होती है इसका मतलब की angle क्या है? 90 degree 90 degree है इसका मतलब यह right angle triangle है और right angle triangle है तो फिर triplet तो बने गई तो आपको यादा रहा होगा 8, 15 and 17 triplet होता है 15 and 17 हो गया यह होगा 8 AM is equal to 8 AM क्या है? radius है और AC क्या है? AC भी radius है जब AM 8 है तो हमारा AC भी 8 होगा ठीक है? यहाँ देखिए यह radius है BN और NQ क्या है? Tangent इसका मतलब BN is perpendicular to NQ यह भी right angle triangle है इसमें देखिए 3, 4, 5 हमारे triplet होता है तो वही है 5 के corresponding 10 है और 4 के corresponding 2 है तो यहाँ पर आजाएगा 6 BN क्या है? radius तो BC क्या है? BC भी radius है इसका मतलब यह भी हमारी 6 होगी हमसे पूछा क्या है? AB AB is equal to AC plus CB है ना? इसका मतलब 8 plus 6 8 plus 6 क्या होगा? 14 बस कितना easy था? 14 हमारा answer हो गया चलिए Next question देखते है PAQ is a tangent to a circle with center O at point A on it Figure draw कर लेते हैं PAQ एक tangent given है PAQ AB is a chord such that यह center O है AB एक chord है तो AB अब आप देखे AB हम यहां पर भी कर सकते हैं और AB हम यहां पर भी कर सकते हैं लेकिन क्या given है? BAQ angle x degree है यानकि अगर यहां पर हम बानते हैं BAQ यह angle यह angle x degree और जो कि 90 से कम है तो अगर हम B यहां पर लेते हैं तो यह 90 degree से जादा हो जाएगा इसता मतलब B हमें यहां पर लेना है ठीक है? यह हो गया B A CB is equal to Y degree ठीक है? एंगिल ABO ABO यानकि यह वाला एंगिल is equal to 32 degree यह हमें 32 given है तब हमसे पूछा है X plus Y की value अब आप देखिए alternate angle से alternate segment angle से जो यह X है यह Y की equal होगा ना होगा है ना? तो X is equal to Y हो गया अगर हम मैं इसको join कर दूँ AO AO क्या है? radius है O भी क्या है? यह भी radius है यह दोनों side सीक्वर हो गई जब यह दोनों side सीक्वर है तो angle A sorry O AB यह भी 32 ही होगा ना? इसकी equal होगा ठीक है? जब यह दोनो 32 32 है तो हमारे पास यह angle क्या बचा? 180 minus 32 plus 32 यानि कि 64 यह बचा 116 ठीक है? जब यह angle AOB 116 है तो angle AC भी क्या होगा? center पर angle हमेशा double होता है circumference पे angle के तो angle ACB यानि कि Y is equal to क्या होगया? 116 divided by 2 यानि कि 58 degree ठीक है? बस Y हमें निकालना था तो X plus Y क्या होगया? यहाँ पर Y is equal to X है यह होगया 2Y यह होगया 2 into 58 degree यह होगया 116 degree option D is the answer आगया सबको समझ में? यह होगया आप SAC, CGL, CHSL के साथ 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 बाकि सभी SAC exams के Pre, Mains और Descriptive के तैयारी एक single plan लेके कर सकते है Academy Plus का जिसके नदर आपको प्रतियोगिता मंत्रा के साथ सभी educators के सभी courses मिल जाएंगे बस आपको अपना plan चूस करके पूरे एक साल का आपको plan चूस करना है और discount code आपको लगाना है प्रतियोगिता मंत्रा अब जैसे बिना space के discount code लगाएंगे आपको discount मिल जाएगा जिसके नदर mock test route session सब कुछ included है बस आपको अपना plan यहां से चूस करके आपको referral code की जगा लिखना प्रतियोगिता मंत्रा बिना space के जैसे ही आप इस discount code को लगाएंगे आपको maximum discount मिलेगा आपको इस rate में plan पढ़ जाएंगे अगर आप किसी और category में भी त्यारी करें जाए UPSC है, Banking या Railway हर एक category में same discount code लगाके आपको maximum discount मिलता है बस आपको बिना space के लिखना प्रतियोगिता मंत्रा I hope आपको वीडियो पसंदा है होगा All the very best for the exam, thank you so much Hello guys, कैसे हैं आप सब? चलिए तो आज का session स्टार्ट करते हैं आज हम पढ़ेंगे SSC CGL 2019 Pre में पूछे गए mensuration के सभी questions, ठीक है? चलिए स्टार्ट करते हैं first question से question है, if the radius of two cylinders are in the ratio 3 is to 4 and their heights are in the ratio 4 is to 9 then the ratio of their volumes is आपको radius और heights का ratio given है और volumes का ratio पूछा है Volume का formula क्या होता है, cylinder का? बताए जल्दी Volume का formula होता है πr square h ठीक है? यहाँ पर हमारे पास दो cylinders है और दोनों का ratio हमें देखना है तो हम एक को V1 मान लेते हैं और दूसरे को V2 मान लेते हैं ठीक है? तो यह हो गया V1 divided by V2 यह हो गया Pi तो constant होता है, यह हो गया R1 का square h1 divided by Pi R2 का square h2 ठीक है? 5 से Pi कैंसल हो जाएगा R1 यहाँ पर क्या given है? 3 ठीक है? यह हो जाएगा 3 का square into h1 क्या given है? 4 divided by Pi तो हमारा cancel हो गया R2 क्या given है? 4 4 का square multiply by F2 है 9 ठीक है? राइट? इस वाले 4 से यह वाला 4 cancel हो गया 3 का square 9 यह cancel हो गया 9 से क्या बचा हमारे पास? हमारे पास बचा 1 upon 4 यहाँ कि 1 is to 4 हमारा answer हो गया option number D ठीक है? चली, second question देखते है the curved surface area of a hemisphere with radius 7 cm is यहाँ पर hemisphere क्या curved surface area पूछगा है हमसे क्या होता है curved surface area? बताएए जल्दी से curved surface area is equal to 2 pi r square ठीक है? यहाँ पर यह होगे 2 multiply by pi की value होते है 22 by 7 r है 7 solve परियेगा यह 7 से 7 cancel हो गया 22 into 244 into 7 यह हो गया 308 right? answer option number D ठीक है? चली, third question देखते है question है the circumference of the base of a conical tent is 66 meter हमारे पास एक conical tent है जिसकी circumference हमें given है कोन की circumference के shape में होती है? वो होती है circle के shape में इसका मतलब क्या given है? 2 pi r की value हमें given है तो यह हो गया 2 pi r is equal to 66 right? चली है यह हो गया 2 pi हो के 22 by 7 into r is equal to 66 यहां से r की value क्या निकली? r की value निकली 21 by 2 ठीक है? और क्या given है? if its height is 36 meter, height क्या given है? height given है 36 meter ठीक है? अब क्या पूचा है? what is the area of the canvas used in making tent? यहनकी canvas का कितना area हमें चाहिए वो tent बनाने के लिए इसका मतलब क्या पूचा है? हमसे पूचा है curved surface area of the conical tent curved surface area का formula क्या होता है? formula होता है pi r l और जो l होता है वो l कैसे निकलेगा? l होता है r square plus h square का under root ठीक है? यह देखिए आप यह हो गई r यह होता है 90 degree यह हो गया h तो यह होता है l ठीक है? चलिए तो पहले l निकाल लेते हैं अब आपको पता है यह tritangle triangle है तो hlr यह एक pythagorean triplet होगा ना? है ना? चलिए तो यहाँ पर लिखते हैं पहले हम pythagorean triplet सही निकाल लेंगे ठीक है? यह होगे 21 by 2,36 अब यहाँ पर हम इससे 2 से multiply कर देते हैं तो इसे हम लिख सकते हैं 21,72 इसे हम किस से काट सकते हैं? इसे हम 3 से काट देते हैं यह हो गया 7 32 जा 6, 34 जा 12 अब आप देख रहे हैं 7 और 24 हमारे पास value आ गई h और r की ठीक है? और 7,24 से आपको क्या यादा आ रहा है? 7,24 and 25 एक triplet होता है इसका मदलब L क्या हो गया? 25 ठीक है? L क्या हो गया? 25 लेकिन वेट L 25 नहीं होगा, यहाँ पर हमने क्या कर रहा था? पहले तो हमने 2 से divide कर रहा था sorry 2 से multiply कर रहा था फिर हमने 3 से divide कर रहा था तो वही हमने यहाँ पर करना पड़ेगा यहाँ पर हमने पहले 2 से multiply किया तो यहाँ पर 2 से हमें divide करना पड़ेगा ठीक है? और यहाँ पर 3 से divide किया था तो यहाँ पर 3 से multiply करना पड़ेगा तो L की value क्या आ गई? 75 by 2 ठीक है, L की value हा गई है हमारे पास चलिए आप curve surface area निकालते हैं क्या होगा curve surface area πrl, π की value अब π की value क्या है 22 by 7 radius क्या है हमारे पास 21 by 2 L क्या है, 75 by 2 ठीक है, क्या आएगा इससे इससे solve करिएगा तो आ जाएगा 2475 divided by 2 यह हो जाएगा 123 7.5 यह से अलग है तो यह हमारा answer हो गया है ठीक है, that is option number B आगे सब को समझ में, ठीक है चारी next question देखते है अ क्या है, अ आ सिलिंड्रिकल वैसल और रेडियास 30 cm और ही 42 cm इस फुल अफ वाटर एक सिलिंडर है हमारे पास इसकी रेडियास 30 cm है और ही 42 cm गिवन है, उसमें वाटर भरा हुआ है, ठीक है, इस contents are emptied into a rectangular tub of length 75 cm अब ब्रैफ 44 cm अब एक rectangular tub है हमारे पास, अब rectangular tub है तो उसकी शेप क्या कहलाएगी, वो कहलाएगी cuboid, ठीक है, जिसकी length और breath हमें given है, तो जो cylinder में जितना हमारे पास water था, वो सब हमने उस cuboid में डाल दिया, ठीक है, the height to which the water rises in the tub is, अब वो बताएए किस height तक उस cuboid में जाएगा, ठीक है, इस और Cylinder जो है full थda वाटर से, तो vasylander is equal to volume of cuboid हो जाएगा na, ठाहिक है, चलिए, तो हो जाएगा, volume of cylinder is equal to volume of cuboid, डाहिड,ɒलिउम of cylinder का formula क्या होता है, बता हे जलिए से, यह होता है, पाई र स्क्वाइर एच ठीक है और क्योबॉइड का क्या होता है यह होता है एल इंटू बी इंटू एच बस वैल्यूस पूट कर दीजेगा यह हो जाएगा 22 बाई 7 मल्टिप्लाइट बाई आर की वैल्यू क्या गिवन है 30 तो यह हो जाएगा 30 इंटू 30 और हाइट कितनी गिवन है 42 इस इक्वल टू लेंथ कितनी है 75 ब्रेथ है 44 और हाइट हम से पूछी है ठीक है चलिए अब देखते हैं यहाँ पर क्या कैंसल हो रहा है यह हो जाएगा 2 टा यह हो जाएगा 5 यह हो जाएगा 6 यह भी हो जाएगा 6 तो हमारे पास हाइट क्या आ गई हाइट आ गई 36 सेंटी मेटर ओप्शन नम्बर इस दा आंसर ठीक है चलिए समझ आगे सबको नेक्स्क्रेशन देखते हैं दाइगनल ऑप स्क्वायर ए इस ए प्रस बी यूनिट्स हमारे पास एक यह स्क्वायर है स्क्वायर ए ठीक है इसका यह डाइगनल है यह क्या गिवन है ए प्लस बी ठीक है वाट इस दा एरिया ओप स्क्वायर बी अब एक स्क्वायर बी है हूस एरिया इस दा एरिया ओफ स्क्वायर ए स्क्वायर बी है जिसका एरिया कितना है स्क्वायर ए के एरिया का डबल है ठीक है यह हमने स्क्वायर बी ड्रॉ कर लिया स्क्वायर बी अब आप देखिए जब बी का एरिया इससे डबल होगा ठीक है इसका मतलब बी का एरिया 2 टाइम्स होगा A के एरिया के तो B की जो साइड होगी वो अंडरूट 2 टाइम्स होगी ना बताएए अंडरूट 2 टाइम्स होगी ना जितनी A की साइड है तो अगर A का डाइगनल A प्लस B है तो B का डाइगनल क्या होगा? under root 2 times of a plus b ठीक है तो b खर diagonal हो जाएगा under root 2 a plus b ठीक है अब क्या कर रहा है हमने क्या किया है area पूछ रहा है ये of the square drawn on diagonal of square b इसके diagonal पर हमने एक और square बनाया है ये होगे इसके diagonal पर square इसका area पूछे गया है तो ये वारा जो square है इसकी side क्या होगी square b की जो b का डाइगनल है वही इसकी side होगी है ना तो इसकी side क्या होगी इसकी side होगी under root 2 times of a plus b ठीक है हमें side पता चल गई बस अब area तो निकली आएगा area क्या होता है area is equal to side का square हम इसका square करेंगे ये हो जाएगा 2 a plus b का whole square ठीक है समझ आ गया सबको option number d is the answer ठीक है next question देखते है the parameter of a square is 64 cm ठीक है अब इसका area पूछा है parameter का formula क्या होता है square का 4 a is equal to 64 ठीक है a की value क्या आ गई a की value आ गई 16 हमारे पास अब क्या निकालना है हमें area area क्या होता है square का a square यानि की 16 का square 16 का square क्या होता है 2 5 6 option number b is the answer ठीक है next देखते है if the area of an equilateral triangle is 36 root 3 square centimeter then the parameter of the triangle is equilateral triangle है इसका मदलब तीनों sides equal है triangle की उसका area हमें given at area क्या होता है root 3 by 4 a square जहांपे a की side है is equal to 36 root 3 यहांपे root 3 से root 3 cancel हो जाएगा a square की value आएगी 36 multiplied by 4 तो a की value क्या आ जाएगी square root लेंगे 36 का square root 6 4 का square root 2 यह आवे 12 cm पूछा क्या है हमसे पूछा है parameter parameter क्या होता है तीनों sides का sum और तीनो sides equal है parameter होता है 3 into a यह हो जाएगा 3 into 12 यहनिकी 36 cm option a is the right answer ठीक है सबको समझ आ रहा है ना अब देखते हैं next question a metallic sphere of diameter 40 cm is melted into smaller spheres of radius 0.5 cm एक metallic sphere है हमारे पास जिसका diameter हमें given है 40 cm ठीक है उसको हमें melt का लिया है और छोटी-छोटी spheres बना लिया है जिनकी radius के आ है 0.5 cm how many such balls can be made अब बताए कितनी balls ऐसी बन जाएंगी तो आप यह बताएए इसमें volume तो सेम ही रहेगा ना हमारे पास है ना ठीक है तो volume of हम number of balls कैसे निकाल सकते है number of balls is equal to volume of big sphere ठीक है divided by volume of small sphere ठीक है समझा रहे है ना यह बत एक बड़ा sphere as a pose हमारे पास ही है हमने इसको छोटे-छोटे balls में convert कर दिया है तो हमारे पास volume तो सेम ही रहा ना अगर हमें निकालना होगा number तो हम इसके volume से इसका volume डिवाइट कर देंगे तो हमें number of balls पता चल जाएंगी ठीक है बस अब values put कर दीजएगा volume क्या होता है इसका यह होता है 4 by 3 πाई और क्यूब ठीक है small square का क्या होगा 4 by 3 πाई 4 by 3 से 4 by 3 कैंसल हो जाएगा पाई से पाई कैंसल हो जाएगा यह हो गया r by 3 वो सौरी r by small r की whole power 3 ठीक है आगे समझ अब बस value put कर दीजए capital R क्या दिया है यहाँ पे हमें diameter given है 40 cm तो फिर देड़ गेस क्या हो जाएगी 20 cm और small r क्या दिया है 0.5 इसकी whole power 3 ठीक है यह यहाँ पे क्या होगा यह हो जाएगा 5 4s हो 20 और पॉइंट हटाएगे तो एक और उपर 0 से लजाएगा यह हो जाएगा 40 का cube इसका मतलब क्या होगा 64,000 यह हमारा answer हो गया option number A is the answer समझा गया सबको चलिए next question देखते है a circular disk of area 0.64 pi square meter rolls down a length of 1408 meter एक circular disk है हमारे पास जिसका area क्या given है 0.64 square meter तो circular disk किछ shape की होगी square shape की होगी sorry circle shape की होगी न वो ठीक है उसका area given है circle का area क्या होता है pi r square pi r square क्या given है 0.64 pi की value यहाँ put कर देते हैं यह होजा कि 22 by 7 r square is equal to 0.64 बलकि हमें pi की value put करने की जरूरत ही नहीं थी क्योंकि यहाँ पे 0.64 pi है ठीक है तो इससे cancel कर देती हूँ मैं यह pi रहन देती हूँ यह pi से pi cancel हो जाएगा अब ठीक है तो r square की value आवे 0.64 तो r की value क्या आ जाएगी under root 0.64 और यह हो जाएगा 0.8 ठीक है यह धियान रखिएगा यहाँ पे 0.64 pi है इसलिए pi यह value पूट करने की जरूरती नहीं है pi से pi cancel हो जाएगा आज की value आ काई हमारे पास अब वो पूझा है कितने number of revolutions पूझे हमसे कितने revolution वो disk ले पाएगी जब उसे length कवर करनी है 1408 meter ठीक है तो number of revolutions कैसे निकलेंगे number of revolutions is equal to distance क्या है 1408 ठीक है अब जब वो एक round लेगी एक revolution लेगी तो कितने distance कवर करेगी जितना उसका circumference है और उसका circumference क्या होता है 2 pi r ठीक है तो 2 pi क्या है 22 by 7 और r क्या है 0.8 इसको solve कर लेते हैं 1408 7 उपर आ गया यह 10 आ गया यह होगे 2 multiplied by 22 into 8 अब आप देखिए यह हो जाएगा 11 से cancel 11 2 जाव 11 1 जाव 32 8 राइट और क्या cancel हो रहा है यह हो जाएगा 8 1 से 8 8 से 48 2 2 से 4 4 4 से 16 7 4 से 28 28 इंटो 10 280 280 इस दा आंसर option नमबर A इस दा आंसर ठीक है समझ आ गया सबको चली next question देखते है the inner and outer radius of a circular track are 23 meter and 29 meter respectively एक circular track है हमारे पास इस टाइप से तो इसकी हमें inner radius दे रखिया है यान कि ये दे रखिया है inner radius और outer radius दे रखिया है यान कि ये दे रखिया है ठीक है तो the cost of leveling the track इसका मतलब हमें यहाँ पर leveling करनी है इस area में तो बताए cost कितनी आईगी कब जब 7 rupees per square meter वो लेता है ठीक है सबसे पहले हमें area निकालना पड़ेगा ये area कितना है जहां पर हम labeling करनी है तो area क्या होगा circle का area क्या होता है पूरे circle का हम इसका निकालेंगे pi r square उसमें से छोटे का minus कर देंगे minus pi r square तो ये हो जाएगा pi capital r square minus small r square ये तो area हो गया ठीक है और cost का सिंग लेगी बस इस area में हम cost multiply कर देंगे तो cost क्या हो गई pi की value पूट कर देते हैं 22 by 7 r square minus r square यानि कि 29 square minus 23 square into 7 ये 7 से 7 cancel हो गया ये क्या मिला हमारे 22 multiplied by a square minus b square से खोलेंगे तो क्या मिलेगा 29 plus 23 52 multiplied by 29 minus 23 6 ठीक है ये क्या हो गया ये हो गया 22 into 52 करेंगे हमें मिलेगा 1144 multiplied by 6 हमें answer क्या मिलेगा 6 8 6 4 option number d is the correct answer ठीक है समझ आ रहा है सबको चली next question देखते है अब आपको पता होगा अगर हमें डाइगनल्स गिवन होते हैं रॉम्बस के multiplied by d2 है 12 ठीक है ये क्या हो जाएगा 2 8 जा 16 तो ये हो जाएगा 96 एरिया क्या हो गया 96 cm2 option number d is the correct answer next question देखते हैं इनको अडिलेटरल PQRS एक अडिलेटरल ड्रॉप कर लेते हैं PQRS RM is perpendicular to QS QS क्या है ये है हमारी QS RM इसके perpendicular है ठीक है ये होगा perpendicular RM PN is perpendicular to QS PN इसके perpendicular है ये हो गई N अब क्या दिया है QS is equal to 6 cm QS given है 6 RM is equal to 3 PN is equal to 2 पूचा क्या है area of PQRS इस इस क्वार्टिलेटरल का area बताना है ठीक है अब आप देख रहे हैं है ये क्वार्टिलेटरल कैसे कार्म हो रहा है इसमें दो ट्राइंगल्स है PQS और QS R ठीक है तो area क्या हो जाएगा area is equal to area of triangle PQS ठीक है PQS plus area of triangle RQS triangle RQS इन दो ट्राइंगल्स का area हमें add करना होगा तभी हमें पूरे क्वार्टिलेटर का मिलेगा ठीक है अब PQS में देखते हैं ये राइट अंगल ट्राइंगल हो गया इसमें देखिए base क्या है QS और height क्या है PN ठीक है तो ये हो जाएगा half into base क्या है QS और QS क्या given है 6 multiplied by height है 2 plus half into 5QS का area क्या होगा इसका base हो जाएगा QS जो की है 6 height है Rm जो की है 3 ठीक है अब यहाँ पर देखिए half into 6 common आ जाएगा क्या बचा 2 plus 3 2 से 3 टाइमस रजाएगा यह हो जाएगा 3 multiplied by 2 plus 3 5 यह हो जाएगा 15 हमारा answer ठीक है समझ आ रहा है सबको चलिए next question देखते है चलिए तो next question देखते है यह कहता है if the parameter of a certain rectangle is 50 units and its area is 150 square units then how many units is the length of its shorter side एक rectangle है जिसका parameter हमें given है 50 चलिए parameter formula क्या होता है rectangle के 2 into L plus B यह क्या given है 50 this implies L plus B कितना मिल गया हमें यह हो गया 25 ठीक है and its area is 150 area क्या होता है L into B यह given है 150 हमें क्या निकालना है shorter side हमें नहीं पता shorter इसकी side length होगी या breadth होगी हमें नहीं पता हमें shorter side निकालना है अब हमार पास L plus B है 25 और L into B है 150 तो ऐसी कौनसी values है जो कि इन दोनों equations को satisfy करेगी 150 को आप बताईए 15 multiplied by 10 लिख सकते है ना easily अगर मैं यह value यहाँ put करके देखूँ तो 15 plus 10 is equal to 25 इसका मतलब यह satisfy हो गया इसका मतलब एक value हो गई हमारे पास 15 और दूसरी value हो गई 10 हमसे पूछी है shorter side तो इन दोनों में से shorter side कौनसी होई 10 ठीक है तो 10 हमारा answer हो गया that is option number C ठीक है चलिए next question देखते है the length of each equal side of an isoscelis triangle is 15 cm एक isoscelis triangle है जिसकी जो equal वाले sides है वो दीवी है 15 cm and the angle included between them is 90 degree और इन दोनों के बीच में जो angle है वो क्या है 90 degree इसका मदलब यह isoscelis right angle triangle है चलिए triangle draw कर लेते हैं यह equal sides हो गई यह कितने given है 15 cm 15 cm इन के बीच में देखिए 90 degree angle है क्या पूचा है find the area of the triangle area क्या होगा इस triangle का यह होगा right angle triangle right angle फाइंगल का होता है half into base into height base कितना है 15 height कितनी है 15 क्या हो गया यह 225 divided by 2 ठीक है आगे समझ चलिए next question देखते है find the area and circumference of a circle if the radius is equal to 14 cm हमें area निकालना है और circumference निकालना है हमें radius given है सबसे पहले area देखते है आप यहां पर देखियो options में सबसे पहले circumference सब में almost equal ही दे रखी है ठीक है तो इसलिए हम सबसे पहले area देख लेते है area सब में अलग अलग दे रखा है area निकालते है area is equal to क्या होता है circle की area pi r square ठीक है pi की value put करते है 22 by 7 r है 14 into 14 यह cancel हो जाएगा 7 to the 14 यह हो गया 44 multiplied by 14 इसका मतलब इसकी unit digit क्या आएगी 4 4 16 unit digit होगी 6 अब आप option में देखिये इसकी है 4 इसकी है 8 इसकी है 8 इसकी है 6 इसका मतलब option D ही हमारा possible answer है बस इतना देखके ही हमें समाज आगे option number D हमारा answer होगा हमें circumference निकालने के जुरुत भी नहीं है लेकिन फिर भी अगर आप निकालना चाहें तो आप निकाल सकते हैं circumference का formula क्या होता है 2 pi r 5 इसकी है 4 x 22 is equal to 88 ठीक है आगे समझ सब को चली next देखते है the length breath and height of a cuboidal box are in the ratio 7 is to 5 is to 3 its whole surface area is 278 3 2 its volume is एक cuboidal box है इसकी length breath और height इनका ratio हमें given है तो इनका ratio हमें given है तो इनका हम क्या assume कर लेंगे यह होगा 7x यह होगा 5x यह होगा 3x यह हमने length breath और height assume कर ली ठीक है अब whole surface area given है whole surface area और total surface area एक ही बात होती है न अब बताए cuboid के total surface area का formula क्या होता है total surface area is equal to 2 into lb plus bh plus hl ठीक है बस यह values put कर दीजे यह हो जाएगा 278 3 2 is equal to 2 lb l into b करेंगे 75 is the 35x square plus b into h 15x square plus h into l 21 x square ठीक है इसे आगे solve करते हैं 2 इसके नीचे बहुत जाएगा हम divide करेंगे यह आएगा 139 16 is equal to इसको add करिए तो यह क्या हो जाएगा 71 x square ठीक है यहाँ पर देखिए x square की value क्या आएगी इसे आप 71 से divide करेंगे तो x square is equal to 196 आजाएगा x की value क्या आगे ही मारे पास 14 ठीक है आगे 14 अब हमें volume निकालना है volume क्या होगा volume is equal to l into b into h यानिकी 7x into 5x into 3x तो यह हो जाएगा 7 into 5 into 3 और x cube हो जाएगा x की value है 14 यानिकी 14 का cube ठीक है इसको हम solve कर लेते हैं यह हो जाएगा 105 multiplied by 14 का cube is equal to 14 14 is a 196 और 196 into 14 27 double 4 यह हो जाएगा 105 into 27 double 4 ठीक है अब और solve करते हैं 105 को आप 100 प्लस 5 लिख सकते हैं तो पहले हम इसके 100 से मिल्टिप्लाइट करते हैं 27 double 4 double 0 प्लस इसके 5 से मिल्टिप्लाइगे 1 3 7 2 0 इनको add कर दीजे क्या मिलेगा 2 double 8 1 2 0 यह हमारा D option D option हमारा answer हो गया अब आप देख रहे होगे यहाँ पर थोड़ी सी calculation जादा हो गई हम ऐसे करेंगे थोड़ास हमारा time consume होगा तो इसे avoid करने के लिए बेस मेथड है आप यह देखिए कि इसका मतलब 7 5 into 3 तो हो ही रहा होगा आप कर रहे है इसका मतलब जो भी हमारा volume आएगा वह 7 का भी factor होगा 5 का भी factor होगा और 3 का भी factor होगा sorry 3 से divide होगा 7 से divide होगा 5 से divide होगा ठीक है चलिए एक एक करके हम check कर लेते हैं divisibility तो हम सबसे पहले 7 से देखते हैं आप option number A देखेंगे तो यह 7 से divide होगा या नहीं होगा बताएगे देखिए जल्दी से यह 7 से divide नहीं होगा इसका मतलब यह हमारा answer नहीं हो सकता option number B देखेंगे इसे हम 7 से divide करेंगे तो यह भी 7 से divide completely नहीं होगा इसका मतलब ये भी हमारा answer नहीं हो सकता option number C देखेंगे इसको हम 7 से divide करेंगे ये भी हमारा answer नहीं हो सकता क्योंकि ये 7 से divide नहीं हो रहा है जैसे ही आप option number D पर आएंगे आप ये देखेंगे कि ये completely divide हो रहा है 7 से इसका मतलब हमारा correct answer क्या होगा option number D इस method से आप अपने time save कर सकते हैं otherwise तो यह basic approach है यह आपको करनी है calculation थोड़ी fast हो जाएगी तो इससे भी आप easily कर सकते हैं ठीक है next question देखते है what is the area of a sector of a circle of radius 14 cm and central angle 45 degree एक sector है circle का बना लेते हैं sector ठीक है इसका angle हमें क्या given है 45 degree radius given है 14 cm हमसे पूछा क्या है area बताना है तो area का formula क्या होता है area is equal to pi r square into theta upon 360 degree theta यहापे काँ सा angle होता है यह जो इन दोनों radia के बीच में है वो theta होता है तो value put कर देते हैं pi is equal to 22 by 7 r क्या है 14 12 into 14 theta है 45 degree divided by 360 degree यह सवल करिये योग्या 7 तूसा 14 योग्या 5 नाइन सा 5 7 तूसा 35 5 तूसा 10 9 8 तूसा 72 ठीक है 2 4 तूसा 8 2 1 तूसा 2 2 1 तूसा 2 2 तूसा 4 2 7 तूसा 14 तो क्या मिल गया हमें मिल गया 77 77 एंसर हो क्या option number B is the correct answer समझ में आ रहा है ना चलिए next mission देखते हैं The volumes of spheres A and B are in the ratio 125 is to 64 Volume का ratio given है if the sum of the radii of A and B is 36 cm then surface area of A is ठीक है तो volume क्या होता है volume is equal to Sphere का volume क्या होता है वह पाई R cube ठीक है तो volume directly proportional होता है R cube के तो हम V1 by V2 करेंगे V1 by V2 तो एक इसके proportional होगा यह होगा R1 by R2 का whole cube ठीक है अगर हम यहां से R1 by R2 की value निकालना चाहें तो यह हो जाएगा V1 by V2 cube root ठीक है समझ में आ गया और V1 by V2 क्या गया बिन है 125 64 इसका cube root तो हमारे पास R1 by R2 क्या आ गया प्लस 4 यह क्या हो गया 9 ठीक है लेकिन actual में कितना given है हमे 36 cm इसका मतलब इसका हम 4 times करेंगे तो हमें actual मिलेगा अब हमसे क्या पूछा है surface area of A A का surface area surface area का formula होता है 4 pi r square और A का पूछा है A यह निकी 1 का ठीक है तो surface area क्या होगा 4 pi r1 square value put कर देते हैं यह हो जाएगा अब यहाँ पर देखिए answer pi में है तो हम pi की value put नहीं करेंगे यह हो जाएगा pi r1 क्या है r1 है 5 यानि कि 5 का square ठीक है यह हो जाएगा 5 525 25 4 is 100 pi ठीक है बट यह actual value नहीं है actual value क्या अब कब होगी जब हम 4 से multiplication करेंगे लेकिन आप देखिए यहाँ पर एक radius थी तो हमने 4 से multiply कर रहा था यहाँ पर surface area हो जाएगा मतलब square करना पड़ेगा इसलिए हमें into 4 का square करना पड़ेगा into 16 करना पड़ेगा यह हो जाएगा 1600 pi यह हमारा answer हो गया option number c समझ आ गया सबको चलिए next question लेखते है find the high topic cuboid whose volume is 330 cm3 and base area is 15 cm2 ठीक है एक cuboid है जिसका volume क्या given है 330 volume का formula क्या होता है l into b into h is equal to 330 ठीक है base area क्या होता है base में क्या होगी base में होका हमारा base और length sorry breath और length height नहीं होगी ठीक है यानिकी breadth और length इसका multiplication हमें दिया रखा है 15 हमसे पूछा क्या है height पूछी है तो आप इसको divide कर दीजे ठीक है इसे आप divide करेंगे दोन equation को तो क्या मिलेगा हमें हमें क्या मिलेगा height is equal to 330 divided by 15 यह हो जाएगा 22 cm option number 1 is the correct answer ठीक है next question देखते है the parameter of a square plot is the same as that of a rectangular plot with size 35 meter and 15 meter ठीक है एक square plot का parameter क्या होगा 4 into a same है यानि की equal है rectangular plot के parameter के rectangular plot का parameter क्या होता है 2 into l plus b जहाँ पर length और breath हमें given है तो यह हो जाएगा 2 into 35 plus 15 यह हो जाएगा 2 into 50 यह हो जाएगा 100 ठीक है तो हमसे क्या पूछा है side of square side हमें मानी थी a यहाँ पर आप देखे a हो जाएगा 100 divided by 4 is equal to 25 meter is the correct answer option number c समझा आगे सबको चलिए next देखते है a wheel covers a distance of 1100 cm in one round एक wheel है हमारे पास तो wheel की form क्या होगी वो circular form में होगा ठीक है वो distance cover करता है 1100 cm एक round में एक round में वो क्या cover करेगा अपना circumference cover करेगा ना तो हमें क्या given है 2 pi r is equal to 1100 ठीक है diameter पूछा है इसका मतलब हमें radius निकाल लही है value पुट करेगा 2 into 22 by 7 into r is equal to 1100 this implies r is equal to क्या आगया r solve परेगा इसे यह हो जाएगा 11100 11200 पूर क्या मिला 700 इसे आप काट दीजेगा 4 से कट जाएगा 25 times 25 into 7 ठीक है हमसे पूछा क्या है हमसे पूछा है इसका diameter therefore diameter क्या होगा 2 r ठीक है ठीक है तो यह हो गया 350 ठीक है 350 हमारा answer है that is option number d ठीक है समझा गया चलिए next question देखते है triangle pdc is drawn inside the square abcd of side 24 cm where p lies on ab ठीक है सबसे पहले square बना लेते हैं abcd square हो गया इसमें triangle pdc बनाना है ठीक है जहां पर p कहां करता है ab पे लाई यह हो गया p इसे join कर देते हैं ठीक है अब हमसे triangle का area पूछा है ठीक है तो यह तो बहुत easy है triangle का area क्या होगा area of triangle is equal to area of square divided by 2 है ना area of square क्या होगा side का square यहनिकी 24 multiplied by 24 divided by 2 यह हो जाएगा 12 multiplied by 24 यह हो जाएगा 288 option no.d is the correct answer ठीक है next question देखते है the radius of circle is decreased by 11% then total decrease in area of circle circle का area क्या होता है pi r square यहाँ पे pi तो constant होता है radius एक variable होता है ठीक है तो अगर radius 11% decrease करेगी और यहाँ पे r square आ रहा है तो हम यहाँ पे क्या use कर सकते है 11% successive percentage वाला formula plus 11% minus 11 into 11 by 100% कितना हो गया 22 minus 1.21 और यह हो गया 20.79% option no.a is the correct answer दैसे तो यह question percentage में आना चाहिए बड़ इसमें radius of circle की तरह से पूछा है इनोंने area of circle की तरह से तो यह आप कैसी भी कह सकते है में में अप्रिकेशन इसमें percentage का ही है ठीक है चाली next question देखते है the radius of a circular garden is 42 meter circular garden है जिसकी radius क्या है 42 meter ठीक है distance covered by running 8 rounds around उसके हमें 8 rounds लेने हैं तो बताए हम कितना distance cover करेंगे अगर हमें एक round लेना होगा तो हम कितना distance cover करेंगे तो हम cover करेंगे 2 pi r उसके circumference के equal ठीक है लेकिन हमें कितने करने 8 rounds तो 8 multiplied by circumference कितनी होती है 2 pi r इतना distance cover करेंगे यह हो गया 8 multiplied by 2 multiplied by 22 by 7 radius है 42 ठीक है यह हो गया 7 6 x 42 8 2 x 16 multiplied by 22 x 6 ठीक है इसे हम solve पर लेते हैं यह हो गया 16 x 132 क्या answer आएगा 2112 ठीक है option number b is the correct answer next question देखते हैं if the radius of a right circular cylinder is decreased by 10% height is increased by 20% then percentage increase or decrease in its volume ठीक है एक right circular cylinder है हमारे पास जिसकी radius को हमने 10% कम कर दिया है height को हमने 20% increase कर दिया है तो volume में क्या फर्क पड़ेगा volume क्या होता है right circular cylinder का pi r square h वहापे pi तो constant होता है और r square h variable होता है सबसे पहले हम r में change देखते है 10% decrease करता है तो 10% क्या होता है 1 by 10 यानिकी 10 से 9 हो जाता है ठीक है और r square है तो इसको हम दुबारा लिखते हैं यह 10 से 9 हो जाता है ठीक है अब height देखते है height क्या होती है 20% increase 20% का मतलब 1 by 5 यानकी 5 से 6 हो जाती है ठीक है multiply करेंगा यह हो जाएगा 500 इस तो 486 इससे हम 100 पनाने के लिए 5 से divide कर देते हैं यह हो जाएगा 100 इससे आप 5 से divide करेंगे क्या मिलेगा 97.2 इसका मतलब कितना decrease हो रहा है बताएए यह decrease हो रहा है ना 100 से 97.2 हो रहा है ठीक है तो यह कितना decrease हो रहा है 2.8% decrease ठीक है option number D is the correct answer ठीक है समझा गया सबको ठीक है हेलो बाइस कैसे हैं आप सब चलिए तो हम आज के सेशन स्टार्ट करते हैं आज हम पढ़ेंगे एलजब्रा के कुछ important questions जो कि SSC CGL 2019 प्री में पूछे गए थे यह questions most repetitive questions में से हैं चलिए तो हमारा फास्ट question है यह जो कि आपको यहां देख रहा है यह question आपको देखके लगड़ा होगा कि यह बहुत difficult है इस से solve the name बहुत टाइब लगेगा तो अगर आप basic approach से करेंगे traditionally कि हमने यहां पर x common निकाल लिया फिर उसका q खोला फिर हम काट देंगे उपर से नीचे ऐसे करके तो इसमें थोड़ा सा time लगेगा थोड़ा सा time consuming है हादा की difficult वह भी नहीं है तो इसके लिए हम short method approach करेंगे वह क्या है हम value putting method यूज करेंगे हम यहां पर क्या करेंगे x is equal to 1 पूट करेंगे सबसे पहले क्योंकि सबसे easy value 1 ही होती है तो हम यह पर put करते है x is equal to 1 यह हो जाएगा हमारा 1 put करते ही 1 into 1 minus 4 का square that is 3 minus 3 का whole square that is 9 divided by 1 plus 4 का square 25 minus 4 divided by 1 square minus 4 into 1 that is minus 3 का whole cube that is minus 27 divided by 1 plus 4 का square that is 25 multiply by 64 minus 1 का whole cube that is 63 divided by 16 minus 1 का square that is 15 इसको हम आगी solve करते हैं यह हो जाएगा 9 by 21 multiply कर दिया हमने divided को और इसको हम reciprocal कर देंगे यह हो जाएगा 25 by 27 इसका negative sign हम बहार ले जाएगे और यह हो गया 63 by 15 ठीक है अब हम इसे कट कर लेते हैं यह हो जाएगा 9 3 is a 27 21 3 is a 63 3 is a 3 cancel हो गया 5 3 is a 15 5 5 is a 25 यह आगे हमारे पास minus 5 by 3 ठीक है अब हम options में पुट करके देखेंगे x की value 1 जो भी option हमें minus 5 by 3 value देगा वो हमारा answer हो जाएगा हम इसमें पुट करते हैं first option में यह हो जाएगा minus 3 by 5 that means यह हमारा answer नहीं हो सकता यह हो जाएगा 5 by 3 that means यह भी हमारा answer नहीं हो सकता यह हो जाएगा 5 by minus 3 यह हमारा answer हो सकता है क्योंकि यह match कर रहा है और यह हो जाएगा 5 by minus 3 यह भी हमारा answer हो सकता है क्योंकि हमारा यह भी match कर रहा है, इसका मदलब COD options clash कर रहे हैं, इन्हें हमें देखने के लिए कि क्या answer है, हम यहाँ पर x is equal to 2 put करेंगे, यहाँ पर 2 put करते ही हो जाएगा 4 into 2 minus 4 का whole square, that is 4 divided by 2 plus 4 का whole square, 6, 36 minus 4 to the 8 divided by 2 का whole square, 4 minus 4 to the 8 का whole cube divided by 2 plus 4, 6 का whole square, 36 multiply by 64 minus 8 divided by 16 minus 4, right? यह हो जाएगा 4 for the 16 divided by 28, और यहाँ पर आप देख रहे हैं, यह हो जाएगा minus 4 का whole cube, minus हम भाहर निकाल लेंगे, और divide को हम multiply में convert करेंगे, तो 36 ऊपर पहुच जाएगा, और नीचे हो जाएगा, minus 4 का whole cube, that is 64, और यह हो जाएगा multiply में, 64 minus 8, 56 divided by 16 minus 4, 12, अब हम इसे काटेंगे, तो इसे स्वर्व करके हमारे पास आएगा minus 3 by 2, ठीक है, अब हमारे पास options कौन कौन से जो clash कर रहते हैं, वो थे C और D, तो हम केबल इन ही दो options में value पुट करके देखेंगे, यहाँ पर हम अगर 2 पुट करेंगे, तो यह हो जाएगा, मैं यहाँ प 6 by 2, और यही हमारा answer है, इसमें भी बुट करके देख लेते हैं, यह हो जाएगा, 6 by 2 minus 4, minus 2, यह हो जाएगा minus 3, तो हमारा यह मैच कर रहा है यहाँ पर, तो हमारा answer हो जाएगा C option, right, समाज आ गया सबको, चलिए, हम second question की तरफ बढ़ते हैं, यह है, if x minus x, x minus 1 upon x is equal to 11, then x cube minus 1 upon x cube, यह सो बहुत ही सिंपल है, तो सबसे basic questions होते हैं, यह जब रखे उन में से एक है, तो इसका direct formula होता है, कि अगर x minus 1 upon x is equal to a है, तब x minus x cube minus 1 upon x cube होता है, a cube minus 3 है, यहाँ पर a की value 11 दे रखी है, तो यह हो जाएगा 11 का cube minus 3 into 11, right, यह हो जाएगा, 11 का cube क्या होता है, 123, 1 minus 33, sorry, यहाँ पर यह होता है, a cube plus 3 है, तो यह हो जाएगा plus, यहाँ पर यह पर यह प्लस हो गया, और यह क्या answer आगिया हमारे बास, 1364, right, कौन सा option है, c option, चलिए, समाझ आगे सबको, अब हम चलते हैं, next question के तरफ, यह है, if x square minus 2 root 5 x plus 1 is equal to 0, then हमें x to power 5 plus 1 upon x to power 5 की value निकाल ली है, तो हमें इसका मदलब सबसे पहले क्या चाहिए, x plus 1 upon x, यह तो हमें सबसे पहले चाहिए न, और इस equation को देखके आप पता लगा सकते हैं, x plus 1 upon x की value, क्या करना है हमें, इस पूरी equation को divided by x करना है, जैसे हम divided by x करेंगे, तो यह हो जाएगा, x plus 1 upon x is equal to 2 root 5, ठीक है, समाझ आ गया, चलिए, हमारे पास यह तो आ गया, लेकिन हमें निकालना क्या है, x की power 5, प्लस 1 upon x की power 5, तो इसके लिए 5 कैसे आएगा, power में 2, multiply में power 3, यानि की x square प्लस 1 upon x square चाहिए, और x cube प्लस 1 upon x cube चाहिए, ठीक है, तो पहले हम formula लिख लेते हैं इसका, आप direct formula भी याद कर सकते हैं, डारेक्ट नहीं भी करना है, तो बस आप ऐसे कर लिजें, कि x square फ्लस 1 upon x square, multiply में x cube प्लस 1 upon x cube, क्योंकि हमें पता है कि हम इन दोनों को multiply करेंगे, तब भी हमें यह मिलेगा, ठीक है, अब multiply करते हैं, x square की multiply x cube से यह वुग या x5, x square की x1 upon x cube से यह वूग या plus 1 upon x, plus, 1 upon x square की x cube से यह हो गया, x plus, 1 upon x square की 1 upon x cube से यह वो गया 1 upon x qui power 5, अब देखिए, x square plus 1 upon x square क्या होता है, a square minus 2, राइट यहां पर 2 root 5 है इसका हम स्क्वाइर करेंगे 4 into 5 20 minus 2 अब x3 प्लेस बनद पोन x3 क्या होता है a3 minus 3a तो जब हम इसका cube करेंगे तो क्या हो जाएगा 2 का cube 8 root 5 का cube 5 root 5 that means 40 root 5 minus 3 into a यानिकी 6 root 5 right is equal to x की power 5 plus 1 upon x की power 5 और यहां पर x plus x sorry x plus 1 upon x की value क्या है 2 root 5 right ठीक है अब हम आगे लिखते हैं यह हो जाएगा 18 multiply by 34 root 5 is equal to x की power 5 plus 1 upon x की power 5 plus 2 root 5 अब चाहे तो आप इसे पूरा solve कर सकते हैं लेकिन पूरा solve करने में हमें लगेगा time तो हम क्या देखेंगे इन सब की unit digit आप देख रहे हैं सब की अलग है root 5 अगर छोड़ लिया जाए तो इसकी 8602 ठीक है तो हम यहां पर unit digit देखते हैं इसकी unit digit हो गई 84032 यानकि इसकी unit digit हो गई unit digit 2 right और यह 2 root 5 इदर चल जाएगा यहां पर sorry root 5 भी आएगा something something 2 और फिर यह इधर चल जाएगा minus 2 root 5 तो 2 में से 2 minus करेंगे तो आएगा something something 0 root 5 इसका मतलब हमें unit digit में 0 root 5 चाहिए और यहां पर कौन सो option है यहां पर option b है इसमें 0 root 5 है तो option b is the answer यह सबसे smart approach है आपको यही approach exam में apply करनी है ठीक है चलिए हम next question लेखते हैं यह है if b plus c is equal to ax c plus a is equal to by a plus b is equal to cz then हमें इसकी value निकाल नहीं है अब इसमें भी हम value putting method यूज करेंगे क्योंकि अगर हम basic approach करेंगे तो यह थोड़ा से lengthy हो जाएगा और हमारे पास इतना time नहीं होता है exam में कि हम इतना time किसी equation पर लगाएं तो इसलिए हम यहाँ पर और आप यहाँ पर देख भी सकते हैं value putting method का भी use होता है जब number of variables number of equations से जादा हो यहाँ पर a b c x y z six variables हैं और equations कितनी है 1 2 3 इसका मतलब value putting method हम यहाँ पर असानी से use कर सकते हैं तो हम यहाँ पर put करते हैं हम यहाँ पर let कर लेते हैं let a is equal to b is equal to c is equal to 1 हमें तीनों की value 1 मान ले ठीक है चले अब देखते हैं क्या होता है यह first equation है इससे क्या मिलेगा हमें b plus c यानिकी 1 plus 1 is equal to 1 into x तो x की value क्या आ गई 2 ठीक है अब यह second equation है यहाँ पर put करेंगे 1 1 plus 1 is equal to 1 into y y की value क्या आ गई 2 राइट यह third equation है यहाँ पर put करेंगे 1 plus 1 is equal to 1 into z z की value क्या आ गई 2 राइट चलिए अब हमें x, y, z की value मिल गई हैं और हमें यही चाहिए थी आप देख रहे हैं इसमें x, y, z यही तीन values put करनी हैं तो इसकी एसका answer क्या हो जाएगा 1 by 9 bracket 1 upon x plus 1 this implies 2 plus 1 यहो जाएगा 3 plus 1 upon y plus 1 upon 3 plus 1 upon z plus 1 upon 3 बस हो गया अब इसका आप lcm ले सकते हैं यहो जाएगा 1 by 9, lcm लेके नीच से 3 आजाएगा 1 plus 1 plus 1 यहो जाएगा 3 by 3 यहो जाएगा 1 by 9 पस यहो क्या हमारा answer देख रहे हैं हम कितनी जल्दी हो गया इस method से ठीक है तो यही हमें ध्यान रखना है चलिए हमारे next question क्या है next question है if x, y, z are 3 integers such that यह 3 equations ही हुई है ठीक है इसमें आप variables देख रहे हैं number of variables है 3 और equations भी 3 हैं तो यहाँ पर हम value putting measure use नहीं कर सकते हैं यहाँ पर हमें manually solve ही करना पड़ेगा राइट आप यहाँ पर कोई भी 2 equations ले सकते हैं साथ में तो हम यहाँ पर क्या करते हैं x plus y और z plus y यह दो equations ले लेता हैं और solve करते हैं x plus y is equal to 8 z plus y is equal to 30 राइट अब हम subtract करेंगे यह से यह हो जाएगा x minus z is equal to minus का 5 राइट अब आप देख रहे हैं यहाँ पर हमें x minus z मिल गया है और यहाँ पर x plus z दे रखा है ठीक है अब हम इन दोनों को solve करेंगे तो मैं इसी के नीचे लिख रहे हूँ x plus z is equal to 17 हम दोनों को add कर देंगे तो यह z से z cancel हो जाएगा यह हो जाएगा 2x is equal to 12 this implies x is equal to 6 x की value क्या आगई 6 अब हम इस x की value इस equation में रखेंगे तो क्या हो जाएगा 6 plus y is equal to 8 this implies y is equal to 8 minus 6 यहने की y क्या आगया 8 minus 6 is equal to 2 ठीक है हमें y की value भी मिल गई अब y की value मिल गई तो हम इस equation पूट कर सकते हैं z की value निकाल सकते हैं यहाँ पर पूट करेंगे 6 plus z is equal to 13 ठीक है तो z की value क्या आगई z की value आगई 13 minus 2 11 ठीक है x y z तीनों की value आगई हमें निकालना क्या है x square divided by by z x क्या है 6 into 6 divided by 2 into 11 solve करते हैं यह हो जाएगा 2 3 is a 6 यह हो जाएगा 18 by 11 और यह ही हमारा answer है that is option number D ठीक है समाझ आ रहा है सबको चलिए अब next question देखते हैं यह है if a cube plus 1 upon a cube is equal to 52 then the value of 2 into a plus 1 upon a is ठीक है अब आपने यह तो पढ़ा होगा कि a plus 1 upon a cube कैसे निकाला है ठीक है यहाँ पर इसका reverse पूछा है आप इसका formula भी direct रियाद कर सकते हैं but मैं prefer करती हूँ कि हम इसे traditional approach से solve करें क्योंकि हम कभी-कभी formulas इतने सारे भूल जाते हैं तो हम क्या करेंगे आपको यह दिख रहा है इसका cube है तो हम यहाँ पर a plus 1 upon a का cube करेंगे यह हो गया formula क्या होता है a cube plus b cube b cube है बन अपॉन a का cube plus 3a square b plus 3ab square तो यहाँ पर 3ab into a plus b होता है तो यह हो कि 3a क्या है a b क्या है बन अपॉन a a plus b क्या है a plus बन अपॉन a right ठीक है अब values पुट कर दीजेगा a plus बन अपॉन a की value हमें निकान ली है तो यह ऐसी रहन दीजे इसका whole cube this imply is equal to इसकी value हमें 52 दी हुई है plus यह a से यह cancel हो जाएगा यह 3 बचेगा और यह हो गया a plus 1 upon a right हम यहाँ पर इसको x माल लेते हैं क्योंकि यह बहुत difficult हो रहा है तो सारा लिखना तो मैं इसको ऐसे लिख देती हूं x cube is equal to 52 minus 3x ठीक है अब हम इसको x cube minus 3x is equal to 52 लिख सकते हैं इसमें से x कॉमन निकाल सकते हैं x square minus 3 52 के ऐसे pairs करें कि इस value को satisfy करें तो हम क्या कर सकते हैं 4 into 13 ऐसे लिख सकते हैं अब आप देखें आप इन दोनों को compare करेंगे तो x की value क्या आ रही है मारे पास x की value आ रही है 4 ठीक है हम इसमें satisfy कराके देख लेते हैं एक बार यहां पर आप अगर x की value 4 put करेंगे यह हो जाएगा 4 का square 16 minus 3 16 minus 3 is equal to 13 तो यह satisfy हो रहा है इसका मतलब हमारे पास क्या आ गई value x की value आ गई 4 राइट और x हमने क्या मना है यह प्रस बानों को नहीं को तो इसका मतलब हमें निकालना क्या है therefore हमें क्या निकालना है 2 into x निकालना है ना हमें तो यह होगे 2 into 4 is equal to 8 राइट next version है यह है if x plus y plus z is equal to 3 and x square plus y square plus z square is equal to 101 तब हमसे यह पूछ है यह एक identity होती है इसका formula आपको ध्यान रुखना होगा यह is equal to होता है x q plus y q plus z q minus 3 x y z equal to x plus y plus z multiply by bracket x plus y plus z ka whole square minus 3 into x y plus y z plus z x ठीक है bracket close और अब क्योंकि यहां पर square root है तो हम इस पूरे का square root ले ले लेंगे 1 by 2 ठीक है अब value put कर देते हैं यह होगया 3 multiply by 3 कर square that is 9 minus 3 into x y plus y z plus z x ठीक है इसकी whole power 1 by 2 ठीक है अब हमें यहां पर इसकी value निकाल लेंगे इसकी value कैसे निकलेगी इसका हम whole square करेंगे तो इसकी value निकलाएगी यह होगया x plus y plus z ka whole square is equal to x square plus y square plus z square plus 2xy plus yz plus zx ठीक है value put कर दीजे होगया 3 का square 9 is equal to इसकी value निकलाएगी है इसकी value क्या आगई x y plus yz plus zx की value आगई 9 minus 101 क्या होगया minus का 92 ठीक है divided by 2 क्योंकि यह इसकी नीचे चलाएगा ठीक है तो हमारे पास आगया आएए minus 46 इसका मतलब इसकी value क्या हो गई minus 46 अब हम यह value यहाँ पर put कर देते हैं तो क्या मिलेगा 3 into 9 minus 3 into minus का 46 इसका whole power 1 by 2 ठीक है यह हो गया 3 into 9 यह हो जाएगा minus minus plus और इसके multiply करेंगे 6 3 is the 18 plus 1 3 is the 12 138 इसकी whole power 1 by 2 यह हो जाएगा 3 into 147 इसकी whole power 1 by 2 और इसको हम लिख सकते हैं 3 into 3 into 7 into 7 इसकी whole power 1 by 2 तो क्या आगया 3 into 7 is equal to 21 21 हमार answer हो गया that means option number 2 ठीक है समझा गया सबको चलिए next question देखते हैं अब इसमें क्या करना है इसमें हमसे पूचा है x square का coefficient हम इसमें formula कोल देते हैं इसको a plus b का whole cube क्या होता है a cube plus b cube plus 3ab a plus b ठीक है यह हो जाएगा a cube यानिकी 2x का whole cube plus b cube यानिकी y cube plus 3a square b यानिकी 3a square होगे 2x का whole square b यानिकी y plus 3a into b square यानिकी y square ठीक है अब आप देख रहे हैं तो केवल हम इसको देखेंगे क्योंकि हाँ पे ही हमें x square मिलेगा क्या हो जाएगा 3 into 4 x square into y तो यह हो जाएगा 12 y into x square तो x square का coefficient क्या आ गया 12 y तो हमारा option b is the answer ठीक है अब next question देखते हैं यह है if x की पावर 4 plus x square y square plus y की पावर 4 is equal to 273 and x square minus xy plus y square is equal to 13 तब हमसे xy की value पूछी है ठीक है अब आपको पता होगा इसका क्या formula होता है यह is equal to होता है x square minus xy plus y square into x square plus xy plus y square is equal to 273 अब हमें इसकी value यहाँ पर given है तो यह हो जाएगा this implies 13 multiply by x square plus xy plus y square is equal to 273 राइट इसका मतलब x square plus xy plus y square की value क्या आगई? 273 by 13 13 तो जो जो 26 13 में जो 13 यहाँ की 21 हमें निकालनी क्या है xy की value हमार पास दो equations आगई यह की और यह की इसको हम solve कर लेते हैं यह हो गया x square minus xy plus y square is equal to 13 and second equation is x square plus xy plus y square is equal to 21 ठीक है अब हमें यहाँ पर xy चाहिए हमें तो यहाँ पर हम अगर add करेंगे तो यह cancel हो जाएगा तो हम इसे subtract करेंगे ठीक है यह x square स x square cancel हो गया y square स y square cancel हो गया यह हो गया 2xy minus का और यह हो गया 8 minus का तो हमार पास xy की value क्या आ गई 2 fours are 8 minus the minus cancel xy की value आ गई 4 that means option number a ठीक है समझा आ गया सबको हेलो गाईस कैसे हैं आप सब चलिए तो हम आज के session स्टार्ट करते हैं आज हम पढ़ेंगे सिंप्लिफिकेशन के most repetitive questions जो कि SSC CGL 2019 pre में पूछे गई हैं फर्स्ट क्रेशन आप देख रहे हैं यह है इस plus minus plus means minus minus means plus multiply means divide divide means multiply तब हम उसे इसकी value पूछी है सबसे पहला हम science change कर देते हैं जो उन्होंने बोला है यह हो गया 42 minus का करना है plus plus 12 यह हो गया divide minus 8 multiply 2 minus 15 divided by 8 divided by 2 plus 4 minus 9 multiply by 3 right ठीक है अब हमें इसी board mass rule से solve करने होते हैं इसके questions board mass मतलब क्या होता है bracket of divide multiplication addition subtraction ठीक है यहाँ पे bracket भी नहीं है और off भी नहीं है तो सबसे पहले हम divide solve करेंगे तो यह हो जाएगा 42 plus 12 sorry यहाँ पे हमें divide करना है तो यह हो जाएगा plus 4 minus 8 multiply 2 minus 15 यह हो जाएगा 4 plus 4 minus 9 into 3 यह हो जाएगा 42 plus 4 minus 16 minus 15 यह हो जाएगा 4 plus 4 minus 27 यह हो जाएगा 44 plus 4 46 minus 16 or 15 यह हो जाएगा 31 यह हो जाएगा 4 plus 4 8 minus 27 यह हो जाएगा 15 divided by 19 minus का यहाँ जाएगा यह हो पीजिया और यह हो जाएगा तो हमें सब कुछ देखना है सबसे पहले हम ब्रैकेट इस alive करेंगे तो यह हो गया bracket 18 divided by ऑफ solve करते हैं तो अफ मैं क्या है 2 multiply by 1 by 4 यह 2 से cancel हो जाएगा 2 times तो यह हो जाएगा 1 by 2 multiply next packet 2 by 3 divided by अब यहाँ पर हम divided by को multiply में change कर लेते हैं ठीक है तो यह इसको reciprocal कर देंगे यह हो जाएगा 4 by 3 multiply by 5 by 8 divided by 2 by 3 divided by यहाँ पर देखिए यह off है इसके हम multiply करेंगे यह हो जाएगा 9 by 16 ठीक है इस इक्वल 2 यहाँ पर दिवाइट करेंगे 2 उपर पहुँच जाएगा यह हो जाएगा 36 multiply by इससे आप solve करेंगा तो यह यहाँ पर क्या कट रहा है 4 तूजा 8 2 से दो cancel यह हो जाएगा 5 by 9 राइट दिवाइद बाई यहाँ पर हम यह solve करते हैं 2 by 3 इसको multiply कर देते हैं यह रिक्वल हो जाएगा यह हो जाएगे 9 यह हो जाएगा 36 multiply by 5 by 9 divided by यहाँ पर कुछ नहीं करता है तो यह हो जाएगा 32 divided by 27 राइट हो जाएगा 36 multiply by 5 by 9 इसको multiply कर जेते हैं यह हो जाएगा 27 by 32 राइट अब यहाँ पर काट लेते हैं यह हो जाएगा 9 3 is a 27 4 9 is a 36, 4 8 is a 32 यह हो जाएगा 9 5 is a 45, 45 3 is a 135 by 8 ठीक है तो यह हो जाएगा 16 by 16, 7 by 8 यह हमारा आंसर हो क्या that means option number 2 ठीक है आरा है सब्सक्राइब समझ में next रोशन की तरफ चलते हैं यह है यह भी बोर्ड मैस रूल अप्लाई करना है इसमें और बहुत ध्यान से करना है क्योंकि इसमें कई सारे ब्रैकेट्स दिये हैं तो हमसे mistakes हो सकती है ठीक है चलिए तो हम ध् 8 divided by big bracket 8 minus 3 5 divided by bracket 4 divided by 4 into 8 8 4 is a 32 plus 4 minus 4 into 4 divided by 8 bracket minus 2 bracket 8 into 8 divided by 4 minus 8 divided by और यहां पर देखिए 8 of 2 यानिकी 8 multiplied to 16 minus 7 ठीक है next step दिखते हैं यह हो गया 8 divided by 5 divided by यह हो जाएगा 4 divided by 32 1 upon 8 ठीक है 1 upon 8 plus 4 minus 4 multiply by यह हो जाएगा 4 by 8 ठीक है 4 by 8 को हम क्या लिख सकते हैं 1 by 2 right bracket close minus 2 bracket close 8 multiply by 8 by 4 मतलब 2 minus 8 by 16 that means 1 by 2 minus 7 ठीक है ठीक है next 8 divided by 5 divided by 5 divided by 1 by 8 plus 4 minus यहां पर देखिए 2 से 2 times cancel हो जाएगा यह बच्चा 2 minus 2 यह हो गया 8 to 16 minus 1 by 2 minus 7 ठीक है next क्या है 8 divided by 5 divided by इसका हम LCM लेंगे और solve करेंगे तो हमें क्या मिलेगा हमें मिलेगा 17 by 8 ठीक है माइनस 2 divided by यहां पर हम इसका LCM लेंगे माइनस करेंगे तो हो जाएगा 17 by 2 राइट आगे देखते हैं यह हो जाएगा इसकी मल्टिप्लाइ करेंगे 8 5 7 40 by 17 minus 2 ठीक है यह हो गया 8 divided by LCM लेंगे 17 रुज़र 34 40 minus 34 6 by 17 ठीक है 17 by 2 ठीक है यह हो गया 8 multiply करेंगे 17 by 6 17 by 2 अब इसको आप सॉल्फ कर सकते हैं 8 into 17 by 6 into यह उपर चला जाएगा 2 by 17 तो क्या मिला हमें यहां से मिल गया 8 by 3 यही हमारा answer है that means option number 2 ठीक है आ रहा है सब को समझ में next question देखते हैं next question है यह इस question में आप देख रहे हैं यह सारे decimal वाली digits दी हुई है तो इसमें solve करने में हमें कई बार ही दिक्कत हो जाती है क्योंकि आप इसकी multiply करेंगे फिर minus करेंगे multiply करेंगे तो यह time taking question हो जाता है इसके लिए एक सबसे अच्छा method है digital sum digital sum इसमें हम apply करेंगे तो आप ठीके देखते हैं 5 plus 6 11 11 1 plus 1 2 digital sum क्या हो गया 2 minus 2 plus यह हो गया 6 of इसका क्या हो गया 2 plus 1 3 minus 6 plus 2 8 multiply by 1 plus 1 plus 2 4 ठीक है यह हो गया 2 minus 2 plus 6 of पहले हमें bracket solve करना होता है ना तो पहले हम यह देखते हैं यह हो गया इसमें पहले multiply करेंगे तो यह हो जाएगा 3 minus 8 for the 32 32 32 मदलब 3 plus 2 5 ठीक है यह हो गया 2 minus 2 plus 6 of 3 minus 5 minus 2 राइट इसे देखेंगे आगे 2 minus 2 plus अब आप देख रहे हैं यह minus बहार चला जाएगा 6 तूजा 12 होता है 12 को 1 plus 2 हम 3 लिखेंगे ठीक है यहाँ पर देखा 2 minus यह हो गया minus 1 यह हो गया 2 plus 1 यहनकी 3 यहनकी हमें वह option देखना है जिसका digital sum 3 आ रहा हो हम एक एक करके options check करते हैं पहला option है यहाँ पर देखेंगे इसका digital sum यह 8 plus 1 cancel हो जाएगा 7 plus 4 11 यहनकी digital sum आ रहा है 2 ठीक है और यहाँ पर digital sum देखेंगे 8 plus 4 12 12 plus 2 14 14 plus 7 21 21 का होता है 3 इसका मतलब यह हमारा answer हो सकता है ठीक है इसका देखेंगे 7 plus 7 14 15 16 17 18 19 19 का हो गया 1 plus 9 1 plus 9 हो गया 1 यह भी हमारा answer नहीं है यह हो गया 7 plus 7 14 15 16 17 18 1 plus 8 is equal to 9 यहनकी यह भी हमारा option नहीं है तो क्या मैच कर रहा है option B हमारा answer हो गया यह सबसे best method है जिससे आप question बहुत जल्दी solve कर सकते हैं ठीक है समझ आ रहा है जबको चलिए next question देखते हैं यह बहुत easy question है इसमें भी बस अच्छा से ध्यान रखे board mass rule ही apply करना है यह देखते हैं योग्या 11 plus 11 multiply 11 minus divide करेंगे 11 by 11 1 ठीक है योग्या 11 plus multiply करेंगे 11 into 11 121 minus 1 इससे add करेंगे योग्या 132 minus 1 यह हो गया 131 यह हमारा answer है that is option number B ठीक है next question यह बहुत easy question है आप ध्यान करिए ऐसा का होता है यह formula होता है a square minus b square का a square minus b square is equal to a plus b into a minus b तो हम इसको क्या लिख सकते हैं a plus b यानिकी 151 plus 149 ठीक है into a minus b यानिकी 151 minus 149 ठीक है इसको add करिए तो यह हो जाएगा 10 10 10 300 multiply by यह हो जाएगा 2 यह हो जाएगा 600 यह हमारा answer है that is option number A ठीक है समाज आगे सबको ठीक है आप SAC, CGL, CHSL के साथ साथ बाकी सभी SAC exams के pre-mains और descriptive के तयारी एक single plan लेके कर सकते हैं academy plus का जिसके नदर आपको अभीने साथ की complete maths, पवन राव सर्व, रानी मैं, वाइफर स्टरी, प्रतियोगिता मंत्रा के साथ सभी educators के सभी courses मिल जाएगे बस आपको अपना plan चूस करक और discount code आपको लगाना है प्रतियोगिता मंत्रा, अब जैसे बिना space के discount code लगाएंगे आपको discount मिल जाएगा, इसके अदर mock test route session सब कुछ included है, बस आपको अपना plan यहाँ से choose करके आपको referral code की जगा लिखना है प्रतियोगिता मंत्रा बिना space के, जैसे ही आप इस discount code को लगाए आपको maximum discount मिलेगा, आपको इस rate में plan पढ़ जाएंगे, अगर आप किसी और category में भी त्यारी करेंगे, चाहिए UPSC है, banking या railway, हर एक category में same discount code लगा के, आपको maximum discount मिलता है, बस आपको बिना space के लिखना है प्रतियोगिता मंत्रा, I hope आपको वीडियो पसंदा है होगा, all the very best for the exam, thank you so much. Then हमें इसकी value निकालनी है, चली ठीक है, तो हमें यहाँ पर क्या given है, 6, 10a is equal to 5, right, तो यहाँ से क्या निकल के आएगा, 10a is equal to 5 by 6, right, ठीक है, तो अब आप देख रहे हैं, हमारे पस 10a की value है, और हमें निकालनी किसकी value है, हमें निकालनी है, sin a और cos a की, यही तो पूचा ग करेंगे, हम इस वाली equation को divide कर देंगे, cos a से, dividing by cos a, this implies, तो यह वाली equation क्या हो जाएगी, यहाँ पर हो जाएगा, 8 sin a by cos a, that means, 10a minus 4 cos a by cos a, is equal to 1, right, divided by cos a by cos a, that means, 1, plus 2 sin a by cos a, that means, 10a, अब आप देख रहे हैं, हमें 10a given था, और हमने इस equation को, पूरी equation को 10a में convert कर दिया है, तो अब तो यह easy होगे solve करना, चीक, अब हम 10a की value put कर देते हैं, यहाँ पर, यह हो गया, 8 multiply by, 10a की value है, 5 by 6, minus 4, divided by, 1, plus 2 into, 10a की value है, 5 by 6, बस अब क्या है, अब इसे solve कर लीजए आप, यह हो गया, यह आप 2 से cancel कर देंगे, 2, 4s are, 2, 3s are, यह हो जाएगा, 20 by 3, minus 4, नीचे हो जाएगा, यह आप 2 से cancel कर देंगे, 2, 3s are, 6, 1, plus 5 upon 3, right, अब आप इसका LCM लेंगे, यहाँ पर, तो यह हो जाएगा, 20 minus 4, 3s are, 12, divided by 3, तो 20 minus 12 is equal to 8, 8 by 3, यह हो जाएगा, आप यहाँ पर LCM लेंगे, नीचे 3, 3 plus 5 upon 3, यह हो जाएगा, 8 upon 3, right, अब उपर भी 8 by 3, नीचे भी 8 by 3, यह पूरा का पूरा cancel हो जाएगा, तो क्या बचेगा हमरे पास, हमारे पास बचेगा 1, right, अब आप option में देखिए, option में क्या है, option में, option A is 1, तो हमारा यही answer हो गया, समझ में आ गया सबको, right, चाले, अब हम next question की तरफ बढ़ते हैं, यह question है, if x is equal to 4 cosi plus 5 sin a, and y is equal to 4 sin a minus 5 cosi, then value of x square plus y square, अब आप देख रहे हैं, options में यहाँ पर numerical values दी गई है, यहाँ पर हमें sin, cos, उससे कुछ मतलब नहीं है, तो हम easily एक method लगा सकते हैं, putting value method, right, तो हम यहाँ पर क्या रेख रहे हैं, sin or cos है, तो हम यहाँ पर या तो a is equal to 90 degree put कर सकते हैं, या फिर a is equal to 0 degree put कर सकते हैं, आपको जो सही लगे, आप उस method से करेगा, मैं हाँ पर put कर रही हूं, a is equal to 0 degree, right, हमें a is equal to 0 degree put कर रहां, तो यह हो जाएगा, x is equal to 4 cos 0 plus 5 sin 0, right, is equal to 4 cos 0, cos 0 क्या होता है, cos 0 होता है, 1, 4 into 1 plus 5 sin 0 क्या होता है, sin 0 होता है, 0, तो इसकी value क्या आगई, 4 into 1, 4 plus 0, 4, right, ठीक है, अब देखते हैं y को, y में हम a की जगे 0 put करेंगे, तो यह हो जाएगा, 4 sin 0, minus 5 cos 0, right, अब यहाँ पर 4 into sin 0 क्या होता है, 0, minus 5 into cos 0 क्या होता है, cos 0 होता है, 1, तो यह हो गया, 0, minus 5, that means minus 5, अब हमारे पास x और y की values आ गई, बस करना क्या है, बस x square plus y square निकालना है, तो x square plus y square is equal to x की value है 4, square plus y की value है minus 5, का whole square, यह हो जाएगा 16 plus 25 is equal to 41, बस यह हमारा answer हो गया, और यह हमें टिक काट गया, right, समझ में आ रहा है सबको, चलिए, बढ़ते हैं, next question की तरफ, यह है question number 3, यहाँ पर क्या गया है, यहाँ पर दिया गया है, value of expression, cosac 85 plus theta minus 1, 5 plus theta minus 10, 55 plus theta plus cot 35 minus theta is, अब आप देख रहे हैं, यहाँ पर numerical values है, right, तो सबसे easy क्या होता है, जब numerical values होती हैं, आप value putting method यूज़ करिए, और value putting method में क्या है, आप यहाँ पर सबसे easy value क्या रहेगी, सबसे easy value रहेगी, theta is equal to 0, put theta is equal to 0, right, यहाँ पर put करिए यह हो जाएगा, cosac 85 minus sec 5 minus 10, 55 plus cot 35, right, अब आप देख रहे हैं, 85 plus 5, क्या हो गया, 90 हो गया, similarly 55 plus 35, यह भी क्या हो गया, 90 हो गया, इसका मतलब यह 90 के pairs में बन रहे हैं, तो हम यहाँ पर क्या लिख सकते हैं, cosac 85 minus sec, वैसे तो आप डार्क भी कर सकते हैं, बट मैं आप यहाँ पूडा करके दिखा रहे हूँ, आप 5 को कैसे लिख सकते हैं, 90 minus 85 degree minus 1055 plus cot, 35 को कैसे लिख सकते हैं, 90 degree minus 55 degree is equal to, cosac 85 वैसे रहेगा, minus sec 90 minus 85 क्या हो जाएगा, यह हो जाएगा, cosac 85 minus 1055 plus cot 90 minus 55 क्या होता है, यह होता है, 1055, बस हो गया, अब तो बहुत इजी आप क्या है, यह देखिए, आप cosac 85 minus cosac 85 भी कैंसल हो गया, और यह है minus 1055, यह है plus 1055 भी कैंसल हो गया, क्या बचा, कुछ नहीं 0, बस यह ही हमारा answer है, देखा, आपने कितनी जल्दी से solve हो रहा है, value putting method से, चलिए, अब हम बढ़ते हैं, next question की तरफ, यह है question no.4, इसमें क्या पूछा है, इसमें पूछा है, the value of sec 6 theta, minus 106 theta, minus 3 sec square theta, into 10 square theta, plus 1, whole divided by, cos 4 theta, minus sine 4 theta, plus 2 sine square theta, plus 2 is, यहां भी आप लेख रहे है, numerical options है, तो भाई, value putting method हम use करेंगे हैं, यहां पर भी, put theta is equal to, अब आप यहां पर theta कुछ भी put कर सकते हैं, बस आपको यह ध्यान रखना है कि denominator में infinity नहीं बनना चाहिए, right, तो आप 0 degree, 30 degree, 60 degree, 45 degree, 90 degree, कुछ भी put कर सकते हैं, until and unless नीचे infinity ना बने, तो यहां पर हम, हमें कोई दिक्कत ना हो, तो हम यहां पर क्या output करेंगे, हम यहां पर 0 degree put करेंगे, right, वो theta is equal to 0 degree, चलिए, आप solve करते हैं, यह हो जाएगा, मैं directly values लेक रही हूँ यहां पर, sec 0 क्या होता है, sec 0 होता है, 1, और 1 की power 6 क्या होगी, 1, तो हमने लिख दिए 1, minus 10 0 की whole power 6, 10 0 क्या होता है, 10 0 होता है, 0, और 0 की power 6, 0, minus 3 into sec square theta, यहने की 1 का square, यहने की 1 into 10 square theta, यहने की 0 का square, यहने की 0, plus 1 whole divided by cos 4 theta, cos 0 क्या होता है, cos 0 होता है, 1, और 1 की power 4 मतलब 1, minus sin theta की whole power 4, sin 0 क्या होता है, 0, यहने की 0, plus 2 into sin theta, यहने की sin 0, यहने की 0, plus 2, बस अब तो क्या है, तो easy है, बहुत सा ओल करना है, 1 minus, यह 0 हो गया, यह पूरा term 0 हो गई, तो यह होग अब plus 1, यह होग अब 1, यह 0 है, यह पूरा term 0 हो गई, यह हो गया, plus 2, क्या बच्चा हमारे पास, 2 by 3, plus, यह हो गया answer, ठीक है, I hope आपको यह समझ में आ रहा होगा, राइट, चलिए बढ़ते हैं, next question की तरफ, next question है, question number 5, यह है, if 2 sin theta, plus 15 cos square theta, is equal to 7, और given क्या है, theta lies between 0 degree and 90 degree, इसका मतलब क्या है, कि theta lie करता है, first quadrant में, तब क्या पूछे गया है, तब क्या पूछे गया है, 10 theta plus cos theta, plus sec theta की value, और यहाँ पे numerical options है, चलिए, इस solve करते हैं, अब आप देख रहे हैं, इस equation में, यह कुछ-कुछ quadratic equation की तरह लग रही है ना, लेकिन quadratic equation में क्या होता है, एक ही variable होता है, बट यहाँ पे क्या है, यहाँ पे 2 variables है, sin theta, cos square theta, तो कुछ नहीं हम क्या करेंगे, cos square theta को sin square theta में convert कर लेंगे, क्या हो जाएगा यह, 2 sin theta, plus 15, cos square theta क्या होता है, 1 minus sin square theta, right, is equal to 7, this implies, 2 sin theta, plus 15 minus 15 sin square theta, is equal to 7, अब हम एक साथ ले जाते हैं इसे, यह हो जाएगा, 15 sin square theta, minus 2 sin theta, minus 8, is equal to 0, अब यह बन गाई ना, quadratic equation, इसको solve करना थो बहुत इसी है, अब इसके factors हम देखते हैं, क्या क्या होंगे, यह हो गया, 15 into 8, is equal to 120, 120 के ऐसे factors करने हैं, जिनके बीच में difference है, 2, तो 120 के easily factors क्या होंगे, 12 into 10, right, तो यह हो जाएगा 15, sin square theta, minus 12 sin theta, plus 10 sin theta, minus 8, is equal to 0, this implies, यहाँ पर क्या comment आ रहे हैं, यहाँ पर common है, 3 sin theta, यह हो जाएगा 5 sin theta, minus 4, यहाँ पर common क्या है, यहाँ पर है 2, यह हो जाएगा 5 sin theta, minus 4, is equal to 0, बस, अब आप इस पूरे में से, 5 sin theta, minus 4 common ले सकते हैं, 5 sin theta, minus 4, तो क्या बचा, 3 sin theta, plus 2, is equal to 0, अब इन दोनों brackets को आप अला बला भी 0 को equal रखेंगे, तो क्या निकल के आएगा, तो निकल के आएगी sin theta की value, तो एक value आएगी हमारे पास, यह हो जाएगा, 5 sin theta, minus 4, is equal to 0, this implies sin theta, is equal to 4 upon 5, राइट, और दूसरी value क्या आएगी, sin theta is equal to, यह हो जाएगा, 3 sin theta plus 2, is equal to 0, this implies sin theta is equal to minus 2 by 3, अब हमेरे पास 2 values आपे, हमें निकाल नहीं है, इसकी value, तो हमें कैसे पादा चला कि, हमें यह यूज करना है, या फिर यह यूज करना है, यह हमें hint क्या दे रखा है, हमें यहाँ पे hint दे रखा है इसका, यहाँ पे क्या दिया है, theta lies in the first quadrant, और first quadrant में क्या होता है, sin theta positive होता है, इसका मदलब हमें sin theta की value positive लेनी है, इन दोनों में से 4 by 5 positive value है, minus 2 by 3 negative value है, इसका मतलब यह value महीं हो सकती, तो हम यहाँ पे sin theta की value 4 by 5 ही consider करेंगे, बस अब हमें यहाँ पे put कर देना है, यह क्या पूछा है हमसे, 10 theta plus cos theta plus 7 theta, लेकिन हमारे पास है sin theta, बस इसका सबसे easy method है solve कर लेका, आप यहाँ पे right angle एक triangle form कर लीजे, यह होगे triangle, suppose यह angle होगे theta, यह होगे 90 degree, sin theta क्या होता है, perpendicular upon hypertonius, राइट, तो perpendicular होगे 4, hypertonius होगे 5, और 3, 4, 5 क्या होता है, triplet होता है, वह यहाँ पे fit better है, तो यह होगे 3, base होगे 3, बस अब आप यहाँ से values लगा दीजे, 10 theta क्या होता है, perpendicular upon base, यह होगे 4 upon 3, राइट, plus cos theta क्या होगे यहाँ से, यह होगे 3 by 5, ऐसे ही set theta क्या होगे, वह होगे cos theta का diverse, sorry reciprocal, तो वह होगे 5 by 3, यह value आगई, अब हम क्या करेंगे, सीरिश सीरे आप LCM ले लिजे, 3 और 5 का LCM होगे 15, तो यहाँ पे हो गया, 3 by 5 is a 15, 5 by 4 is a 20, plus 5 by 3 is a 15, 3 by 3 is a 9, plus 3 by 5 is a 15, 5 by 5 is a 25, तो यह क्या आगया, एड़ करके 54, divided by 15, इसका मतलब यह क्या आगया, 3, क्योंकि 15 by 3 is a 45, बचा 9 by 15, अब हम इसको और साफ कर सकते हैं, आप इसको 3 से कैंसल कर दीज़ें, 3, 3 is a 9, 3, 5 is a 15, तो क्या बचेगा हमेर पास, 3, 3 by 5, यह हो गया, आंसर, इसका मतलब, option number C, right, I hope आपका यह समझ में आ रहा है, आप SAC, CGL, CHSL के साथ साथ, बाकि सभी SAC exams के pre-mains और descriptive की तयारी सिंगल प्लान लेके कर सकते हैं, अकाड़मी प्लस का, जिसके नदर आपको अभीने साथ की complete maths, पवन राऊ सर्व, रानी मैं, वाइफर स्टरी, प्रतियोगीता मंत्रा के साथ, सभी educators के सभी courses, मिल जाएंगे, बस आपको अपना plan चूस करके, आपको referral code की जगा लिखना प्रतियोगीता मंत्रा, बिना space के, जैसे ही आप इस discount code को लगाएंगे, आपको maximum discount मिलेगा, आपको इस rate में plan पढ़ जाएंगे, अगर आप किसी और category में भी त्यारी कर दाएंगे, चाहिए UPSC है, बैंकिंग या रेलवे, हर एक category में same discount code लगा के, आपको maximum discount मिलता है, बस आपको बिना space के लिखना है, प्रतियोगीता मंत्रा, I hope आपको वीडियो पसंदा है होगा, all the very best for the exam, thank you so much. Good evening, good evening, सभी लोग फटावट से join कर लो, अपने इस session में हम number system का जो पहली class है, वो हम start करने वाले है, LCM, HCF बहुत important class, इसलिए होने वाली है, क्योंकि ये एक ऐसा base है, जिससे हलवा CGL, जितने भी SST की exams होते हैं, सब में सवाल पूछे जाते हैं, और कोशिश हम यह करेंगे, जिसने पहले कभी भी नहीं पढ़ा, उसके लिए भी important रहे, और जो पहले पढ़ चुका है, उसके लिए भी important रहे, चलो, फटावट से सबी लोग आ जाओ भई, सूरज हाए, welcome, स्टार्ट करते हैं, अपना session बिना time ख़राब करते हैं, बिल्कुल basic से मैं start करूँगा session को, मैं यह मान के चलूँगा, कि आप पहले से इस chapter के बारे में, थोड़ा बहुत जानते हैं, बिल्कुल basic basic बाते, फिर भी मेरी कोशिश यह रहेगी, कि आपको इस तरीके बढ़ा दूँगी, अगर आप इसमें परेशान है, कुछ भी है, सबी चीज़े मैं हाँ पर आपको कवर कर दूँगा, hello, welcome everybody and good evening, and welcome to the session, रेखो, हम लोग यहाँ पर जो आज पढ़ने वाले हैं, वो LCM, HCF है, बिल्कुल basic to advanced समझाएंगे, pre, main, सभी type के हम सवाल यहाँ पर discuss करेंगे, लेकिन सभी बातों को आगे बढ़ाने से पहले, जो important बात है, वो यह है, कि LCM और HCF होता क्या है, इस बारे पर थोड़ी सी बात करेंगे, starting के 10 से 15 minute, आप यह मान के, चलो हम वो बाते करेंगे, करीब starting के 5 minute तो specifically, जो आपको already आती होगी, वो इसलिए देखो, जब 2 का table याद करा होगा, तब ही 20 तक पहुचे होगे, तब ही automatically logic से 2000 का table भी बना लेते हो, तो starting के 5 minute वो 2 का table में आपको बताने वाला हूँ, जो की आपको मदद देगा बढ़े tables को याद करने में, हाई पंकच, welcome to the session, तो देखो जो LCM होता है, वो होता है least common multiple, अब इसका क्या मतलब है, और एक होता है HCF, अब basic सी बात करते हैं, मैं आपको शुरू करता हूँ, माल लो 3 के पहाड़े से, 3 का पहाड़ा लिखता हूँ, 3 का table लिखता हूँ, तो 3, 6, 9, 12, 15, इस इसाब से आगे चलता रहेगा, अगर मैं 5 का लिखता हूँ, for example, 5, 10, 15, 20, 25, इस इसाब से आगे चलता रहेगा, Hello everybody, फटावर्ट से सभी जॉइन कलो, और इसके पहाड़े में भी आता हूँ, बता दो भईया, फटावर्ट से क्या होगा, यहाँ पर मुझे लिखता है, 5 है, 10 है, 15 है, यहाँ, 6, 9, 12, 15 है, यानि 15 ऐसा है जो इसके पास भी है, इसके पास भी है, यानि इन दोनों का LCM हो गया, 15, I know ऐसे निकानना नहीं है, लेकिन पहले समझ तो आए हमें करना क्या है, उसके बाद ही तो हम लडाई पर जाएंगे, इसके कितने multiples possible है, 3 के कितने multiples possible है, option number 1 देता हूँ, 1, option number B देता हूँ, 2, option number C देता हूँ, infinite, option number D देता हूँ, 4, कितने multiples हैं इसके, how many multiples of 3 are possible, 1, 2, infinite या फिर 4, good evening स्ने, हाँ, good evening, कितने multiples possible है 3 के, infinite multiples possible है, याद रखना, क्योंकि जो 3 है, उसका पहाड़ा गिनोगे, उसका टेबल गिनोगे, तो कहीं तक भी जाएगा, तो हमेशा ध्यान रखना, जो LCM होता है, वो एक ही होता है, लेकिन जो multiples होते हैं, वो उसके अंगिनत भी हो सकते हैं, इस चीज़को आपको छोड़ी सी बात आपको ध्यान में रखनें, अब important बात सुनो, सवाल के stripe से frame होते हैं, एक्जाम में ध्यान से सुनो, कोई number है, मालो, ABC आपको दे दिया, ABC उसने आपको दे दिया, जी, इनका मुझे बताओ, कौन सा ऐसा number है, जो इन तीनों को, जो इन तीनों से भाग होता है, तो आपके अगर हो LCM निकालोगे, for example, 10, 15 और 20, मुझे इनका LCM बताओ, 20 का LCM क्या होगा, देखो, एक तो basic method होता है, basic method में क्या होता है, मैंने 10 को तोड़ा 2, 5 में, इसे तोड़ा 3, 5 में, इसे तोड़ा मैंने 2, 2, 5 में, जो common है, वो एक ही वाल लिख लो, जैसे 5 है, 5 एक ही वाल लिख लो, है न, 5 मेंने लिख लिया, अब उसके इलावा, बाकी सब को ध्यान से देखो, 3 लिखा है, 3, 2, 6, 2, 12, इस हिसाब से आगे बढ़ोगे, आपको दिख गया भी है, 12, 5 से आगे अपना 60, इस हिसाब से आपको framing करने है, बिल्कुल बेसिक सी बात मैंने आपको बताई, अगर मैं HCF की बात करता हूँ, लेकिन, HCF की केस में थोड़ी सी कहानी different है, कैसे different है, उस चीज को ध्यान से समझो, मुझे माल लो, HCF निकानला है 12 का, 12 का, HCF का मतलब मैं ऐसा मानूँगा की मुझे bracket से कुछ common निकानला है, 12 और 16 का मुझे HCF बताओ, फटाफट से, बिल्कुल basic basic सवाल है, तो school level के सवाल अभी मान के चलो, मैं आपको करा रहो, लेकिन मुश्किल से 57 मिनिट जिससे के आपको आइडिया लग जाए हम क्या पढ़ने वाले हैं, 12 और 16 का भी यह लिखा 3 into 2 into 2, यह लिखा 2 into 2 into 2, जो common आ सकता है, जो वो आपका है सीधा सीधा, HCF क्या common आ सकता है, common आ सकता है इसका 4, देखो, यहाँ पे है और यहाँ पर है, common सिर्फ यह आ सकते तो इसका HCF हो गया चाल, बिल्कुल basic सवाल है, कोई pressure वाली बात नहीं है, हमें इस method से लेकिन करना नहीं है, क्योंकि करना जिस method से वो मैं भी आपको सिखाऊंगा, हमेशा ध्यान रखना, HCF के case में आपको एक ही बात याद रखनी है, small powers, इसका क्या मतलब है अभी बताता हूँ, और जो LCM आपका है उस case में आपको याद रखना है big powers, सिरफ इतनी इसी बात याद रखनी है, LCM की case में बड़ा बड़ा खेलेंगे, HCF की case में छोटा छोटा खेलेंगे, गुड़ीवनिंग आशा, गुड़ीवनिंग, बताओ जी क्या होगा इसका, मान लो अभी के लिए एक बात, मेरी ध्यान से सुनना, यहाँ पर आपको इसका LCM, यहाँ पर क्या क्या given है आपको देखो, अगर मैं बोलूँगा, HCF तो आपको छोटी पावर से खेलना, ऐसा concept चलेगा, ठीक है, अब यहाँ पर ध्यान दो, एक नया method सिखाता हूँ, जोकि actual में best method है, इसे निकान लेगा, जब लंबी calculation होगी, तब आपको इस बात समझ आएगी, मान लो, इन में से बड़ा कौन सा है, गुड़ीवनिंग अंजली, इन में से बड़ा कौन सा, इन में से बड़ा है, 60, मान लो, यही LCM है, हमने मान लिया, यही LCM है, अब बस इतना बता दो, इसके पास कमी किस-किस की है, कमी इसके पास इसे 36 लाना है, इसके पास क्या क्या यहां पर है, 5 है एक तो, एक 2 है, 2 है और 3 है, यहाँ पर क्या क्या है 2, 2, 3, 3 मुझे बताओ क्या ऐसा है जो इसके पास extra है ध्यान से देखो बाकि 2, 2, 3 तो इसके पास भी इसके पास भी यह 3 है ने extra 3 से multiply कर दो यानि 60 को 3 से करो गो 180 आगया आप कांसे बहुत मैं जानता हूँ कुछ बच्चों को समझ आया है कुछ को नहीं आया है तो क्या हो गया फिसे एक बाटराय करते है 360 नहीं होगा इस चीज़ को समझो एक आध एक्जामपल ओ देता हूँ उसमें आप मुझे खुद कोशिन करके दिखाएंगे इसका अगला सवाल देता हूँ मैं अपने पास से सबी लोग एक बाट फटा फट से कॉमेंट में मुझे बताओ बात समझ आ रही है अब इससे भी एक बड़िया मेथड देखते हैं जिसे अपना और टाइम बचेगा माल लो 36 और 60 का मुझे LCM निकानना है हमेशा याद रखना यहाँ पर HCF निकानने का जो best method होता है वो यह है HCF जो होगा या तो वो इनका difference होगा या फिर वो होगा factor of difference factor of difference मुझे बताओ भी या इनका difference क्या है difference कितना है इनका difference नहीं आया कोई दिक्कत नहीं है आशा कोई दिक्कत नहीं अभी दुबारा समझाएंगे विफिकर दो difference है 24 या तो 24 होगा answer या 24 का कोई factor होगा जिसे 12, 6 इस हिसाब से थोड़ा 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 आप मैं level बढ़ाऊंगा चीजों का मैं उमीद कर दो आपको थोड़ी थोड़ी concept समझाएंगे number देता हूँ मैं आप आपको ती number मैं लिखके दे रहा हूँ 120, 90 और 48 आशा आपको अब समझा जाएगा इसका मुझे LCM बताओ कितना होगा अब देखो इसका LCM निकान ले जाओगे तो हो सकता है बहुत लंबा method पहुच जाओ लेकिन एक बात ध्यान दो सबसे बड़ा क्या है? सबसे बड़ा इसका 120 सबसे बड़ा 120 है मान लो यही इसका LCM है अब बस यह बता दो इस पर कमी किसकिस की है एसा क्या है जो यहाँ पर नई है बताओ मुझे जैसे अगर मैं आपसे बात कर तो 48 के पास क्या क्या गैए 12 है 12 है 12 T क्या इसके पास इसके पास है? एक बार ध्यान से देखो क्या इसके पास है? एक 2 का कोई लोचा आरहientras 2 का लोचा आरह tulee तो दो इसे दे दो, एक दो आपने अपने पास से दे दिया, अब 90 पे फोकस करो, ये है 3, 3 और 2 और 5, देखो कैसे, 3, 3's और 9 तोड़ा है, और 10 को तोड़ा है मैंने 2 into 5 करें, जब मैं इसे पूरे तरीके ब्रेक करूँगा, अब बताओ यहाँ पे क्या मिसिंग है, जो मिसिं अब जो एक्जाम में सवाल बनता है, वो ये बनता है, चलो जिए, शुरू करते हैं, the least number, which, when, इस कान से आप सभी लोग ट्राइ करेंगे, ये पेपल में बहुत बाल सवाल आता है, leaves the remainder, फर्टा फर्ट से इस का अंसर ट्राइ करो, of 2 in each case is, option देता हूँ 46, option B देता हूँ 48, option C देता हूँ 50, hello Pradeep, hello, option D देता हूँ 56, पटा-फट से ट्राइ करो गई, अब एक method देखो, ऐसे सवाल, बिलकुल maths भी पढ़ाते हैं Pradeep, हम, time नहीं मिलता, maths इस वएसे आपको on Academy Plus पे नहीं पढ़ा पाता हूँ, तो मैंने सुझा, यहाँ पढ़ा देता हूँ आपको, सबसे छोटा वो number, हमेशा ध्यान रखना ऐसे में जो best method होता है, वो होता है, option से खेलो, option से खेलना best रहता है, यानि ऐसा कोई number बताओ, कोई सावी number ऐसा होगा, जिसे जब आप चार से, कभी आप उसे 6 से, कभी 8 से, कभी 12 से, कभी 16 से, जब भी भाग करोगे, आपके पास 2 बचना चाहिए, मान लो जी, मैं इसे भाग करके देखता हूँ, जब मैं 4 से भाग करूँ, दो नहीं बचना हटा दो, इसे भाग करना हूँ मैं 4 से 44 पर 2 बच्रा चलो सही है फिर 6 से भाग करके देखो 6 से जब मैं 46 को करूँगा 4 बच्रा ये भी गलत हो गया 56 को 4 से भाग करके देखो ये भी नहीं काम बना आंसर होगा अपना 50 मुझे बताओ बात समझाई बिलकुल बेसिक सवाल था बहुत बार ये सवाल रिपीट होता है आपका पेपर में इस टाइप का 2 की जगा 3 कर देगा 4 कर देगा लेकिन फ्रेमिंग overall सवाल की सेम रहती है आंसर क्या होगा बई आंसर फटा फट बता दो आंसर मैं इसका कहता हूँ option number C होगा चलो जी फिर ये वाला सवाल ट्राइ करके बताओ इनके digit का सम पूछा था बिलकुल सर प्रदीप सभी सवाल कवर कर आने वाला बिलकुल बेफिक कर दो हो सभी सवाल कवर करेंगी हम यहाँ पर अगले का अंसर बताओ basic to advance चलेंगे प्रदीप जिससे आप सभी चीज़े cover कर पाओ easily सभी लोग आंसर देंगे फटाफट अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है देखो basic समझ लिया एक बार try करो नहीं बनेगा मुझे बताओ अब देखो इसमें problem क्या है यहाँ पर भी आप क्या करो वो कहता है कोई एक number है जब आप उसे 12 से 15 से 20 से 54 से भाग करते हो तो 4 बचना चाहिए गुड इवनिंग अंकित गुड इवनिंग काफ़ी सारे लोग में देख रहा हूँ सुबा से जुड़े हैं पहले अनकाडमी प्लस पर आप यहाँ भी आए हो बहुत बड़ी है बहुत बहुत शुक्रिया इसी तरी के महनत करते रहो दो-तीन महीने की बात है बस जैसा हम लोग डिसकस करते हैं क्लास में भी अब यहाँ पर 544 होगा अभी शेक का अंसर आ रहा है option number 4 option number 2 आरहा है 454 आरहा है लव कुष का अभी शेक का आरहा है 544 सभी लोग अंसर बेंगी option number 2 आरहा है कि देखो लव कुष मैं आपको बताता हो आपने इसे 12 से डिवाईड करा एक बार 12 से डिवाइड करके देखो क्या remainder आ रहा है चार अगर आ रहा है 15 से भी डिवाइड करो 15 से भी चलो आ रहा है 20 से डिवाइड करके देखो क्या 20 से डिवाइड करने पर remainder 4 आ रहा है सबसे बड़ी देखो यार एक तरीका तो अभी मैं आपको आगे चल के सिखाऊंगा इन सब का LCM लेना उसमें 4 जोर देना चलो बहुत बहुत शुक्र आगर एक तो तरीका देखो मैं आपको बताता हूँ क्या है इन सब का LCM ले लेना उसके बाद 4 जोर देना वो लंबा मैठ़ड है उस पे सिदर दी नहीं करने इस सीधा सीधा सॉल्फ करके देखो जब मैं इसे 20 से डिवाइड कर तो देखो 20 से मैंने हाँ डिवाइड करा मिर पास बचेगा 10 यहां मैंने 20 से डिवाइड करा मिर पास कुछ नहीं बचेगा यहां मैंने 20 से डिवाइड करा नहीं बचेगा 14 यहां मैंने 20 से डिवाइड करा 4 सीधा सीधा में पास आंसर आ गया किसी से भी डिवाइड कर सकते हैं ज़रूरी नहीं है मैं 20 वोडरों 20 से करना है चाहिए 54 से 12 से 15 से जिस से मन करें उस से डिवाइड करके देख सकते हो सभी के केस में आपका आंसर बिलकुल सही आएगा लेकिन ये प्रॉब्लम कहां आती है जब लंबा सवाल बन जाता है जैसे कि अगर मैं आपसे बात करता हूँ इसी को अगर दूसरे वेथर्ट से निकान ला हूँ जैसे तो क्या करेंगे 12 का 15 का 20 का और 54 का LCM लेंगे ध्यान से सुनना उसके अंदर जोड़ देना जो रिमेंडर है यानि LCM में रिमेंडर जोड़ना है ऐसे सवालों में हमेशा ध्यान लखना LCM के अंदर रिमेंडर जोड़ना है हमें अपना अंसर आ जाएगा मुझे उमीर है बात समझ आ गई होगी एक बार सभी लोग बताओ भी बात समझ आई है अगला सवाल देओं फिर मैं इसी बात पर चलो जी देखें अगला सवाल क्या है अब पहले रिमेंडर सब में सेम था सब में पहले रिमेंडर बिलकुल सेम था अब रिमेंडर भी सब में अलग-अलग है पहले remainder तीनों से भाग करने पर सेम आ रहा था अब remainder आ रहा है जब आप किसी नंबर को भाग करते हो 4 से remainder आना चाहिए 1 जब आप किसी नंबर को भाग करते हो 5 से remainder आना चाहिए 2 जब आप उसी नंबर को भाग करते हो 6 से तो remainder आना चाहिए बताओ जी क्या answer होगा अब आगे चलके समझाऊंगा धीरे धीरे इसमें भी जो थोड़े से टेड़े सवाल आते हैं वो कैसे solve होंगे फटावट से answer वही पहले मेरा main target देखो यहाँ पे रहेगा कि आपकी practice बहुत बढ़िया होनी शाहिए क्योंकि यह जो starting वाले सवाल है आप already मुझे मैं जानता हूँ बहुत साई लोग cover कर चुके है तो मेरा target यह रहेगा कि चीजों को आप practice करो अगर आपको पहले से भी आता है अपने special classes लगाई है तो भी आपका यहाँ पर revision हो गुद इवनिंग गुद इवनिंग सूरज बहुत बढ़ी है 57 आ रहा है अभिशेक का कपिल का लवकुष का बहुत बढ़ी है सभी लोग answer देंगे comment में गुद इवनिंग सूरज गुद इवनिंग योगेश लवकुष बहुत बढ़ी है देखोई सबसे सीधा सीधा तरीका देखो ऐसे में हमेशा न पांच से भाग करके देखा करो सिधर दी कम होती है पांच से भाग करके देखोगे तो remainder 2 आना चाहिए remainder 2 आ रहा है, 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 remainder 2 इजीली उसे कर पाते हो, अब एक और चीज का ध्यान देना, ऐसे सवाल में हमेशा, क्या करना है आपको, जो भी इनका LCM होगा, मेरी बात ध्यान से सुनना, जो भी इनका LCM होगा, उससे common remainder घटा दो, अब इसका क्या मतलब है, ध्यान से मेरी बात को सुनना, एक सवाल है, चा इनकेस, ध्यान से देखो, चार से एक यानि तीन, पांच से दो यानि तीन, तीछे से तीन यानि तीन, तो इन तीनों का LCM लेकर, उसमें से, तीन, उसमें से घटा दो, common remainder, ये भी एक तरीका होता है, इस सवाल को करने का, जब आपको option से ना खेलना हो, आप इस तरीके भी क सकते हो, ये होगा आपका answer, जैसे कि मैं आपसे एक सवाल पूछता हूँ, जैसे कि मैं एक सवाल आपसे पूछता हूँ, अगला सवाल है वो, फटाफट स्क्रीन पर आपको दिखाता हूँ मैं, चलो जी, इसका answer दो, शुरू हो जाओ, यहाँ पर क्या option divide करना असान है, option से असान पड़ेगा क्या नहीं पड़ेगा, ये कहता है, दस से भाग करने पर remainder 9 आ रहा है, आपने फटाफट से देखा, ये तो सब से आ रहा है, अब क्या करोगे, अब वो कहता है, जब 9 से भाग करोगे तो 8 आ रहा है, जब 8 से भाग करोगे तो 7 आ रहा है, यहाँ पर क्या common remainder बताना मुझे सवाल गा 359 होगा बहुत बड़ी अभी शेक का आ गया है answer common remainder बताओ भी इसका देखो 10 में से 9 गए 1 9 में से आड़ गए 1 यहां भी 1 यानि कुछ मत करो सीधा सीधा इनका LCM ले लो 10, 9 और 8 का इनका LCM सीधा सीधा ले लो उसमें से आप 1 को घटा दो LCM ले लो इन तीनों का उसमें से 1 को घटा दो अपना answer होगा इन तीनों का LCM आएगा 360 360 में से जैसी आप 1 घटा होगे बहुत बड़ी है भी 359 आगा काफी लोग का answer आ गया है जो कि है option number 3 मुझे उमीर है मज़ा आ रहा होगा सेशन में सीखने को मिल रहा होगा आप सभी को बताओ जी एक बास सभी लोग comment में मुझे बताओ सीखने को मिल रहा है level बढ़ाओ अभी तक तो बिलकुल basic सवाल चल रहे हैं थोड़ा थोड़ा level बढ़ाते जाते हैं आपर चलो अब इसी को थोड़ा सा combine करते हैं हम एक और concept के साथ वो कैसे चलो जी सवाल देखो स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा सवाल फटाफट से इसे try करो the least number which one divided by 16, 18, 20, 25, leave remainder 4 यानि कोई एक ऐसा number है जिसे जब आप भाग करते हो 16, 18, 20, 25 जिसे तो हर बार 4 बचेगा बिल्कूल ठीक है जी जब आप साथ से भाग करते हो तो कुछ नहीं बचेगा बताओ भाई या क्या answer है देखें जड़ा कौन answer देता है देखो जी 16 से भाग करना क्या असान है बिल्कूल असान नहीं है अब एक कमाल की बार देखो क्यों ना मैं सब में से 4-4 हटा दू मुझे पता है 18 से भाग करूँगा मैं चलो पहले 20 से भाग करके देखता हूँ 20 से जब मैं भाग करूँगा मैं पस remainder 4 आना चाहिए क्या यहाँ पर remainder 4 आएगा 20 से भाग करके यहाँ तो 2 बचेगा हटा दो यह पूरा पूरा कट जाएगा हटा दो यहाँ तो remainder 0 आएगा 4 आ रहा है अभी शेक का अंकित का भी 4 आ रहा है बहुत बढ़िया यहाँ पर remainder जो आएगा वो 2 आएगा यह भी हटा दो बचे यह दोनो अब इन दोनों में कैसे चेक करा जाए ध्यान से मेरी बात को देखना जब 17,004 है 18,004 है अब इन दोनों में मुझे मेली खेलना है साथ से भाग करके मैं चाहूं तो इने भाग करके देख भी सकता हूं अपने पास 2 eliminate हो गए तो चाहूं तो इसी टाइप से आगे भी कर सकता हूं मुझे बताओ बात समझारी है लेकिन एक बात और पंगे वाली मान लो option में दोनों के दोनों ही 7 से डिवाइड होते हैं अगर मैं आपको कहता हूं आप मुझे 18,004 कह देख दूसरा कुछ वहला ऐसा मिल जाता है जो खुद भी 7 से डिवाइड होता है तब क्या करोगे तब आपको थोड़ा सा smart work करना पड़ेगा इनका LCM निकालना पड़ेगा कैसे 16 का 18 का 20 का सबसे बड़ा कौन सा है सबसे बड़ा 25 है माल लो 25 ही LCM है अब जो जो 25 के पास नहीं है उसे दे दो मैं जानता हूँ ये method आपको थोड़ा सा भारी लगता है लेकिन आपको समझना पड़ेगा 16,18,20 और 25 ये 4 नंबर आपको दिख रहे हैं सबसे बड़ा कौन सा है 25 माल लो 25 ही LCM बस मुझे इतना बताओ ये है 5 और 4 इसके पास है 5 और 5 क्या दो इसे? इसे एक 4 दे दो दे दो अब इसके पास क्या क्या है? इसके पास है 9 और 2 क्या दे दो इसे? 9 दे दो बिलकुल इसके पास है 4 और 4 इसके पास एक ही 4 है तो इसे एक और 4 देदू मुझे बता कॉंसेट समझ पारे हो क्या करना है यही आपका अंसर होगा 25 को जब आप इससे मल्टी यह आया 5 पंचे 25 इंटू 400 उसके बाद आप क्या आगे क्या करोगे 100 को 36 से करोगे 3600 आगया क्योंकि रिमेंडर 4 बच रहा है मुझे उमीर है आपको बात समझा रही होगी रिमेंडर 4 बच रहा है इस वएसे जो आंसर होगा 3600 के प्लस 4 होगा आगे चलते हैं चलो जी एक CGL Tier 2 का सवाल करके देखते हैं सबसे बड़ा 4 अंको का वो नंबर मुर्शीद मैं कोशिश यह कर सकते हैं लेकिन उस केस में देखो क्या है फिर आपको अगले से पेरिंग लेनी पड़ेगी जो जो मिसिंग हैं अंकित हमें वो मेंशन करना है वहाँ पर जो कोई बात नहीं कोई दिख करनी है अभिशे किसी तरीके सीखते हैं 9 मैंने इसलिए लिखा यहाँ पर क्योंकि इस सबसे बड़ा चार अंको का नंबर देखो भही आज खाना वाना अपना लेके बैटना मेरा टारिगेट यह है कि मैं तब तक नहीं जाने दूँगा जब तक पूरा LCM HCF नहीं निपड़ जाता अराम से पूरे सेशन को अटेंट करो इसके बाद ना टीर 1 टीर 2 सब चीज़ बिल्कुल बेसिक सवाल देखो टीर 2 में भी कभी बार ऐसे सवाल आते हैं सिंपल सिंपल से शुरू करते हैं भाईया मैंने मानलो भाग करा 10 से 10 से भाग करते ही मुझे पतल लग यह हट गया यानि प्यों की पीछे 0 नहीं आ रहा 20 से देखा तो देखो 0 से तो 0 उड़ता है 0 उड़ने के बाद मुझे देख गया 999 में भी नहीं आ सकता यानि ये भी हट गया बच गया दो 9980 9960 अब एक कमाल की बाद फिर मैंने इहां पर ध्यान दी बहुत बढ़िया है वह यह answer आ रहा है option number 2 कपिल का अभिशेक का answer 2 आ रहा है फिर मैंने एक चीज देखी कि यान पर आप अच्छे इसका मतलब ये होगा answer होगा आपका option number 2 वीडियो pause हो गई है नहीं वीडियो pause नहीं होई होगी कपिल एक बार प्रीफरेश करके देखो option number 2 हुआ इसका answer मुझे उमीद है आप सभी को बात समझ आ गया होगा अब अगर हमें इस तरीके नहीं करना तो उसका भी तरीका आप समझो ध्यान से आपको क्या करना है आपसे ये तो होगया अपना option elimination method अगर ऐसे नहीं करना तो भी ध्यान से समझो आपको सबसे पहले लिखना है greatest four digit number क्या है भईया four digit number सबसे बड़ा four digit number जो greatest है वो है 9999 इसे आपने भाग करना है इसके good evening good evening अमर्दीप LCM से कैसे वो भी सिखाता हूँ आदित्य मैं आपको दूसरा method भी समझाता हूँ फिर से बता देता हूँ बेफिकल अंजली मैंने क्या करना है सबसे बड़े number पर जाना है मैंने सबसे बड़ा number देख लिया देख लिया जी ठीक ह मुझे बताओ 10 का 15 का और 20 का LCM क्या होगा फटा फट से बताओ इसका होगा देखो 20 को 3 से करूँगा 60 हाएगा मेरा LCM 60 से जब मैं इसे भाग करूँगा तो मिरे पास remainder क्या बचेगा ध्यान से देखना जो remainder बचेगा जो कि इस case में कित्ता होगा देखो इस case में सीधा सीध फाल्तु है तो फाल्तु को अगर मैं हटा दूँ तो क्या मेरा काम बन जाएगा तो मेरा answer क्या होगा फाल्तु को मैं जैसे हटा दूँगा तो आएगा 9960 ये मेरा answer होगा ये आप इस तरीके कर सकते हो और बाकी अंजली में आपको दूसरा method समझा देता हो आपको इसमें अ अब 2 से तो भाग होना चाहिए ये 2 से भाग नहीं होता इसे भी हटा दो बच गए 2 इस टाइप से 2 बच गए अब अगर मुझे 15 से भाग करना है तो मुझे पता एक 3 होना चाहिए एक 5 5 का तो कोई relation ये दोनों कट रहे हैं 3 के लिए मैंने sum करा 9,9,18 और 8 करके देखा 9,9 और 6 करके देखा ये पूदा पूदा डिवाइड बाइ 3 होदा है तो ये ही आंसर है option number 2 मुझे उमीर बात समझा गई होगी अब देखो ये तो हो गए basic level के सवाल थोड़ा से मैं चाहूंगा कि मैं level बढ़ाओ क्योंकि काफी देर हो गई हमें सब चीजे समझते वे थोड़ है आगे अगले सवाल की तदफ चलो दिए इस सवाल को मेरे कहने से एक बार ट्राय करो नहीं बनेगा कोई टेंचन नहीं है मैं बताऊंगा एक बार अपने हाथ से ज़रूर लगाओ सबसे बड़ा नंबर the greatest number which when subtracted from this सबसे बड़ा नंबर इसमें से मैं क्या घटाऊं एक ऐसा नंबर देगा जो की 20 से 28 से 32 से 35 से चारो से भाग होता है बड़ीया सवाल है एक बार ट्राय करो नहीं बनेगा मैं बताऊंगा अभी polynomial वाले question चलो ठीक है couple बेफिकर दो वो भी करा देंगे बताऊ भी फटा फट से try करो पूरा time देता हूँ कि math से दो प्राक्टिस के लिए आपको time चाहिए होगा देखो यहां पर वो सवाल जो कह रहा है मैं आपको ध्यान से समझाता हूँ वो कहा रहा है इस number में से मैं ऐसा क्या घटा दूँ कि जो बचा है जो बचा है वो पक्का पक्का मालू मैं हाँ पर बताता हूँ कि star बचा है तो star divide होना चाहिए 20 से बढ़िया से 28 से होना चाहिए 32 से होना चाहिए 35 से होना चाहिए क्या मैं कह सकता हूँ 4 होगा answer आ रहा है अभीशेक का 4 आ रहा है answer मैं देखता हूँ एक answer में पर 4 आ रहा है तो क्या मैं कह सकता हूँ पक्का पक्का इसका LCM ठीवाइड होना चाहिए यानि star जो है वो इस इन 4 के LCM से भाग होना चाहिए ऐसी कोई बात सी आ रही है यही तो नंबर होगा भाया दुबारा समझो मैं जानता हूँ अब session थो ओड़ा सा heavy होता जाएगा हर एक question के साथ-साथ वो ही मैं आपको में लिए सिखाने हो देखो आदे घंटे के अंदर हमने actual में चीजों को पहले से जादा अच्छे से समझा है बिल्कुल सही कह रहे है अंकित मैं पूरी कोशिश करूँगा कि आने वाले महीनों में आपको प्लस पे भी maths करा दूँ बेफिकर रहो यहाँ पर ध्यान से समझो इन चारों से exactly भाग होने वाला सबसे छोटा नंबर क्या है सबसे छोटा नंबर क्या है बता हो जड़ा क्या मैं कह सकता हूँ इन चारों का LCM कैसे निकालूँगा माल लो सबसे बड़े वाला मैंने माल लिया 35 है LCM ध्यान से देखना मैं थोड़ी सी स्पेस बनाता हूँ मैंने इनका LCM निकालना चारों का मैंने कहा LCM 35 है 35 के बाद मैंने देखा भी यह इस पे क्या कम है इस पे है 8 अब जैसे मैं इस पे फोकस करता हूँ इस पे 5 है मैं इसे 4 दे दूँगा बिलकुल सही है विशेक बहुत बढ़ी है खुदी सही कर लिया बहुत बढ़ी है वही खुशी हो दिये देखके यानि मैं कह सकता हूँ 1120 LCM 1120 आ गया लेकिन क्या यह आंसर है नहीं यह कहता है इस में से क्या घटाओं के यह आजाए क्या घटाओं के यह आजाए तो क्यों ना 5 8 3 4 में से 1120 को घटा लो तो आपके बाद सीधा सीधा आएगा 4714 यानि इतना हटा दो इस में से 4714 घटा दो तो जो भी आंसर आएगा वो आपका पूरा पूरा डिवाइड होगा इन 4 नंबरों से एक बार मुझे फटा फट से कॉमेंट में आके मिलो मुझे बताओ बात समझाई सभी को क्या खेल चल रहा है इन सवालों में क्या हो रहा है बहुत important सवाल है यह सब बहुत बच्चे इसमें option number 1 मार के आएगे क्योंकि उनका 1120 आएगा वो बिना सोचे समझे टिक कर देंगे जो की धाई नंबर का नुकसान करा देगा मुझे उमीद है बात समझाई होगी चलो बहुत बढ़ी आ गया तो मुझे उमीद है आप सभी को बात समझा गही होगी और देखो जैसा काफी सारी लोग मैं देख रहा हूँ पूरे एक साल के लिए आपको मिल जाएगा अगर आप फाइनल पेमिट के समझे प्रतियोगी ताम मंत्रा डिस्काउंट कोड लगाओगे वो बहतरी इन तरीके अपनी तयारी करो अगर किसी भी काटेगरी में है मेरी दस बाई तक क्लास हो या नौ बाई तक क्लास हो जिससे कि आप चीज़ों को समझ पाओ ये डेड़ से दो घंटे क्लास में मिनिमम सोच रहा हूं उसने हां जिससे आप हर एक कुश्चन में आपका कवर कर आप हो अब बहुत बच्चे कह रहे थी कि सम अफ डिज़िट्स का सवाल आया अब हम तो सीख के चले जाते हैं घर से ऑप्शन एलिमिनेशन यहां पर कैसे लगाओगे यहां पर कैसे लगाओगे सोचों किस-किस को इस टाइब के सवालों में दिक्कत होती है सबसे छोटा नमबर लेट्स दिलीस नमबर अफ शिक्स डिज़िट्स विच्वें डिवाइड़ बार चार छे दस पंदरा लीज़िट्स दर इन इच केस द से रिमेंडर दो भी एन बताओ एन की डिज़िट्स का सम क्या है यह कहता है एन एक नमबर है जब आप उसे भाग करते हो चार से छे से दस से पंदरा से तो हर बार रिमेंडर दो देता है अब एन जो है सबसे छोटा नमबर है छे अंकों का बताओ भाईया एन की डिज़िट्स का सम क्या है एक बार मुझे कॉमेंट में आके मिलो किस किसको दिक्कत होती है ऐसे सवालों में देखो मैं आपको समझाता हूँ आप से वो कहता है सबसे छोटा नमबर छे अंकों का है सबसे छोटा नमबर मान लो आपके बास है एक दो तीन चार पाच यह सबसे छोटा नंबर है लेकिन वो कहता है कि इन सबसे भागों के रिमेंडर दो बजना चाहिए तो क्यों ना इसका LCM निकालना मुझे बताओ यह LCM क्या होगा क्या 5 answer है कपिल पूछ रहे है बिल्कुल सही कह रहे है आपन नहीं होगा अमिद का 1 आ रहा है अब deaf कपिल का 5 आ रहा है देखो मैंने सबसे पहले इसे LCM से भाग करना है और मुझे इसके बाद मिल गया क्या मिल गया remainder मेरे पास आ गया 40 तो मुझे पता लग गया कि अगर मैं इसमें से 40 को PDF के बेफिकर दो टेक इस PDF आप आराम से access कर सकते हो और मैं यही suggestion आपको दूँगा कि आप यहाँ पर questions की सब की practice करो क्योंकि PDF में सिरफ हो सिरफ questions होते हैं अब यहाँ पर एक point को ध्यान से समझे मैंने इसे 60 से भाग करा है तो क्या आएगा 99960 क्या यह 6 अंको का है नहीं है ना तो क्या यह answer होगा तो अगर इससे 40 ले लिया तो क्यों ना मैं इसे अपने पास से 20 दे दूँ तो भी तो यह 60 से भाग हो जाएगा तो भी तो यह 60 से भाग हो जाएगा तो क्या मैं कह सकता हूँ मैं इसे 20 देने के बाद मेरा रकम यह बन गई मुझे बताओ एक बार समझाई बात मेरी जो value है वो यह बन गई लेकिन यह कभी भी गड़वड है वो गड़वड क्या है उसी इसको ध्यान से समझो यह नमबर पूरे तरीके 60 से भाग होता है बिलकुल सही कह रहे हो लेकिन अपने को 2 remainder भी तो छोड़ना तो क्या मुझे इसे 2 अपने पास से देखकर अपनी रकम यह बनानी पड़ेगी 1000022 क्या यह final number 1 के आएगा एक बार बताओ मुझे अगर यह number 1 के आएगा तो 1 प्लस 0 प्लस 4 जानी मैं बोलूँगा आपका सीधा सीधा आएगा 5 मुझे बताओ बात समझाई एक बार मैं फिर समझा देता हूँ मैं जानता हूँ यह थोड़ा सा confusing था ध्यान से सुनो मेरे को वो सबसे पहले मैंने बिल्कुल बेफिकरो पवन मैं खुरी आपके कहने से पहली दुबारा बता रहा हूँ मैंने इनका LCM निकाल लिया LCM मैंने निकाला है 4 का, 6 का, 10 का और 15 का LCM मेरे पास कितना आगया LCM मेरे पास आगया 60 अब वो कह रहा है कोई सा ऐसा नंबर है सबसे छोटा 6 अंकों का तो मैंने इस से शुरू करा 60 से भाग करा मुझे पता लग गया कि remainder मेरे पास 40 आगया है remainder मेरे पास 40 आगया है मेरे पास दो option है या तो मैं इस में से 40 घटा लूँ तो भी बढ़िया है या फिर मैं क्या करूँ इसे अपने पास से 20 दे दू तो भी बढ़िया है मुझे उमीद है ये बात सभी को समझा गई होगी अब मुझे अगर घटाओंगा तो 5 डिजिट नंबर बन जाएगा वो बनाना नहीं ये बनाना नहीं 6 डिजिट बनाना है तो मेरा नंबर आ गया ये ये फाइनल नंबर मेरा तयार है लेकिन एक प्रॉब्लम है ये पूरा पूरा साट से भाग होता है और सवाल ये कहता है कि 2 रिमेंडर आना चाहिए अरे तो एक काम करते हैं ना दो अपने पास से दे देते हैं ये भी खुश हो जाएगा हम भी खुश हो जाएंगे तो अपना फाइनल नंबर बना है ये मुझे उमीद है बात समझ आ गई होगी आप सभी को ये फाइनल नंबर बना है अब ये फाइनल नंबर बना है तो 1 प्लस 2 प्लस 2 आंसल आ गया अपना 5 मुझे उमीद है समझ आ गई होगी बताओ एक बार चले भी आगे अब अगर इतनी लंबी चोड़ी कहानी आपको नहीं करने तो digital sum से भी आप इस सवाल को कर सकते हो कि जैसे आपको पता है कि ये 3 से भाग होने पर 2 छोड़ेगा तो इन में से कौन सा ऐसा है जो 3 से भाग होने पर 2 छोड़ रहा है क्या ये छोड़ रहा है नहीं ये छोड़ रहा है नहीं ये छोड़ रहा है सीधा सीधा 5 पर टिक कर सकते थे लेकिन वो आने वाले session में मैं आपको digital sum पढ़ाऊंगा तो उस case में आपको और जादा easy रहेगा इस सवाल को करना LCM कैसे निकालना है पवन मैंने आपको यहाँ पर समझाया है LCM के लिए देखो आपको क्या करना होता है जो सबसे बड़ा number होता है उसे आप consider करते हो कि वही आपका LCM है माललो यहाँ पर 15 है फिर देखते हो 15 पर क्या कम है जैसे 10 के पास 2 और 5 है और 15 के पास 3 और 5 है तो इस पर 2 की कमी है इसे 2 दे दो इस हिसाब से इसे contribute करते जाओगे आपका LCM निकल जाएगा मैं दुबारा समझाते हूँ एक बड़ आपको माललो मुझे 4 का 6 का 10 का 15 का निकल ला है सबसे बड़ा number LCM है 15 यह है 2 और 2 यह है 2 3 यह है 2 5 मुझे बस इतना बता दो इसके पास क्या क्या है 3 5 है क्या इसके पास 2 है नहीं है दे दो 2 दे रिया इसके पास 2 है हाँ है 2 है हाँ है 2 है है 2 नहीं है देखो 2 तो एक और दे रिया 2 3 6 और 10 60 हपको LCM है मुझे उमीर है समझा गया होगा अगला सवाल फटावर्ट से फिक करके दिखाओ चलो जी अ number between 1000 and 2000 जैसे जब आप भाग करते हो 30 से 36 से 80 से तो 11 remainder देता है बताओ जी number क्या है बढ़िया सवाल है एक बार try करो आपने देखा होगा शुरू में हम कितने basic सवाल कर रहे थे लेकिन अब धीरे धीरे हमने level बढ़ा दिया है चीजों का और actual level पे हम अब आते जाने है अब ही बहुत कुछ आगे भी सीखाना है मैंने आपको इसी session में फटावर्ट से try करो भी देखें किस cancer आता है देखें किसा आता है पॉइंट इंपोर्टेंट है वो यह है कि 30 को देखो 36 को देखो 80 को देखो सबसे बड़ा 80 है ना तो मैं कहता हूँ 80 ही सबसे बहले तो LCM फटा फट निगालना सी को 80 ही आपका वो है यहां पर आपको क्या दिख रहा है 3 2 5 यहां पर आपको दिख रहा है 3 3 2 2 देखो 339 तो इस हिसाब से आपको अलग अलग दिख रहा है बहुत बढ़ी है 1450 बना रहा है अभिशेक का मरदीब का बहुत बढ़ी है वह इला जवाब इसके पास क्या क्या है 2 2 2 2 और 2 और 5 टूड़ा फोटूजा 8 और 10 बिल्कुल सही करा बिल्कुल सही करा मरदीब तो मैं ultimately कह सकता हूँ कि जो मेरा LCM बनेगा क्या वो बनेगा जब मैं इसे solve करूँगा तो यहां से 2 3 दे दूँगा मैं इसे वो मेरा काम बन गया 720 बन गया अब आगे चलो चीजों को आगे लेके यहां पर पॉइंट आपको जो फोकस करना है वो यह फोकस करना है कि आपको 11 जो है 11 remainder आना चाहिए यानि जो भी आपका LCM आया है उसमें आप 11 जोड़ना मत भूलना LCM निकालो LCM को आप के से multiply करो और बस बात खत्म 14, 51 जिसका भी answer आ रहा है बहुत बढ़िया है अब दूसरा तरीका भी आप अपना सकते थे इस सवाल को solve करने में यहां पर method number 2 समझो method number 2 क्या है अगर 11 remainder आ रहा है और मैं 11 इसमें से हटा दू तो क्या है पूरा का पूरा भाग होगा यह है 1701 यह है 1630 और यह है आपका 1512 30 से कौन-कौन भाग हो सकता है बस यह देख लो यह तो पीछे 0 ही नहीं है हटा दो अब इन दोनों को देखो यह 30 से भाग हो इनी सकता है क्योंकि इसके sum of digits आ रहे 6 plus 3, 9 plus 1, 10 यह भी वेकार है answer सीधा हो गया मुझे बताओ समझ आया दोनों method सीखने बहुत ज़रूरी है क्योंकि concept भी चाहिए और इसके लवाब आपको trick भी चाहिए मैंने क्या करा 11 मेरे पास remainder था 11 समय से हटा दिया जो बचा उसे मैंने 30 से 36 से 80 से भाग करके देख लिया मेरा काम हो गया आगे चलते हैं अगला सवाल देखते है चलो जी सबसे छोटा नंबर क्या है what least number must be subtracted from 1936 इसमें से मैं सबसे छोटा क्या नंबर घटा हूँ इसमें से मैं क्या घटा हूँ कि जो नंबर मेरे पास आया है जब मैं उसे 9 से 10 से 15 से भाग करूँ तो मेरे पास जो remainder है वो साथ आए बताओ जी हाई विशाल हाई वेलकम एवरिबड़ी जो जो अभी अभी जोड़े मैं आप सभी को बता देता हूँ देखो मैं यहां पर आपको कवर करा रहा हूँ मैं HCF LCM कवर करा रहा हूँ मेना टारगेट यह है कि जितने भी टाइप बनते हैं इस टॉपिक में मैं आपको सभी कुछ कवर करा दूँ या कोशिश हम करेंगे कि प्री और मेंस दोनों को साथ लेके चलेंगे ऐसा ना हो कि ऐसा कुछ नहीं है कि प्री सिरफ हो रहा है या म हो रहा है सभी चीजे एक साथ करा रहा हूं मैं बिलकुल रेविल विशाल धीरे धीरे बढ़ाएंगे आप अभी अभी आये हो फटा फट से आंसर दो लेविल भी साथ साथ बढ़ जाएगा 39 आ रहा है अभी शेक का ऑप्शन नमबर 2 आ रहा है ठाकुर का देखो वई मैंने क्या करना है सबसे पहले तो इसका LCM ले ले लेना है बताना क्या LCM आएगा 9 का 10 का और 15 का सीधा सीधा है 15 मैंने लिख रखा है यानि 3 और 5 लिखा है इसके पास 2 और 5 है 2 दे दो इसके पास क्या है 3 है और 3 है इसे एक 3 दे दो तो मेरा LCM सीधा सीधा सी नब्भे आ गया मुझे उमीद है यहां तक तो आप सभी को बात समझ आ गई होगी कि अपना जो LCM है उन नब्भे आ चुका है अब सीधा कुछ नहीं करना नब्भे से खेलना है मैंने 1936 को भाग करा नब्भे स जब मैं इसे नब्भे से भाग करूँगा तो मुझे इसके इंदर दिखेगा कि 1890 तो ऐसे ही गायब हो जाएगा वो बचेगा क्या 46 46 बचेगा अब यहाँ पर ध्यान से देखना 46 बच गया अगर मैं इसमें से 46 खटा देता हूँ तो क्या ये पूरे पूरे नंबरों से पूरे तरीके डिवाइड होगा अगर मैंने मालों इसमें से 46 पूरा उड़ा दिया तो मेरे पास बचा 1890 जोकीन सबसे भाग होता है बिल्कुल सही बात है लेकिन 46 नहीं मुझे रिमेंडर साथ छोड़ना है तो मुझे 46 में से 7 वापिस करने पड़ेंगे और आंसर में राएगा 39 मुझे उमीद है बात समझाई हूगी फिर से बताता हूँ देखो मैंने के अगर आपका LCM निकाली है 90 कोई जल्दी नहीं है अराम से चीजों को सीख के जाओ जल्दवाजी मत करो 90 मैंने LCM निकाल लिया 90 निकालने के बाद मुझे पता है मैंने इसे भाग करा तो मिले पास 1891 बच गया और 46 बच गया अगर मैं पूरे को ही हटा दूँगा तो ये तो पूरा रिवाइड हो दे लेकिन मिले को 7 छोड़ना है यानि मुझे 1890 के साथ 7 छोड़ना पड़ेगा तभी मेरा काम बनेगा तो इधर मैं क्या लिखूंगा 7 छोड़ने के बाद 39 यानि 39 को हटा जल्दबाजी कोई नहीं है चीजों को बढ़िया तरीके समझना है तभी फायदा होगा अगले सवाल पर चलते हैं बिने टाइम खराब करें चलो जी ये एक स्क्वायर वाले क्यूब वाले जितने बनते हैं मैं आप सभी को बताता हूँ जितने भी वराइटी बनती है सब क भी काल सकते हो इसे फटा फट बताओ 36 सारा है जो कि सबसे डिवाइड होता है बहुत बढ़िया वही देखो यहाँ पर एक कमाल का खेल यह है कि आपको क्या करना है सबसे पर्फेक्ट स्क्वायर नहीं है तो यह तो बिना बात दे रखा है सबसे छोटा पूछा है तो सबसे छोटे से शुरू करो भी यह 36 को एक बढ़ ट्राइग कर लेते हैं 36 किसी का स्क्वायर है जी हाँ है 36 का चे से भाग होता है होता है 36 12 से होता है 18 से होता है यहाँ तक के सवालों में तो कुछ खास नहीं है लेकिन एक बार एक काम करते हैं चीजों को अच्छे से समझते हैं मैंने इनका LCM निकाला, 18 का, 12 का और 6 का, मुझे पता 36 आ गया, 36 को जब मैं लिखता हूँ, 2, 2, 3, 3 लिखता हूँ, अगर इसके पास कोई जोड़ा नहीं बन रहा तो मुझे इसका जोड़ा पूरा करना पड़ेगा, मैं जानता हूँ कि आप कोई बात समय नहीं आई, इसी के है, एक बार ट्राय करो, फिर भी, सबसे छोटा स्क्वाइर नंबर बताओ, जोकीन सबसे ही डिवाइड होता है, देखो सबसे पहले मुझे क्या करना है इनका LC अब अगर मैं मालनों डिवाइड करके देखता क्या यह square है 4 के 4 square है बिलकुल सही बात है सही बात है वही square है बिलकुल 9-10 से भाग करके देखा हम सब हो रहे हैं अब 16 से भाग करना यह 24 से भाग करने में सच में बहुत ज़ादा problem है और अगर आप सोचते होगी मैं 3 का लगा के देखनू तो 3 से यह भी जारा है और यह भी जारा है मतलब confusion है बड़े level का तो एक बार method भी समझ लेते कि अगर ऐसा कुछ भी full toss आ जाये तो उसे कैसे पार्क के बार उणाना है सबसे पहले मुझे बढ़ाओ 10 का 16 का और 24 का क्या होगा lc देखो 16 सो जिसका भी आरा विशाल ठाकूर एक बात समझो 1600 अगर 24 से भाग होगा तो इसे 1600 को 3 से भी भाग होना पड़ेगा क्योंकि 24 के अंदर तो 3 और 8 होता है न अब 3 से भाग होता ही नहीं तो यह answer नहीं हो सकता ऐसे यह भी answer नहीं हो सकता बचकर यह दोनो मुझे उमीद है आपको बात समझ आई होगी इनका LCM बताओ जड़ा मुझे फटा फट से मानलो सबसे बड़े वाला LCM है 24 अब इसके पास क्या क्या है इसके पास है 222 और 3 इसके पास है 222 और 2 क्योंकि तूर्जा 4 तूर्जा 8 तूर्जा 16 मुझे उमीद है सबको समझ आदा होगा किसी को भी कुछ भी डाउट होता त देखो मुझसे एक बाद पूछ लेया करो अपना comment section में मैं आपको दुबारा समझा दूगा आए हो तो चीजों को सीख के जाओ बस ही अपना target रखा करो मालनो मैंने इसे एक 2 कम था क्योंकि यहाँ पर 3 है यहाँ पर 3 है यह दो बच गया एक 2 देना पड़ेगा बिलकुल स 240 आगया बिलकुल सही अंजली का 240 आया है जैसे ही 240 आया अब आपको क्या करना है एक बड़िया चीज सिखाता हूँ यहाँ पर ध्यान से देखो यह 240 लिखा दो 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 तीन और 5 किस किस के जोड़े पूरे नहीं है उसके जोड़े पूरे कराओ एक जोड़ा पूरा है बिलकुल सही करा बिलकुल सही करा यह जोड़ा है यह जोड़ा है इसको जोड़ा बनाओ तीन दे दो इसका जोड़ा बनाओ 5 दे दो यानि क्या करो इसे 15 से मल्टिप्लाइ कर दो 36 आएगा वही आंसर होगा मुझे बताओ बात समझाई एक बार फिर समझो फिर से समझो क मैंने ध्यान से देखा तो 240 ऐसा लिखावा था लेकिन वो square होना चाहिए जो भी answer आएगा वो square होना चाहिए इसका मतलब एक 3 और देना पड़ेगा एक 5 और देना पड़ेगा ये करना पड़ेगा तभी तो 1 जोड़ा, 2 जोड़ा एक जोड़ा, 2 जोड़ा इसका मतलब क्या है मुझे 240 को 15 से गुना करना पड़ेगा 240 को 10 से करूँगा 2400 240 को 5 से करूँगा 1200 और हो गया अपना पूरा काम आगे चलते हैं कुछ doubts आएं अभी doubts में ले लेता हूं बेफिकर रहो चलो जी CGL 17 का सवाल है फटा फट से ट्राइ करो अन्यों तो आप मेरे इसाब से सबसे पहले current year questions से start करो क्या आप उससे actual level judge कर पाते हो कि SSC क्या पूछ रहा है तो मेरे इसाब से current year start करना चाहिए तीन electronic devices है बहतरीन सवाल है फटा फट से इसका answer चाहिए भी इसके लिए पूरा पूरा एक minute देता हूँ मै बताओ कौन सा point समझ नहीं आ रहा है ठाकूर एक बाल मुझे comment में आके मिलो बताओ कौन सा वाला potion समझ नहीं आ रहा बना रहा है एक answer कपिल का जो potion नहीं समझ आ रहा है एक बाल मुझे बताओ option number one आ रहा है कपिल का अविशेक का बिल्कुल सही है option number one ही answer है बहुत बढ़ी है देखो कैसे करना है इस चीज़ को ध्यान से समझना बिल्कुल सही है 432 seconds बहतरी 48 एक घंटियां है तीन ध्यान से सुनना तीन घंटियां है अब वो अगल बजेंगी 0 पे तो ये वाली तो बजेंगी 48 seconds के बाद ज्यानी यहां पर 48 का टेबल चलेगा और दूसरे केस में चलेगा 72 का टेबल 72 का तीसरे में चलेगा 108 का यही combination चलेगा 72 का और 108 का जब मैं इनका LCM निकालूँगा तो ध्यान से देखना इसके पास है 24 और मुझे उमीद है आपको बात समझा रही होगी और अपका इसे ध्यान से आप देखोगे तो इसके पास क्या क्या है 12 है एक 9 है ऐसा समझ लो 12 है इसके पास 9 है और 6 है इसके पास आपको बादा और 4 है तो अपने जब combine इने करोगे तो देखो आपने 108 माना 108 को आपको एक 2 देना पड़ेगा इसके पास से ये वाला एक 2 इसके पास से तो overall जो मेरा LCM निकल के आता है क्या वो 432 सेकिंड आता है देखो प्राक्टिस तो थोड़ी वह चाहिए होगी यानि अगर पहली बार वो 10 बच के शुनने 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 पर बज़ी है तो मुझे पता अब 432 सेकिंड के बाद बज़ेगी तो क्यों ना इसे मिनिट में बदल ले यानि इसे मैं क्या करूँ 60 से भाग कर दू 7 पे जाएगा 42 पे यानि 7 मिनिट पूदे-पूदे हो गए और 12 सेकिंड लग से हो गए इसमें जोड़ दो यह हो गया आपका अंसर मुझे उमीद है बात समझा गई होगी आपको बहुत बड़ी है काफी लोग का अंसर है अभिशेक का है कपिल का है अमरदीप का है एकसिस का है अंजली विशाल लखकुष्ट बहुत बड़ी है दिल जला आशिक LCM समझ नहीं है LCM एक बार दुबारा समझा जिता हूँ मैं ध्यान से देखो गई LCM के लिए आपको क्या करना है देखो आप थोड़ा लेट आये थे इस चकल में आपको दिक्कत हो दी होगी आपको सबसे बड़े वाला नंबर मानना है LCM फिर ध्यान से देखना इसके बस क्या क्या है इसके बस क्या मैं कहता हूँ तो 3, 3, 2, 2 LCM मैं रिपीट कर दा हूँ मैंने क्या कर दा है blind इसे मैंने तोड़ दिया है 3, 3, 9, 9 और 12 को मैंने इसे ऐसे तोड़ दिया अब मुझे यह देखना है 72 के पास क्या क्या है 72 के पास क्या क्या है ध्यान से देखो 72 के पास क्या क्या है मैं कैसा तो 12 into 6 होता है यानि 3 2 2 है और 3 2 है यह मैंने क्या करता है इसे पूरे तरीके तोड़ दिया मुझे बताओ क्या ऐसा है जो इसके पास नहीं है यह यहां तक तो बार ठीक है 1 3 2 ऐसा है जो इसके पास नहीं है तो 2 इसे दे दो, दे दिया जी ठीक है, अब 48 की बात करो, 48 के लिखा है, 2 to the 4, 2 to the 8, 3 to the 24, 2 to the, अब ध्यान से देखो, 1, 2, 3, यानि 1, 2 तो ये है, जो जो कमी है न उपर, वर्ल्ड आपको वो उपर जमा काना है, जो जो कमी उपर है, वो आपको उसे देना है, अपने पास से अगर आप उसे दे पाते हो, तो वो main LCM बन जाता है, एक और 2 ये रहा, ये 3 देखो, 3 ध्यान से, एक 3 भी यहाँ पर है, ये वाला 2 है न, ये 2 missing है यापर, तो आपने क्या करा, इस हिसाब से combine करा के, जो 108 था, उसे 2 बार 2 से multiply करा, 432 आगे, मुझे उमीद है आपको बात सम समझारी होगी, अगला सवाल करके देखें, फटा-फट से, ये एक बार सभी लोग comment section में आप, मुझे बताओ, यहाँ तक all good सब समझ आया है, कुछ सवाल करा के देख लूँ मैं आप से, अगर सब कुछ समझ आया है, तो जड़ा फटा-फट से मुझे इसका answer बताओ, क्या था भईया, फटा-फट से बताओ, नो सो नहीं, पच्चिस सो नहीं था, सोला सो नहीं था, क्योंकि तीन से नहीं जा रहा था, नो सो च्छट्टिस ओजा, च्छट्टिस सो आइसा था, अगला सवाल बताओ मुझे फटा-फट से, इसका answer बताओ, ये direct था, 6,12,18 का LCM आपने लिया 36, 36 ही दर था, क्योंकि revision बहुत जरूरी है, revision नहीं करोगे काम नहीं बनेगा, इसी बात पर जदा मुझे इसका answer बताओ, इसका क्या answer है, बिलकुल सही, इसके बास कुछ बहतरीन सिखाता हूँ, आपको HCF से जुड़ावा, HCF से जुड़ावा भी कुछ डिसक करते हैं, इसके बाद, इसमें से मैं क्या घटा हूँ, 118, 7, 7 छोड़े, तो क्या करना है, मुझे पहले मैंने क्या करा था, 46 देखा था, 46 मेरा जो आया था, remainder, उसमें से मैंने 7 छोड़ दिया था, 39 मैंने answer mark कर दिया था, फटा-फट जी मुझे इस का answer आप बताएंगे, इ इसका answer बताओ, जितने सवाल कराएं हैं, मैं आप सभी को एक एक बार स्क्रीन पर दिखा देता हूँ, किसी में भी आपको doubt हो, तो मुझे उस question का कोई keyword लिख के दो, comment में, मैं आपको वो दुबारा समझा दूँगा, मुझे कोई attention नहीं, इसके बाद मैं आगे चलता हूँ HCF के बारे में हम थोड़ी बहुत बात करेंगे, इन दोनों के बीच में कोई number ऐसा है, जो कि इन सबसे भागों की 11 देता है, मैंने आपको बता है, पहले ही 11 सम में से घटा दो, जैसी आप 11 घटा होगे, यहाँ पर 0 नहीं बनेगा बेकार है, 0 नहीं बनेगा बेकार है, यह यहाँ पर बनेगा 1440, यहाँ पर बनेगा 1630, 1630 जो है आपका 30 से भाग नहीं होता, तो यह भी गलत होगया, आंसर होगया सीरा सीरा, 1440 यानी आंसर होगया 1451, आगे चलते हैं भईया, कुछ और important बात करते हैं, यह भैतरीन सवाल थे, इसका आंसर दो मुझे फटा फट से, छे अंको का सबसे छोटा नंबर, जो कि जब इन सबसे भाग होता है, जब इन से भाग होता है, तो जो सम आता है, वो क्या आता है, यह बताना है आपको, 4, 6, 10, 15 से जब कोई नंबर भाग होता है, सबसे छोटा 6 अंको का, तो वो एक दिमिंडा छोड़ता है, दो, इसके लिए हम कवर कर चुके थे, इसका आंसर होगा 2, मैं उमीद करता हूँ कि आपको चीजे समझा रही हैं, और धीरे धीरे हम आगे बढ़ेंगे चीजों को ल अब वो कहता है, सबसे छोटा 6 अंको का नंबर, मैंने अपने पास नोट करा, फिर मैंने उसे 60 से भाग करा, तो मुझे पता रहागा, रिमेंडर आया है 40, या तो मेरे पास दो रास्ते थे अब इसको लेके, या तो मैं इसमें से 40 घटा लेता, या फिर मैं इसे 20 दे देता 40 घटाते ही, यह मेरा जो नंबर आया है, छोटा बन जाता, 5 डिजिट बन जाता, वो मुझे बनाना नहीं थे, सवाल में 6 अंको कोछे हैं, तो मैंने प्लस 20 करा, प्लस 20 करते ही मुझे पता लग गया, कि मेरा जो नंबर आया है, वो यह आया है, बहुत बच्चे यह देखत ही 3 पर मार देंगे और 0 मिल जाएगा माइनस मार्किंग हो जाएगी क्योंकि 2 remainder भी आ रहा है तो 2 को जोड़ दो 10022 इसे साब से 10022 हो गया यानि answer हो गया 5 मुझे उमीर है समझा गया होगा आगे सवाल ट्राय करो बेसिक सा सवाल है सबसे बड़ा नंबर बताओ जो जब डिवाइड करेगा 390, 495 और 300 को बिना remainder छोड़े बेसिकली कुछ नहीं करना आपको इसका HCF निकालना है लेकिन मेहा जो method आपको सिखाने वालों वो बहुत ज़रूरी है आपके लिए 20 ऐसे आया ब्लाइंड उस सवाल में देखो मुझे पता है कि अगर मैं इसमें से 1-2 मैं पिछला सवाल समझा दूँ जब तक आप सब लोग इस सवाल को ट्राय करो इसमें से जब मैं 60 से भाग करता हूँ तो मुझे पता है कि 99960 हड़ जाता है 40 remainder आता है अब देखो किसी नंबर में 40 remainder आता है तो मैं इसे 20 और दे दूँ तो क्या मैं कह सकता हूँ वो 60 remainder यानि पूरा भाग हो जाएगा इस हिसाब से blind आया है उसमें ठीक है बेसिक सवाल है लेकिन इसमें एक method सीखात हो जो आने वाले सवालों में बहुत काम आएगा 390, 495 और 300 इनका difference किता आ रहा है 105 आ रहा है इनका difference किता आ रहा है 195 आ रहा है इनका difference किता आ रहा है 90 ध्यान से मेरी बात को देखना सबसे छोटा difference किया 90 है तो जो HCF होगा या तो वो 90 होगा या फिर इसके factor होगे बात समझ रहे हो जो HCF है या तो वो 90 होगा या इसके factor होगे फटा फट से एक बार देख लो 90 या आपका इसके factor कोई दिक्कत नहीं है कपल अब देखो अगर मैं यहाँ पर आपसे बात करता ह हो 90 की तो 495 जो है यह odd है तो यह तो इसके अंदर suit नहीं करेगा यानि कुछ हटाना पड़ेगा इसमसे कुछ हटाना पड़ेगा 90 नहीं हो सकता अब इसे break करो 45 अगर लिखा है तो यह लिखा 4 into 9 ऐसे करके आपको check करोगे तो आपको समझ आजेगा जो 15 है वहाँ पर combination अब यह करोगे तो हो सकता थोड़े टाइम लगे अब ध्यान से मेरी बात देखो अब जो main बात है उस चीज़ को ध्यान से देखना इन तीनों में common बिलकुल सही कहा देओ आप कह सकते है इस हिसाब से भी इन तीनों का भी common आप देख सकते है 90, 105 और 195 का उस हिसाब से भी अपना काम बन जाएगा अब धीरे धीरे मैं level को आगे बढ़ाने वाला हूँ अब remainder छोड़ेगा साथ साथ कैसे छोड़ेगा उस चीज़ को भी समझो यह सवाल है आपके सामने इसे ट्राइ करो greatest number बताओ जो जब इन दोनों को भाग करता है तो 5 और 7 छोड़ेगा फटाफट ट्राइ करो यानि कोई ऐसा number है जो जब 989 को डिवाइड करेगा तो छोड़ेगा आपका कितना कोई number है star number है remainder छोड़ेगा 5 hello प्रिया hello 1327 को भाग करेगा तो remainder छोड़ेगा 7 बताओ जो क्या number है भईया फटाफट से क्यों ना इस में से पहले ही 5 और 7 को हटा के रख दो पहले ही 5 और 7 को हटा दो यानि ये remainder पहले ही घटा दो ना क्या आया 984 7 पहले ही घटा दो आया क्या 1320 अब इनका ही जो HCF क्या मैं कह सकतो इनका difference जब मैं निकालूंगा तो 320, 16, 336 आएगा या तो ये HCF है या फिर इसका कोई factor है ध्यान से देखना ये 32 से जब आप इसे भाग करोगे तो 32 से भाग नहीं होगा ये भी नहीं हो सकता फिर उस अगला देखो अगला 24 से 24 से भाग करके देखो 24 से भाग पूरा-पूरा होगा काम बतना बन गया 24 सी भी भाग होगा तो 8 क्यों नहीं है आंसर? 16 से क्यों नहीं ट्राइ करा हमने? 8 क्यों नहीं आंसर? क्योंकि उसने का है सबसे बड़ा नंबर इसलिए मैं 32 से 24 से 16 से इधर जाता मुझे उमीद है बात समझा गई होगी कि मुझे other way round जाना है ऐसा नहीं करना कि जानके सबसे छ अच्छा एक और चीज में आप सभी को बता देना चाहूंगा यहां पे काफी सारे आप में से बच्चे अल्रेडी एन अकाडमी प्लस पे तेयारी कर रहे हैं और जो नहीं भी है अनकाडमी प्लस पे बिल्कुल सही क्या रहे हो मैक्स बोला है वो भी आप जॉइन कर सकते हो का जो हमारे कोर्सित के साथ सबी अघुकेटर्स के सारे कोर्सिस चाहरा उसमें अभी नेसर हो पावन रागह स़र हो वाय पाय स्टॉडए अपको पूरे एक साल के मिल जाते हैं अगर आप डिस्काउंट को प्रतियोगता मन्तरा लगाते हो इस रीट में छे महिने-3 महिने क आपको जिसके अंदर ही है कहीं मत भटकना इसको लेके प्रतियोगिता मंत्र आपको डिसकाउंट को लगाना है जब आ फाइनल पेमेंट करेंगे बिना स्पेस के आपको डिसकाउंट मिल जाएगा और इसके साथ मैं आपको बता तो किसी और काटिकरी में भी आप तयारी करने चाब वो रेलवे है यूपी से सभी केसिस में वालिट है बस बिना स्पेस के आप लगाना ये चीज़ जानते हैं आगे चलते हैं अगले सवाल की तरफ बत्तिस वाला कैसे हुआ मैं आपको समझा देता हूं एक बार देखो बत्तिस को अब मुझे पता है कि जो आंसर होगा वो पका पका 336 के अंदर आता होगा 32 को जब आप इससे डिवाइड करोगे मेरी बाद ध्यान से देखना जब आप 32 को डिवाइड करोगे तो 32 से डिवाइड नहीं होगा 32 इसे काटे गए नहीं देखो काट के देखो 10 पे जाएगा 320 320 के बाद क्या होगा निकले गए नहीं कुछ, देखो, मैं आपको समझाता हूँ, 320 पे गया न, 10 पे, फिर क्या बचा 16, 16 क्या आता है, 32 के पाड़े में नहीं आता, चलो फटा फट से अगला सवाल करके बताओ भी मुझे, ये तो सवाल हमने दोनों को जब भाग करेगा, तो ये रिमेंडर छोड़ेगा, एंटी पीसी कपेल आप ये मान के चलो, अभी दो महीने नहीं हो सकता, आप ये मान के चलो कि जो अपडेट आएगा, जैसे ही आएगा मैं आपको इसी चानल पर प्रोवाइड कर दूगा, आप बेफिकर देना, अभी ये है कि कोई खास अपडेट नहीं आया, आप ये मान के चलो, फैब में होने के चान्से से हैं अभी के लिए, अब यहां पर अगर आप Option Elimination करोगे तो बहुत टाइम खराब होगा, वो बताता हूँ मैं कैसे, आपने क्या देखा, आपने सोचा कि 739 है, उस में से मैं 9 को खटा देता हूँ, 720 आ गया, 901 में से 5 को खटा देता हूँ, तो मेरा अपना आ गया, अगर आप इस टाइप से करोगे तो बहुत ज़र टाइम अपना खराब होगा, इस बात को आप समझो, जब आप इसी साब से करोगे, यहां पर आप कहोगे मैंने घटाया 5, यह आया 896, यह दोनों होगए, अब आगे क्या करें, बताओ जी ज़र लगा के देखना अपने इ 76 है, या तो यह होगा HCF या फिर इसके फैक्टर होगे, इसके फैक्टर में देखो क्या क्या है, क्या मैं कह सकतो है 11 और 16 लिखा है, ध्यान से देखो, 11 और 16 लिखा है, 11 तो आएगा नहीं पहाड़े में पक्का, 11 तो कहीं नहीं दिख रहा है, क्या 16 दिख रहा है कहीं, यह एक बाद बताओ बाद समझ आई 16 क्यों आंसर है सभी को समझ आया चलो बई अगर समझ में आगया तो फटा फट से मुझे अगला सवाल करके बताओ बढ़िया सवाल है word problem में किस-किस को दिक्कत होती है बई एक बाद मुझे बताना word problem में मैं चुनाए बहुत लोगों को दिक्कत होती है word problem में देखे जड़ा किस-किस को होती है यहाँ पर भी चलो जी the maximum number of students अमदीब को है काफी लोगों मैं देख रहा हूँ है अरित्य the maximum number of students जिनके बीच मुझे divide करने है अंजली को भी है एक हजार एक pen 910 pen से ले इस हिसाब से divide करो कि सब के पास same number of pen और pen से लो अमदीब कांसर आ गया है world को है कपिल को है बेफिकर दहना सवाल को एक बाद समझ लो माल लो मुझे क्या करना है मेरे पास 10 रुपे है और मुझे क्या करना है इसे divide करना है 5 classes में 5 अलग-अलग rooms है बात को ध्यान से समझना मैं क्या करूँगा सब को 2 दो दे दूँगा इस हिसाब से 2 दो दे दूँगा मेरे पास अगर माल लो 50 रुपे होते है तो मैं सब को 10 दस दे देता यही तो concept चलता है मैं क्या करूँगा इसका HCF निकालना होते है हमेशा इस सवाल में ध्यान दखना हमेशा मुझे HCF से खेलना है कैसे खेलना ध्यान से समझे माल लो बच्चे जो है बच्चे X बच्चे for example पहले एक बार basic तरीके समझाता हूँ मुझे एक बिल्कुल सही है जिसका भी आया है 91 1001 को मुझे X बच्चों में देना है यानि मुझे इसके X तुकडे करने है बिल्कुल सही ऐसी 910 के भी मुझे X तुकडे करने है क्या मैं कह सकता हो क्यों ना मैं इसमें से common निकाल लूँ उस नंबर को common कब निकालता हो जब मैं HCF लेता हूँ HCF लेता हूँ अब option को ध्यान से देखो कितने हलके option रखे वे है क्या 910 जो है 1001 के पहाड़े में आता नही क्या 11910 के पहाड़े में आता नही अरे 1911 तो किसी में भी नहीं आता ये भी बेकार है सीधा सीधा 91 हो गया सीधा सीधा 91 हो गया वो पूरा 10 पे जा रहा है वो पूरा 11 पे जा रहा है मुझे उमीद है बात समझा गई होगी कि मैं क्या करूँ हर बच्चे को 11 पैन दे दू और 10 पैनसिल दे दू मेरा काम बन जाएगा मुझे उमीद है समझ आ गई होगी ऐसे कितने बच्चे होंगे ऐसे 91 स्टूडेंट्स होंगे 91 स्टूडेंट्स को जब 11 पैन दूँगा तो 1000 पैन आएंगे जब इनने 10 पैनसिल दूँगा तो मेरा 910 पैनसिल आएंगे मुझे उमीद है बात आपको प्राक्टिकली भी समझ आ गई होगी अगले सवाल पर चलते हैं भई एक बट ट्राय करो अटलीस ट्राय दा कुश्चिन नहीं बनेगा तो मैं बताऊंगा पूरा पूरा एक मिनिट दे रहा हूं सवाल के लिए एक बट ट्राय करना देखो ज़रूरी होता है वरना क्या होगा मैं पढ़ाता रहूंगा आप सीख नहीं पाओगे फटा फट से ट्राय करो फटावट से इसे ट्राय करो सेम कॉंसेप्ट है सेम बिल्कुल घबराना नहीं है सवाल को देखके अब रिपीट कर दूँगा लास्ट वाल जिसे नहीं समझाया है देखो 17 आया है अमर दीप का मुझे 391 जो है मुझे डिवाइड करने है largest possible equal classes में यानि मेरे पास मालो x classes है इत्ती सारी ऐसे कुछ classes है और मुझे 330 जो गल्स हैं इनी क्लासों में बिठाना है तो मैं कुछ नहीं करूँगा मैं सीधा सीधा HCF निकालूँगा अब HCF निकालने में क्या मुझे बताओ 391 के और 320 का HCF निकालने मुश्किल होगी नहीं होगी बहुत मुश्किल होगी तो क्यों ना दूसरा तरीका लगाया जाए मुझे पता है 391 लिखा है और 320 लिखा है इसका difference बताना 68 यानि पकका-पका 68 के पहाड़े में जो है वोही आँसर है बताओ भईया सीधा 17 दिखार है ने दिखार है अब यही 391 को तोड़ने बैढ़ जाओगा तो हो गया काम 391 को अगर तोड़ने बैढ़गा 320 को तोड़ने बैढ़गा फिर काम नहीं बनेगा कि मुझे बताओ समझ आया अब पिछला सवाल समझा देता हूँ समझ नहीं आ अर्षित कुछ लोगों को देखो मुझे एक हजार एक पैन और नो सो तस पैंसिल ये तो नहीं है लोगों में तो मैं क्या करूंगा सीधा-सीधा इसका सवाल बहुत बढ़िया है एक बढ़ ट्राइब है एक पास बन जाएंगे एक हजार पैन साटेस्वाइब हो गया मेरा कॉशिन टैकीज मुझे उमीद है आपको समझ आ गया होगा नहीं आया हो तो मुझे एक बार बता देना सवाल बहुत बढ़िया है एक बार ट्राइब करो नहीं बने तो मुझे बताओ सबसे कम नंबर बताना यानि least number of square tiles required to pave यानि floor को cover करने के लिए room इतना बड़ा है इतना चोड़ा है यानि ऐसा कोई room है ध्यान से बात को समझो इस type से कोई room आपको दे रखा है आपको इसे टाइलों से cover करना है माल लो मुझे कोई कहता है जी cover आपको करना है तो एक दो तीन चार हो गया square tile सोनी चीज़ यह चीज़ से आन दखना तो माल लोगा zoom मुझे पता है कुछ this type का लंबा सा है तो square मेरे को पता है जी 3 में cover होगा यानि मुझे कुछ नहीं करना मुझे थोड़ा सा LCM से खिलना है sorry HCF से खिलना है मुझे यह लिखा है 1517 1517 यह लिखा है 902 बहुत लोग इसे सीदा सीदा क्या करेंगे 902 की जगह से 92 ले लेंगे वही काम खराब हो जाएगा जल्दी से करो करके देखो भाई फटा फट देखो मुझे इसका HCF निकालना है लेकिन आंसर इस नोट HCF ध्यान से बात को समय ना मैंने इसका HCF निकालना है मैंने इने माइनस करा आपस मैं अब देखो मैं इससे जब माइनस करूंगा तो मुझे पता है 617 और 2 यानि 615 भी 691 यानि HCF या तो 602 इसके फैक्टर है बहुत बड़िया 849 और 3, 1974 का जिखाब मुझे इसके फैक्टर अब मैंने फैक्टर देख़े 621 के 615 को मैं तोड़ूंगा या तो मैं तोड़ूंगा 3 into 205 में या फिर मैं तोड़ूँगा 3 x 5 x 41 में इसी साफ से मैंने इसे तोड़ दिया अब ध्यान से देखना यहाँ पर जब मैंने इसे देखा है ध्यान से तो मुझे दिख गया कि यहाँ पर 3 का नहीं है यहाँ पर 5 का नहीं है तो point को ध्यान से आप समझना मुझे बताओ यहां तक बात समझा रही है सभी को number of square tiles क्या मैं कह सकता हूँ LCM इसलिए नहीं निकालना रोज क्योंकि मुझे यहां पर निकालनी है कम से कम number of tiles least number of tiles के case में मैं चाहूँगा बड़े से बड़ा जो बिलकुल मैं समझ रहा हूँ बड़ी से बड़ी tile लगानी है तभी में number of tiles कमाएगी बड़ी tile के लिए मैं HCF निकालता हूँ ना कि LCM मुझे बताओ बात समझाई अब अगर मैं देखता हूँ ध्यान से इदा 3 को क्या 3 इसके अंदर है 3 इसके अंदर नहीं है 5 इसके अंदर नहीं है और यह answer दिनेंगे क्या यह answer है ना यह तो tile का area बता रहे हो tile का area है यह तो आपको number of tile बतानी है वो कैसे निकालता है number of tiles ऊपर करोगे floor का area नीचे करोगे tile का area यह ऐसे करोगे floor का area ऊपर करोगे floor करोगे जैसे आप ऊपर करोगे आप लिखो के 1517 into 902 भाग 41 into 41 अब यहाँ पर आप ध्यान से देखो 41 को जब आप इससे काटोगे 2 the 82 बचा फिर 82 यानि 22 पे गया जो आप इदर काटोगे 41 को 3 से गया 123 फिर जाएगा 7 पे यानि आंसर होगा 37 into 22 37 को 20 से करोगे 37 को जब आप 20 से करोगा 740 740 में जब आप 74 जोड दोगे 814 होगा आपका आंसर मुझे बताओ समझाया एक बार सभी लोग मुझे बताओ भी थोड़ा सा मैं जानता हूँ confusing सवाल है जैसा मैंने आपको सेशन की शुरवात में ही बताया था कि देखो स्टार्टिंग में हम इजी पड़ेंगे धीरे धीरे हम लेवल को बढ़ाएंगे कोई अगर ऐसा हो जिसे ना समझाया एक बार मुझे बता देना कोई टेंशन की बात नहीं है वन्ना अगला सवाल देखते है मैं फटा-फट से दीकाप देता हूँ पटा-फट से दीकाप देता हूँ मैं आपको यहाँ पर कि यहाँ पर मैंने आपको क्या बता है एक चीज का बता दी है 41 जब साइड आ गई 41 तो उसके बाद मैंने क्या करा उसका एरिया निकाला फ्लोर के अरिया से टाइल के अरिया को डिवाइड करा बस बात खतम मैं एक्स्प्लेइन कर देता हूँ देखो मैंने क्या करता देखो 1517 और 902 का ठीक है इनका मैंने HCF निकाला HCF निकाल के मैंने HCF निकाल लिया 41 बस number of tiles मुझे निकालनी है यहां तक सबको समझा आगे भी 41 निकाला है यहां तक बताओ भी rows हर कीरत यहां तक आगया अब मुझे 41 मैंने HCF निकाल लिया इसका पस मुझे number of tiles निकालनी है उपर लिखूंगा पूरे फ्लोर का area नीचे लिखूंगा tile का बस solve कर देता है यह 22 पे कटेगा यह 37 पे कटेगा answer आगया मेरा 814 मुझे बताओ भी बात समझाई एक बार अब बताओ भी समझाई चलो अगले सवाल पे चलते हैं फटा वट से इसे try करो let n be the greatest number n मानलो सबसे बड़ा number है इस 41 कैसे आया वो नहीं आया एक बार समझा देता हूँ मैं फटा फट से आपको देखो मैंने क्या करा यहाँ पर 1517 बहुत बढ़ी है टेकीज बहुत बढ़ी है 902 मैंने इने minus करा मेरे पास आया 615 ध्यान से मेरी बात सुनना 615 को जब मैं इदर से तोड़ूँ गा तो मुझे बता 3 into 5 into 41 आयेगा बिल्कुल सही अब बस एक बार ध्यान से देखो यहाँ पर ध्यान से एक बार देखना क्या जो 3 है वो इसके पहाड़े में आयेगा नहीं आयेगा ना हटा दो क्या 5 इसके पहाड़े में आयेगा नहीं आयेगा हटा दो सिरफ 41 है जो कि आयेगा तो बस अपना उससे काम बन जाएगा मुझे बताओ अब समझाया यह शॉटकट है देखो लंबा मेथड भी आपके पास होता है 1517 के फैक्टर बनाओगे 902 के फैक्टर बनाओगे बहुत टाइम खराब करेगा हमेशा माइनस करो फैक्टर देखो वो ही HCF होगा ठीक है चलो जी अगला सवाल ट्राइ करेंगे आप सभी लोग मान लो N सबसे बड़ा नंबर है जो कि जब इन तीनों को भाग करता है बढ़िया सवाल है तो same remainder देता है बहतरीन सवाल चलो क्या अंसर होगा इसका यहाँ पर मैं आपको समझाओंगा जो मैंने अभी आपको पीछे तरीका बदाया था माइनस को कितना ही काम आता है पताओ sum of digits क्या होगी N की चलो बढ़िया है आगया रोज हरकी दद बहुत बढ़िया यहाँ पर option elimination लग ही नहीं सकता because option ही नहीं है वो कहता है कि इस सवाल को ध्यान से आप देखना same remainder छोड़ेगा क्या मैं कह सकता हूँ एक बात की मान लो मैं इसमें से वो number घटा दू जो भी remainder है जो भी remainder मेरी बात ध्यान से सुनना मान लो इसमें से कोई भी number मैंने घटा दिया क्या मैं कह सकता हूँ वो घटाने के बाद मेरे पास यह आ गया 6905 minus यह मुझे बताओ समझ आई बात यह तीनो number कैसे आ गए मान लो यह delta triangle यह है वो number जो remainder आता है मैं रिमेंडर घटाया रिमेंडर आ लिख देता हूँ मैं इसकी जगा जब मेरे को इसका hcf निकालना है क्या मैं तीनों का difference निकालनू तो मैंने क्या करा कुछ नहीं करा 1305, 4665 और 6905 इनका difference निकालने बैड़ गया मैं difference जब मैं निकालनूंगा तो मुझे पता है यहाँ पर माइनस करके आता है मेरा 3360 यहाँ पर माइनस करके आएगा मेरा 2440 और यहाँ पर माइनस करके आएगा 56 अब यहाँ पर कमाल की बाद देखो क्या है 3360 होता है 3 into 1120 यह होता है 2 into 1120 और यह होता है 5 into 1120 मुझे बताओ भी या common क्या है इन तीनों में common क्या है जड़ा बताना 3 इंटू 1120, 2 इंटू 1120 तो 5 इंटू 1120 में 1120 क्या मैं कह सकता हूँ यही वो नंबर है जो आप तलाश रहे हो यानि HCF इसका 1120 है मुझे बताओ बात समझा ही फिर समझाता हूँ एक बार ध्यान से सुनो वो कहता है कि जब इसे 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 आप किसी भी नंबर से भाग करोगे तो same remainder आएगा तीनों का HCF निकाल दो 4665 और आपका है 6905 जब आपने माइनस करा इन तीनों को तो आपको पता है कि यहाँ पर तो आया 56 यहाँ पर आया 2360 यहाँ पर आया आपको 2240 तो इसका मतलब इसमें 1120 ही तो है वो common है क्योंकि यह क्या है 5 इंटू 1120 यह है 3 इंटू 1120 यह है 2 इंटू 1120 तो इसका मतलब 1120 common है यही वो number है जो N है बताओ यहां तक आने के बाद तो कुछ नहीं है 1 प्लस 1 प्लस 2 प्लस 0 यानि फोन आंसर हो गया मुझे बताओ वही समझ आई बात अब एक बात सभी लोग मेरी बात बिल्कुल ध्यान से सुन लो कि इन सभी questions को आपको क्या करना है practice करनी है बात में भी अब एक बन मुझे इमानदादी से बताओ वही क्या इस टाइब के session रोग से एक plan कर दूँ जैसे आज मैं आपको HCF LCM पढ़ा दूँ क्या कल remainder theorem पढ़ा दूँ इसी समय साथ बजे मैं चारो number system में जो जो जैसा जैसा जितना भी है सभी कुछ मैं आपको यहीं पर पढ़ा दूँ आपको कहीं भी भटकना ना पड़े इस content के लिए ऐसा नहीं है कि आप इदर जा दे हो उदर जा दे हो कुछ नहीं सब कुछ यहीं पढ़ा दूँगा condition एक ही है कि शाम को साथ बजे हम लोग इहां मिल लेंगे क्योंकि सादा दिन मेरी plus की classes होती है तो मैं आप सोच रहा हूँ शाम को मैं free हूँ शाम को आपको इदर पढ़ा देता हूँ एक्जाम से पहले आपका त्यार हो जाए है चलो बहुत बढ़िया है अब एक नया concept पढ़ते हैं जो की बहुत ज़रूरी है आपके पढ़ने के लिए ध्यान से मेरी बात को सुनना चलो thank you so much everyone कोई से भी दो नंबर है मान लो नंबर मैं देता हूँ 3 की पावर 15 प्लस 1 और 3 की पावर 35 प्लस 1 इनका HCF निकालना है किस-किस को दिक्कत होती है अगर आपका रिस्फॉंस बढ़ी है रहा तक करा देंगे बेफिकर दो इस टाइब के सवाल अगर आएंगे और आप इन्हें बेसिक मेस्ट से करने बैठ जाएगे तो शाम हो जाएगी तो तो हो गया फिर काम ध्यान से मेरी बात सुनना copy pen उठालो और एक जो लिखवा रहा हूँ वो लिखो चलो thank you so much techies मेरे पास कोई भी value है p की power a plus 1 p की power b plus 1 चलो thank you so much rose अगर मैं इसका hcf निकालता हूँ तो hcf सीधा कुछ मत करो p की power hcf of a and b plus 1 बात खतम कोई दिमाख नहीं लगाना कोई कुछ नहीं है बेफिकर रहो बहुत अराम से हो जाएंगे good evening लक्षे कुछ नहीं करना ध्यान से सवाल को समझो सवाल मैं लिखके देता हूँ 3 की power 15 plus 1 3 की power 35 plus 1 इसका मुझे hcf बताना है इसका मुझे hcf बताना है बताओ जी hcf क्या होगा मैंने आपको ये समझाए यहाँ पर p क्या है p है देखो फटा-फट से लिखो p है 3 15 और 35 का hcf बताओ किता है औरली बताना 15 और 35 का hcf है 5 plus 1 answer कुछ नहीं करना 15 और 35 का आपको निकालना है hcf मुझे बताओ बात समझाए 28 नहीं होगा थोड़ा सा अमदीप इध्यान से देखो सवाल को अच्छा अगर इसी में इसी में मैं आपसे पूछ लेता हूँ रुको मैं थोड़ा सा सवाल को पलटता हूँ अगर मैं आपसे पूछ लेता हूँ तो रुको मैं चेंज करता हूँ थोड़ा सा आपके लिए चीज़े जादा अच्छे से समझाएंगी अगर मैं इसी के अंदर कहता हूँ मुझे LCM बताओ तो क्या करना LCM की केस में आप क्या करना चलो थांक्यू सो मच अंजली थांक्यू सो मच दिस मेंस अलॉट बढ़िया है इसी तरीके आप पढ़ता दो P की पावर LCM of A, B समझा रहा है मतलो LCM कहा रहा है उससे LCM निकाल दो पावर का HCF कहा रहा है LCM LCM निकाल दो Tension मतलो जैसे की इसी का मुझे बताओ LCM क्या होगा इसी का LCM होगा 105 ना तो 3 की पावर 105 प्लस 1 मैं जानता हूँ अभी भी समझने में दिक्कत हो रही है एक बार final बार दुबारा समझो 3 की पावर 15 प्लस 1 3 की पावर 35 प्लस 1 इसका अगर वो मुझे कैता है HCF बताओ तो मुझे कुछ नहीं करना 3 को ऐसे ही लिखो प्लस 1 ऐसे ही लिखो पावर में HCF निकाल दो 15,35 कित्शा है 15,35 प्लस आन्सर है अगर मुझे केता है LCM तो क्या करो 3 को ऐसे लिखो प्लस 1 को ऐसे लिखो को पावर में LCM निकाल दो हूँ आया एक सुपमाच आंसर मुझे बताओ भी समझ आया एक और सवाल दू बढ़ी आसा थोड़ा सा लेविल बढ़ा दू चीजों का थोड़ा सा लेविल बढ़ेगा जादा नहीं एक स्टेप बस एक स्टेप मान के चलो 3 की पावर 3 की पावर 3 333 प्लस 1 और 3 की पावर 3 की पावर 334 प्लस 1 ये दो नंबर आपको दे रखे हैं इसका मुझे क्या करना है आप बताएंगे ये शाम को 7 बजे चलेगा हरी केशन क्लास जो है 7 बजे चलेगा HCF बताओ इसका 3 की पावर 3 की पावर 333 3 की पावर 3 की पावर 334 किस किस से सवाल नहीं बनता अंजली अभी दुबारा बता दूँगा बेफिकर देना 7 पी एम चलेगे प्रसंजीत क्लास किस किस से ऐसे सवाल नहीं बनते बई चलो जी देखें देखो इसका HCF बताने मैं जानता हूँ बहुत सदों की बैटरी लोग अठाइस नहीं होगा अठाइस कैसे निकाल है आपने 3 की पावर 3 की पावर 333 है चले अधित्य मुझे उमीद है आपको मज़ा आ रहा होगा बाकी सब सब्जेक्ट्स तो मैं आपको काफी पढ़ाता हूँ यहाँ पर ध्यान दो एक बात का यह क्लास हर कीदत कोशिश मेरी यह है कि कम सकूँ आपको आदा पौना घंटा में और पढ़ाओ यहाँ पर ध्यान दो 3 की पावर 3 की पावर 1 प्लस 1 नहीं ऐसे नहीं निकले गए इस कांसर देखो ध्यान से देखो मैंने आपको एक बात समझाई है अपने को इस टाइप से बनाना है इस टाइप से बनाना है लक्षे आज से ही स्टार्ट हुई है कोशिश करेंगे डेली करा देंगे बेफिकर दो यहां पर मुझे इस टाइब का पार्टन बनाना है ध्यान से सवाल को देखो भई पार्टन मुझे कुछ इस टाइब का बनाना है क्या मैं कह सकता हूँ अंदर का तो सब से में बाहर का सब अलग अलग है यानि यहां 333 है यहां 334 है यहां 333 है यहां 334 है लेकिन एक छोटा सा ओर स्कैम है यहां पर 3 की पावर 333 है यहां पर 3 की पावर 334 है अब इसका क्या करा जा है ध्यान से देखो बिल्कुल वैसे ही करा है बहुत बढ़ी है क्या मैं कह सकता हूँ यहाँ पर एक ही value अब पहले ऊपर वाले को solve करो पहले ऊपर वाले को solve करो 3 की power 333 की power 334 तो मैं क्या करूँगा 3 की power 333 common आएगा ध्यान से देखो यहाँ पर 3 की power 333 common आएगा आप 1 निकाल रहे हो 3 333 बार लिखा 3 334 बार लिखा समझो 1 3 बचेगा इसे काम करता हूँ इस सवाल को मैं अभी के लिए hold पर डालता हूँ क्योंकि मैं सोच रहा हूँ कि थोड़ा सा level शायद बढ़ गया है पहले इससे पहले मुझे एक basic सवाल करके बताओ 4 की power 16 plus 1 4 की power 20 plus 1 का मुझे hcf बताओ कुछ पहले एक दो सवाल थोड़े basic कराता हूँ उसके बाद इस सवाल पर चलूँगा एक दम थोड़ा ज़ादा मुश्किल होगया मुझे लग रहा है कोई बात नहीं इसका अंसर बताओ जोड़ा इसका hcf भी बताओ LCM भी बताओ इसके बाद fraction वाले discuss करते हैं फिर आएंगे बाप से इस सवाल पर powers का fraction का decimal का सब कुछ सिखा दूँगा बस focus बनाए रखो session अच्छे से अपना attend करो जिसे की फायदा हो बस और कोई बात नहीं देखो hcf की case में आपको पता है p तो आपको h दिख रहा है hcf उपर निकाल लो hcf उपर किता आएगा बहुत बढ़िया भई 4 की power 4 plus 1 4 for 16, 257 बहुत बढ़िया अगर lcm कहूंगा तो आप कहूँगा सब 16 और 20 का lcm आप निकाल लो 2 की power 8 4 की power 8 4 की power 4 लिखो 2 की power 8 लिखो सेम बात है अब चलते हैं नए concept की तरफ नए concept को थोड़ा सा देखना ज़रूरी है मैं बात करतों fractions की fractions की बात करते हैं बिल्कुल सही answer आया है सभी का बहुत बढ़िया भई बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया विजय अमधी प्रोस प्रसंजीत अतनुग विजय, मैड, लक्षे, अंजली, अमधी बहुत बढ़िया भई आगे चलते हैं LCM की मैं अब आपसे बात करता हूँ LCM and HCF of fractions fractions का मुझे निकालना LCM and HCF ध्यान से देखना बात को इसका मुझे ये निकालना है मालनों नंबर मेर पास दे रखें A upon B, C upon D E upon F इसका मुझे इसका LCM निकालना है हमेशा ध्यान रखना LCM पूछा है तो HCF पूछा है तो अगर LCM पूछा है तो उपर LCM लिखोगे अगर HCF पूछा है तो उपर HCF लिखोगे पहली बात जो पूछा है वो उपर लिखोगे और जो उल्टा है यानि LCM पूछ लिया तो HCF नीचे हो गया यहाँ पर LCM नीचे हो गया of numerator of denominator बहुत बड़ी है denominator सीधा सीधा यह हिसाब बनना है अब एक सवाल करके देखते हैं सवाल कैसा उस चीज़ को ध्यान से समझना आपको मैं number देता हूँ कुछ number ध्यान से देखो 3 upon 4 3 upon 2 और 4 upon 1 इसका मुझे HCF बताना नीचे उल्टा बिल्कुल सही HCF की केस में उपर वालो का तो HCF निकालो नीचे वालो का LCM निकालो यही मैं LCM पूछता तो मैं कहाता LCM तो निकालो उपर वाले का of denominator लिग दो यहाँ पर और नीचे वाले का निकालो यहाँ से HCF of denominator बताओ भईया फटा फट से जड़ा उपर वाले का numerator का HCF किता आएगा 1 यह किता आएगा 4 LCM किता आएगा numerator का भईया LCM आएगा 3 चोके 12 HCF नीचे वाले किता आएगा 1 बात ही खतम यह है आपका answer अब इसका answer आप मुझे बताएंगे फटा फट से comment section में कि इसका मुझे आप बताएंगे LCM किता है LCM of 0.6 1.8 and 0.36 फटा फट से मुझे इसका LCM बताओ चलो जी शुरू हो जाओ 3 by 4 LCM बताना है चलो अभी LCM आप options को यह आपके पास जो option है मैं आपको बता देता हूँ यह option आपके पास है HCF के अब मैं LCM के option यहाँ लिख देता हूँ दोनों ही सवाल बता दो A आया है 1.8 B आया है 12 3.6 और option number 4 है मेरे पास मालो में लिख देता हूँ 36 LCM यह है 3.6 36 by 10 36 कैसे निकाला है वई देखो अगर मैं LCM के आपसे बात कर रहा हूँ एक चीज ध्यान से आप समझो अगर मैंने आपसे LCM की बात करी है तो इस चीज को आपको ध्यान से समझना होगा कि LCM निकालना है यह क्या मैं लिख सकता हूँ 6 बटे 10 यह लिख सकता हूँ 18 बटे 10 आपने बहुत बड़ी गलती करी है वो गलती में अभी ठीक कराता हूँ यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ 36 बटे 100 आपने सीधा सीधा इसी को सॉल्व कर दिया अब एक चीज ध्यान से देखो चाहो तो इसे ऐसे ही लिख रहे हैं तो चाहो तो इसे सॉल्व कर लो 3.6 LCM आ रहा है बहुत लोग का देखते हैं ज़रा कैसे 6 बटे 10, 8, 18 बटे 10, LCM के लिए क्या मैं उपर वाले का LCM निकालूँगा उपर वाले का मैं LCM निकालूँगा बिल्कुल सही किता आएगा LCM मैंने निकाला है बताओ LCM किता है उपर वाले का 3.6 सारा है HCF मुझे बस इतना बता दो उपर वाले का LCM क्या आएगा 6 का 18 का और 36 का फटा फट से बताओ देखें जड़ा अधित्यकार है 3.6 and 0.06 36 नीचे मेरा क्या आएगा HCF HCF में सीधा सीधा क्या दूँगा भईया जो मेरा HCF है वो आया है 10 क्योंकि यहाँ पर देखो 10 है 10 है 100 है बिल्कुल सही अब अगर यहाँ तक आपको बात समझ आ गई है क्योंकि इन सवालों में देखो कुछ खास नहीं है तो सवाल जो में है मेरा वो आप पहले मुझे करके दिखाओ पहले मेरा में सवाल करके बताओ कि यह वाला चलो भी बात में कराते है थोड़ा सा रुखके पहले इससे पहले मेरा में सवाल करके बताओ वो मैं आपसे main कराना चाहतूँ यहां तक का तो देखो time pass हो रहा है 4 bells अब इसे try करोगे क्योंकि word problem main है 4 bells जो है ring 12 times 18 times 26 times 30 times कोई बात ने प्रिंस आप यहीं से continue करो लेट हो गए आप करीब 2 घंटे हो गए session को कोई बात ने in a second एक second में बारा बार एक second में 18 बार यह है in a minute how many times will they ring together फटा फटा बता होई 4 घंटियां है जो की एक second में बारा बार एक second में बारा बार है यहां पर यह नहीं है 12 second में एक बार सवाल को ध्यान से समझना एक second में 12 बार एक second में 26 बार एक second में 18 बार एक second में 30 बार सवाल ऐसा कुछ है बताओ जी क्या answer होगा इसका एक second में कितनी बार यह एक साथ हिलेंगी बताओ जी option देता हूँ option number A 60, option number B 61, option number C 120, option number D 121 चलो जी option बताओ option दे रही है मैंने आपको 2340 नहीं अतनू एक बार बैनर जी दुबारा ट्राए करो सवाल ध्यान से देखो अतनू आपका answer बिलकुल सही जा रहे हो आप लेकिन question में इना minute लिखा है यही मैं आपको सिखाना चाहरूँ option में जानके वो क्या करेगा यहाँ पर एक option 60 की जगा आपको 61 की जगा 2 दे देगा जानके आप जल्दवाजी में 2 पिटिक कराओगे 120 आ रहा है 120 आ रहा है बैनर जी का हर कीरत का 60 हा रहा है फटावट से answer हो भी अब देखो session जो अपना है बहुत बड़ी आमर्दी बहुत बड़ी आ 121 आ रहा है नया answer आया है तो देखो session अपना थोड़ा आगे चला है तो आप भी देख रहे होगी हर इक type के सवाल मैं आप से हैं discuss कर रहा हूँ देखो यार पहले तो simple simple काम करते हो simple काम क्या फटा फट से इसे solve कर लेते हैं solve करने का अपना सीधा तरीका अपने को पता है कि मैं color फटा फट से आपके लिए change कर देता हूँ जिससे की कुछ बड़ीया दिखे screen पर 60 आ रहा है 39 आ रहा है देखो सबसे पहले तो एक बात समझो एक second में 12 बार तो क्या मैं कह सकता हूँ ये एक बटे 12 बार होती है ये एक बटे 18 बार होती है ये एक बटे 26 बार होती है ये एक बटे 30 बार होती है मुझसे वो क्या रहा है एक minute में बताओ कितनी बार होती है तो क्या मैं कह सकता हूँ, एक साथ का टाइम मुझे निकालना है इसका, तो मैं इसका LCM लोगा, यानि LCM मुझे जब इसका मैंने लेना है, तो मुझे पता है LCM इसका आएगा, उपर वालों का LCM यानि 1, नीचे वालों का HCF यानि 2, यहां तक सब पहुँच गए हूँ, कि ए एक सेक, आधे सेकंड में, मैं हिंदी में लिख देता हूँ, एक बार, आधे सेकंड में एक बार, तो भाईया, एक सेकंड में कितनी बार, दो बार, तो एक मिनट में कितनी बार, 120 बार, लेकिन एक पंगा है, वो कहता है कि एक मिनट में बताओ, तो स्टार्टिंग भी तो क बीच में दो बार, फिर दो बार, फिर दो बार, फिर दो बार, तो यहां तक दो-दो करते-करते, यह वाला एक कौन आड करेगा, समझा भई, अमर्दी बहुत बढ़ी है, पितामबर बहुत बढ़ी है, आपका अंसर बिलकुल सही है, आंसर 120, वन होगा 120 नहीं, मुझे ही डिसकस करेंगे, मेंस लेविल का यह सवाल है आपका, और मुझे उमीद है आपको इससे सीखने को मिला होगा, इसी टाइप से आपको बहुत सारी पढ़ाई है, बहुत भी अनकाडमी प्लस पर देखो कर सकते हो, हमारे खुद के पूरा प्लाटिनम बैच है, हमारे होगे, आपको इस रीट में सारी प्लान्स पढ़ जाएंगे, एक साल का बेस्ट रहता है, और किसी भी क्याटिगरी में आप पढ़ाई कर दो, अगर ससी के एलावा, रेलबेस, बैंकिंग, यूपी एसी में भी कर देखो, उस केस में भी आपको इसी डिसकाउंट कोर से बि प्रिंस पूरी कोशिश है, अगर आप लोग कहते हैं, मुझे बताओ, एक बार कॉमेट में क्या रोज क्लास करागे, फूरा नंबर सिस्टम यहीं पर तयार करा दू, मुझे कोई इश्यू नहीं है, दो शाम को साथ बजे मैं फ्री होता हूँ, छे बजे, साथ बजे से मैं क्लास लगा दूगा, ओनली, देखो हर कीदत, इसके अंदर सभी कुछ इंक्लूडिट है आपके लिए, और क्लास भी अगर आप अटेंड करना चाओ, वो भी आप कर सकते हो, बिलकुल प्रसंजीत में फूरी कोशिश करता हूँ, मैं डेली साथ बजे आपके लिए क्लास र जैसे ही यहां से यहां, जैसे 12 seconds हुआ तो एक बार बजा, फिर पूरा second हुआ तो एक बार बजा, फिर इस type से मालो jump है, 0, 1, 2, 3, 4, 5, तो मैं कहूँगा, आदे second पे बजा, फिर एक second पे फिर आदे second पे फिर एक, इस type से मैं जोडूंगा, लेकिन मैं ये भूलीया जोडना कि ये वाला भी तो बजा था इसे भी मुझे जोड़ना पड़ेगा क्योंकि स्टार्टिंग इससे भी है profit loss नहीं बनता चलो कोशिश करते profit loss प्रिंस कह रहे हैं CISI आपको यहां करा दूँगा अब आगे चलते हैं कुछ बहतरी सीखते हैं जिससे की मज़ा आए कुछ बढ़िया सीखते है बड़ा बेसिक सा एक सवाल में आपको बताता हूँ जो कि क्या होता है कि मानलो आपको दे रखे हैं दो नंबर A और B बिलकुल बेसिक सी बात है आप स ठीक है भईया दो नंबर है यह और B बहुत बढ़िया अब क्या A और B जो है इसका जो LCM होगा वो मानलो यह आया है और इसका जो HCF होगा यह आया है दोनों को मल्टिप्लाइ करके हमेशा यह आता है यह बहुत बेसिक सी बात है बिलकुल अनकाडमी पर भी है प्रिंस मैं स प्रिंस माक्सिमम आपको यही पर करा दो दो फिकर लोग ल्टीम है इसका बड़ी ध्यान से समझना अगर कोई से दो नंबरों का HCF जो है टाइम एन वर्क में प्रॉब्लम होती है चलो उसे भी कराते हैं तो मानलो दो नंबर है कोई सा दो नंबर जो है ध्यान से मेरी बात सुनना जिनका HCF है तो क्या मैं कह सकतो पहला नंबर ह होगा दूसरा नंबर ह भी होगा बताओ बात समझाई कि अगर कोई से भी दो नंबर है जिनका HCF है तो पक्का पक्का उसके अंदर एक है इदर आता होगा एक है इदर आता होगा एक्जामपल समझो एक्जामपल यह है कोई से दो नंबर है जिसका LCM आपको गिवन है 2079 ये दे रखा आपको LCM HCF आपको दे रखा है चलो ठीक है प्रिंस मैं ध्यान दूँगा जितनी जल्दी पॉसिबल लोग आपको करा दूँगा मैं और आप देखो चाहो तो आप क्या कर सकते हो कुछ लोग ऐसे हैं जो सोचने की पैसे लग रहे हैं लेकिन आप चाहो तो आप एक साल की जगा छे महीने या तीन महीने का भी ले सकते हो डिसकाउंट के लिए कोड आपको स्क्रीन पर नीचे दिख रहा होगा उसमें फाइदा देखो क्या है कि आपको वेट नहीं करना पड़ेगा जो दो-तीन महीने बचे हैं आप उसमें काफी सारी चीज़े एक सार त्यार कर पाओगे कॉल आपका है बताना मेरा काम है अब आपसे वो क्याता है कि अगर एक नंबर वन आफ दा नंबर जो है आपका 189 है अदा नंबर बताओ बहुत असान सवाल है प्रिविएस एर कुशन है काफी बार पूछा जा चुका है बहुत असान सवाल है अलो भी है चलो बताओ बहुत बिल्कुल बेसिक सा सवाल है कि अगर दो नंबर A इंटू B है एक A है एक B है तो इनका LCM इंटू HCF के बराबर होगा बिल्कुल बेसिक सा सवाल है इससे ही मैंने शुरू कर रहा है A इंटू 189 इस इकॉल टू 2079 इंटू 27 ऐसा कुछ बनेगा आके यानि 189 से जब मैं इसे काटने बैठ हूँगा तो मुझे पता है कि भईया सीधा सीधा कर्टिंग बैठिंग करके मेरा काम अपना बन जाएगा बताओ भई यहां तक बात समझा रही है 297 आ रहा है बिल्कुल सही यह बेसिक सब बिल्कुल बेसिक सवाल है लेकिन मैं यह सिखाने नहीं आए क्योंकि यह सवाल तो बहुत बार आ चुगा है कुछ बहतरी इन सीखते हैं देखो कैसे तो नमबर्स है तीन नमबर्स है आर इन बहुत बढ़ी है 297 वन रेशो तो रेशो त्री यह तीन नमबर है इनका HCF है 12 नमबर बताओ क्या है नमबर क्या है ओप्शन नमबर ए 12 24 36 5 10 15 4 8 12 बताओ जी बिल्कुल आसान सा सवाल है जल्दी से आंसर बताएंगे यह साही से लिख दो 5 10 और 15 बिल्कुल साही है 297 12 24 36 क्या है अब मैंने आपको बताया था कि अगर HCF आपका 12 है तो जो नमबर होंगे वो होंगे 12 into something 12 into something होंगे इसका मतलब यह है कि 12 into something यानि 12 x 12 y 12 z ऐसा कुछ बनेगा आप देखो कौन सा इस फॉर्माट में है यह तो है यह नहीं यह भी नहीं है यह भी नहीं है तो आंसर अपना होगा यह अगर एक और option में इसमें डाल दूँ यहां पर option number E वो मैं आपके लिए डाल देता हूँ 36, 72 और 108 तो क्या option number E answer हो सकता है yes or no में answer करना बस क्या यह answer हो सकता है यह answer नहीं हो सकता उसका reason समझो क्यों कि इसका HCF 36 हो जाएगा इसका HCF 12 है 36 हो जाएगा यह भी थ्यान रहे ना कि इस x y z पे कुछ भी common नहीं आना चाहिए मुझे उमीद है बात समझाई होगी आपको आगे चलता हूँ मैं कुछ नहीं चीज सीखते हैं दो number है the HCF of two numbers फटा फट से इस number को इस question को try करो is it which of the following can never बहुत बड़ी आवई there LCM दो number है जिसका HCF आपको 8 दे रखा है अब बताओ इन में से ऐसा कौन सा है जो की उसका LCM नहीं हो सकता 24, 48, 56 और साथ देखो मैं आपको समझाता हूँ एक तो पहले shortcut सुन लो जो LCM है वो पक्का पक्का HCF से कटना चाहिए HCF से कटना चाहिए ये तो है shortcut इडारेक्ट कैसे paper में क्या करना है 8 से कटना चाहिए 8 से साथ नहीं कट रहा है ये होगे आपका answer अब इसका method समझो ऐसा y y का answer क्या है y माल लो HCF दो number का 8 है बिलकुल सही बात है HCF दो number का 8 है तो दो number होंगे 8A into 8 भी बिलकुल सही और ये दो number है HCF किता है 8 है into LCM यानि 8 से 8 कटा यानि LCM के पहाड़े में 8 into A भी आना चाहिए यानि 8 आना ही चाहिए LCM के पहाड़े में जो की 60 में नहीं आता देखो यार मेरा काम सिरफ और सिरफ आपको यहाँ पर ये नहीं है कि ट्रिक यार्थ करा दी वो कैसे डेवलप हुई अगर उससे समझ लोगे तो पेपर में जो confusion होती है वो बहुत अराम से दूर हो जाएगी ठीक है चलो आगे चलते हैं एक आत्सवाल और देखते हैं वहतरीन सा चलो जी यह हमने कवर कर लिया है यह हमने कवर कर लिया इसका अंसर बताओ मुझे दो नंबरों का दे ल्सीम ओफ थ्री डिफरेंट नंबर से एक सो बीस तीन नंबर है जिसका ल्सीम आपको दे रखाए बताओ है एक सीएफ कौन सा नहीं हो सकता सेम कॉंसेप्ट है औरली करना है बिना पैन के औरली करना है इस सवाल को यानि एक सो बीस को जो भाग नहीं करेगा वो विजेता है जो कार्ट देगा वो ही हो सकता है आठ कार्ट रहा है जी कार्ट रहा है 15 पे 24 कार्ट रहा है 5 पे 12 कार्ट रहा है 10 पे 35 नहीं कार्ट रहा 35 अंसर है सीधा फंडा क्या है हम समझ चुके हैं फटा फट से बिना इंतजार के मुझे इस का अंसर बताओ बढ़िया सवाल है गड़बन मत करना सही से अंसर देना दो नमबर पहले एक काम कर सकते हो आप चलो पहले एक बढ़ ट्राय करो 10 सेकिंड और देता हूँ मैं अमर्दी पस मुश्किल से आप यह कहो अमर्दी पांच से 10 मिनिट क्लास होने वाली है कुछ आखरी के जो सवाल मैं आपको डिसकस करा रहा हूँ यह वो CGL के प्री प्लस मेंस के सवाल है तो आप मेरे हिसाब से इने करते हैं फिर उसके बद चलते हैं मुश्किल से 5-10 मिनिट आइनो कि काफी लेट हो गया है बट ज़रूरी है थांक्यू सो मच प्रिंस 60, 60, 60, 60 बहुत बढ़िया बहतरीन भाईया सबसे पहले नंबर निकालो बिना टाइम खराब करें नंबर क्या होगा 5-3, 15, 5-4, 20 नंबर यह है इसका LCM औरली निकाल सकते हो 60 इसका LCM बिलकुल असान सवाल है कुछ भी नहीं है सवाल में हलवा सवाल है फटा-फट से अगल असल बताओ LCM of two numbers आपको given है 48, number आपको given है 2 ratio 3 में, sum of numbers बताओ, sum of numbers फटा-फट से, कुछ बहतरीन previous year question में है आपको discuss करा रहा हूँ, जितना भी हमने session देखा है सबको निचोड के कुछ previous year questions है इने बढ़िया से discuss करना ज़रूरी है पताओ भी फटा-फट LCM given है यह बात याद रखना option नहीं दूँगा, चलो option दे देता हूँ 240, 240 option में नहीं है अमादी, देखो यहाँ पर trick फस्ती है, मैं आपको बदाता हूँ, हम लोग क्या करते हैं, सीधा 48 into 2, 48 into 3 करते हैं, यही करा हमादी, बहुत बच्चों ने यही करा होगा, ऐसे नहीं करना, ध्यान से देखो, यह LCM है, आपको पता है कि जो दो नंबर होंग होंगे, वो पक्का-पक कहूंगे, मालो HCF इसका H है, तो आपको पता है, नंबर होंगे 2H into 3H is equal to H into 48, यह relation हमें पता है, H से H काटो, 48 से यह 6 पे काटो, 8 पे, यानि H आपका 8 हा गया, H आपको पता है कि पहला नंबर के 8 दूनी 16, दूसरा नंबर है 8 ती है, 24 यानि 40 आएगा, मुझे उमीद है, समझ आ गया होगा, तो देखो, छोटे-छोटे सवाल है, बहुत ज़रूरी होते हैं, फटा-फट से इसका और मुझे आंसर पता हो, जो अगला सवाल है, इससे बहुत सवाल पूछे गए ते 18 में, इसले इसे स्पेसिफिकली जाने से पहले करा रहा हूँ, इस 2028, जो HCF है वो आपको दे रखा तेरा, कितने पेर ऐसे पॉसिबल है, दो, तीन, चार, बताओ, कितने ऐसे जोड़े पॉसिबल है, जिनका HCF तेरा आएगा, और प्रोड़क्ट होगा वो, फटा-फट से बताओ, बढ़िया सवाल है, बढ़िया, बहुत बढ़िया स्टार बनाता हूँ, इस सवाल पर, अब कहने को यह सवाल ऐसा है, कि जो आपके सलेबस का है, लेकिन यह थोड़ा फिर भी ऐसा सवाल माना तक ट्रिकी है, बताओ भी फटा-फट, देखो मैं आपको बताता हूँ, HCF आपको पता है, तो पक्का आपको पता है कि नंबर होगा यह, दो नंबर्स यह होंगे, और HCF 13 है, इन्टू आपको पता है, HCM है, 2028, आपको यह सारी बात पता है, यहां तक सब बढ़िया चल रहा है, 13 से 13 आपने काटा, फिर आपने ध्यान से सवाल को देखा, फिर आपने यह देखा, इस 13 से जब आप इसे काटोगे, 13 पर 1 पे जाएगा, फिर 5 पे जाएगा, फिर 6 पे, यानि दो नंबर्स का प् 288 है, क्या मैं कह सकता है, यह LCM into HCF है, और HCF तो आपको 13 गिवन था, तो LCM किता आएगा, 2028 upon 13, थोड़ा से सिंप्लिफाइ करते हैं, थोड़ा से सिंप्लिफाइ करते हैं, LCM मेरा आ गया, 156, बिल्कुल सही अमधी, हलो पृती, यहां पर मुझे मैं यहां तक पहुच गय अब आगे चलो, LCM को जब मैं multiply करता हूँ, HCF ते, तो मेरा आता है 13A into 13B, बिल्कुल सही बात है, यह HCF 13 लिखा, यानि इसे भी काट दो, तो A into B किता निकल के आएगा, A into B निकल के आएगा, LCM that is 156 बटे 13, यानि A, B आगया 12, यहां तक सब लोग पहुचे हो, एक बार सबी लोग आओ comment में, यानि दोनों नम्बरों का product पक्का पक्का A 12 होगा, option फिर से देता हूँ, कितने जोडे possible हैं यहां पे, answer बताओ अब क्या होगा, आपके इसाब से, यह option थे, और आपको पता है A into B 12 आ रहा है, बताओ क्या possibility है, इस पे टिक करते हैं, पेपर में बैठ देखो, अब generally क्या हम सोचते हैं, कि इसके combination बना के देखते हैं, एक बारा, फिर हम देखते हैं 2-6, फिर हम देखते हैं 3-4, फिर आता है 4-3, फिर आता है 6-2, फिर बारा एक, यह तो repeat है, तो यह तो बेकार है, यह तो विलकुल बेकार है, यह तीन बचे, तो क्या answer 3 होगा answer 3 नहीं होगा, because, reason समझो ध्यान से, reason उसका यहाँ पर आपको पकड़ना पड़ेगा, समझना पड़ेगा, देखो, यहाँ पर ध्यान दो राम बाबू, यह जो है, यह co-prime नहीं है, याद होगा, मैंने आपको starting में ही बता दिया था, यह co-prime होने चाहिए, जब मैंने 12x, 12y, 12z लिखा था, मैंने आपको बताता है, इनके बीच कुछ नहीं आना चाहिए, यानि यह answer नहीं होगा, answer होगा 2, क्योंकि 2 और 6 के बीच में 2 extra common आता है, तो यह HCF गड़बडा जाएगा, मुझे बताओ, सभी लोग एक बर comment में आके, आपको बात समझ आई है, कि इसका answer यह क्यों होगा, क्योंकि आपस में यह co-prime नहीं है, यह जो है co-prime नहीं है, not co-primes, not co-primes, ठीक है, common नहीं होना चाहिए, बिल्कुल सही कह रहे हो, बिल्कुल सही कह रहे हो, बहुत बढ़िया, चलो, आगे चलते हैं, कुछ और important बात में आप सबसे करता हूँ, एक सवाल आप मुझे और करके बनाएंगे, फटा फट से, दो number है, जिनका HCF 23 है, यह आज का आखरी सवाल है, इसके बाद चलते हैं, दो number इसका HCF 23 है, और ध्यान देना, और जो LCM है, उसके factors है, और देख जी, तुसी के लिए मैं प्राक्टिस करा रहा हूँ, आपके, LCM के आप कहोगे, two factors of their LCM is 13 and 14, बताओ, larger number क्या होगा, larger number क्या होगा, बहुत complicated language है, बहुत complicated, मैं समझ सकता हूँ, 276, 299, C 345 and D 322, यह complicated language है, फिर से सुनो, the HCF of two numbers is stage, दो number है, उनका HCF आपको दे रखा है, and the other two factors of their LCM आपको given है, larger number बताओ, क्या है, बस मेरी बात ध्यान से सुनना, अपने को कुछ समय नहीं आ रहा, लेकिन क्या आपने को यह बात समझ आ रही है, जो मैं आपको यहां बताना चाह रहा हूँ, यह बात तो समझ आ रही है, तो जो मैं यहां पर लिख रहा हूँ, कि पक की बात है, 23 A भी आ गया, यह बात तो पकी है भी यह, इसका मतलब कुछ नहीं है, LCM के अंदर 13 और 14 भी होना चाहिए, यानि कुछ नहीं है, यह 13 है, यह 14 है, यह 13 है, यह 13 है, और यह 14 है, इसका मतलब पहला number है, 23 A, that is 23 into 13, दूसरा है 23 B, यानि 23 into 14, बड़ा नंबर पूछ इतना मुश्किल सवाल था framing में, कितनी असानी से हो गया, फिर से समझाता हूँ, वो कहते हैं, आंसर होगा option number D, वो कहता है कि भाईया, HCF given है, LCM के दो factor given है, बड़े वाला number बता दो, आपने क्या कर, आपको कुछ नहीं समझा था, लेकिन आपको एक बात समझा गई, कि ते हो गया, A, यह हो गया, B, बड़ा पूछा है, तो मुझे 14 वाले पर जाना पड़ेगा, 13 सिन तो 14, geometry complete करवा देजे, चलो सुझित बेफिक कर दो, geometry पूरी करा देंगे, जितनी जल्दी possible लोगा बेफिक कर दो, बस अपना session में बने रहो, हिम्मत अपनी बनाए रखो, बाकी सब काम मेरा है, अब ध्यान से सभी लोग सुन लो, वैसे तो काफी सारे बच्चे प्लस पे आप में से हैं, लेकिन जो नहीं है मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप SAC CGL 2019 के pre-mains और descriptive के साथ साथ CHSL और SAC के बाकी सभी exams की तेयारी, एक single plan में करना चाते हैं, तो आप Earn Academy प्लस का एक single plan ले सकते हूँ, जिसके अंदर अभीने सार के सभी courses, रानी माम के सभी courses, पवन राओ सार के सभी courses, complete wifi study, प्रतियोगिता मंत्रा के साथ, सभी educators के सभी batches, जितने भी latest batches है, सभी इसके अंदर included है, जैसे कि ये batch आप देखने हैं, 10th of January से start हुआ है, जिसमें पढ़ा रही है, जनरल अवेनस आपको जिते अंदर सर पढ़ा रही है, इसके लाव भी सभी batches, एक single plan में आप ले सकते हूँ, आपको पूरा एक साल का plan इस rate में पढ़ेगा, अगर आप discount को PMYT लिखोगे, बिना space के बाद आप जैसे ही PMYT लिखोगे, आपको discount मिल चाहो तो आप 6 महीने, 3 महीने का भी ले सकते हूँ, बट practically Excel का best रहता है, क्योंकि सिर्फ 900 पे extra देके, आपको 6 महीने extra मिलते हैं, अगर आप किसी और category में भी त्यारी कर दो, चाहा वो UPSC है, banking या railway, सभी cases में आप यही वाला discount code लगा के अपना maximum discount ले सकते हो, बस आपको PMY IT लिखना है, बिना space के, I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा, all the very best exam, thank you so much. Good evening everybody, good evening, क्या हाल है महीं सभी के, good evening, फटावट से आजाओ भी सभी लोग, good evening, good evening, good evening सूपराजा, आदित्य, अमन, good evening, सूपराजा, आदित्य, अमन, आदित्य, good evening, good evening, आजाओ भी सभी लोग, फटावट से, good evening, good evening everyone, हम यहाँ पर जो बस्टार्ट करने वाले हम सेकिंड हमारा सेशन है, यह बेसिकली, अभी तक मैंने आपको जो करा दिया है, वो LCM, HCF मैंने आपको कम्प्लीट करा दिया है, अब मैं आपको रिमेंडर थियोरे माज कराने वाला हूँ, pen copy सब लोग बिलकुल लेके बैठना, गुड़ीवनिंग, गुड़ीवनिंग, आजओ भी सभी लोग फटाफट से, चलो भी, बिनना टाइम खराब करेंगे, स्टार्ट करते हैं अपना सेशन देखो, बेसिक सी अगर मैं आपसे बात करता हूँ, रिमेंडर थियोरे में के बारे में, तो शुरुवात हम वहाँ से करेंगे, जहां से किसी, कोई भी अगर आप ये समझो, जिसे कुछ भी नहीं पता, वहाँ से मैं शुरू करूँगा, और वहाँ तक जाएंगे, जहां तक आपका मेंस जाता है, अभी शेक, गुड़ इवनिंग, देखोगे, स्टार्ट करते हैं अपना सेशन, और रिमेंडर थियोरे में की बात करते हैं, क्या है ये सब, सबसे पहली बात ये है कि हम क्यों पढ़ रहे हैं, कैसे पढ़ रहे हैं, बेसिक्स भी पढ़ेंगे, और उसके साथ साथ ट्रिक्स भी पढ़ेंगे, दोनों ही चीज़े हम यहाँ पर फॉलो करेंगे, अगर एक बेसिक्स हमें आपसे कुश्चन लेता हूँ, for example, मैं मानता हूँ कि मुझे 6 से डिवाइड करना है, for example, 72 को, कैसे डिवाइड करता हूँ, पहले 6 बेसिक मेथेड से एक बार चलते हैं, उसके बाद मुझे पता है कि यहाँ पे 6 आएगा है, एक बारा, दो पे गया, पूरा बारा कटा खत्म, लेकिन इसकी जगा अगर मुझे मानलो 6 से 70 को भाग करना है, यहाँ पर remainder आया है 0, यानि पूरे तरीके अगर वो कट गया तो remainder 0 हो गया, 70 को divide करना तो मुझे पता है, 11 पे 66 जाएगा, यह 4 आगया remainder, आज के पूरे पूरे session में हमें यह remainder से खेलना है, directly क्या remainder आता है, कुछ questions भी मैं आप से यहाँ पर discuss करूँगा, जो कि previous year में बहुत बार पूछे गई हैं, तो start करते हैं, अब एक कमाल की बात देखो, अगर मैं इस में से 4 घटा दू, मैंने क्या करा, अगर मैं इस में से 4 घटा दू, 70 में से, तो मुझे पता है, कि मेरे पास जो बचा 66 है, वो पूरा पूरा भाग होता है 6 से, बिल्कुल सही, लेकिन अगर मैं इसे बदले में 2 दे दूँ, अपने पास से माल लो, तो इसे 2 मिलने के बाद क्या हो जाएगा, 72, इसका मतलब क्या हो गया, मैं इसे दे भी सकता हूँ, मैं इसे ले भी सकता हूँ, तो इसके 2 remainder चलेंगे, हमेशा याद रखना, कोई सावी ऐसा नंबर होगो, उसके 2 remainder निकाल लोगो, मैं positive remainder होगा, जो normal calculation से आप लोग निकालते हो, एक negative remainder होगा, basically जो देने के बाद, वो divisible, पूरे तरीके हो जाता है, एक basic सी बात करते हैं आप से, हद बाद आप से मुझे 2 remainder जानने हैं यापे, एक तो है मेरे पास, मालनों मैंने लिखा 48 divided by 9, मुझे बताओ भी positive remainder इसका क्या होगा, 9, 5, 45, क्या बचा 3, यानि positive remainder होगा 3, negative remainder क्या होगा, negative remainder इसका क्या होगा, बस 3 को और 9 को ध्यान से देखो, दोनों में जो difference है, वो ही answer है, minus के साथ, फिल से बताता हूँ, starting है हो सकता दिक्कत हो दियो, फिल से समझो, या तो जो बचा है, वो हो गया, बिल्कुल सही है मन, बहुत बढ़िया, plus 3 minus 6, एक और answer हो वही मुझे फटा-फट से, माल लो मैं करता हूँ, 43 divided by 8, मुझे positive remainder, negative remainder दोनों बदाएंगे, फटा-फट से, वे दिना second वाले answer होने चाहिए, बहुत बढ़िया, देखूं किस-किस का comment आदा है, फटा-फट से, बिल्कुल सही भी, बहुत बढ़िया अदित्ते, अभिशेक, अमन, सूपरजा, बहुत बढ़िया, प्लस का 5 और माइनस का 3, यहाँ पर जब मैंने डिवाइड कता, मुझे पता है कि भाई या 8, अब इस वाले को ध्यान से देखो, 8, 5 is the 40, यानि प्लस का 3, प्लस का 3 आएगा, या माइनस का 5, अब एक बात हमेशा ध्यान लखना, कि जो positive remainder है, और जो negative remainder आया है, क्या दोनों को जोड़के हमेशा डिवाइजर आता है, अगर मैं बिना sign के without sign इसकी बात करता हूँ, तो क्या 3 और 5 को जोड़के 8 हारा है, बिलकुल आरा है, ये एक छोटी सी बात और ध्यान लखनी है, मैं आपका base बना रहा हूँ, जिस base पे हम बहुती सुन्दर सी एक इमारत बनाने वाले हैं, अब भी हम उसका यहाँ पे base बना रहे हैं, फटा फट से सरा मुझे इसका बताओ, 14 बटे 2 का positive remainder, negative remainder बताओ, और दोनों को फटा-फट से चेक करो, क्या दोनों को जोड़के, रिमेंड आरा है diviser, बिना sign के देखना, ये बात ध्यान लखना, विदाउट sign देखना तब ही मज़ा आएगा, विदाउट sign देखना अभी के लिए, विदाउट sign मैंने देखा, यहाँ पर बताओ, मुझे 90 को मैंने डिवाइड करा है 10 से, मुझे positive remainder, negative remainder बताओ, positive remainder आएगा 0, क्योंकि कुछ नहीं बचाओ, negative remainder आएगा पूरा का पूरा, minus 10, फिर से देखो, दोनों को जोड़के मेरा 10 बनना है, समझ रहे हो ना, या तो 0 दे दो, या तो 0 give, या फिर minus 10 take, दोनों केस में मेरा काम बनना है, मैं उमीद करना हूँ बात, धीरे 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 समझ आ लिए, एक बाद सभी लोग मुझे बताओ, वही बेस तो बननना है न, because this base is very important, बहुत बढ़े हैं, मृदुल, आजिते, अमन्द, सूपरजा, विक्रम, बहुत बढ़िया, आगे चलते हैं, इस case में क्या होगा, positive remainder and negative remainder, जड़ा इसका answer बताओ, positive remainder वो होगा, जो बचा है, जो बच गया, बस, ऐसे समझो, जो बच गया, क्या बच गया, पूरा का पूरा 10 बच गया, कि सर ये तो divide नहीं हो दा, ना, कुछ नहीं सोचना, negative remainder क्या होगा, देखो कितना क्या पर 3 का, बहुत बढ़िया, minus 3 हो गया मेंदा, negative remainder, आगे चलते हैं, important बात करते हैं, अब ये सब मैंने क्यों सिखाया है, इसका मैं आपको बताता हूँ, माल लो आपको एक सवाल दे रखा है, 2 into 5 into 8, इसे मैं भाग करना हूँ 3 से, remainder इसका क्या होगा, ज़रा answer बताओ फटा-फट से, option देता हूँ 2, option B 3, option C 4, option D 1, बताओ, कुछ basic level के question से शुरुबात करेंगे, और बहुत high level तक जाएंगे, starting लेकिन यहीं से होगी, जिससे की सभी लोग को समझ भी आए, और easy भी पड़े, 3 आ रहा है, सूप्रजा का, 1 आ रहा है, कृष्च का, option number C आ रहा है, मुझे remainder जानना है, देखो, पहले तो एक basic सी बात मेरी समझो, ध्यान से, अगर divisor ही 3 है, तो 4 तो remainder हो ही नहीं सकता, सोचो एक बात ध्यान से, भईया divisor ही 3 है, तो 4 तीन तो हो ही नहीं सकते, इतना कैसे छोड़ देगा, ये दोनों बचे, basic method से हमने कैसे करा, 8, 5s are 42, 2s are 80, 80 करा, हमने 80 को 3 से भाग करा, मुझे पता लग गया, कि भईया, 78 तक तो चला गया, remainder आ गया 2, लेकिन इसमें पंगा है, पंगा क्या है, उस तीस को समझो, कि ऐसे basic सवालों को तो आप solve कर सकते हो, मुश्किल सवालों को आप solve नहीं कर सकते, उसका solution मैं अब आपको दिखाता हूँ, क्या करना है आपको, तीनों को अलग-अलग भाग करो, दो बाए तीन, पांच बाए तीन, आठ बाए तीन, मुझे बताओ, दो बाए तीन के case में क्या remainder आएगा, दो बाए तीन के case में क्या remainder आएगा, प्लस का दो या माइनस का बन, इस case में आएगा, प्लस का दो, या माइनस कवन इस टाइप से चलेंगे किसी को भी multiply कर लो answer अपना 60 आएगा ध्यान से देखो कैसे चाहे मैं इन तीनों को multiply कर लो मेरा बना 8, 8 को 3 से करोगे automatically अपना आगया 2 remainder चाहे इन तीनों को कर लो माइनस कवन माइनस कवन कुछ नहीं है प्लस के 2 के बराबर ही होता है तो एक ही बात है थोड़ा समझ आया थोड़ा नहीं आया मैं समझता हूँ एक और सवाल लेते हैं उसके बाद चीज़े clear हो जाएंगी 79 into 66 upon 9 अब इसे ध्यान से देखो क्या इस केस में actual multiplication possible है बहुत time खराब होगा good evening श्रयाश good evening actual multiplication में तो बहुत से दर दो जाएगा तो क्यों ना इसे अलग-अलग खेला जाए 79 को 9 से आपने भाग करा क्या आएगा या तो आएगा plus का 7 या minus का 2 ध्यान से देखो plus का 7 9 को मैंने करा 8 से 72 बचेगा क्या 7 या फिर minus का 2 66 को जब मैं 9 से करूँगा मुझे पता 9 7 से 63 या तो बचेगा plus का 3 या बचेगा minus का 6 एक बाद सभी लोग मुझे बताओ यहां तक तो आप पहुच गए हो अब इसके आगे मैं जानता हूँ काफी लोग को समझ नहीं आया तो मैं इस चीज़ पर मुझे basically इन दोनों टीम को multiply करना है तब मेरा answer आएगा क्योंकि यहां पर sign multiply है ध्यान से देखना मुझे इन दोनों को multiply करना है अब देखो क्या क्या combination बन सकते हैं combination होंगे या तो plus के 7 को मैं plus के 3 से multiply करूँगा या मैं plus के 7 को multiply करूँगा minus के 6 से या मैं minus के 2 को multiply करूँगा minus के 6 से या फिर मैं minus के 2 को multiply करूँगा plus के 3 से बताओ यही 4 तो combination possible है भई मैंने इसे भी इससे इससे कर दिया मैंने इसे भी इससे इससे कर दिया ध्यान से देखो plus के 7 को plus से 3 करूँगा plus का 21 माइनस का 42 मुझे बताओ समझ पारे हो जो मैं आपको समझाना चाहरू माइनस का 42 प्लस का 12 और माइनस का 6 इन सबको एक बार मेरे कहने से बेसिक मेथड से सिरफ एक बार करके देखना है आगे कुछ नहीं करना पड़ेगा एक बार तुम हैनत देखो करनी पड़ती है सीखने के लिए सबको इसी से भाग करो 9 से भाग करो रिमेंडर बताओ क्या प्लस का 3 आया इसे भी 9 से भाग करो फटाफट से क्या रिमेंडर माइनस का 6 आया इसे फटाफट से भाग करो 9 से क्या remainder plus का 3 आया इसे 9 से भाग करो क्या remainder minus का 6 आया और एक और बात अभी मैंने आपको सिखाई थी कि minus का 6 कुछ नहीं होता minus का 6 आपका सीधा सीधा plus का 3 ही होता है ये plus का 3 ही होता है मुझे एक बात बताओ ये दिखा कि चारो ही cases में answer बिलकूल सेम आया तो ये relevant है आप किस method से करो किस किस को पूरे तरीके समझ आगे और किस किस को doubt है मुझे एक और बार बताओ क्योंकि इसके base पे बहुती सुन्दर चीज में आपको सिखाने वाला हूँ लेकिन वो तब ही समझ आएगी जब आप इस पूरे को अच्छे से समझ पाओगे फटा फट से एक बाल बताओ समझ आगया चलो बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया अमन सूप्रजा दीपक अधित्य पिलकुल सही आगे चलते हैं जानी अब से हम सिरफ उन दोनों को मल्टिप्लाइ करेंगे जो सबसे जादा असानी से मल्टिप्लाइ होंगे सूप्रजा एक और सवाल मिलूँगा बेफिकर रहो बिलकुल इस चीज को लेके एक और सवाल लेता हूँ सारी पूरी पिच्चर क्लियर हो जाएगी मुझे जानना है 47 इंटू 53 इंटू 71 डिवाइड बाइ 25 के केस का रिमेंडर ध्यान से देखना यहाँ पर पिच्चर सारी क्लियर हो जाएगी 47 इंटू 53 इंटू 75 डिवाइड बाइ 25 मैं क्या करूँ सबको अलग अलग मल्टिप्लाइ कर दू 71 अपॉन 25 बस मुझे वो रिमेंडर चाहिए जो छोटा है बताओ इस केस में एक तो आएगा प्लस का बाइस बहुत दूर हो गया छोटे वाले को पकड़ो क्या मैं कह सकतो माइनस का 3 आगया इस केस में प्लस का 3 आएगा क्योंकि प्लस का पास है इस केस में माइनस का 4 आएगा मुझे बताओ दिख रही है ये बात बेसिक से बहुत टाइम लग जाएगा इसे मल्टिप्लाइ करने में जो सबसे पास है मुझे उसे पकड़ कर चलना है मुझे उमीद है आपको बात समझ आ रही होगी मैंने तीनों को multiply करना है क्योंकि बीच में multiply का sign है multiply करा मैंने और मेरा आगे answer 3, 3, 0, 9, 4, 0, 36 यानि plus का 36 मेरा remainder आ गया मुझे पता है कि इसमें से 25 निकल सकता है मैंने 25 हटा है और 11 मेरा answer सीधा सीधा हो गया एक बार मुझे confirmation दो वही यहां तक समझ आ रहा है मैं minus का test क्यों ले रहा हूँ ये चीज मुझे उमीद है आप सभी को समझ आ गई होगी क्योंकि मेरे पास extra time नहीं है paper में मुझे सारा दिन नहीं मिलेगा मुझे गिना चुना time मिलेगा अमन बताओ कोई doubt है मैंने तीनों को multiply करा अब 36 अगर किसी का remainder आता है और मुझे इसे 25 से भाग करना तो एक 25 से भाग करकर एक पे 25 निकलेगा 11 बचेगा चलो बहुत बढ़िया है अब समझ आया तो जड़ा फिर इसका answer भी मुझे बताओ मैं यहाँ पर लिखता हूँ आपके लिए 38 into 72 into 173 1749 into 1750 divide by 17 remainder बताओ क्या होगा पटा पट से एक बार मेरे कहने से देखो याद जब तक अपने हाथ से नहीं करोगे काम नहीं बनेगा सबका अलग-अलग निकालो जो पास में है उसे लिख लो बीच में वो ही sign लगाओ जो दे रखाए और मुझे बड़ी हिरानी और मुझे बड़ी खुशी है कि काफी साले लोग तो सुबा से ही जुड़े हुए पहले plus के courses पे सारा दिन अब यहाँ पर बहुत बढ़िया वई इसी तरी के पूरी जान लगा दो दो महीने रुपना नहीं है बाकी काम बढ़िया से हो जाएगा बताओ इसका क्या answer होगा option देऊ मैं बस एक आठ आरा है ग्यारा है देखो मैंने सबको अलग-अलग तोड़ना है यहाँ पर अगर मैं ध्यान से देखता हूँ तो क्या मैं कह सकता हूँ यहाँ से जो मुझे मिलता है यहाँ से मुझे एक plus का 4 मिलता है 17, 2, 34, बचा 4 अगले पर चलो 17 को 2, 34, 4, 68, बचा plus का 4 यहाँ पर जब मैं multiply करता हूँ मुझे मिलता है plus का 3 यहाँ तक तो मैं उमीद करता हूँ आप सब बिल्कुल comfortable हो चीजों को लेके आगे चलते हैं 1749 को जब मैं divide करता हूँ 1700 एक गया 51 एक गया यानि माइनस का दो और माइनस का एक मुझे बताओ यहां तक तो comfortable हो सभी लोग एक बार multiply करो फटा फट से क्या आएगा answer क्या मैं लिख सकता हूँ इसे 16 into 6 अब यहां पर बैठके ना फिर से smart work करना है बहुत लोग इसे 96 by 17 कर दे ना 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 टाइम बचाना है यहां पर भी इसे तोड़ दो यह minus का एक देगा यह क्या देगा plus का 6 यानि overall answer minus का 6 आगया minus का 6 जब जब भी answer minus में आएगा तो फटा फट से उसे जाकर एक diviser दे देना अपने पास से यानि एक 17 इसे अपने पास से दे देना 17 देते ही answer बचेगा plus का 11 मुझे उमीद है बात समझ आ गई होगी यहां multiply है तो multiply करोगे plus है plus minus है minus जो sign है उस sign से खेलना है समझ आईए तो फटा फट से बताओ मुझे 14105 plus 2010 plus 2415 plus 7116 divide by 3 मुझे remainder बताओ क्या होगा option number A1 option number B2 option number C3 option number D4 काफी सारे लोग को सही answer है भी बहुत बड़ी है well done चलो देखते हैं सबको अलग देखो यार यह तो simple simple आपको दिख रहा होगा नहीं हाँ तो मेहनत ही नहीं करनी यह जो आपको दिख रहे है यह तो 2 प्लस 1 तीन दिख रहा है यह तो पूरा divisible है यह तो देखो 6 और 6 बारा पूरा divisible है यहाँ पर देखो 6 को छोड़ो 7 आट नो इस पर तो मेहनत ही नहीं करनी सिरफ और सिरफ इदर मेहनत करनी थी अपने को 14105 पर मेहनत करनी थी जब आप इसे डिवाइड करके देखोगे तो आपको दिखेगा कि यहाँ पर बचेगा नई सुपरजा कोई छोटा सा कोई calculation mistake होई है जब आप इसे डिवाइड करोगे तो देखो 3, 4, 12 फिर 21 पूरा चला जाएगा फिर 0 के बाद 5 बचेगा 5 को जब 3 से भाग करोगे तो remainder आएगा अपना 2 मुझे बताओ सभी को बात समझाए remainder अपना 2 कैसे आया ये तो पूरे-पूरे कट रही है तो इस पे महनत ही नहीं करनी सिरफ और सिरफ इस पे महनत करनी है और answer अपना आजाएगा 2 इसी बात पे जड़ा एक और answer मुझे बताओ इसे मैंने भाग करा है 15 से remainder बताओ देखो जिसे ये chapters पहले से भी आते हैं उसके लिए भी best part कि आप यहाँ पर practice कर सकते हो आप तो ये मत समझो कि आप सीखने आयों आप ये समझो आपको आता है अगर आप पहले से पढ़ चुके हो तो यहाँ practice करो काईदा ये है सारे सवाल बनने चाहिए नहीं बन रहे तो उस सवाल को सीख लेते हैं अब देखो एक बच्चा होगा जो इसे बैठके solve करेगा solve नहीं करना मेरे भाई और वहन ये आएगा plus का 3 minus का sign बीच में लगा दो 15 को जब इससे करोगे आपको पता है 15 इंटू बादा 180 होता है यानि minus का 3 देगा 15 पंदरा 225 होता है यानि यहाँ पर minus के साथ plus का बन देगा यहाँ minus के साथ देगा 15 चीके 90 प्लस का 3 यहाँ पर minus के साथ आपका देगा plus का 2 अपउन में 15 यह उपर लिखा 3 plus 3 minus 1 minus 3 minus 2 यह इससे कटा उपर आगया 0 that is perfectly divisible नहीं विक्रम और अमन एक बार कोई calculation mistake होई होगी आपकी एक बार चेक करो इसका answer 0 होगा 0 का मतलब यह है कि यह exactly divisible है by 15 मुझे बताओ बात समझाई 15 से exactly divisible है चलो जी थोड़ा सा level बढ़ाते एक अधा आखरी सवाल चलो मैं करा के देखता हूँ उसके बाद मैं level बढ़ाऊंगा चीजों का अब भाईया pen copy का इस्तिमाल आप बिल्कुल ना करें यह वाला सवाल oral करना है थोड़ा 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 लेवल बढ़ाएंगे चीजों का और ली करना है यह सवाल ओप्शन देता हूँ A 1, option B 2, option C 3, option D 0 0 आ रहा है एक answer देखते हैं 5 से इसे करोगे यह देगा plus का बताओ भी शुरू करें अब यहाँ पर प्लस का 3 भी देगा minus का 2 भी जो पकड़ना है उससे पकड़ सकते हो मैं थोड़ा सा easy तरफ जाना चाहूँगा क्योंकि time बचाना है अपने को minus का 2 उसके बाद देगा plus का 2 देखो अपने आप automatically सीधा कड़ गया यह देगा minus minus का 1 यानि plus का 1 हो गया यह देगा आपका minus का 1 फिर यह आपस में कड़ जाएगा मुझे उमीद है आपको बात समझा रही होगी यह देगा minus minus का 1 और यह देगा plus का 3, minus का 3 देखो ध्यान से यहाँ देगा आपका plus का 3 मुझे उमीद है आपको पूरी बात समझा गए यूगर remainder क्या सभी का 0 आ रहा है यानि इस case की बात यह है कि यह पक्का पक्का पूरे तरीके कट जाएगा पूरे तरीके solve हो जाएगा मुझे उवीद है बात समझा अच्छा एक और बात बताओ अगर मैं minus का 2 लेता हूँ और यहाँ plus का 3 बनाता हूँ तो क्या यह 5 upon 5 बन गया अब क्या करे क्या answer 1 आएगा इस तरीके मैंने क्या करा मैंने 5 और 283 को divide करा मैंने minus का ले लिया minus का 2 क्या इस case में answer 1 आएगा नहीं मेरे भाई यहाँ पर remainder पूछा है remainder यह नहीं पूछा question आएगा one question की बात ही नहीं हो रही chapter remainder थियो नहीं चल रहा है किसी का अगर गलती से इस हिसाब से solve करके आगया हो तो बिलकुल नहीं ऐसे होगा ध्यान रखना आपको remainder पूछा है ना कि वो आपसे पूछ रहा है कि इसका question क्या होगा मुझे उमीद है बात समझा गई होगी आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा practical बात करते हैं और level बढ़ाते हैं चीजों का थोड़ा सा level बढ़ेगा आप चीजों का टू टाइम्स कर दो और डिवाइड कर रहा है मैंने डिवाइजर से तो remainder क्या आएगा remainder आएगा 2R अगर मैंने इसे 5 टाइम्स कर दिया नंबर को same divisor है ये चीज़ ज्यान रखना remainder आएगा 5R and so on मुझे बताओ बात समझा रही है यानि अगर मैं number को multiply कर रहा हूँ तो remainder भी multiply होगा ये बात सबको समझाईए एक छोटा सा सवाल कराता हूँ उसके बाद चीज़े थोड़ी सी better होगी सवाल को ध्यान से पढ़ना if a number is divided by 7 it leaves a remainder साथ साथ ट्राए करो कोशिश करना इन सवालों को orally करे when twice the number is divided मैं अभी repeat कर दूँगा मन वो इसके इंदर cover हो जाएगी new remainder कितना होगा चलो जी शुदू हो जाए option number a मैं आपको दे रहा हूँ 10 option number b में आपको दे रहा हूँ 7 option number c में आपको दे रहा हूँ 3 option number d में आपको दे रहा हूँ 2 फटावट से आन से दो अमन वो वाली slide इसके इंदर repeat हो जाएगी उसकी tension बिलकुल भी मतले न इसे basic से भी सिखा दूँगा और आपको दोनों ही method से में कोशिश करूँगा सिखाने की शूपरजा का 10 आया है option number c आ रहा है शूपरजा बस एक छोटी सी mistake हुई है उस mistake को ध्यान से देखो कि remainder जो है आपका गलती से diviser से बढ़ा आ गया इसे एक बार correct करो साथ से भाग करने पर 10 नहीं आ सकता इसी वज़े से मैंने यहाँ पर 10 option में डाला है देखो आपने क्या करा है आपको पता है number को यहाँ पर आमन आपकी doubt clear हो जाएगा number को मैंने 5 से divide करा है मेरा remainder आ गया मालो number को मैंने 7 से भाग करा है नहीं सकता क्योंकि diviser ही साथ है तो भाईया 10 को एक बार भाग कर दोना remainder क्या बचा 3 बचा answer हो गया अपना option number 3 मुझे उमीद है बात समझ आ गई होगी आपको इसे एक बार basic से भी समझाता हूँ एक बार बस basic से समझो basic से इसे क्या करना होता है मान लो number n है n को divide करा अपने 7 से और remainder आया है 5 तो क्या मैं number को कह सकता हूँ मेरा जो number है वो है 7k plus 5 ध्यान से देखो 7k plus 5 है अब इसी number का मैंने twice करा twice करा तो number हो गया 14k plus 10 और इसे मैंने 7 से भाग करा यहाँ पर twice करो, thrice करो तो कुछ भी करते दो यह तो 101% पूरा ही कटेगा twice, thrice, five, ten, six times, ten times, hundred times क्योंकि इसके बस already एक 7 है अंदर और अपने को सिर्फ कहाँ फोकस करना है सिर्फ अपने को इदर फोकस करना है यही तो मैंने आपको directly सिखाया directly मैंने यही तो सिखाया आपको इतनी लंबी चौड़ी कहाँ नहीं करो कि आदा मिनिट खराब होगा मुझे उमीर है बात समझ आ गई होगी अपने को थोड़ा सा जल्दी सवाल करना है अगर आ गई तो बिना इंतजार के इस कांसर बताओ एक नंबर है 17 से भाग करने पर रिमेंडर दे रहा है 20 अब 3 थ्राइस दा नंबर कर दिया 17 रिमेंडर बताओ क्या है फटा फट से इस कांसर दो रिमेंडर बताओ क्या है 9 अमन का 9 आया है बहुत बड़ी अभी देखो जी आंसर पक्का पक्का 60 होगा क्योंकि मैंने क्या का अगर यह 20 हो गया तो भई यह इसे भी 20 करतो बेसिक मेथड से समझो नंबर था 17 के प्लस 20 20 करा मैंने इसका तो मुझे पता लग गया कि यहाँ पर बनेगा 3 इंटू 17 के और यहाँ पर बनेगा 60 जब मैं इसे 17 से भाग करूँगा पूरे को यह तो कड़ जाएगा यह बचेगा मैंने भी तो यही कहा बस टाइम बचाते वे आपका यह आया 17 बटे 60 यानि 17 3 जा 51 प्लस का 9 अपना हो गया आंसर मुझे उमीद है अब धीरे धीरे कुछ पकड़ बनी होगी काफी लोग को इसमें डाउट था जैसे अमन को था और भी किसी को था मुझे उमीद है समझ आई होगी थोड़ा सा लेवल बढ़ा दो थोड़ा सा यह सवाल ध्यान से सुनना थोड़ा सा टाइम बचाओंगा आपका जिससे की जादा से जादा सवाल प्राक्टिस करा दूँ आपको इस सेशन में नंबर को जब मैं M से डिवाइड करते हो रिमेंडर देता है 20 इफ ट्वाइस दा नंबर इस डिवाइड़ बाई M सेम नंबर M बिल्कुल कर सकते थे मन बिल्कुल सही कहा थे 3 इंटू 3 भी करते है उससे भी आपका टाइम बच सकता है मुझे खुशी है देखके दिमाग अपने आप चल रहा है पढ़ाई का फायदा हो रहा है यहाँ पर रिमेंडर दे रहा है 9 बताओ जी M कितना है स्टार बना रहा हूँ बढ़िया सवाल है जिस जिस से नहीं बनेगा या जो स्किप करेगा इसे एक्जाम में मान लो एक्जाम देने बैठे हो फटाफट से कॉमेंट में बताओ क्योंकि यह वो सवाल है जो मैं सिखाने आया हूँ मैं जानता हूँ इससे पहले कि आपको मैक्सिम आते थे बहुत बढ़ी है जोनी जोनी का अंसर आगए 31 देखते हैं वहिया कैसे होगा इस सवाल अपने को एक बात तो समझ आ गई बाकी कुछ आया नहीं है अमन बहुत बढ़ी है बहुत बढ़ी है अपने को एक बात समझ आ गई कि सर अगर मैंने इसका ट्वाइस करा है तो 100% इसका भी ट्वाइस होना चाहिए इतनी देश से हम यही पढ़ रहे हैं तो इसका मतलब आंसर तो ऐसी कुछ होगा यानि आंसर 40 आना चाहिए था लेकिन आंसर आ गए है नो ऐसा कब होता है ऐसा तो सिरफ तब होता है जब 40 में से मैं कुछ घटा देता हूँ डिवाइजर घटा देता हूँ मैं यानि 40 में से जब मैं M को घटाओंगा तो मेरा 9 आएगा simple सी बात है M मेरा आगे 30 मुझे बताओ समझ आई बात अगर पकड़ बनी हुई है सवालों पे तो बहुत यह सान है नहीं बनी हुई तो मुश्किल है जौनी अमन बिल्कुल सही आया सौंग जिसका नहीं बना वो भी एक बार मुझे कॉमेंट में आके मिलो मुझे बताओ समझ आया एक सवाल और मैं इस पे कराके देखता हूँ जिससे आपसे अगला सवाल बन जाए एक कोई नंबर है जब मैं उसे डिवाइड करता हूँ 4 से तो रिमेंडर छोड़ता है 2 रिमेंडर छोड़ा उसने 2 अब ध्यान से सुनना What is the remainder? What is the remainder? नहीं आया कोई बात नहीं को नहीं आया अभी समझाते What is the remainder? When 5 times the number इस case में आ जाएगा आपको समझ बेफिकर दो is divided by 4 सभी लोग try करो जिसे नहीं समझ आया है मैं इस case में दुबारा समझा दूगा remainder बताओ जब 5 गुना है और उसे मैंने 4 से भाग करा है कोई number है जिसे जब मैं 4 से भाग करता हूँ तो मेरा remainder आता है 2 और अब मैं उस number का 5 गुना डिवाइड कर रहा हूँ 4 से तो मेरा remainder भी पक्का 5 गुना आना चाहिए 5 times हो जाएगा यह remainder भी तो यानि remainder हो गया मेरा 10 10 तो मुझे पता ही नहीं 10 क्या होता है 10 को मैं 4 से भाग करूँगा मेरा remainder आएगा तो मुझे उमीर है यहां तक बात समझा आ गई होगी पिछला सवाल जिसे नहीं समझा आया था मैं फटा फट से समझा देता हूँ देख वो सवाल में यह था कि नंबर को जब मैं डिवाइड करता हूँ किसी नंबर को मैंने किसी दूसरे नंबर से M से भाग करा है तो मेरा remainder आया था 20 और जब उसी नंबर के twice को मैंने divide करूँगा M से तो मेरा remainder आ रहा था 9 लेकिन answer मुझे यह पता है कि इसका 40 आना चाहिए जिसका doubt है मुझे बताओ भई समझाया है क्योंकि remainder को twice करूँगा अगर इसे twice कराया तो भईया remainder भी डबल होगा आ रहा है 9 यानि दोनों एक ही बात है इसमें से क्या हटा दू कि 9 बन जा है 31 हटा दू यही answer होगा अपना बात खतम एक सवाल आप से और मैं कराके देखूँगा इसी बात पर एक कोई number है जिसे मैं जब divide करना हूँ मानलों D से वो remainder छोड़ता है 15 अब thrice the number मैं divide करना हूँ D से remainder अब भी है 15 बताओ D कितना है question mark A option 15 P option 30 C option 45 यह D option 0 पटाओ ट्राइ करो 30 आदा है मन का बहुत असान सवाल एक बाल पकड़ बन गई तो सब कुछ असान है सब कुछ नहीं बनी तो सब कुछ मुश्किल है simple सी बात है 30 आदा है काफी लोग का बिलकुल सही देखो जी बिलकुल सही हमें इतनी इसी बात पता है कि number पे अगर हमें thrice लिखा दिख गया तो हम सीधा-सीधा remainder पे भी thrice करेंगे यानि 45 होना चाहिए था आ रहा है 15 जो difference है वही answer है 30 answer है simple एक बार अगर सवाल बनने लग गए तो कुछ भी नहीं है अब आगे बढ़ाता हूं मैं चीजों को थोड़ा सा level बढ़ा हूं मुझे बताओ भाई मैंने अभी तक multiply divide तो आपको सिखा दिया सेम इसी टाइप से copy में heading डाल के note करो कि अगर कोई सा भी number है उसे मैं divide कर रहा हूं किसी भी number से दूसरे से और मेरा remainder आ रहा है अगर मैं number के square को यहाँ f लिख देता हूं यहाँ del लिख देता हूं divide करूँगा तो remainder मेरा क्या आएगा चलो बहुत बढ़ी है बहुत बढ़ी है song बहुत बढ़ी है thank you so much r square n का cube करूँगा r का cube and so on समझा है बिलकुल सेम कहानी है घवराना नहीं है जो उदर हो रहा था वो मैं multiply करोगे मैं multiply कर दूँगा divide divide power power जो है बिलकुल सेम है and so on बस यह ध्यान लखना कि अगर ये वाली value जो है जब diviser से बढ़ी हो जाएगी तो अपने को divide करना है वो बात अपने को पहली ही पता है मुझे बताओ समझ आया एक बाद confirmation दो गई चलो मुझे उमीद है आगया होगा note कर लिया होगा आगे चलते हैं अब definitely definitely देखो ये मैं भी आपको कुछ main skill 3 के सवाल भी हाँ पर करके करवाऊंगा भी मेरे पास कुछ questions भी है आपके लिए जिससे कुछ आपको confidence भी बनेगा आपको belief भी बनेगा और आपको अच्छा भी लगेगा if a number n is divided by 13 remainder is 6 अगर मैंने n के square को डिवाइड करें 13 से remainder बताओ क्या आएगा option a 36 option b 23 option c 13 option d 0 इसे 10 कर देते हैं चलो कुछ different करें इस बाद 0 नहीं देते बहुत सारे लोग जाल में फसते हुए मैं देख रहा हूँ 36 नहीं होगा देखो क्योंकि 36 नहीं 13 से बड़ा हो गया जैसे मैंने आपको समझाया था अभी 36 13 से बड़ा हो गया तो यह गढ़वड हो गई है PKB ठीक है तो इस केस में क्या होगा मुझे पता है कि N स्क्वाइर करा है तो 36 आया नो डाउट 36 आया बट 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 36 में से 13 भी तो आप निकाल सकते हूं न क्योंकि इस में से 23 26 निकल सकते हैं 26 गायब हो जाएंगे बचेगा क्या सिरफ और सिरफ दस मैं उमीद करता हूं यहां तक आपकी बात समझ में आ गई हो गया थोड़ा सा मैं चीजों को आगे लेके चलता हूं आगे क्यारी करते वे चलता हूं एक नंबर है उसे मैंने डिवाइड करा है 11 से रिमेंडर दिया है 9 मुझे बताओ अगर मैं n3 11 से डिवाइड करूँगा रिमेंडर क्या देगा ओरली बताना वही ओरली औरली बताएंगे इस सवाल को और कोई भी बैठके यहाँ 9 का क्यूब 11 से भाग करके ना देखे जो सबसे स्टार्टिंग में एक बेसिक सा मेथड़ मैंने आपको समझाया था आपको वो फॉलो करना है 8 आया है 9 आया है एक बाद 8 आया थोड़ा सा उसमें कोई गड़वर है देखो 14 जोनी कोई दिक्कत नहीं है 14 सही है बट 14 is greater than 11 विल्कुल सही 3 आगया है सौंग का बहुत बढ़िया देखते हैं वई अपने को यह तो पता है 11 यह यहाँ पर 9 का क्यूब होना है यहाँ तक तो ओके है बाद अब 9 का क्यूब करने बैठ गए और तो फिर क्या समझदारी होगी तो तो समझदारी नहीं होगी तो क्या मैं कह सकता हूँ मुझे बेसिकलिए यह सॉल्फ करना है बैठ के यहाँ तक बताओ क्या मुझे यह सॉल्फ करना है और अपना answer बता दूँगा plus करती किस किस को समझ नहीं आए एक बार मुझे बताओ भई काफी साए लोग का answer 9 आ रहा है 9 गलत होगा answer 3 होगा answer और plus का 8 भी गलत होगा मुझे बताओ भई मज़ा आ रहा है कुछ सीखने को मिल रहा है इसी type से देखो मेरा यह plan है कि अगर आप लोग पसंद करते हो sessions को तो मैं आपको पूरा का पूरा number system यही करा दूँगा कोई उसमें tension की बात नहीं है बस यह है कि फाइदा आपको होना चाहिए sincerely अपनी copy pen उठाया करो questions को करके देखा करो समझ नहीं है कोई रिक्कत नहीं है पूझा देखो मुझे यहां तक बताओ आपको यहां तक तो समझ आगया होग być कि अगर इसका cube करा है तो इसका भी cube होगा यानि यहां तक तो आप पहुच गए हो मुझे पूरिय तक आप पहुच गए हो यानि मुझे 9 into 9 into 9 है मुझे इसे solve करना है बस इसको मैं अलग से लिख देता हूँ 9 into 9 into 9 upon 11 यह मैंने शुरू-शुरू में इसी खायश अदा प्लेट आया होगे मैं अलग-अलग इन्हें तोड़ दूँगा तो मेरा यहां से minus का 2 आएगा minus का 2 आएगा minus का 2 आएगा जो बीच का sign है वो ही मैं इहां लगा दूँगा यानि minus card बन गया answer minus में नहीं हो सकता तो मुझे divisor इसे अपने पास से देना होता है मैंने starting में सब चीज़े सिखाई है यानि minus के 8 को मैंने दिया है 11 यानि answer आएगा plus का 3 हुझा अब मुझे बताओ एक बास समझ आया समझ आ गया तो ज़रा फिर ये वाला सवार करके दिखाओ पटा पट से नंबर को मैंने D से डिवाइड करा है remainder आया है 5 नंबर के square को मैंने D से डिवाइड करा है remainder आया है 8 D बता दो D बता दो भाई या फटा फट से option number A 8 option number B 25 option number C 17 option number D 0 बहुत बढ़िया वी जौन ही बहुत बढ़िया ये सवाल देखो seconds वाले सवाल है बहुत टाइम नहीं लगना चाहिए 17 आ रहा है अमन का, जौनी का, सूपरजा का बहुत बढ़िया देखो यहां 5 आ रहा है यहां square करा है तो answer 25 आना चाहिए 25 आना चाहिए लेकिन यह कह रहा है 8 आना चाहिए यानी 25 में से कुछ घटाऊंगा मैं की 8 बनेगा यानी 25 में से मैं क्या घटाऊं 17 बस कोई बात नहीं पूजा यहीं से आप continue करो जो छूट गया उससे जाने तो अभी बहुत कुछ मैंने नया भी सिखाना है आपको आगे बढ़ाते हैं चीजों को थोड़ा सा आगे लेते हुए चलते हैं फिर कुछ कोईशन्स प्री के मेंस के भी मैं आपको यहां पर डिस्कस करके दूँगा बेना नंबर अब सवाल को ध्यान से देखना 17 बिलकुल सही है एक नंबर है जिससे जब मैं 12 से भाग करता हूँ तो मेरा रिमेंडर आता है 6 अब जब मैं इसे 4 से भाग करूँगा मेरा रिमेंडर क्या आएगा बेसिक सा एक सवाल है कुछ नई चीज आपसे बात करते हैं कुछ नया सीखते हैं वो कहता है नमबर जो है जब इसे 12 से भाग करता हूँ remainder देता है 6 जब इसी नमबर को मैं भाग करता हूँ 4 से बताओ जी फट फट कुछ नहीं करना कुछ भी नहीं करना हमेशा याद रखना ऐसे सभी सवालों में एक ही चीज दे रखी होती है जनरली ये इसका multiple होता है और तो कुछ मत करो remainder को second divisor से divide कर दो वो ही answer है कुछ नहीं है सीधे सवाल है जितने लंबे चोड़े सवाल है उतना असान इसका तरीका है remainder को divide कर दो second divisor से समझ नहीं आया मैं जानता हूँ कोई रिक्कत नहीं है इसका answer बताओ एक number है जिसे मैंने जब 72 से भाग करा है remainder आया 40 इसी number को जब मैं 12 से भाग करूँगा remainder आयेगा क्या answer orally सीधा इन दोनों को divide कर देना है इन दोनों को फटाफट से divide करो इसका logic भी एक बार मेरे से समझते जाओ कोई रिक्कत की बात नहीं है जो number यहाँ पर बनेगा इस चीज़ को ध्यान से आप समझेंगे जो number यहाँ बनेगा क्या मैं कह सकतो number जो भी होगा वो पक्का पक्का 72K प्लस 40 होगा एक बार basic ज़रूर समझना चाहिए एक बार सिरफ एक बार exam में नहीं करना है उसे लेकिन basic समझना ज़रूर चाहिए जब मैं इस number को 12 से भाग करूँगा तो क्या मैं कह सकतो 72K प्लस 40 प्लस अपॉन बार इस हिसाब से चलेगा यह तो 101% solve हो ही जाएगा देखो क्योंकि यह आपस में कटते हैं तो अपने नहीं हम लोगों ने यही तो सीखा है डारेटली बिना तीन चाह स्ट्रेप लेके हमने डारेटली यही बात तो सीखी है कि सीधा remainder को यह आपस में डिवाइड कर दो बस time बचाने की बात है और कुछ भी नहीं है बाकी और कुछ भी नहीं है चीजों में आगे बढ़ते हैं जड़ा 24 सवाल मुझे फटा फट से करके बताओ N को भाग करा है 225 से remainder आया 47 N को भाग करा है 15 से remainder बताओ क्या होगा अगला N को भाग करा है 65 से फटा फट से चल लिए बताओ फट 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 बिल्कुल सही वही कुछ नहीं कहना इन सवालों में कुछ नहीं कहना हमेशा के लिए एक ही बात याद रखनी है सीधा दो 47 को 15 से करा 15 3 जा 45 इदर करा मैंने 43 39 39 पे गया बचा क्या 4 यहां पे करा मैंने 6 6 36 प्लस करती है एक और सवाल चलो फिर मुझे करके बताओ बहुत बढ़ी अभी बहुत बढ़ी है फिर्स्त का इस चैकिन्द का 4 थाड का 3 अमन बहुत बढ़ी है इस अभी कांसर ब्लकुल सही है शूपरजा टीना बिलकुल सही अमन आगे चलते हैं रिमेंडर नदाय तीन अब मुझे बताओ एन डिवाइड बाइड बाइड रिवेंडर क्या ये सवाल का अंसर हो थोड़ा सा दिमाख लगाना पड़ेगा बाकि कुछ इसमें भी कुछ खास वैसे है नहीं सवाल में फिर आगे चलते हैं कुछ और डिस्कॉशन करते हैं देखो इसमें कुछ नहीं है इन्हें आपस में आपको डिवाइड करना है और जब देखो थ्री बाइ सिक्स करना है न मैंने आपको यही तो पढ़ाया तो क्यो घवर आते हो इसकेस में आंसर तीर ही तो सिखाया है क्यो डरते हो ऐसे सवाल से कुछ नहीं है इन सवालों में ठ कुछ और छीज़े देखते अभी तक जो मैंने आपको ये सिखाया है इस वे वे पूपर पूब्टेश कर रहो 3 कैसे पूझा अभी दुबारा ले लिए उस सवाल को इसके लाग क्या मैंने आपको ये सिखा दिया है रिमेंडर यहां पर अगर आ राता है यहां पर अगर कोई अंक लग गया मालो की 3 लग गया तो यहां भी 3 या 33 लग गया तो यहां भी 33 मुझे बताओ ये सब बात चलो लेवल बढ़ाया जाए ध्यान से समझो भी अगर n by 72 है रिमेंडर आया 40 अब मैं थोड़ा सा ट्विस्ट डालता हूं 2n by 9 है रिमेंडर बताओ क्या है थोड़ा सा लेवल बढ़ाया है अच्छा भी जो जो पहली बार आया है मैं थोड़ा सा अपने बारे मैं आपको बता देता हूं I am Rahul Arora a part of Pratiyogita Mantra team मैं बिलकुल बता देता हूं और वही बता रहा हूं मैं आपको बेफिकर रहो और मैं आपको अनकाइडमी प्लस पे पड़ाता हूं जुनल ली मैं शाम को यहां पर क्लास ले रहा हूं और आपको कोशिश करा रहा हूं कि पूरा का पू 22 remainder है 40, 2n by 9 के case में क्या करो, देखो बहुत दिमाग मत लगा ना, अपना basic सा एक तरीका समझो, अपने को पता है न कि अगर n के case में remainder 40 है, तो 2n के case में क्या होगा, 80, यहां तक तो पहुच गए हूँ, 2n के case में में पास remainder 40 आएगा, यह बात पक्की, अब मुझे इतना पता है कि अगर 79 से मैं भाग कर रहा हूँ, तो मुझे कुछ नहीं करना, मुझे इनी को आपस में divide करना था, दो concepts को हमने merge करा है और कुछ नहीं करा, दो concepts को हमने merge करा है और कुछ भी नहीं करा इन सवालों में, बिल्कुल सही, एक और बार में आपको एक और सवाल दूँगा, उससे concept better बनेगा, नंबर को जब भाग करोगे 21 से, remainder देगा बार, तो thrice of number को जब भाग करोगे 7 remainder देगा क्या, clearly सुन लो, फटा-फट से thrice करो और 7 से divide कर दो, 8 आ रहा है पूजा का, पूजा 8 पहले वाले का अगर आपका है तो बिल्कुल सही, अगर इसका 8 है तो थोड़ा सा एक गड़वड हो गई है कि remainder बढ़ा है, diviser बढ़ा है, diviser छोटा हो गया remainder बढ़ा हो गया इस case में आप से देखो गई, एन के case में 12 है, तो मुझे पता है 3N के case में कुछ नहीं है, 36 होगा, यहां तक मैं पहुच गया हूँ, अब 36 को ही तो 7 से भाग करना है, remainder सीरा सीरा मेरा 1 आ गया है, अब मुझे बताओ भी कुछ-कुछ confidence बन रहा है, कुछ नया सीखने को मिल रहा है, कुछ सव सवाल में SST के आप से previous year करा के देखो, भी और मैं उमीर करूँ, इतना base बन गया है कि previous year बन जाएंगी कुछ, चलो, देखते हैं, final सवाल और मुझे पहले करके दिखाओ, N को जब मैं भाग करता हूँ, 12 से remainder आता है, 9, N के square को भाग करूँगा, 3 से remainder बताओ, क्या आता है, option C, 12, option D, 6, बहुत बढ़ी है, भी या कुछ नहीं है, square करा, 81 बन गया, 81 को 3 से भाग करा, remainder आना ही नहीं कुछ भी कर लो, बिलकुल सही है, आगे चलते हैं, कुछ सवाल मैं आप से करा के देखूँगा, previous year मुझे उमीर है, वो बनेंगे, सरफ फटा फट से इसका answer बताओ, मुझे ए 1, 2, 3, 4, देखें जड़ा, सवाल आप अच्छे से पढ़ेंगे, पूरा मैं आपको time देख के दूँगा, करीब 30 सेकेंड दूँगा, इससे उपर नहीं मिलेंगे, 5 आ रहा है, जॉनी का, सभी लोग ट्राइ करो वहीं, फटा फट से 5 आ रहा है, अमन का, बहुत बड़िया, देखते हैं वहीं, मुझे पता है, नंबर को मैंने जब 56 से भाग करा है, तो मेरा remainder आया है 29, उसी नंबर को जब मैंने 8 से भाग करा है, remainder आया है मेरा क्या, ये सवाल है, तो हमने एक ही चीज सीखी है, कि अपने को ये काम करना है, और कुछ नहीं करना, तो मुझे पता है, आंसर सीधा सीधा 5 हो गया, बताओ कुछ था क्या सवाल में, बिल्कुल असान सवाल है, अगले का आंसर बताओ. पूजा मैं आपको बता देता हूँ, हमार जो चैनल है, वो प्रतियोगीता मंत्रा है अनकाडमी पर, आप उस पर फॉलो कर सकते हो, और इसके लावा, आप अगर अनकाडमी प्लस पर हो, या आप आना चाहते हो, तो अगर आप अल्रेडी हो, तो हमारे वहाँ पर कोर्स चल इंडो अकाउंट, ज़रूर इस पार में विचार करना, क्योंकि जो दो-तीन महीने बचे हैं, वो बहुत जादा कीमती है आप सभी के लिए, मैं जानता था, यही गड़बड होगी, हाँ पर, आप्शन नमबर 2 आ रहा है कुछ लोग का, और आप्शन नमबर 6, चलो 6 नहीं आ रहा, देखके मुझे इस बात की खुशी है, देखो भईया, इस सवाल को ध्यान से, देखते हैं, 5 आ रहा है मैंक का, बिलकुल सही, पिछले वाले का अगर आप मुझे बता रहे हो, बिलकुल सही है, अगर किसी नमबर को 4 से भाग करा, रिमेंडर आया 3, तीन, अब आइजर ही 4 है, यहाँ पर 6 आएगा, लेकिन 6 को 4 से भाग कौन करेगा, आंसर आएगा 2, मुझे उमीद है बात समझा गई होगी, आंसर 2 आएगा 6 गलत होगा, जो 2 है वो बिलकुल सही होगा, आगे चलते हैं, अगला सवाल देखते हैं, चलो जी, अपने पास से नहीं बना CGL का ही आपका सवाल है, CGL Tier 2 का मेंस का सवाल है, देखते हैं, कौन कितनी जल्दी बना पाता है इस सवाल को, बिलकुल सही है, पूजा जोनी बिलकुल सही है, देखते हैं भाईया, इस नमबर वेंट डिवाइड़ बाय दिस, रिमेंडर छोड़ता है 75, अगर सेम नमबर को मैं 24 से भाग करता हूँ, तो रिमेंडर क्या छोड़ेगा, ये मेरा सवाल है, भाईया, डरना नहीं है, सीरा सीरा चीजों को सॉल्व करना है, इन दोनों को मैंने देखा, मुझे पता लग गया, कि 75 को जब मैं भाग करूँगा 24 से, तो रिमेंडर मेरा आएगा 24 तिया 72, आंसर होगा, option number 2, that is 3, ये होगा बिलकुल सही आंसर, मुझे उमीद है, कुछ confidence बना होगा, ज़रा ये और बनो, और कोई tension की बात नहीं है, और dividing a certain number by 342, remainder आया 47, अगर मैं उसी को 18 से भाग करता हूँ, तो remainder क्या आएगा, जोनी का 11 आया है, अमन का option number 2 आया है, that is 11, सिरफ दो answers आये हैं मेरे पास, बाकी सबसे सवाल नहीं बन रही, क्या चक्कर हो रहा है, और practice करो, बिलकुल क्योंकि 16 का ही सवाल है, बहुत पुरा सा सवाल में इसे नहीं कहूँगा, और मान के चलो कि इस type का सवाल ज़रूर ज़ अब 11 आ गया है, देखते हैं, एक number है, जिससे जब 342 से आप divide करते हो, तो remainder आता है 47, जब उसे नंबर को आप 18 से भाग करते हो, तो remainder क्या आएगा, इतनी सी सवाल है, बिलकुल सही मैं, 3 कैसे आ रहा है, एक बास सोच के देखो मैं आपका 17 कैसे होगा, मैरे को क्या करना है, 47 को भाग करना है, 18 से, 18 दुनी 36, 36 के बाद बचेगा remainder अपने पास 11, यानि option number 2 होगा इसका answer, that is, आपका जो answer होगा, वो होगा 11, आगे चलते हैं, कुछ और चीज़े बात करते हैं, कुछ और important, अगला सवाल ज़रा मुझे करके बताओ, बहुत सारी practice करा दूँगा, बिलक बिलकुल सही है पूजा, बिलकुल देखो class कम से कम song अभी चलेगी एक घंटा और आप एक काम कर सकते हो, तो डिनर के साथ साथ अटेंड कर सकते हो class को, या फिर ये हो सकता है, आप डिनर बाद में कर सकते हो, देखो दो ये option है, जैसा मैंने डिसाइड करा है, मैं डिनर क्लास के बाद कर लूँगा, बाकी आपका call है, अगर इसी को में 7 से, अरे इतनी महनत मत करो, सीधा ही ही देखो, 7, 4, 0, 28, सीधा आपको पता लग गया, 28 का मतलब ये है, आपका answer क्या होगा, आपको पता है, 7, 4, 0, 28 करके, सीधा सीधा आपको answer यहाँ पे बिल गया है, 4, ठीक है, आगे चलते हैं, जब नंबर को मैं divide करता हूँ, 280 से, remainder आता है, 115, पटा-फट से answer दो भई, मुश्किल से आपको चाहिए, होने चाहिए, 5 सेकिंड अभी सवाल के लिए, इससे उपर लग रहे हैं, तो फिर कड़ बढ़ है, क्योंकि direct answer अब तो सवाल पढ़ते ही answer देने, आपको पता है कि आपको इससे इससे भाग करने, अब तो कुछ है ही नहीं, बिल्कुल सही भईया, 35 को मैं इससे भाग करूँगा, मेरा सीधा सीधा आएगा, 105, 115 को मुझे 35 से भाग करना है, मुझे पता 105 के बाद मेरा remainder जो बचता है, वो 10 बचता है, इसी बात पर जड़ा इसका answer बढ़ाओ, ध्यान से सवाल को पढ़ना, जल्दवाजी मत करना, एक बार सवाल को ध्यान से पढ़ना, जरूर उसके बार ही आप answer देंगे, और आ रहा है मन का, नमबर का square जब मैं 5 से भाग करूँगा, तो बताओ remainder क्या होगा, सर remainder होगा 9, क्योंकि मुझे पता n का square करते ही, मुझे 3 का भी square करना है, लेकि 9 में तो सर 5 एक छुपावा है, तो बच्चे का क्या, चार, बिल्कुल सही, आगे चलते हैं, मैंक एक बार answer अपना चेक करो, 3 कैसे होगा, फटा, नमबर वें डिवाइड इड़ बाय, फटा फट से अब तो यार कुछ नहीं है, इसलिए एक साथ प्राक्टिस करा रहा हूँ है, एक नमबर है, जिसे जब 136 से भाब कर तो रिमेंडर आता है, अब उसी नमबर को जब आफ 17 से भाग कर तो रिमेंडर आता है, क्या भईया, 17 दूनी 34 रिमेंडर आएगा तो दाल्टिस ऑप्शन नमबर 4, एक बार मुझे बताओ भी, अब कुछ confidence हा रहा है, अब तो actual में बहतरीन सवाल भी मैंने आपको हैं प्राक्टिस करा दिये है, जब इसका अंसर बताओ, जब एक भी मैंने मनें बताओ, बहुत असान सवाल है तो remainder क्या आएगा भीया मुझे पता है जब n को मैं d से divide करता हो remainder मेरा r आता है जब n स्क्वार को d से करूँगा तो मैं remainder r स्क्वार आएगा that is 4 आएगा 4 में से 5 नहीं कटता तो यही आंसर होगा अगला सवाल करके बताओ वही बड़िया सवाल है एक बार पूरा सवाल सोचो पूरा पूरा एक मिनिट दे रहूंगे आपको इसके लिए अराम से सोचो लेकिन इसका अंसर सही निकान लेगी पूरी कोशिश करो देखो मैं अपने हाथ से बताता रहूंगा काम नहीं बनेगा इसे करने के बार एक सवाल और देखते हैं इसी के जैसा फिर नए टाइप पे चलेंगे आपको नए टाइप सिखाएंगे फिर अप्शन नंबर वन ऑप्शन नंबर तू आदा है वन बहुत बढ़िया वह बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया देखते हैं जदा आद नंबर डिवाइड़ वा इन गिफ्ट टो इसे डिश्कस बढ़िया जेरो क्या मैं कह सकते हूं जब नंबर को मैं भाग करता हूं 68 से question देता है इतना यानि number को मैं क्या सीधा सीधा यह लिख सकता हूँ यहां तक मुझे बताओ भई थोड़ा सा अलग सवाल है इसलिए मैं इसे discuss बढ़िया से करते है number को क्या मैं लिख सकता हूँ अब इसी number को क्या भईया 67 से भाग कर दो यानि 68 into 269 67 अब देखो जितने हमने पुरानी महनत करी है सब महनत यहां के सफल हो जाएगी क्योंकि अब हम इसे अलग-अलग डिवाइड करेंगे जब मैं इसे डिवाइड करूँगा मुझे पता है प्लस का बनाएगा जब मैं इसे डिवाइड करूँगा तो ध्यान से देखो 67 को जब मैं 4 से करके देखता हूँ 28 और 4, 6 और 24, 26 यानि यहां भी प्लस का बनाएगा दोनों को मल्टिप्लाएकर आंसर में सीधा सीधा प्लस का बनाएगा मुझे उमीद है चीज़े समझ आई होंगी अगर आप SSE CGL 2019 के Pre-Mains और Descriptive के साथ CHSL और SSE के बाकी सभी एक्जाम्स की तेयारी एक सिंगल प्लान में करना चाते हैं तो आप Earn Academy Plus का एक सिंगल प्लान ले सकते हो जिसके अंदर अभीने सर के सभी कोर्स रानी मैं के सभी कोर्स पवन राओ सर के सभी कोर्स complete Wi-Fi Study प्रतियोगीता मंतरा के साथ सभी educators के सभी batches जितने भी latest batches है सभी इसके अंदर included है जैसे कि ये batch आप देखने हैं 10th of January से start हुआ है जिसमें आपको खुद maths अभीने सर पढ़ा रहे हैं English आपको परनीत में आप पढ़ा रही है General awareness आपको जितेंदर सर पढ़ा रहे हैं इसके लाव भी सभी batches एक single plan में आप ले सकते हैं आपको पूरा एक साल का plan इस rate में पढ़ेगा अगर आप discount code PMYT लिखोगे बिना space के बाद आप जैसे ही PMYT लिखोगे आपको discount मिल जाएगा और mock test out sessions के लिए कहीं मत भटकना सब कुछ इसी के अंदर included है बस आपको final अपना plan चूज करके payment के समय आपको PMYT यहाँ पे लिखना बिना space के जैसे ही आप इसे लिखोगे आपको discount मिलके पूरे एक साल का plan इस rate में पढ़ जाएगा चाहो तो आप 6 महीने तीन महीने का भी ले सकते हो बट practically एक साल का best रहता है क्योंकि सिर्फ 900 पे extra दे के आपको 6 महीने extra मिलते हैं अगर आप किसी और category में भी त्यारी कर दो चाहब वो UPSC है, banking या, railway सभी cases में आप यही वाला discount code लगा के अपना maximum discount ले सकते हो बस आपको PMYT लिखना है बिना space के आगे चलते हैं same उसी type का अगला सवाल है मुझे इस कान सादो फटा फट से भाईया नमबर को मैंने 44 से भाग करा कोशिंट आया 432 और remainder आया 0 remainder आया 0 तो मैं कह सकता हूँ कि भाईया जो नमबर है वो 44 into 432 है यहां तक तो मुझे पक्का कहानी समझ आ गई है वो कहता है remainder बताओ जब मैं इस 31 से भाग करता हूँ बताओ भाईया फटा फट से इसके क्या अंसर आ सकता है आपके हिसाब से देखो अंकेट मैं आपको बता दो math के लिए कौन से book आपको करनी है सबसे पहले आप यह देखो कि अभी आपके तैयारी का level क्या है अगर आपकी तैयारी बढ़िया चल रही है और आपको सिर्फ practice करनी है questions की तो मैं आपको बहुत serious note पे कहूँगा कि book से बढ़िया इस समय current year questions आप करो जो इस साल में cover हुए है वो best रहेगा आपके लिए जो भी TCS ने कराए है चाहिए वो CGL के CPO के अगर आप वह भी question देखोगे thousands of questions से सबसे पहले आप उसकी practice करोगे उसके बाद कोई और दूसरी previous लेना previous year से बेटा जिसे में current year question रहेंगे अनकाडमी पर paid subscription है बिलकुल पूजा आप बताएगे पूछ रहे हैं या कैसे है अगर आप पूछ रहे हैं तो हाप बिलकुल paid subscription आप ले सकते हो और उसके लिए आपको बस discount अगर लेना है तो PM code लगाना है सभी educators के सारे courses ऐसा रही है अलग-अलग सबका चलता है देखते हैं भाईया इस सवाल को 44 x 432 है इसे मैं 31 से जब भाग करूँगा तो मुझे इदर से क्या मिलेगा अब यहां पर जब मैं ध्यान से देखता हूँ मुझे मिला plus का 13 और जब मैं यहां पर ध्यान से देखता 21 बचा किता 112 जब मैं इसे ध्यान से करूँगा तो मेरा इहां से माइनस का दो आ रहा है क्या मैं कैसा तो भाईया माइनस का 26 माइनस के 26 नहीं लिखूँगा इसे मैं plus का 5 लिखूँगा जो कि मेरा सीदा सीदा आंसर होगा option number 3 मुझे उमीड है बात समझारी होगी आगे चल अब यह simplification अलग से topic नहीं है इसी में एक नई type है इसे मैं आपको पढ़ाना start करना हूँ बस मुझे इतना बताओ एक number है 26 मैंने उसे भाग करा 14 से remainder क्या आएगा आपके इसाप से जैसा हम हमेशा करते हैं बिलकुल basic method से हम start करेंगे remainder आएगा 14 एक कम 14 remainder आएगा 12 अगर लेकिन मैं इसे ध्यान से देखो और इसे पहले solve कर लूँ तो एक गड़वड है याद गड़वड क्या है minus का 2 भी बिलकुल सही होगा 12 भी बिलकुल ठीक होगा इसे मैंने solve कर लिया अ अब बताओ अब remainder क्या आएगा remainder आएगा plus का 6 या फिर आप minus 2 लिख रहे हो तो यहाँ पर minus कर वना पे गड़वड आपने देखी कि जब मैंने उसे divide कर दिया पूरे को 2 से तो remainder भी मेरा divide हो गया 2 से यह बहुत important बात है अभी समझाएगा क्या करना है यानि अगर मुझे actual answer चाहिए तो अगर मैं divide कर दा हूँ तो बाद में मुझे multiply करना पड़ेगा 2 से यह बात समझाई कहने को छोटी सी बात है लेकिन वही बात होती है ना कोई-कोई छोटी बात भी दिल पे लग जाती उन्में से एक यह बात है यह क्यों बता रहा हूँ इसे ध्यान से समझो मु समझाना पसंद करूँगा इस बात को मुझे इसका remainder बताना है वही फटाफट से try करो फटाफट से दो तिन questions आपको लगेंगे चीजों को पकड़ने में उसके बाद सब चीजे बहुत बढ़िया हो जाएंगे फटाफट से पहले basic method से आप इसका remainder मुझे बताएंगे फिर दूसरे method से हम भी से करेंगे यह अभी आपको लगेगा कि complicated है लेकिन जब आगे आप questions करोगे तब देखना इसका कितना बड़ा रोल रहेगा आपकी तयारी में देखो भईया मुझे पता है कि जब मैं इसे भाग करता हूँ 16 दूनी 32 यानि remainder आता है plus का 10 16 दूनी 32 remainder आता है प्लस का 3 16 एककम 16 प्लस का 4 remainder आता है बटे 16 यानि 120 बटे 16 यानि remainder आ है 8 थोड़ा सा एक दूसरा method भी देखते हैं दूसरे रास्ते से मैं आपको लेके चलता हूँ इसी सवाल को solve करने में देखो मैंने पहले तो सबसे पहले इसे solve करना है 42 इंटू 35 इंटू 20 अपॉन में आ मेरा बन गया 21 इंटू 35 इंटू 5 अपॉन 2 मुझे बताओ यहां तक आपको बात समझाई बिलकुल अंकित daily classes ले रहा हूँ almost मैं कोशिश मेरी यह है कि शाम को आपको daily ही पढ़ा दूँगर आप मुझे कहोगे तो दो शाम को 7-8 बजे के आसपस अपना एक daily class करके फूरा number system यही पर निप्टालेंगे अब इसे solve कराना क्या मैं कह सकता हूँ यह plus का 1 है plus का 1 है plus का 1 है यानी मेरे पास answer क्या plus का 1 आगया है अब एक कमाल की बात देखो थोड़ी एक आखरी चीज में आपको हैं सिखाना चाहूँगा इसमें मैंने 16 से 2 बना दिया था कितने से भाग कर देखो तो इसे multiply by 8 कर दो answer बस इतना बता हो थोड़ा थोड़ा relate कर पारे हो कि same आगया answer मैंने 8 के factor से नीचे कर दिया था मुझे 8 के factor से वापिस उपर करना पड़ेगा थोड़ा थोड़ा मैं चानता हूँ relate कर पारे हो लेकिन लग रहा है कि सरी अननेसेसरी है इतनी महनत आ solve करके एक सवाल देता हूँ मैं 77 इंटू 90 इंटू 44 इंटू 16 फटे 25 इसका remainder बताओ remainder बताओ remainder बताओ फटा फट से remainder बताओ फटा फट से reason मैं आपको यहाँ समझाओंगा मैंने वो जो method आपको भी बताया है वो इस type के questions में काम करेगा देखो कैसे चलो पहले एक बार try करो 10 second और देता हूँ बेखोई यहाँ पर जब मैं इसे solve करूंगा तो मुझे पटाओ 25 को 77 से करूंगा 75 पे plus अग्डू आएगा यहाँ पर करूँगा मेरा आएगा माइनस का 10 यहाँ पर करूँगा मुझे पता है माइनस का 6 यहाँ पर मैं करूँगा मेरा आएगा माइनस का 9 अब और में 25 क्या यह बड़ा complex नहीं लग रहा एक रास्ता तो अपने पास यह है दूसरा रास्ता इदा देखो ध्यान से दूसरा रास्ता इदा ध्यान से देखो मैंने इसे पहले तोड़ दिया पहले कैसे तोड़ा उस चीज़ को ध्यान से समझना 77 इंटू 90 इंटू 44 इंटू 16 मैंने इसे जितना तूट पाया मैंने इसे तोड़ दिया पांच पे काटर मेरे को मिल गया है 18 यानि अब मुझे यह याद रखना है बस मैंने इसे divide करा है 5 77 को 5 से तोड़ूँगा plus का दो यहां आया मेरा minus का दो यहां आया plus का 1 यहां आया मेरा minus का 1 यहां आया plus का 1 upon में 5 क्या मैं कैसा थो over और मेरा plus का 4 आया है remainder plus का 4 remainder आ गया न देखो क्योंकि 4 by 5 तो 4 रहेगा अब इसे ये 5 से वापिस multiply कर दो क्योंकि इसे लिया था वापिस तो देना ही है मुझे उमीर है बात समझ आ गई होगी भाईया जो उपर वाले से लिया है वो उपर वाले को वापिस देना है जो बैंक से लिया वो बैंक को वापिस देना है जो घरवालों से लिया वो घरवालों को वापिस देना है तो भाईया इसे क्यों नहीं वापिस करोगी मुझे उमीर है बात समझ आ गई होगी कुछ लग रहा है कि कुछ confidence बल रहा है इस chapter में आगे चले कुछ और सीखे चलो जी कुछ और सीखते है अगर वो आपसे कहता है unit digit बताओ मुझे ध्यान से मेरी बात को सुनना वो कहता है कि मुझे unit digit एक बार बता दो तो कैसे निकालोगे unit digit आपने बहुत बार पड़ा होगा unit digit आपको निकालना मैं जानता हूँ आता भी होगा मैंने भी अपनी classes में सिखाया है फिर भी एक चीज को पकड़ते हैं ध्यान से चार कैसे आया चार मैंने देखो वहाँ लिखा था प्लस का दो माइनस का दो प्लस का वन माइनस का वन अपन में पाँच जब मैंने इसे solve करा तो मेरे पास आया चार अपन पाँच इसके इसमें remainder कितना आएगा देखो remainder 4 आएगा फिर इसे multiply करूँगा पाँच से इस का 20 बनेगा पूजा बताओ समझ आया जब भी मान लो मेरे को ये कहता है 102 इंटू 1299 इंटू 13704 1198 इसकी मुझे यूनिट डिजिट बताओ पहले ज़दा बेसिक चीज से शुरू करते हैं बताओ जी यूनिट डिजिट इसकी क्या होगी 6 होगी बहुत बढ़ी है मैं जानता हूँ किस-किस ने ये काम करा है 9-2-18-8 आया 8-4-32 तो आया 2-8-16-6 आया किस-किस ने ऐसे करा है बहुत बढ़ी है कोई दिखकत नहीं है लेकिन इसी सेम सवाल को अगर मैं आपसे कहता हूँ कि मुझे लास्ट की दो डिजिट बता दो मानलो मैं आपके सामने एक सवाल पेश करता हूँ वह सवाल मैं आपको लिखके देता हूँ कुछ-कुछ इस टाइप से जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ 101 x 297 x 405 x 137798 x 4115297 इसकी मुझे unit digit बताओ पहले तो क्या होगी unit digit कुछ सिखाना चारा हूँ बहुत ही सुन्दर जो आपको बाकी सबसे आगे रखेगा उसे ध्यान से आपको बस समझना पड़ेगा बाकी काम बेरा है unit digit जब आप निकालेंगे आपको दिखेगा पांच है और छे है आप पांच और आठ आपको एक सादिक गया तो आप क्या सोचेंगे जीरो आगई बहुत बढ़ी है कोई दिखकर नहीं है जीरो बिलकुल सही आंसर है unit digit लेकिन सवाल आप से ये पूछता है last की दो डिजिट किस-किस को ये निकालना नहीं आता आखरी की दो डिजिट निकालो क्या दो सर ये तो out of syllabus हो गया ये तो गलत बात हो गई इसका method समझने के लिए आपको थोड़ा सा एक चीज धिमाख में डालनी पड़ेगी कि जब भी आप से का unit digit बताओ तो इससे 10 से भाग कर देना जब आपको कहे कि आप 10th digit बताओ तो इसे कर दिना आप 100 से डिवाइड इस सब का क्या मतलब है इसे ध्यान से समझो दो डिजिट पूछी है ना तो इसे डिवाइड कर दो 100 से अब मुझे basic method से बताओ क्या answer निकल के आ रहा है क्या यहां से plus 1 निकल के आ रहा है देखो जब मैं से आपस में solve कर द कर रहा हूं प्लस वन आरा है क्या यहां से अगले में minus का 3 आरा है अगले में plus का five आरा है अगले में minus का 2 अगले में minus का 3 upon hundred देखो ध्यान से यह तो बनेगा minus का 5 2's are 10, 3's is a 9 minus का नभफे आ गया भई फटा फट से बताओ minus का नभफे तो कुछ होता ही नह तो answer होगा plus का 10 क्योंकि यहाँ पर तो 100 से खेलना है ना मुझे मैं 100 इसे दे रही है यह होगी last की 2 digits समझ आया किस किस को थोड़ा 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 समझ आने लग गया हलका हलका पहले से जादा असर पहले से जादा आ गया लेकिन फूरा नहीं आया एक और सवाल और अगर हो जाएगा हाथ से निकल जाएगा तो अच्छे से समझ आ जाएगा चलो जी एक और सवाल करके देखते हैं इसी बात पर चलो मेरे पास है 55 इंटू 13978 इंटू 372 इंटू चलो you're welcome 497 इंटू 331 इंटू 27 मुझे इसकी निकानली है last की 2 digits ये practically बहुत दुख दे होगा अगर आप पढ़ना नहीं सीख के जाओगे हाँ कोई बात नहीं हलका हलका ही चाहिए पूरा भी पहली बार में देखो समझ नहीं आता मैं समझ सकता हूँ पूजा मुझे इसे क्या करना है आखरी की 2 digits की case में ये याद है न मुझे इसे 100 से डिवाइड करना है पहला step अब मैं आपको इसमें कहीं सारी चीज़े एक साथ कवर करके दूँगा जैसे मैंने आपको शुरू में बताया था कि देखो मेरा section starting होती है बहुत हलके level से लेकिन आगे हम जहां तक पहुश्चते हैं आप सभी को पता है जो पुराने है सबसे पहले मैं इसे solve करना पसंद करूँगा solve मैं इसे कैसे करूँगा उस चीज़ को ध्यान से समझना मैंने इसे solve करा यहाँ पर इसे 11 से काटा यहाँ पर आया 20 मैंने इसे काटा 93 पर और मैंने इसे काटा 5 पर क्या मैं कह सकता हूँ practically मैंने divide by 20 करा है तो end में मुझे इसे यह 20 गुना वापिस करना ही पड़ेगा 20 गुना लगान मुझे इसे वापिस देना पड़ेगा ध्यान से समझना कुछ हो जाए मुझे 20 गुना लगान इसे वापिस देना पड़ेगा क्योंकि मैंने इस 20 गुना इससे ले लिया है अब ज़रा solve करके बतादो बस कुछ नहीं रखा सवाल बहुत ही असान हो गया है जितना टेड़ा यह आप सको सवाल दिख रहा है उतना टेड़ा है नहीं यह तो मैं आपके लिए थोड़ा समझने के लिए लिख रहा हूँ प्राक्टिकली ओरली होना चाहिए सवाल यह इस टाइप से मैंने कुछ लिख लिए अब ध्यान से देखो क्या यहाँ पर प्लस का वन आया है क्या यहाँ पर आया है माइनस का दो क्या यहाँ पर माइनस का दो क्या यहाँ पर प्लस का दो प्लस का वन प्लस का टू अपॉन में फाइफ पाइनस माइनस यानि प्लस आंसर मेरा आगया 2 to the 4 to the 16 by 5 यानि प्लस का 1 लेकिन प्लस का 1 आंसर नहीं होगा मुझे इसे 20 गुना लगान वापिस देना तो आंसर होगा प्लस का 20 आखरी के 2 डिजिट होंगे इसके 20 मुझे अब बदाएंगे जिस जिसको उस समय समय नहीं आया था इसे पूजा को नहीं आया था काफी और लोगों को समझ नहीं आया था अब बन रही है सवाल कुछ confidence आया नई चीज सीखोगे हमेशा दिक्कत होगी ही होगी दो option अपने पास हैं देखो अमन इस case में 80 इसले नहीं होगा क्योंकि plus में ही अपने पास आ गया है तो अपने को इसे 80 नहीं देना plus में आ गया है तो same छोड़ना अगर minus में होता उस case में हम इसे बदलते जरूर मुझे उमीद है यहां तक आपको बात समझा गई होगी चलो बहुत बड़ी आ है भई पसंद आ रहा है ज़दा एक और सवाल करके बताओ फिर इसी बात पर मुझे मज़ा आ जाएगा भई इस बार मैं आंसर नहीं बताऊंगा लेकिन इस बार आपको आंसर बताना पड़ेगा बताओ यह डील चलो देखते हैं 37 इंटू 13 इंटू 19793 65 हाँ कोई दिक्कत नहीं है हाँ बिलकुल अमन कोई दिक्कत नहीं है इसी टाइप से बस महनत करे जाओ बाकी सब कुछ हो जाता है इसकी मुझे लास्ट की दो डिजिट्स बतानी है पूरा पूरा एक से जेड़ मिनिट दे रहा हूँ पूरी जान लगा दो थोड़ा सा मुश्किल पड़ेगा अपने हाथ से लेकिन जब तक नहीं करोगे काम स्टेप नमबर वन डिवाइड बाई हड्रेड स्टेप नमबर टू सिंप्लिफाइ कर दो इसे काटपीट कर दो स्टेप नमबर तीन जितने फैक्टर से काटा है उतने गुना लगान इसे वापिस दे दो बस आंसर आ गया कर दो आ भाई है अमन का रहा है 80 बहुत बढ़िया देखते हैं वई 20 आ रहा है सूपर जागा छोटा सा कहीं कुछ confusion होगा उस confusion को भी दूर कर देता हूँ 80 आ रहा है मैंने सबसे पहले divide by 100 करना है फिर मैंने इसे simplify करना है मैंने simplify इसे कैसे करना है मैंने इसे 13 पे काटना है और मैंने इसे काटन है 9 पे मुझे समझ आ गई कि मैंने इसे पक्का पक्का 20 से simplify करा है तो answer को मैं पक्का से 20 से multiply करना ही पड़ेगा ये बात clear हो गई इसे थोड़ा साफ सफाई से फिर से लिखा जिससे चीज़े clear हो जाए 19793 इंटू 13 इंटू 9 इंटू 193479 अपॉन में 5 शुरू करा आकर मैंने इस पे आया ब्लस करटू इस पे आया माइनस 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 करटू यहां तक सब लोग सेम पहुचे हो काफी लोग के मैं सोच रहा हूं साइन साइन श अब यह माइनस सोला जो आपका बन क्या है इसे ध्यान से देखो क्या मैं इसे फिर से माइनस का बन कह सकता हूँ नहीं जौनी सूप्रजा यहीं पर छोटी सी आपसे गलती हुई है आपको बिटा इसे प्लस का फोर भी तो बनाना पड़ेगा ना 54 कैसे आया था बिलकुल प्लस का फोर एक्जैक्टली यही चीज़ है देखो कोई फरक ही नहीं है दोनों में सिंग एक बार मनवेंदर एक बार चेक करो मुझे उमीद है यहां तक आपको समझा रहा होगा प्लस का फोर पे 20 गुना लगान वापिस करना है प्लस का स्थी आंसर हो गया मुझे बताओ समझ आया माइनस 16 की जगा प्लस का 54 आया था आपका में भी पॉसिबल आपने क्या करा हूँ मैं आपको बता दो 54 भी अगर आपका आया है माइनस 16 की जगा तो भी कोई टेंशन की बात नहीं है क्योंकि आपका उस केस में 54 के केस को मैं आपको दुबारा यही समझा देता हूँ मनविंदर 54 को मैं रेड कलर से बताता हूँ मान लो आपका आंसर आया था 54 ध्यान से समझना 54 को आप भाग करोगे 5 से क्या आएगा देखो प्लस का 4 मनविंदर मुझे उमीद है समझ आदा होगा कोई दिक्कत नहीं है उससे भी सेम आंसर आना चाहिए हम सब एक ही है कहीं से भी कैसे भी समझो कोई दिक्कत नहीं है सूपरजा कोई दिक्कत नहीं है परूज सब्सक्राइब नहीं है, into 8 ऐसे करते करते 1 तक क्या मैं कह सकता हूँ यहां से यहां तक 9 फेक्टोरियल लिखा है यह बात सभी को समझ आती है बस एक बार मुझे यह confirmation दे दो क्योंकि यह important है इसी के basis पर आगे मैं आपको सिखाने वाला हूँ और इस type के जब सवाल बनते हैं या तो वो हो पाते हैं या वो नहीं हो पाते हैं कोई बीच का रास्ता नहीं होता बच्चा सीदा सीदा skip करके आगे बढ़ जाता है यह समाज आता है तो फिर जड़ा आकरवन करते हैं सवाल पर सवाल यह है 1 factorial प्लस 2 factorial प्लस 3 factorial प्लस 4 factorial प्लस 5 factorial प्लस 6 factorial प्लस 1000 factorial को जब मैं डिवाइड करना हूँ 10 से remainder क्या होगा एक basic सा सवाल है अपने पास से सिखाऊंगा एक बार pattern समाज आगे उसके बार आपको दिखेगा कुछ है ही नहीं इन सवालों में हलवा सवाल है बिलकुल देखो कैसे 1 factorial का मतलब कुछ नहीं है 1 है यानि 1 by 10 2 factorial by 10 बोले तो 2 by 10 3 factorial by 10 बोले तो 6 by 10 4 factorial by 10 बोले तो 4 into 3 into 2 यानि 24 by 10 5 factorial बोले तो 5 factorial बोले तो मैं कहूंगा 5 into 4 into 3 into 2 into 1 मुझे पता है कि यहाँ पर remainder आएगा 1 यहाँ पर remainder 2 आएगा यहाँ पर remainder आएगा minus का 4 यहाँ पर remainder आएगा plus का 4 यहाँ पर remainder आएगा 0 क्योंकि देखो यह कटेगा 6 factorial के case में भी बिल्कुल सही है जिसका भी 3 answer आएगा बिल्कुल सही है क्या मैं कह सकता हूं remainder 0 आएगा basically जिसके अंदर भी एक 5 factorial होगा वहाँ से 0 आएगा answer क्या मैं कह सकता हूं यह जितनी वाते हैं सब बेकार की है सबसे answer 0 मिलेगा तो अपने को तो सिरफ इधर मेहनत करनी है न बाकी तो 10 से भागो के 0 ही देगा तो इन सब को जोड़ दो बस यह भी आपस में कट गए answer सिरफ हो सिरफ 3 आगया remainder होगा 3 मुझे बताओ सभी को समझाया थोड़ा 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 रिलेट कर पारे हो चीजों से एका दोर सवाल कराऊंगा तब जाद अच्छे से आप समझोगे चलो भईया सेम सवाल है 1 factorial से लेकर जाना है 1000 factorial तक divide करना है इस बार मुझे 18 से remainder बताओ हर एक टाइप का सवाल करा के भीज़ूँगा 18 से 12 से 6 से 5 से 10 से करने वाले बनो मैं बैठा हूँ पूरा का पूरा टॉपिक ऐसा त्यार करा दूँगा कहीं नहीं भटकना पड़ेगा इसके लिए 0 नहीं होनोगा एक बार चेक करो सुप्रजा हलका सब solve करके देखेंगे तो शायद जाद अच्छे से समझ आएगा देखो भई मैं clearly बताता हूँ यहाँ पर लिखा plus का 2 factorial 1 factorial by 18 remainder आया 1 2 factorial by 18 remainder आया 2 3 factorial by 18 remainder आया 6 यह सब plus में है plus में plus में है 4 factorial by 18 4 नहीं plus में है plus में है सब के सब plus में है मैं clear कर देता हूँ सुप्रजा में भी possible multiply के चक्कर में 0 दे दिया 4 into 3 into 2 by 18 5 factorial 5 into 4 into 3 into 2 into 1 6 factorial 6 into 5 into 4 अब अपने को जो सीखना है 0 आएगा अभी देखते हैं मनविंदर शायद 0 आजाए क्या पता अभी देखते हैं निकालके गुड इवनिंग सुमिद गुड इवनिंग ये देखो विटा यहाँ पर कमाल की बाद ये पक्का पक्का कटेगा यानि यहाँ से तो सब के सब में 0 आना है ये तो तै है क्या मैं कह सकता हूं इसके नीचे हमें महनत नहीं कर दी बहुत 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 शुक्रिया सुमिद बहुत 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 शुक्रिया अब अपने को सिर्फ ऊपर-ऊपर महनत कर दी है आपको कुछ थाउजंड की जगा आपको अपने करियर के बारे में सोचना चाहिए मैं आपको strongly recommend करूँगा अपने subscription आप बढ़वा लो थोड़ा बहुत पैसा आपका लगेगा I can understand but it is totally worth it thank you so much सुमिद thank you so much मेरे इस आप से इस समय आती best call यही रहेगी आप subscription बढ़वा लो सिरफ मेरे course की वज़े से ने in general भी यहाँ पर ध्यान से देखो भई यहाँ पर remainder एक आएगा यहाँ पर remainder 2 आएगा यहाँ पर remainder 6 आएगा यहाँ पर remainder क्या आएगा ध्यान से देखना जोड़ा इस case में क्या आएगा remainder 4, 3, 12, 2, 24 यहाँ पर भी 6 आएगा remainder आगे चलो इसे भी फटाफट से calculate आप करके देख सकते हो यहाँ पर आप थोड़ा बहुत solve भी करना चाहो solve कर सकते हो, बाकी अपनी मर्जी है, शरद्दा वाली बात है इस case में भी अगर आप solve करोगे तो यहाँ पर भी आपका 12 बचता है यानि minus का 6 बचता है overall क्या मैं कैसा अब तो यह वाल अच्छे और यह वाल अच्छे cancel होता है देखो, 5, 4s are 20, 3s are 60, 120, 120 को 18 से भाग करा 120 को 18 से भाग करा, plus का बारा बचा, या minus का 6 बचा मैं minus का 6 लेके काड दिया, मुझे बताओ, 1, plus 2, plus 6, plus 6, minus 6, plus 0 तो, यानि यह कटा 9 आया, मुझे बताओ, जिसका भी 9 के इलावा कुछ भी आया है, आपको समझ आया है सबसे पहले तो मेरे को जो target है मेरा, वो यह है कि आपको समझ आना चाहिए कुछ मुश्किले होंगी, तो जड़ा एक दो सवाल और करके देखेंगे सब कुछ यही तैयार करा दूँगा, अपना काम वो नहीं है कि असान असान वाले करा दिये और बाकी आपको कह दिया कि खुद कर लेना हाँ, multiply करने पर 0 आएगा, बिल्कुल सही कह रहे हो, जल्दवाजी में लोग multiply ही करते हैं हमें नहीं करना multiply, remainder बताएंगे अब क्या आएगा, इसकी practice करो अब मैं चाहता हूँ, देखो, second half चल रहा है session का बिल्कुल बहुत बढ़ी है मनवेंदर, यही spirit होना चाहिए, spirit है तो बहुत अच्छी बात रहेगी आपके लिए मेरा target यह है कि अब आप practice करो, और बस मैं आपको final answer बताऊँ कि क्या होगा और option ब option नहीं मिलते है, maths में, maths में या तो answer सही आता है, गलत आता है, options को कोई खास roll नहीं होता, बहुत बढ़ी है song 3 answer है, well done भई, बहुत बढ़ी है, बहुत बढ़ी है, सूपरजा, खुशनवाज, मनवेंदर, अमन, बहुत ही खुशी है भई, मुझे देखके काफी लोग का answer है, आती बिलकुल सही देखो यार, ये तो 1 देगा, ये 2 देगा, ये क्या देगा, ये 6 देगा, यानि ये कुछ नहीं देगा, क्योंकि 6 तो कड़ देगा, इसके पास भी एक 4 into 3 into 2 था, यानि ये भी कड़ देगा, basic लिए सब dead हैं आगे के, सिरफ यही काम का है, यानि answer 3 हो गया, सीधा सीधा, देगा, फटा-फट से अगर आप मुझे answer देना प्रसंद करेंगे तो, 1 factorial, प्लस 2 factorial, प्लस 3 factorial, प्लस 4 factorial, प्लस 5 factorial, आगे चलते जाओ, प्लस, अपॉन में इस बर 5 कर देते हैं, क्या फरक पड़ दा है, जो variety है, सब लियाओ, कोई डरने की बात नहीं है, बस बताओ फटा- पांच शुरू के solve करने होते हैं, maximum 6 या 7 factorial तक जाना होते हैं, maximum बता रहा हूं, बहुत टेड़ा कोई case बन गया तो, इससे उपर कभी नहीं जाना, इसके बाद powers सिखाऊंगा, जितनी चीजे हैं सब की सब सिखा दूँगा, भईया, खाना वाना अपना खा सकते हो, जिसने काफी लोगों को मैं देखना हूं, लगता लगे हुए हैं, खाना चाहिए आप साथ साथ भी खा सकते हो, इसका भी तीन आदा है, सेशन अभी सूपर जा, कम से कम मेरे टागेट है, आदा घंटा ओल में करूँगा, क्योंकि मैं चाहता हूं कि, जो मोस्ट डिफिकल्ट है, वो भी करूँ, बाकिया लाई कियो, स्पिरिट बहुत बढ़िया भई, देखते हैं भाईया, अपना ये देगा एक, ये देगा दो, ये देगा छे, ये कुछ नहीं देगा, देखो ध्यान से, ये देगा छे, छे को मैं आप आटमाटिकली एक बना दूँगा, तो अपने पास सीदा सीदा क्या आएगा, मुझे बताओ बात समझा रही है, आगे चलो, आगे चलो, ये क्या देगा, चार, चार देगा चौबिस, चौबिस का मतलब देगा माइनस का वन, यानि ये हट गए दोनो, सिरफ और सिरफ तीन बचा, मुझे उम चलो, जितने हैं, यहीं प्रैक्टिस करा देता हूँ, इसके बाद पावर वाले स्टार्ट करने वाला अच्को रजन आप ते साथ ही निकल गया दिन, एक बात ही खाना खाया है, चलो, बहुत बड़ी है, अमन बहुत बड़ी है, सबसे बड़ी बात तो ये है, कि बहुत मह चल रही है, उसके लिए, वेल डन, आप सभी को काफी बच्चे में देखना हूँ, जो सुबह 9 बजे, 10 बजे से 11 बजे से जुड़े हैं मेरे साथ, बहुत अच्छी बात है, इससे बहुत फायदा आपको मिलेगा, कभी लगे कि बहुत जादा महनत हो दिये ठक गए हो, तो यह भी सोच लेना कि आपके साथ एक और इंसान भी जुड़ा हुआ है, तो बेफिकर रहो, पुदी जान लगा दो, हम आपके साथ हैं, यहाँ देगा एक, यहाँ देगा दो, यहाँ देगा छे, यहाँ कुछ नहीं देगा कद्दू, क्योंकि इसके पास 4 इंटू 3 को सब करा दी है, एक सवाल आप से मैं पूछना चाहूंगा, जो बढ़िया है, स्टार बना रहा हूँ, बस मुझे इतना बता दो, which of the followings will completely divide, 1 factorial प्लस 2 factorial प्लस 3 factorial से लेकर, बताओ बिल्कुल पूजा क्या हुआ, चलो दिए, बढ़िया सवाल है, एक बाढ़ ट्राय करो, अपने हाथ से फिर बताओंगा, देखो, इसमें कुछ नहीं करना, जो पूरा solve करके remainder 0 देदेगा, वो जीत क्या, सीधी बात है, जो remainder नहीं देगा, वो ही तो completely divide करेगा, completely divide का मतलब यह है, कि भाईया जो remainder ना दे, 9 आ रहा है, अमन का बहुत बढ़िया भी, बहुत बढ़िया भी, शाब़ाश, enjoy, supraja, arti, song, अमन, खुशनवास, बहुत बढ़िया भी, शाब़ाश, 10 नहीं होगा, कुशनवास, 10 नहीं होगा, देखो, कैसे करना है, जब सबसे पहले मानलो मैं try करता हूँ, for example, art से, art से मैंने try करा, यह देगा 1, यह देगा 2, यह देगा minus 2, और आगे कुछ नहीं मिलेगा, तो यहाँ पर remainder बच गया 1, तो यह answer नहीं है, बिलकुल, 10 की अगर मैं बात करता हूँ, यह देगा 1, यह देगा 2, यह देगा 6, यानि minus का 4, य आगे कुछ नहीं देगा, यहाँ पर आएगा remainder 9, यानि यह देगा गलत है, 12 की अगर मैं आपसे बात करता हूँ, यह देगा आपका 3, sorry, 6 देगा, उसके पादे 4 देगा, remainder आगया 3, 12 की अगर मैं बात करता हूँ, 1 देगा, 2 देगा, यह देगा 9, यह देगा आपका 6, यह आपका देगा 9, यह देगा 9 की थोड़ी सी बात कर लिते हैं, 9 की बात करने में फायदा यह है, यह देगा 1, यह देगा 2, यह देगा 6, यह देगा minus का 3, यह देगा plus का 3, यह देगा 0, इस टाइप से आगे तक चलेगा, 0 ही अपना निकल के आना है, और वो ही अपना answer एक बार सभी लोग मुझे बताओ कि यहां तक all good है लेवल बढ़ाया जाए भी चीजों का थोड़ा सा इस टाइप के सवाल बहुत पूछे जाने लगए कि 25 की पावर 48 upon 3 के remainder किस किस को इस सवाल में दिक्कत होती है यह वाला पार्टर नम्बर स्टार्ट करने वाला हूँ 25 की पावर 3 माल लो 25 की पावर 13 माल 25 यहां पे नीचे 13 आ गया यह वाली चीज थोड़ी मैं आप से डिसकस करना चाहूँगा यहां पे क्योंकि इस से काफी सवाल बनने लग गए हैं तो असान असान जो है उससे स्टार्टिंग करके मुश्किल की तरफ चलते हैं बस एक बात आपको इसके लिए ध्यान रखनी है जो मैं आपको बताना चाहरा हूँ वो यह है जब भी मैं माइनस की पावर इवन करूँगा आंसर अपने पास हमेशा प्लस में आएगा जब भी मैं माइनस की पावर ओड करूँगा आंसर अपने पास आएगा माइनस की छोटी सी बात है बड़ी बेसिक सी बात है लेकिन ये बड़ी काम की बात है देखते हैं कैसे काफी लोग का आंसर भी आ रहा भी बहुत बड़ी है शबाश देखो जी मैं कहता हूँ 35 को मैं जब मान लो भाग करता हूँ 9 से मेरा remainder जो आता है कोई बात नहीं बना देंगे पूजा बिफिकर दा हूँ minus कवन या फिर plus card यहां तक बात okay है अगर मैं 35 into 35 करता हूँ तो मेरा आता क्या है minus कवन into minus कवन जयानि उतनी बार मैंने remainder को लिखना चालू कर दिया फंडा समझ पार है और जिस जिसको समझ नहीं आता है कि अगर मैं ऐसे करोडो बार लिख देता हूँ ऐसे ही तो कुछ करा था इस चीज़ को ध्यान से समझ नहीं मैंने लिखा 25 की 25 की पावर 48 अब पॉन 3 इसका remainder बताओ क्या होगा सबसे पहले मुझे बस इतना बताओ 25 अपॉन 3 का remainder क्या होगा सीधा बिल्कुल सही दो answers आ रहे हैं इसकी पावर 48 कर दो बात खत्ब प्लस वन की पावर 48 अंसर आ गया प्लस का वन ये ध्यान लखना अपने को जुगार ये लाना है कि आंसर प्लस का वन बनेगा remainder तो हम कुछ अपनी दाल गला सकते हैं प्लस का वन मनाना अनिवार रहे है तभी आप easily सवाल को कल सकते हैं समझ आया तो जदा फिर इसका अंसर आ मुझे बताओ सत्रा की पावर 9 9 9 9 9 अपन 8 बिल्कुल सही 1 की पावर 48 का मतलब एक एक को हमने आरती 48 बार multiply करा है जिसका मतलब है 1 बिल्कुल सही इसका अंसर बताओ देखो कुछ भी नहीं है इसमें मुझे पता है 17 अपन 8 करता हूँ तो मेरा प्लस का वन आता है तो प्लस वन की यही पावर कर दो आंसर आगे अपना प्लस का वन इसी सवाल को इदर देख लो बाप माइनस का वन नहीं आएगा एंजॉई एक बार चेक करो क्योंकि प्लस पहले ही enjoy अपना प्लस निकल के आया ना तो पावर even और कोई फर्ख नहीं पड़ता यहां पर 9 दूनी 18 यानि remainder minus 1 की पावर ही आएगा इस case में जो आएगा answer हो minus 1 आएगा मुझे उमीर है बात समझा ली होगी क्योंकि इस बास 17 वटे 9 जो है वो minus दे गया minus देने की वज़े से मेरा answer minus में आएगा ज़रा फिर इसका answer बताओ मुझे बिलकुल सही 99 की पावर 99 अपन 100 remainder क्या होगा शुरू हो जो अब तो फटफट 36 अपन 7 यह देगा minus 1 की पावर 99 minus 1 यह देगा plus 1 की पावर 13 मैं उमीद करूँ चीज़े समझ में आने लग गई है थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं चीजों को आगे लेते वे कुछ questions मैं आप से पराके देखता हूँ ज़रा इसका answer बताओ कुछ questions मैं आप से अब कराके देखूँगा इसमें 1 आ रहा है answer बिल्कुल सही है क्योंकि मुझे पता है 17 बटे 18 जो होगा वो क्या होगा माइनस का 1 माइनस 1 की पावर 200 चड़ा दूँगा में आगे प्लस का 1 आगे चलो अगला कुछ देखते हैं चलो अब इसमें क्या करना है दोनों को अलग-अलग solve करना वस इतनी सी बात आपको ध्यान रखनी है बिलकुल सही माइनस 1 की पावर इविन मेंस 1 हो गया 3 आ रहा है ओप्शन नमबर 2 देखते हैं वह यह यह लिखा है 7 की पावर 19 प्लस 2 अपॉन 6 दोनों को बस हमेशा अलग-अलग solve करना है और कुछ भी नहीं है इसमें यह क्या है क्या मैं कह सकते हैं 1 की पावर 19 है यह वाला हिस्सा तो प्लस का 1 देगा यह तो final हो गया और यह देगा प्लस का 2 ओवराल प्लस का 3 देगा यह बात सभी को समझा गई है कि ओवराल प्लस का 3 देगा यह answer होगा आगे चलते हैं अब इसी फंडे को थोड़ा सा और विस्ताल में चीजों को समझा जाएगा चलो 3 की पावर 25 प्लस 3 की पावर 26 प्लस 3 की पावर 27 प्लस 3 की पावर 28 इसका remainder बता दो चलो देखते हैं देखो यार बेसिक सा फंडा है मालो मैं इसे solve करता हूं ध्यान से देख लो जब मैं इसे divide करता हूं मालो मैं इसे 30 से divide करता हूं अब यहां पर एक point बिलकुल आप ध्यान से समझो जो मैं आपको समझाना चाहरा हूँ वो यह है 3 की पावर 25 जब मैं common लूँगा क्या मैं कहसे हो तो 1 प्लस 3 प्लस 9 प्लस 27 यानि यह लिखा 3 की पावर 25 और यह क्या लिखा है 40 यहां तक सभी लोग पहुँच गए हूँ अगर मैं इसे भाग कर देता हूँ 30 से यहां तक पहुँच गए हूँ मुझसे माल लो कहता है कि इसे 30 से डिवाइड करो रिमेंडर बताओ यहां तक अल गुट अब इसे जब 30 से डिवाइड करा है तो एक कमाल की बाद देखो कि 0 से 0 कटा हूँ तो तीन से कटा है यह तो रिमेंडर डेफिनिटली 0 आएगा कुछ कुछ समझ आया है रिमेंडर 0 क्यों बनेगा अब यह सवाल की फ्रेमिंग कुछ ऐसे आती है मैं आपको बताता हूँ कि सवाल की फ्रेमिंग ऐसे आएगी 3 की पावर 25 प्लस 3 की पावर 26 प्लस 3 की पावर 27 प्लस 3 की पावर 28 is completely divisible by option number a 90, option number b 87, option number c 80, option number d 40 बता हूँ, 40 छोड़ो 50 लिग देता हूँ मैं यह आपर multiple of 30 बिल्कुल सही क्योंकि हमने अभी निकाला जैसे मैंने आपको solve करके दिखाए कि अपने पास बनके आएगा 3 की पावर 25 इंटू 40 अपन जो भी कुछ भी हम 87 लिखूंगा, 0 नहीं कट सकता, 80 लिखूंगा तो मेरा 8 ये नीचे 2 रह जाएगा, और इसके बाद 50 जो है, 50 अगर यहाँ पर लिखूंगा तो मेरा तब भी नहीं कटेगा 90 से पुरा-पुरा कटेगा यहाँ बचेगा 3 की पावर 23 और यहाँ बचेगा पर दिल जला आशिक, सच में ही दिल जला है वाई यह तो चलो, आगे चलते हैं, 7 की पावर 19 प्लस 2 अपॉन 6 यह आपको गिवन है, बस मुझे बतादो इसका रिमेंडर क्या है पड़ावर से सभी लोग इसका अंसद हुई 3 आदा है, चलो वही बहुत बढ़ी आप, देखते हैं 7 की पावर 19 अपॉन 6 प्लस 2 अपॉन 6 यह सवाल है 1 की पावर 19 है, प्लस 2 अपॉन 6 है, दाट इस 3 हो गया आगे चलते हैं अब यहाँ पर important बात देखो मुझे यहां तक बताओ, वही all good है, यहां तक सभी को सारी बात समझ आई है कुछ सवाल देखते हैं, 22 की पावर 64 अपॉन 9 इस टाइप के सवाल किस-किस से नहीं बनेगे, एक बात बताओ थोड़ा सा इसका discussion करते हैं अगर नीचे 9 आजाता है, किस-किस को इस टाइप के सवालों में दिखते हैं चलो, एक बात देखते हैं इसे cover करने से पहले एक चीज हमें यहां पर समझनी पड़ेगी करता हूँ चलो, एक और सवाल ले लेते हैं इस पर माल लो 2, 2 की power, 2 का square 4 यह आपको थोड़ा pattern एक बास समझना पड़ेगा 2 का, 3 का, 7 का, 7 का एक बास समझ लो 49 है, 3 43 है and 2 4 0 1 है, बस इसे हलका सा ध्यान में रखो, बाकी काम हो जाएगा हलका से इसे ध्यान लख रही है, आगे चलते हैं सबसे पहला सवाल देखते हैं, 2 की power 63 upon 9, remainder पूछ रहा है अपने को एक ही बात पता है, बस, किसी भी तरीके, किसी भी तरीके, इसके plus 1 या minus 1 अगर हम पहुच गए तो क्या solve हो जाएगा, क्योंकि मुझे उसके बात पता है कि उपर minus 1 की power type कुछ भी बन जाएगा 2 की power कुछ ऐसी, question क्या था भी, अब हम यहाँ पर continue करेंगे यहाँ पर एक जीज़ ध्यान दो, कि यहाँ पर अगर मैं किस तरीके 8 की power something बना लेता हूँ, तो क्या यह solve हो जाएगा क्या मैं कह सकता हूँ, यह लिखा 2 का cube की power 21, यह overall लिखा 8 की power 21, बस मुझे बताओ, यहाँ तक समझा गया अब ही question नहीं पूतरा भी एक सवाल में discuss कर रहा हूँ, उसके बाद में question करने को दूँगा, इसे मैंने लिख दिया सीधा सीधा minus का 1 की power 21, यानि minus 1 और plus का 8 answer, बस मुझे इतना बताओ, थोड़ा थोड़ा basic clear हुआ, अगर clear हुआ तो इस चीज़ को अब लेके चलते आगे के रास्ते, कैसे उस चीज़ को ध्यान से समझो, चार की power 16, अपॉन 17, इसके plus 1 या minus 1 तक आपको उपर वाले को पहुचाना है, पहुचाओ, किसी तरीके अंदर 16 अगर बन गया तो अपना काम बन गया, बनाओ भी फटा-फट, देखो, मुझे पता है, चार का स्क्वाइर 16 है, यानि मैंने चार का स्क्वाइर अंदर ले लिया, भालाट छोड़ दिया, पॉनने 17 कर दिया, सीधा-सीधा हो गया न, कि ये लिखा 16 बटे 17 की पावर 8, यानि माइनस 1 की पावर 8, यानि प्लस का 1, यहां तक मुझे उमीद है, समझादा होगा, प्लस का 1 होगा इसका सही आंसर, प्लस का 1 होगा, ठीक है, आगे चलते हैं, एक और सवाल देखते हैं, 3 की पावर 68, अपॉन में आया, 82, अगेन हमेशा याद रखना, डिनॉमिनेटर से प्लस 1 या माइनस 1 जाना है, और कुछ नहीं है, चलो पढ़िया है, फटावर्ट से इसका अंसर बताओ, जब दोचाल पांच सवाल प्राक्टिस करते हैं, देखो भई, 82 से 81 जा सकता हूँ, या 83 जा सकता हूँ, 83 का कोई सेंस नहीं, 81 का सेंस है, इसका मतलब क्या है भईया, या 3 की पावर 4 ले लूँगा, और भाल ले लूँगा 17, अपॉन में लूँगा 82, यानि 81 अपॉन 82 हो जाएगा 17, यानि माइनस 1 की पावर 17, तो मेरा आंसर क्या आएगा, लेकिन माइनस 1 थोड़ी आंसर होगा, असली आंसर क्या होगा, 79 नहीं होगा, ध्यान से देखो, अ समझ आया है, 81 कैसे आया है, ये देना है हमेशाट, डिवाइजर, तो ये ही है ना, बाकी तो हम अपने पास से बना रहे हैं, थोड़ा समय लेविल चेंज करता हूँ चीजों का, इस बार लिखा है, 3 की पावर, 4, 3, 2, 1, अपॉन 17, या अपॉन में अभी कर दो 80, चलो, अच्छी हो जाएंगी पहले से, अब मुझे बस इतना पता है कि मैंने यहाँ पर बनाना है 81, यानि 81 होता है 3 की पावर, 4, 3, 2, 0, अपॉन में 80, यानि 3 इंटू 3 की पावर, 4, 3, 2, 0, अपॉन में 80, यानि 3 इंटू 3 की पावर, 4, ऊपर कुछ भी पावर आए, फरक नहीं पढ़ता, अपॉन में 80, यानि 3 इंटू 81 अपॉन 80 की पावर सम्थिंग, यानि मुझे एक बात पता है न यहाँ पर, आंसर आएगा 3 इंटू 1 की पावर सम्थिंग, आंसर मेरा होगा 3, मुझे बताओ समझ आया, एक बार मैं दुबारा इन दोनों सवालों को आपके लिए रिपीट कर दता हूँ, बेफिकर रहो, इस सवाल में मैंने आपको जो समझाया है वो यह है, ध्यान से देखो, मैंने आपको एक बार बताई है यहाँ पर, कि 3 की पावर कुछ ऐसी नहीं है यहाँ पर, जिसे मैं सीधा सीधा 81 में बना पाऊँ, तो मैं सिंपली एक काम करू इसे बेसिक तरीके अपना पूरा सॉल्फ करके मुझे पता ही है, वन की पावर कुछ आ गया, जिक 3 बचा, टोटल आ गया, 3, मुझे बताओ भी समझ आई है बात, यहाँ तक all good है, एक सवाल और करके देखे थोड़ा सा टेड़ा, चलो जी, जो को एक सेकिंड पॉइंटर करता हूँ है, अब थोड़ा से लेवल बढ़ा रहा हूँ है, इस पर स्टार बना रहा हूँ हो सकता है, आपको समझने में इसे दिक्कत हो, थोड़ा सा मश्किल हो सकता है, 37 की पावर 100 अपॉन 7, इसका रिमेंडर बताओ, अब एक चीज ध्यान से देखो, क्या ऐसा कुछ भी हो सकता है, जो इदर 6 और 8 किसी तरीके में 37 का बना सकता हूँ, yes or no, सबसे पहले तो ये दिमाख लगाओ, मैंने आपको बढ़ा दा, plus 1, minus 1 ही आप जा सकते हूँ, 6 और 8 मैं नहीं बना सकता, तो इसका मतलब तो कोश्चन ही नहीं सॉल्व हो सकता, देखो, इसका तरीका क्या है, क्यों ना मैं पहले इसे सॉल्व कर लूँ, 37 by 7 को अगर मैं पहले सॉल्व करूँगा, तो मुझे पता, remainder मेरा 2 आएगा, तो 37 की पावर 100 अपॉन 7 करूँगा, तो मेरा जो remainder आएगा, वो पक्का पक्का मैं लिख सकता हूँ, 2 की पावर 100 अपॉन 7 के बदावर होगा, यहां तक सब लोग पहुच गए हो, तो अब बस मुझे इसे सॉल्व करना है, क्योंकि मुझे पता है, यहां पर 2 लिखावा है, यह कुछ नहीं है, यह 2 है बस, 2 की पावर 100 में मुझे दिख गया कि यहां पर यहां तो 6 आठ पॉसिबल है, कैसे पॉसिबल है, ध्यान से देखो, 2 की पावर 99 को अलग करा, 7 को ऐसे लिखा, 2 इंटू, 2 का क्यूब और पावर 33 अपॉन 7, 2 इंटू, 8, 33 अपॉन 7, आगे चलो, 2 इंटू, 1 की पावर 33, आणसर आगया, 2, एक बार सभी लोग मुझे बताओ, यह समझ आया, थोड़ा सा टेड़ा सवाल है, मैं समझता हूँ, आखनी के कुछ questions को आपको definite basis में practice करना ही पड़ेगा, देखो, तभी काम बनेगा, विल्कुल सही, एक और सवाल में आपको इसी टाइप का यहाँ पे दिखाता हूँ, एक और सवाल में आपको इसी टाइप का एक बार देखते हैं जड़ा, 7 की पावर 40, अपॉन में 400 है, यह सवाल आप से माल लो पूछ लिया, इसका remainder बताओ, अब देखो, यहाँ पर आप ध्यान दो, कैसे solve हो गए, मुझे पता है कि 7 की पावर 40 जो है, कुछ नहीं बन सकता सीदा, 400 कैसे बनाओ, फिर मैंने देखा यार, 7 की पावर 4 जब मैं करता हूँ, अपॉन में 400 करता हूँ, बिल्कुल पूजा टफ कोशन से, इसलिए मैं इन्हें भी कवर करा रहूं, जिससे आपको मेंस तक में रिक्कत ना हो, अपनी कोशिश यह है कि आपको best से best content दे सके ह यहाँ पर, 2401 की पावर 100, अपॉन 400, या फिर मैं कहूं सीदा, 1 की पावर 100, आंसर बना गया, मुझे बताओ, सवाल को देखके समझ आ रहा है, कैसे क्या चल रहा है, इसलिए मैंने आपको याद कराया था, 7 के लिए आपको याद करने, 7 की पावर 4 जो थी, 2401 थी, अगर य याद रखोगे, 7 की पावर 3, 343 है, 7 का स्क्वार 49 है, और 7 की पावर 17 है, तो एक्जाम में क्या होगा, थोड़ा सा, रिलेट कर पावगी चीजों के, मुझे बताओ भी समझ आ रही है बात, अगर आप SAC CGL 2019 के Pre-Mains और Descriptive के साथ साथ CHSL और SAC के बाकी सभी एक्जाम्स की तयारी एक सिंगल प्लान में करना चाहते हैं, तो आप Earn Academy Plus का एक सिंगल प्लान ले सकते हूँ, जिसके अंदर अभीने सर के सभी कोर्स, रानी माम के सभी कोर्स, पवन राओ सर के सभी कोर्स, प्रतियोगीता मंतरा के साथ सभी एजुकेटर्स के सभी बाचेस, जितने भी लेटेस्ट बाचेस हैं, सभी इसके अंदर इंक्लूडेड़ है, जैसे कि ये बाच आप देखते हैं, 10th of January से स्टार्ट हुआ है, जिसमें आपको खुद Maths अभीने सर पढ़ा दे हैं, इंगल मिल जाएगा, और mock test, doubt sessions के लिए कहीं मत भटकना, सब कुछ इसी के अंदर included है, बस आपको final अपना plan चूज करके payment के समय, आपको PMYT यहां पे लिखना बिना space के, जैसे ही आप इसे लिखो कि आपको discount मिलके, पूरे एक साल का plan इस rate में पढ़ जाएगा, चाहो तो आप 6 मही महीने का भी ले सकते हो, बट practically Excel का best रहता है, क्योंकि सिर्फ 900 पर extra दे के आपको 6 महीने extra मिलते हैं, लगल आप किसी और category में भी त्यारी कर दो, चाहब वो UPSC है, banking यह railway, सभी cases में आप यही वाला discount code लगा के अपना maximum discount ले सकते हो, बस आपको PMYT लिखना है, बिना space के, I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा, all the very best exam, thank you so much. से करते हो, तो एक बहुत बड़ा topic आपका बहतरीन तरीके त्यार हो जाएगा, और सभी से मैं एक बात कहूंगा, pen copy लेके बैट ना, क्योंकि जो हम practice यहाँ पर करने वाले हैं, आपके आने वाले, सभी SSC के लिए बहुत important है, फटा वर्ट से सभी लोग आजाओ, फिर मैं आपको बताता हूँ कि यह जो class रखी है, specifically किस लिए रखी है, जिसके लिए मैंने video भी off कर दी, जिससे मुझे maximum space मिले screen पर, आपको questions properly देखे, maximum level पर आप practice कर सो कुछ चीज हो की, सभी को मैं एक बात बताना चाहूंगा, देखो जो algebra है, उसका एक fixed pattern है, जो SSC follow कर दा है, specifically ज पूदा session आप करते हो, तो best part यह होगा कि algebra पे 101% full confidence आपका बन जाएगा, pen copy सभी लोग बिलकुल ले के बैठेंगे, good evening, सभी लोग join कर लो भई, फटावर्ट से, खुश्बू, मोहित, कगन, कपिल, गोविंद, बिलकुल class start हो गई है, सभी लोग join कर लो, जो अभी अभी आएं, मैं बता देता हूँ, यह class जो आपके algebra के लिए, TCS ने जो आपका algebra पूछा है, उसका एक fix pattern है, certain type of questions है, वो जो भी type बनते हैं, सभी के सभी मैं आपको यहाँ पर कराने वाला हूँ, screen पर maximum space हो, इसके लिए वीडियो गयादा, सब बनता है, practice and practice चले जितने type से सब हम easily cover करते हूँ, आगे चलेगे, सभी लोगों से मैं कहना चाहूँगा, कि PDF के लिए बिलकुल भी परिशान मत होना, जैसे पहले sessions की सारी PDF आपको हमारे channel पर मिल जाती थी, इसकी भी मिल जाएगी, telegram channel जो हमारा प्रतियोगीता मंतरा है, आप उस पे जाकर, वहाँ से सारी PDF ले सकते है, चैनल, अगर किसी ने अब तक सब्स्राइब नहीं करा है, जरूर कर लेना, बेल आइकन प्रेस कर लेना, जिससे आपको फ्यूचर में भी सभी चीजों की नोटिविकेशन मिलती रहे, और फटा वट से सभी लोग वीडियो को लाइक कर, तो maximum ल करना है, और हर एक टाइब का एक नहीं, मल्टिपल सवाल में आपको हैं प्राक्टिस कराऊंगा, पहला सवाल में आपको समझाओंगा, और बाकी कोशन में आप से expect करूँगा, कि आप मेरे साथ साथ प्राक्टिस करो, हर एक कोशन हम डिटेल में समझेंगे, ट्रिक से भी concept से भी, चलो, फड़ा वट से start करते हैं, पहला सवाल देखते हैं, 2 root 2 x cube minus 3 root 3 y cube equals root 2 x minus root 3 y, अब ये वाला जो pattern है, ये बहुत पूछा गया है, अब ये आवगे जब में आप कोशन देखोगे, ये वाला pattern बहुत बाल पूछा गया है, कि 2 root 2 x cube minus 3 root 3 y cube is equal to root 2 x minus root 3 y, ax square plus by square plus 3 x y, अब important बात ये नहीं है, इसका answer क्या होगा, वो सबको पता है कि यहाँ पर a cube minus b cube है, but important ये है कि क्या हम इसे directly निकाल सकते हैं, basic method तो पता ही है, कि ये a cube minus b cube है, ये a minus b है, a square plus b square plus a b है, लेकिन matter ये करता है, क्या हम इस identity का इस्तेमाल करके, कुछ smart work कर सकते हैं, बिलकुल कर सकते हैं, देखो एक method तो होता है, हम पहले इसका निकाले, और कैसे लिखेंगे, root 2x का cube minus root 3y का cube, is equal to पूरा solve करें, लेकिन क्यों ना एक pattern को ध्यान में रखा जाए, यहाँ पर लिखी होगी, उसका square यहाँ पर होगा, यहाँ पर लिखा है, root 2x, यहाँ पर लिखा है, root 2 x का square, यानि 2x square, लेकिन वहाँ पर तो x square लिखा है, इसका मतलब क्या होगया, a की value होगी, 2, directly अब करो, यह तो समझने का तरीका होगी, directly करो, जो a की value होगी, वो इसका coefficient का square, a की value क्या होगी, root 2, b की value क्या होगी, b की value देखो, इसी type से, फटा वट से comment में सोचो, b की value क्या रूट 2 का square, यानि 2, b की value होगी, root 3 का square, यानि 3, और c की value क्या होगी, देखो, c के case में हम लिखते, a into b, यानि root 2x into root 3y, यानि root 6xy, तो c की value आपकी होगी, root 6, values को put करके देखते हैं, a की value 2 है, a का square 4, b का square 9, और c का square होगी, root 6 का square, यानि 6, answer आगे है, आपका 4 और 6, 10 और 9 I hope सभी लोग को समझाया होगा, फटा-फट से मुझे comment section में आके बताओ, point clear हुआ है, जो मैं आपको हैं समझाना चाहरा हूँ, 19 बिल्कुल सही है, देखो, fast होने का, मैं आप सभी को बता रहा हूँ, fast होने का तरीका ये होता है, कि आप trick and concept दोनों सीखके चलो, वो best रहेग है, और सब कुछ भैतरीन तरीके सीखके जाना है, अगला सवाल देखते हैं, चलो फटा-फट से, ये सवाल में expect करता हूँ कि आप मुझे try करके देंगे, मैं भी ये साथ-साथ कराऊंगा, और बिना pen copy के कोशिश करोगे तो जादा मजाएगा, सिरफ सीधा a की value minus 3y, और य आपको कुछ नया भी सिखाऊंगा जिससे आपका time बचे exam में, फटा-फट से एक बार try करो सभी लोग, मैं आपको पूरा time दे रहा हूँ solve करने का, कोई pressure नहीं लेगा, और अगर किसी के पास अभी भी pen copy नहीं है, तो फटा-फट से लेओ, बहुत सारी practice आज होने वाली है मैं चाहता हूँ, जब session end हो, तो आप algebra में विल्कुल expert हो, आपको कहीं ना भटकना पड़े algebra के लिए, जितने type से सिसी पूछता है, सब के सब आपकी यहीं पे मैं त्यार करा दूँगा अब देखो a की value कैसे निकालूँगा, क्या मैं कह सकता हूँ, जो a की value है, वो इस relation से 2 आती है, क्योंकि 2x-3y है अब cx square की जगा मुझे पता है, इसका square होता है, यानि 4x square, plus का 9y square, plus का 6xy अब comparison में जल्दबाजी में हम गलती क्या करते है, a की value सही लिखते है, b की value में minus लगाना मत भूलना, minus का 3 आएगा c की value आएगी, plus का 4, और d की value जो आएगी, वो क्या आएगी, minus का 9 जब 4 को ध्यान से देखोगे, तो d minus का है, यानि a plus b plus 3 minus का d, जब 4 को solve करोगे, तो क्या में लिख सकतो, plus का 2, minus 3, plus 4 and minus 9 यानि आपका सीधा answer आगया, plus का 12, मुझे बताओ, point समझ आया है, नहीं आया है, सभी को, ये plus का हो जाया है, क्योंकि ये minus 9 है, यहाँ पर भी minus है, ये plus का जैसे ही होगा, आपका answer आगया, 4 or 2, 6, minus 3, 3, plus का 9, plus का 12, जिस जिसका answer यही आया था, मुझे फटावट से comment section में ब फटावट से अगला सवाल देखते, x, एक ये pattern, ये type बहुत बार पूछाए, ये वाला type आपको करके जाने, आपको मैं दिखाऊंगा, इससे बहुत सारे बने हैं सवाल, थोड़ा थोड़ा minor minor change करके, इससे बहुत सारे question आते हैं, फिर से explain कर देता हूँ, मैं फटावट से जगा हैगा, minus का 3Y, and so on, ये जो आगे बनता है, identity मैं लिख देता हूँ, aq-bq is equal to a-b, a2 plus b2 plus ab, a-b, a2 plus b2 plus b2 plus ab, अब जब आप compare करोगे, तो आपको देखेगा है, cx का square है, और यहाँ पर 4x का square है, चारो की values लेनी है, value इसमें put करनी है, direct answer अपना आ जाएगा, एक ब type को अच्छे से समझना, एक fixed pattern है, उसी के basis पे, इसके सारे के सारे सवाल हल होने है, जब आपको यह दिख जाए, x, y, z एक साथ, और question में दिख जाए, x cube, y cube, z cube, hint लगा लेना कि ऐसा कुछ कुछ कहना चारा है, कि a cube, plus b cube, plus c cube, minus 3 abc, वो वाली identity से कुछ ना कुछ होना है, उसी identity को पकड़ के चलते हैं, अब उसने पूछा, x, y, z कितना होगा, अब हमें एक बात पता है, जो x cube, plus y cube, plus z cube, minus 3 x, y, z होगा, वो एक वाल होता है, x, plus y, plus z, x square, plus y square, plus z square, पहले आपको basic method में एक बात समझा देता हूँ, कैसे चलेगा, उसके बात इसी के अंदर को देखते हो, तो देखो सबसे पहले आपको क्या देखने है, आपको क्या नहीं पता, आपको क्या x, plus y, plus z पता है, बिल्कुल पता है, क्या x square, y square, z square पता है, बिल्कुल पता है, आपको ये नहीं पता, x, y, y, z, z, x, इसे लाने का सबसे basic एक ही तरीका है, कि इसका square कर दो बस इसका square करके आप निकाल सकते हो मैं आपको पूरे पूरे 15 seconds दे रहा हूँ जिससे कि आप lead ले सको फटा फट से comment section में इसका answer दो देखें सबसे पहले कौन answer देता है फटा फटा फट answer दो वई अभिनव अतुल ओम अंकुर हिमानशू जैश्री खुश्बू सभी लोग जुड़े हैं फटा वट से सभी लोग try करेंगे गलत होगा तो कोई बात नहीं मैं बता दूँगा एक बढ़ try करना बहुत ज़रूरी है चलो बहुत अच्छी बात है अंकुर देखो मैं साथ सद आपको बता भी देता हूँ जिससे नहीं बन दो बिल्कुल कहीं मत परेशान हो मैं आपको easily बताता हूँ सभी लोग जो अभी अभी जुड़े हैं मैं आप सभी को बता देता हूँ हम इस session में cover करें TCS ने जितने भी types करना है कैसे करना है हमने identity लिखी हमें उसमें पता x cube y cube z cube की हमें value पता है अब x plus y plus z को अलग से सदा solve करके देखते 11 है इसका मैंने square करा x square plus y square plus z square plus 2 times x y plus y z plus z x equals 121 अब देखो यहां से मुझे ये निकालना है और यहां पर put करना है पहले pattern को दिमाग में समझो अश्वाक का answer 8 आया है बाकी सब लोग भी try करो x square y square z square की value मुझे कितनी पता है मुझे पता है 133 plus 2 times ये मुझे से पूछा इसकी जगा मैं question mark बना देता हूँ equals 121 इसे थोड़ा सा और solve करते देखो इसी वज़े से वीडियो हटा रखे जिसे maximum space मिल सके हिमान्शू का 6 आया है और भी लोग try करो भी बहुत बड़ी है दो answers आया है मिरे पास 2 times this question mark is equal to 121 minus 133 यानी minus का बारा यानी ये जो मुझे से पूछा है question mark के minus 6 के बराबर है एक value तो मेरे निकल के आ गई लेकिन क्या ये answer है ये answer नहीं है क्योंकि मुझे question में कुछ और पूछा है root of x, y, z ये पूछा मुझे cube root of x, y, z अब मैं इसे put करूँगा उपर यहाँ पर जब मैं इसे put करूँगा maximum answer 6 आ रहे है सबसे पहले तो सभी लोग ये देखो 6 answer आ रहा है या minus का 6 आ रहा है एक बाद सभी लोग sign check करो देबदर्थ, रंजन, अमित, राहुल, हिमान्शू, अश्वाक सभी लोग answer रहे है एक बाद sign check करो मेरे कहने से यहाँ पर अब इसी को अगर मैं साफ साफ लिखता हूँ अगले page पे तो मैं इसे clearly लिख सकता हूँ x का cube plus y का cube plus z का cube minus 3xyz is equal to x plus y plus z x square plus y square plus z square minus एक बाद साफ साफ इसले लिखता हूँ पुट करते हैं इसकी value फटाफट से हम पुट करते हैं x cube y cube z cube की क्या value होगी फटाफट से देखो x cube y cube z cube की value है 881 minus 3 times of x, y, z is equal to x plus y plus z x plus y plus z अपने को given है 11 अंदर चलो x square plus y square plus z square यानि 133 133 minus minus of 6 क्या मैं कह सकता हूँ है 11 into 139 ध्यान से देखो भी 11 into 139 यानि 139 और 1390 कितना हो गया 1529 ये लिखाव है 881 minus 3 x, y, z अगर 1529 है तो एक बाद ध्यान से देखो क्या मेरा अंसर आ सकता है plus में minus का 3 x, y, z जो आएगा मेरा निकल के minus 6 आया है सोमनात का सभी लोग एक बाद sign check करो देखो गलती का होई है देखो algebra की यही खास बात है यही सिखाने के लिए specifically मैंने इस समय session लखा है कि जो छोटी-छोटी गलतियां है ये हमें improve करनी है क्योंकि धाई number का सीधा नुकसान होता और धाई number पर आपको पदा है कि ranking में कितना ज़्यादा फरक पड़ जाता है minus का 3 x, y, z जो होगा आपका कितना आएगा 15, 29 में से जब आप 8, 81 घटा होगे तो आपका 6, 48 आ जाएगा अब x, y, z कितना आएगा x, y, z इससे आएगा minus का 216 देखो 3 से इसे काटोगे 216 पे कटेगा आपसे 216 नहीं पूछा आपसे पूछा है cube root of 216 यानि minus का 6 सभी लोग फटा-फट से एक बार बता मदा आया नहीं आया सवाल में अब देखो कहने को सवाल कितना आसान है लेकिन फिर भी क्या हुआ सबने धाई नंबर अपने कम करा लिए मैं आदा नंबर का नुकसान नहीं मानता इन सवालों में तो सीधा धाई नंबर का नुकसान माना करो फटा वट से सभी लोग लाइक करो अब वीडियो को मैक्सम लोगों तक शेयर करो अगला टाइब देखते हैं और इस टाइब के मैं आपको दिखाऊंगा भी कितने कोशन छोटे छोटे चेंजिस करके TCS ने आपसे पूछे हैं अगला सवाल देखो अब इस सवाल को जब आप ध्यान से देखोगे इसकी फ्रेमिंग बहुत बढ़ी है यह है 253 का क्यूब 247 का क्यूब अपॉन में all this ठीक है इस इकोल टू 50 इंटू 10 तू दा पावर के अब उसने के की वाल्यू पूछी अब पर फटावट सभी लोग ट्राए करो अच्छा पीडिएफ को लेके कोई भी परेशान हो रहा है तो पीडिएफ को लेके बिल्कुल परेशान मत हो ना पीडिएफ आपको हमारी टेलिग्राम चैनल प्रतियोगीता मंतरा पे मिल जाएगी बाकी सारे सेशन की भी इसकी भी बस अभी ये है जान लगा दो जो पीडिएफ बाद में डाउनलोड कर गए खुद प्राक्टिस करना अगर ना बने तो सेशन को दुबारा देखना उस पार्ट को ये सारे टाइप्स पक्के हो गए समझो एलजेब्रा खतम बेफिकर हो के तयारी करो कोई बात नहीं कोई बात नहीं जैश्री दंजन अंशुल देवदत हिमांशु सबका माइनस एक सारा बहुत बढ़िया अब आप क्या करो सबसे पहले तो कुश्चन में चीज आपको दिख रही है यहाँ पर 253 है यहाँ पर 25.3 है यहाँ पर 247 है और यहाँ पर 24.7 है तो क्यों न इसे पहले स्टेप में ही कनवर्ट कर लिया जाए मुझे इसे 25.3 बनाना है यानि एक का डेसिमल देना है तीन बार देना है क्या मैं कह सकता हो अगर इससे मैं 10 की power 3 बहाँ निकाल लूँ तो ये मेरा 25.3 और 24.7 बन जाएगा फटाफट से सभी लोग comment section में बताओ भाई समझ आया नहीं है मैंने सबसे क्या 4.7 का cube upon में 25.3 का square plus 24.7 का square minus 25.3 into 24.7 यानि 25.3 into 24.7 ये को pattern ये ही बनता है ये लिखा a cube plus b cube upon में a square plus b square minus a b a cube plus b cube कितना होगा भई? ये होगा a plus b a square plus b square minus a b upon में आएगा a square plus b square minus ka a b directly कटा a plus b अपना answer आगया लेकिन a plus b क्या है? a plus b तो आपका 50 आया है इसके साथ ये 10 का cube ये मत भूलना answer आए 10 का cube into a plus b यानि 25.3 plus 24.7 यानि 50 answer है 15 to 10 to the power 3 k की value आपकी plus का 3 आ गई बहुत बढ़ी है राहूल एक बार answer चेक करो minus 1 नहीं आएगा join telegram बहुत बढ़ी है अर्विन एक बार answer चेक करो minus का 3 नहीं होगा plus का 3 होगा क्योंकि हमें उपर से comment लेना है किसी को कुछ भी कैसा without पूछ सकते हो और सभी लोग तयारी पूरी जान लगा के अब करो क्योंकि perfect time में देखो नेवेंबर आपका थोड़ा बहुत निकल गया है अब जादा time नहीं बचा है feb end मानके चलो March मत सोचो उसे feb end बोलो और तयारी में पूरी जान लगा दो कुछ भी हो जाए selection इस बार लेना है बिल्कुल सही 3 आ रहा है इस बार सबका देवदत अंशुल रंजन हिमांशुल रितेश अतुल प्लस 3 हो गया बहुत बढ़िया अगला आगे चलते हैं ये सवाल जो है इसे करने के कई तरीके है लेकिन आपको वो तरीका सीखना है जो कि आपका time बचाएगा exam में time कैसे बचेगा बहुत लोग को लगता है यहां 16 है यहां 16 है यहां भी 16 से जुड़ावा number है तो directly यह ऐसे हो जाएगा लेकिन अगर question को ध्यान से देखोगे question की framing थोड़ी सी खास इसलिए है यह लिखा x plus 1 upon 16 x is equal to 3 और आप से पूछा गया है 16 x का cube plus 1 upon 256 x का cube मैं थोड़ा सा time दे रहा हूँ फटा फट से सभी लोग try करो try करने से फायदा यह होता है खुद का भी दिमाग चलता हो जब मैं आपको explanation दूँगा तो आप समझ पाओगे कि कहाँ पर आपकी गड़बड हुई थी जिसके चक्कर में pen रुका था फटा फट से सभी लोग try करो 16 x का cube पूछा अब एक पार ध्यान से देखो अगर मैं इससे 2 common ले लूँ अगर मैं क्या करूँ इससे 2 common ले लूँ तो यहाँ पर उपर तो बनेगा 8 x का cube और नीचे बन जाएगा 512 क्योंकि देखो अगर 2 common लोँगा तो मुझे उपर नीचे 2 से multiply करनी पड़ी होगी उपर वाला 2 मेने भार वे जा नीचे वाले 2 से नीचे गुना हो गई यानि ऐसा लिखा है अब मुझे यहाँ पर यह देखिया है यह लिखा है 2 into 2 x का cube प्लस 1 upon 8 x का cube यानि अगर किसी भी तरीके मैं 2 x प्लस 1 upon 8 x तक पहुँच जाओ मेरा काम बन जाएगा और वो पहुचना बहुत असान ऐसे है इसे simply मुझे 2 से multiply करना है उस चीज को ध्यान से समझना कि यहाँ से अब आपको आगे कैसे जाना है यह लिखा x plus 1 upon x is equal to k वाला पार्टन इस पार्टन को ध्यान से समझना प्लस 2 से multiply बिलकुल सही पार्टन को ध्यान से समझना जब भी ऐसी situation आती है पहले basic pattern समझो basic pattern समझो x plus 1 upon x अगर k होता है तो हम यह कहते है जब हमने इसका cube करा है तो आया x cube plus 1 upon x cube plus 3 times x plus 1 upon x क्योंकि 1 x से तो 1 x कर जाएगा is equal to k का cube यह लिखा है k तो हम basic identity यह बनाते है कि x का cube plus 1 upon x का cube जो होगा वो निकल किया k cube minus 3 k अब problem यह है यहाँ पर कि जो मैंने यहाँ पर x into 1 upon x काड दिया वो यहाँ तो नहीं कटेगा क्योंकि यहाँ पर क्या बनेगा यहाँ पर आपका बनेगा 2 x plus 1 upon 8 x आ रहा है तो यह क्या बनेगा 2 x का cube plus 1 upon 8 x का cube plus 3 times into 2 x into 1 upon 8 x 2 x plus 1 upon 8 x मैंने क्या करा है बस उसे खोल के लिखा है is equal to 216 यह सिरफ आपको समझाने के लिए है अभी इसका shortcut भी मैं आपको यहाँ पर समझाऊँगा कि directly क्या करना है directly simply क्या करना है आपको यह देखो x से x कटा इस पूरे को उदर ले जाओ यह 6 है यह जैसी 6 है आपका अब 216 में से घटाना है आपको क्या घटाना है 3 into 2 into 6 upon 8 I hope point समझ पारे होगे 6 into 8 इसे जब आप solve करोगे यह 4 पे गया यह गया 2 पे गया 3 पे 216 minus 9 बटे 2 यह आ गई आपकी 8 x cube minus 1 upon 512 x cube की अब बहुत बच्चे इसे यहीं पे छोड़ देते कि हमारा answer गलत आ गया लेकिन ध्यान से देखो क्या आपसे 8 x cube पूछा है नहीं आपसे कुछ और पूछा है आपने इदा 2 से multiply करा था आपसे यहाँ पर आपने जो 2 common निकाला है इसे भी तो multiply करोगे जब 2 से multiply करोगे आप पूरी कहानी को इस पूरी को तो आप क्या करोगे 432 minus no 423 answer मुझे बताओ सभी लोग comment section में हो सभी को समझा अगली बार से इत्ती लंबी चोड़ी कहानी मत करना अगली बार से सीधा समझो कि अगर x plus 1 upon x है k के बराबर तो a plus 1 upon bx का cube बताओ तो k cube में से 3 के घटाना और a upon b ऐसे लिख देना बात ही खतम सीधा इससे answer आएगा ये सिरफ समझाने के लिए देखो इत्ती लंबी कहानी exam में नहीं करनी सीधा जो coefficient होंगे उनसे multiply कर देना अपना answer आ जाएगा मुझे बताओ समझा है जैसे ही आप इसके अंदर put करोगे directly ये ही पूरा pattern आपका बन गयाएगा k cube हुआ 216 minus 3 into 6 into आपका 2 upon 8 देखो बिलकुल same ये ही बन किया जाएगा और जब आप finally उसे 2 से multiply करोगे आपका answer आ जाएगा सभी लोग एक बाग comment section में आऊ भी मुझे बताओ समझाई बात अच्छा अगर कोई भी ऐसा जिसने अभी तक तैयारी शुरू नहीं करी है तो भाईया ये गलती मत करना अगर आप SSE CGL 2019 के pre mains और descriptive के साथ सच CHSL और SSE के बाकि सभी exams की तैयारी एक single plan में करना चाहते हैं तो आप earn academy plus का एक single plan ले सकते हो जिसके अभीने सर के सभी courses, रानी माम के सभी courses, पवन राओ सर के सभी courses, complete wifi study, प्रतियोगीता मंत्रा के साथ सभी educators के सभी batches, जितने भी latest batches है सभी इसके अंदर included है जैसे कि ये batch आप देखते हैं 10th of January से start हुआ है जिसमें आपको खुद maths अभीने सर पढ़ा रहे हैं English आपको परनीत माम पढ़ा रहे हैं जर्नल अभीने सर पढ़ा रहे हैं इसके लाव भी सभी batches एक single plan में आप ले सकते हैं आपको पूरा एक साल का plan इस rate में पढ़ेगा अगर आप discount को PMYT लिखोगे बिना space के बाद आप जैसे ही PMYT लिखोगे आपको discount मिल जाएगा और mock test doubt sessions के लिए कहीं मत भटकना सब कुछ इसी के अंदर included है बस आपको final अपना plan चूज करके payment के समय आपको PMYT यहाँ पे लिखना बिना space के जैसे ही आप इसे लिखोगे आपको discount मिलके पूरे एक साल का plan इस रेट में पढ़ जाएगा चाहो तो आप 6 महीने तीन महीने का भी ले सकते हूँ प्राक्टिकली एक साल का बेस्ट रहता है क्योंकि 900 पे एक्स्ट्रा दे के आपको 6 महीने एक्स्ट्रा मिलते हैं अगर आप किसी और category में भी त्यारी करो चाहब वो UPSC है banking रेलवे सबी केसिस में आप यही वाला discount code लगा के अपना maximum discount ले सकते हो बस आपको PMYT लिखना है बिना space के support करने को हम तयार है महनत आप भी करो दोनों मिलके इस बार selection लेते ही लेते है बिलकुल आएगा उससे अभी नव एक बार try करो एक बार try करो definite basis पे आना चाहिए answer on this अब यह सवाल देखने में लगता कि कोई भी pattern यहां नहीं बना लेकिन question को ध्यान से देखोगे तो कुछ तो आपको यहां पर नज़र आएगा हमेशा ध्यान रखना ssc आपसे multiplication division इतना नहीं करना ना चाहता है जितना है यहां दे रखा है इसका मतलब कुछ तो यहां पर छुपा हुआ है try करो एक बार ध्यान से देखो denominator को ध्यान से देखो जब भी ऐसा कुछ given हो ना एक तीन चीजों का cube के बीच में plus minus लगे हो बहुत बार ऐसा होता है relation बनता है क्या relation बनता है यहां पर ध्यान से देखो इससे क्या मैं minus को अंदर भेज सकता हूँ plus करके minus का 0.545 का cube कर सकता हूँ बिल्कुल मैंने minus को अंदर भेज दिया अब ध्यान से देखो यह है a यहां पर है 0.324 B यहाँ पर है 0.221 और C यहाँ पर है माइनस का 0.545 फटा फट से ज़दा A प्लस B प्लस C करना मेरे कहने से बताओ comment section में क्या answer आ रहा है गुड इवनिंग शुभा सवाल मैं पढ़ देता हूँ जिसे सवाल विजिबल नहीं है उपर लिखा 0.545 इन्टू 0.081 इन्टू 0.51 इन्टू 5.2 denominator में 0.324 का cube 0.221 का cube माइनस 0.545 अब देखो जैसे ही आपको देखा 0 आ गया तो क्या मैं कह सकता हूँ एक pattern बन गया pattern ये बन गया कि जब A Q प्लस B Q प्लस C आपका जब A प्लस B प्लस C 0 होता है जब A प्लस B प्लस C 0 होता है तो क्या यहां पर होती है सबसे बड़ी गलती कि हम 3 A B C तो लिख देते हैं माइनस को भूल जाते हैं देखते हैं जदा 0.545 0.081 0.51 5.2 अपॉन में क्या आएगा अपॉन में आएगा 3 इन्टू 0.324 0.221 0.545 माइनस का यह माइनस कराएगा आंसर गलत जो बीच रास्ते में छोड़ दिये बीच रास्ते में जो माइनस छोड़ दिये यही आंसर गलत कराएगा क्योंकि option को ध्यान से देखो प्लस भी है और माइनस भी है माइनस 3 आएगा सबसे पहले क्या करो 545 को 545 से काटो अब उपर decimal गिनो उपर decimal बताओ कितने है 3 तो इसके पास है 2 इसके पास है 1 इसके पास है total 6 decimal नीचे decimal गिनो 3 और 3 6 सीधा decimal को decimal से हटा दो मान लो decimal है ही नहीं सवाल में क्या बचा सीधा बचा उपर 81 इन्टू 51 इन्टू 52 अपॉन में माइनस भाल लगा लो 3 इन्टू 324 इन्टू 221 मुझे बताओ बात समझाई अब 324 जो होता है वो 18 का स्क्वायर होता है 9 से काटो 9 से काटा 9 पे इदा 9 से और इदा 2 से काटो यानि इसे जैसे 26 बनाओगे यहां 18 बचेगा फिर 18 में 9 इहां से हटाओ इहां से हटाओ बचा 13 अब 13 से फिर इसे काटो इस टाइप से जब आप सॉल्फ करोगे 13 को पहले 3 से काटो 17 आया I hope point समझा रहा होगा सभी लोग को minus क्यों आया है यह सभी को बात समझा जाई सबसे पहले तो मुझे यह बताओ minus कैसे आया सभी को समझा जाई अब जब आप 17 इंटू 13 देख तो 13 से इसे काटोगे 17 पे कटेगा 17 से 17 यह कटा answer आएगा minus का 1 यह जो minus था ना यह minus का 1 आपका answer होगा option number 3 सभी लोग फटावर्ट से comment section में आओ भी मुझे बताओ रंजन, हिमान्शू, शुबा सोमनात, खुश्बू सभी को समझाया 13 से 17 बहुत बढ़िया आगे चलते हैं अगला सवाल देखते है देखो यार यह जो session है ना इसका main purpose जो हमारा है main purpose हमारा algebra को decode करके रख दिना यानि इसके बाद कुछ भी सवाल आपसे आ जाए चाहे वो cpo में हो, चाहे वो cgl में हो आपको पताओ कि अच्छा सर ने यह वाली types करना है easy में से बना है सवाल सवाल को देखो, answer टिक करो और आगे बढ़ो चलते हैं आगे अगला सवाल देखते हैं ये भी मैं star बना रहा हूँ ये favorites हो गया है ssc का, इससे बहुत बार बनते हैं अब इसमें जो pattern बनते हैं उस चीज को ध्यान से समझो वो कहारा y is the reciprocal of x यानि y is equal to 1 upon x y is equal to 1 upon x कभी कबार वो कैसे लिख देगा x plus 1 upon x कभी लिख देगा x plus y दोनों बिल्कुल सेम बात है घबराना नहीं है यहाँ पे उसने क्या पूछा है x cube plus y cube या फिर x cube plus 1 upon x cube ये पूछा है और आपको क्या पता है आपको x plus 1 upon x पता है वो कैसे पता है वो मैं आपको बताता हूँ x आपको पता है 1 upon x आपको निकालना है पहले समझो लंबा मेथड लंबा मेथड इसलिए समझा रहा हूँ जिससे concept को दिमाग में घुसा सको फिर मैं आपको सीधा बताऊंगा question को देखना है और answer लिखना है question को देखते ही answer लिखना है जैसे इस सवाल को मैं अगर ध्यान से देखता हूँ तो मुझे इसमें दिख रहा है कि 5 plus 3 5 minus 3 into 2 यानि सीधा मैं लिखूंगा 5 plus 3 5 minus 3 into 2 बस बात खतम यही है x plus 1 upon x से कैसे आया इसके लिए थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा यहाँ पर देखो यह लिखा root 5 plus root 3 upon root 5 minus root 3 plus में 1 upon मैं अगर करोगे तो root 5 plus root 3 नीचे आएगा उपर आएगा root 5 minus root 3 LCM लोग नीचे आए root 5 का square minus root 3 का square सभी लोग साथ साथ लिखेंगे फटाफट और क्या आएगा उपर आएगा root 5 plus root 3 का square यानी root 5 का square plus root 3 का square plus 2 times root 5 root 3 आगे चलो plus root 5 minus root 3 का square ध्यान से देखो minus root 3 में यह तो plus के रहेंगे लेकिन जो आखरी वाली term है यह minus की बन जएगी root 5 into root 3 I hope देखो screen पर visible होगा सवाल थोड़े से लंबे हैं इसलिए मैंने बाकी सब चीज़े भी hide कर रखी है थोड़ा बहुत आप भी cooperate करना जिससे की maximum content आप तक पहुँच सके यह 2 से multiply कर लेना यह इससे cut गया और यहाँ पर क्या बना 2 times root 5 का square plus root 3 का square upon में root 5 का square minus root 3 का square यह 2 times कैसा है यह देखो फटा-फट क्योंकि उपर root 5 का square देखो दो बार एक यहाँ पर एक यहाँ पर ऐसी root 3 दो बार है अब solve करो directly आज के बार याद रखना कि हमेशा इसका square plus इसका square upon इसका square minus इसका square यानि 5 प्लस 3 upon 5 minus 3 का 2 गुना कर देना वही answer हो देखो पांच में से 3 गड़ो यह इससे कड़ी है 8 answer सभी लोग एक बार बताओ समझ आई ना बात क्या कह रहा हूँ मैं क्योंकि यह समझना ज़रूरी अगर यह लंबे method paper में लगाओगे तो कैसे काम चलेगा आए हो point समझ आया होगा आप सभी को लंबा method नहीं लगाना यहाँ पर आये हो short trick सीखने वो सीख के जाओ फटा फट से मुझे comment section में बताओ कि अगर x की value होती root 2 minus root 1 upon root 2 plus root 1 तो x plus 1 upon x कितना होता फटा फट से comment section में बताओ एक अभी अभी आपके लिए random सवाल मैंने बनाया है जिससे कि यह trick आपके दिमाग में छप जाए उपर वाले दोनों का square जोड़ दो उपर वाले दोनों का square घटा दो यही काम करते रहना है answer अपना बार double कर देना बस उसका double कर देना और कुछ नहीं x plus 1 upon x किता होगा सभी लोग बताओ भी फटावट से इस cancer of 488 आ रहा है सही है 6 6 आ रहा है खुशबू एक बार देखो उपर आपने square कर रहा 2 plus 1 3 नीचे हो गया 1 6 उसे multiply कर रहा उसे बिलकुल सही 3 अभी नव एक बार देखो 3 को 2 से multiply करना है मैंने आप 2 से multiply आपको सिखाया है 2 से multiply मैंने आपको सिखाया ध्यान में रखना है I hope यहां तक point clear हो गया होगा आगे चलो हमेशा के लिए ध्यान रखो short में लिखके देना हो इस kone में कि अगर x की value है root a minus root b upon root a plus root b यह आपकी copy में मुझे note चाहिए तो x plus 1 upon x क्या होगा 2 times root a का square plus root b का square upon root a का square minus root b का square यह सब oral काम है oral ही करना है time बचाना है चलो बहुत बढ़ी है समझा रहा है तो अब सवाल में कुछ नहीं बचा जब मुझे पता है x plus 1 upon x मेरा 8 निकल के आया है अभी पीछे जब मेरा पीछे 8 निकल के आ गया यहाँ पर देखो ध्यान से 5 plus 3 upon 5 minus 3 जैसे ही मेरा 8 आया है अब मुझसे पूछे x cube plus 1 upon x cube याद करो यह pattern अभी तो हमने पीछे समझा है कि जब भी जो value यहां लिखिये इसका cube कर दो यानि 512 minus 3 गुना घटा दो यानि 24 मैंने घटा दिया 488 हो गया मेरा answer सभी लोग बताओ भई सभी को समझा है फटावर्ट से सभी लोग वीडियो को like कर दो maximum logo तक share करो और एक और चीज़ बता दो pdf के लिए बिलकुल भी परेशान मत होना चाहे यह content हो इसकी pdf या इससे पहले जो भी हमने आपको sessions कराए है सबकी pdf आपको मिल जाएगी बेफिकर हो के अच्छे से तैयारी करो और कोशिश ये करो pdf सिर्फ practice के लिए refer करो questions की practice मेरे साथ साथ करो समझा रहा है चलो बहुत बढ़िया है अगला type देखते है 5x plus 1 5x plus 1 का cube x minus 3 का cube 8 times 3x minus 4 का cube यहाँ पर यह देखो a cube plus b cube plus c cube जैसे तो कुछ बन रहा है लेकिन हमें पता है 8 का मतलब 2 का cube होता तो कोई logic निकल सकता है यहाँ पर 6 आ रहा है that is अगर मैं इसे 3 बनाना चाहता हूँ तो मुझे 2 को कहीं भेजना पड़ेगा और इसे गायब करने के लिए भी मुझे 2 अंदर भेजना पड़ेगा यानि अगर मैं इसे 6x minus 8 लिख दू और इसे भी 6x minus 8 लिख दू तो मेरा काम हो गया बिलकुल हो गया कैसे हो गया देखो फिर यह बन गया 3 times this into this into this I hope समझ आदा होगा है ना तो अब aq plus bq plus cq is equal to 3abc है ऐसा कब होता है aq plus bq plus cq is equal to 3abc कब होता है बताओ फटाफट जब a plus b plus c 0 होता है तब ही तो ऐसा होगा यानि a क्या है 5x plus 1 फटाफट से जोड़ो 5x plus 1 x minus 3 और 6x minus 80 ध्यान रखना 3x minus 4 में जोड़ो देदा जब इन्हें जोड़ोगे तो आपको 0 आना चाहिए एक बार बताओ फटाफट से answer क्या आदा है रेड़ी का answer 5 upon 6 है हिमांशू का answer 5 upon 6 है सभी लोग बताओ भई थोड़ा बहुत अपना भी हाथ चलेगा तो बेटर दाएगा बहुत बढ़ी है खुश्वू a plus b plus c 0 शुबम का 5 upon 6 आ गया बिलकुल सही answer आ रहा है चलो मैं अभी साथ साथ आपको बताता हूँ 8 और 3 11 प्लस 1 यानि माइनस का 10 और इधर आपका आएगा 12 x अब जब 12 x is equal to 10 है तो x आपका सीधा सीधा 5 upon 6 हो गया अच्छा सभी लोग एक बाँ फटावट से comment section में मुझे बताओ भी session का फायदा हो रहा है इस type के और session प्लान करे जाए future में कि इस type से अगर आपको और भी चीज़े हमने सिखानी है तो मैं यह चाहरा हूँ कि जितना भी अलग-अलग types बनते हैं जिसमें maximum लोग परेशान है क्योंकि देखो आपका pre के सिर्फ pre में नहीं यह mains में भी आपको बहुत फायदा देगा तो ऐसा plan कुछ करते हैं कि आप लोग भी time से जोड़ो full energy में यहाँ पर maintain रहो end तक session को attend करो जिसे मुझे लगेगी हाँ फायदा हो रहा है और session ऐसे plan करते हैं चलो अगला सवाल देखते हैं चलो अब यह जो सवाल आपको screen पर दिख रहा है क्या मैं कह सकतो यह pattern धीरे धीरे आपको repeat होते वे दिख रहे हैं यह pattern धीरे धीरे क्या होते हैं देखो वही वाला pattern की framing अलग हो गई बस वहाँ पर पूछा आपसे की x, y, z बता दो यहाँ पर आपसे कुछ और पूछ ले ultimately वही 4 पाज बात रही geometry के लिए भी बिल्कुल चलो सही है competition बढ़ा देगा बिल्कुल सही अच्छा जाने से पहले कुछ important बात भी करेंगी कि जो आपकी तैयारी है किस को किस किस में डल लग रहा है इस बारे में भी हम बात करेंगे जाने से पहले तो session में जरूर बने रहना end तक हर एक type में आपको यहीं पर cover करा दूँगा x plus y plus z है 2 x y plus y z plus z x है minus का ग्यारा x y z आपको पता आप इस case में हमेशा ध्यान लखना सिर्फ 2 तीन ही काम होने है एक तो लगनी है x cube देखो मैं आपको clearly बता देता हूँ ssc आपसे यह चाता है कि आप एक तो यह identity लगा दो x plus y plus z और अंदर आप लिख दो x square plus y square plus z square minus x y plus y z plus z x एक तो यह खेल है अब इसमें क्या होगा कोई दो चीज़े missing होगी जिसमें एक चीज़ आप निकाल सकते हो जो मैं कहा रहा हूँ उस चीज़ को ध्यान से समझो pattern को समझने की कोशिश करो rather than the question focus on the pattern more mensulation भी चलो mensulation का भी plan करेंगे बेफिकर रहो बस full energy से यहां बने रहो बाकी काम मेरा है बाकी सब करा देंगे बेफिकर रहो यहाँ पर देखो आपको 3 x y z की value तो पता है कैसे पता है x y z है minus का बारा तो क्या मैं इसे plus का 36 लिख सकता हूँ यह मुझसे पूछा है तो मैं इसे box में बंद रहा हैं देता हूँ इस equal to x plus y plus z यानि मुझे यह भी 2 पता है बस यह देखो क्या नहीं पता उसे निकाल लेंगे जो नहीं पता उसे निकाल लेंगे देखो कैसे यह लिखा x square y square z square x y y z z x अब ऐसे case में एक चीज हमेशा ध्यान लखना कि यहाँ पर whole square बना लो whole square कैसे बना लो x plus y plus z का जैसे whole square बनाना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा इसमें plus 2 times x y y z z x करना पड़ेगा देखो कैसे करना पड़ेगा उसे समझो x square plus y square plus z square minus x y plus y z plus z x है मुझे इसे whole square बनाना है तो क्या करूँगा मैं इसमें plus का 2 times x y y z z x जोड़ दूँगा और minus का 2 times कर दूँगा अब इन्हें combine करूँगा इन्हें combine करके फायदा क्या होगा मेरे पास बनेगा x plus y plus z का whole square जिसकी value मुझे देखो सवाल में पता है minus में देखो यह 3 times हो जाएगा अब यहाँ पर minus 1 time था minus 2 time यानि minus 3 times x y plus y z plus z x आयो हूँ point समझाया होगा अब कुछ मत करो इसे बस solve कर दो that should be all is किला वो कुछ नहीं चाहिए एक बस साफसाफ लिख देता हूँ अगले page पे x cube plus y cube plus z cube plus ka 36 देखो 36 कहां से आया है मैंने अभी आपको दिखाया plus ka 36 is equal to 2 times x plus y अब अंदर क्या है x plus y plus z का whole square यानि 2 का square minus 3 times x y plus y z plus z x 3 times यह किता है देखो सवाल में given है आपको minus 11 यानि minus 11 is equal to 2 times 4 plus 33 यानि 74 हो गया देखो 4 plus 33 37 I hope point समझा गया होगा a plus b plus c का square 6 is the answer 74 आपका आगया सभी का अब इसी को solve करो थोड़ा सा x cube plus y cube plus z cube plus y यानि ये पूरी value निकल के अपनी कित्ती आ गई 38 अब आपसे क्या पूछा है इसमें से 2 घटा के इसका पूछा है आपसे square root देखो इसमें से 2 automatically वो घटवार है आपसे यानि 36 का square root answer होगे option number is 6 सभी एक बार comment section में आओ सभी को समझा है श्रवन बिल्कुल साही answer है जैश्री, खुश्बू फटावट से बताओ भी सभी लोग I hope समझ आ गया होगा आगे चलते हैं अगला pattern देखते हैं अब देखो pattern क्या मैं कह सकता हूँ फिल से ये type उससे linked है सभी लोग फटावट से मेरे कहने से भी try करो मैं सभी को चाता हूँ या live session के तरीके हम deal करें इस session का maximum फायदा हो पूरे 30 seconds मैं आपको दे रहा हूँ मैं चाता हूँ पहले आप मुझे इस cancer बताओ क्योंकि अब मैं चाता हूँ मैंने आपको pattern समझा दिया तो उसका फायदा होना चाहिए चलो time है पूरा फटावट से try करो पूरी जान लगा दो अब देखो इसमें भी क्या है आप से ये पूछा है फिर से बिलकुल सेम काम करना है बिलकुल question सेम है pattern change है देखो शुबह यही तो मैं आपको सारे types यहां पर सिखा रहो जितने types बनेंगे सारे types मैं आपके हैं cover कर दूँगा कोई pattern नहीं छोड़ूगा बेफिकर रहो पस हर एक सवाल को इमानदारी से attend करो सिरफ time चाहिए और कुछ नहीं चाहिए अपना time दो session को attend करो जिसे हम future में ऐसे बहतरीन session आपको देते रहे चलो मैं अभी साथ साथ आपको बता देता हूँ x cube plus y cube plus z cube पूछा अब इसी को क्यों ना शुरू करते है x cube plus y cube plus z cube minus का 3 x y z again बिलकुल सेम बात is equal to x plus y plus z अब देखो बिलकुल सेम कहानी करनी x square y square z square minus अब फिर वही बात minus x y plus y z plus z x अब मैं लिख भी सिर्फ इसलिए रहाँ क्योंकि मुझे पता है आपको समझना है otherwise आप short में सीधा x plus y plus z की जगा 6 भी लिख सकते दे सीधा 6 लिखा करो परेशान मत हो यह कितना है 30 यह आपको दिख रहा है 30 सीधा value रखो यह minus 10 है यह 6 है यह देखो minus 10 की वैसे यह plus का 30 हो गया is equal to x plus y plus z 6 अंदर देखो फिर से वही सेम कहानी है x square y square z square कितना बताओ 30 minus का अब आप से यह पूछा है आपको यह नहीं पता कैसे निकालोग इसे मैं कहता हूँ आपको बिलकुल नहीं पता इसके बार में बिलकुल आइडिया नहीं कैसे नहीं कालेंगे मैं इसकी जगा bracket खाली छोड़ देता हूँ थोड़ा से solve करो हर एक सवाल में आपसे क्या करेगा वो दो equation लगवाएगा देखो जैसे ही हाँ पर दो चीजे में सो गई अब दो चीजे में सो गई तो आपसे कहेगा किस तरीके से find करके दिखाओ find करने का simple तरीका देखो इसका square क्यों ना कर दी है ही पर जैसे square करोगे x square plus y square plus z square plus two times यही तो आपसे question mark पूछा है पार्टन को समझो देखो answer को गोली मारो अभी के लिए पहले चीजों को समझो 132 आ गया is equal to कितना है इसका square यानि 36 x square y square z square आपको पता है 30 plus two times यह जो आपसे पूछा is equal to 36 question mark की value 3 आ गई 3 को यहाँ पर दखो जैसे 3 को यहाँ पर दखोगे आपको पता 6 into 27 करना है 6 into 27 कितना हुआ 162 162 पेसी ये वाला 30 घटा दो 132 आ गया आपका answer चलो बहुत बढ़ी है maximum लोग का सही answer है बहुत बढ़ी है शाबवाश, सोबनात, रुपेश, श्रवन, बिल्कुल सही answer है हिमान्शू, शुबम, संतोष, जैश्री, खुश्बू, साक्षी इसी तरी के full energy के साथ maintain करो अपने आपको बिल्कुल सही खुश्बू 132, 132 होगा इसका answer option number 1 अगला सवाल देखते हैं, अब again, क्या ये pattern जो type आपको दिख रही है, ये ssc वालों ने फिर से उसी को घुमा के आपके सामने पेश करा है क्या मैं कह सकता हूँ, 36 कैसे आया, देखो कैसे आया 36, थोड़ी मेरी तवियत खराब है, उसके लिए माफ़ी चाहूँगा ये मैंने बस इसका square करा है, और कुछ नहीं करा है, बस मैंने इसका square करा है, तो सामने की side 36 आएगा 6 का square कपिल एक बार try करना, definitely बनेगा, फटा फट से इसे try करो, 5 root 5 x का cube, भाईया बिलकुल सेम बात है, यानि root 5 x का cube, फटा फट से भई सभी लोग इसे try करो, मैं चाहता हूँ, answer फटा फट से आया, इसका, root 2 y का cube, is equal to, वही सेम बात है, अब क्या मैं कह सकता हूँ, बिना लिख और c की value बताओ, सबसे बहले comment section में ये बताओ, इस बार pen नहीं उठाना, बिना pen उठाएं मुझे चाहिए, a की value तो यही होगी ना, root 5, देखो, b की value होगी इसका square, यही तो हमने पड़ा है, बिना identity लिखे, a की value क्या होगी, root 5, b होता है पहले वाले का square, यानि 5, और c होता है, इन दोनों का multiplication, यानि root 5 into root 2, यानि root 10, लेकिन एक चीज़ ध्यान देना, एक चीज़ क्या ध्यान देनी हैं, आपर यह plus का है, यानि अब यहाँ plus है, तो यह minus आना चाहिए था, तो यह answer आपका minus का होगा, मुझे बताओ, समझ पारे हो बात को, यह plus का, जैसे आपका root 10 आ गया, तो इस point को बिल्कुल ध्यान से आप समझो, क्या मैं कैसाब तो a square plus b square minus c square जब आप निकाल लोगे, तो a का square 5, b का square 25, c minus root 10 अगर आप निकालते भी हो, तो अभी देखो plus का वो convert हो जाएगा, लेकिन minus तो करना पड़ेगा, क्योंकि minus का c square 25 और 5, 30, 10, 20 answer हो गया, सभ लुनात, रुपेश, शुबम, हिमान्शु, खुश्बू, b, b की value repeat करता हूँ, देखो b की value कैसे निकाल ली है, जब भी वो आपसे कहता है, कि देखो आपको बता है, यहाँ पर a cube minus b cube है, is equal to a minus b लिखते है, यहाँ पर हम लिखते है, a का square plus b का square और plus का a b, तो जो value भी यह यहाँ पर होगी, ध्यान से समझना, उसका square यहाँ पर होगा, यानि अगर यहाँ पर 2x है, तो यहाँ पर 4x का square होना चाहिए, अभी नब वो ही explain कर दो हूँ, बेफिकर रहो, 2x है तो 4x का square होना चाहिए, अगर यहाँ पर k है, तो यहाँ पर k का square होना चाहिए, इसकी set करोगे अगर पूरी identity लिखने बैठोगे तो काम नहीं बनेगा फटावट से अगला सवाल देखते हैं अब ये सवाल बहुत बच्चों ने skip करा है बहुत बच्चों ने मैं एक बद आपको बता देता हूँ इसमें आप से क्या पूछा ये पूछा root x plus one upon root x ये पूछा आप हो थोड़ा सही से solve जब हम करेंगे तो हमें पता ऊपर है 3x का square plus 3 minus 7x is equal to 3x को सामने भी तो 18x यानि 3x square plus 3 is equal to 25x यहां तक अगर ध्यान से देखोगे तो 3 जैसे ही आप common लोगे 3 जैसे ही आप common लोगे यहां आएगा x square plus 1 is equal to 25 बटे 3x डिवाइड कर दो x से x plus 1 upon x आगया हा अगर यहां पहुच गए इससे आगे का रास्ता बहुत असान है कैसे असान है उसे भी समझो power decrease करनी है power decrease करने के लिए power down जाना है क्या करोगे सबसे पहले तो इसमें 2 जोड़ दो सबसे पहले क्या करो जो भी value आपको given है उसमें क्या करो 2 जोड़ दो और जो answer आया उसका root ले लो बात ही खतम कोई महनत वाली बात नहीं है सीधा समझो plus 2 करके उसका root ले लो कैसे क्यों उसका भी answer दूँगा परेशान मत हो logic जरूर बताऊंगा लेकिन अभी के लिए पहले फटा-फट से याद करो 2 जोड़ा क्या आया उपर जैसे 2 जोड़ूँगा तो इसे मैं 6 upon 3 लिख सकता हूँ 31 upon 3 का root option number अपना answer हो गया सबी लोग बताओ भी समझा है कैसे करा बहुत बढ़िया अब यह क्यों करा है मैंने plus 2 और यह सब क्यों करा इस चीज़ को ध्यान से समझो मुझे पता है मालो कि मेरे पास x plus 1 upon x की जो value है वो p है क्या मैं इसे root x का square plus 1 upon root x का square लिख सकता हूँ बिलकुल plus का 2 करा is equal to p plus 2 मैंने अपने पास से कर दिया मेरा मन था यहाँ पर मैंने root x into 1 upon root x कर दिया यह तो आपस में cancel होने है यानि इदर पैटन बन गया root x plus 1 upon root x का square is equal to p plus 2 अब यानि root x plus 1 upon root x जो होगा वो बन गया under root में p plus 2 यानि पहले उसमें दो जोड़ा फिर उसका root ले लिया सभी लोग बता हूँ इस समझाई बात सिरफ trick याद करने से बढ़ी है trick के साथ-साथ concept भी लेके जाओ जिस क्यों में उस confusion को दूर करके अपना answer निकाल लो सभी लोग बताओ भी फटाफट से comment section में आओ full energy दिखाओ ऐसा नहीं कि रात हो गई तो बस हम down हो गई ऐसा काम बिल्कुल नहीं होना चाहिए session इसी type से हम आगे भी आपके लिए plan करते रहेंगे बेफिकर रहो चलो बहुत बढ़िया अगला सवाल देखते हैं चलो इस सवाल को देखो ध्यान से अब इस सवाल में कुछ तो असान बात है असा तीन ही values हमें दिख रही है लेकिन जो powers का खेले वो थोड़ा सा complicated है तो powers से भी खिला जाए बहुत बढ़िया वही चलो सभी को समझ आ रहा है बहुत बढ़िया पावर से खिला जाए अब क्यों ना एक काम करा जाए देखो ये तो सबको दिख रहा है ये A है ये B है और ये आपका A B है तो क्यों ना इसे थोड़ा साफ सुतरे तरीके लिख लिख लिया जाए कैसे हाए जोश बिलकुल हाए ही रहना चाहिए ये लिख अब देखो अगर आपको numerator, denominator उड़ाने हैं तो कई से उपर माइनस अगर आप ले आओ तो मज़ा आ जाएगा किसी तरीके अगर उपर माइनस आगया तो अपना काम बन जाएगा या प्लस अगर कोई square बना लिया थोड़ा सा दिमाख लगाओ calculation इसमें बहुत ही कम है, बहुत nominal calculation वाला है, advance की class चलो चंदी, plan करते हैं, बिल्कुल बेफिकर रहो, बस फटा-फट से पूरी जान लगा दो, जो जो मैं आपको सिखा लो, सब आपकी copy में होना चाहिए, proper notes बना लो, अपनी कलक से copy बना लो, जिसके अंदर जो जो मैं आपक गटाया, a, b का square, अब मैं ऐसा क्यों कर रहा हूँ, उस चीज को देखना, जिससे की मेरा बन जाए, a, 4, b, 4, 2 times a, b, यानि a square plus b square का b square, minus a, b का square, ध्यान से देखो, कोई जल्दी नहीं है मुझे, हर एक बच्चे को समझाना चाहिए, हर एक बच्चे को, यहां मैंने कर आ, a square का square, देखो, a square का square, plus b square का square, plus 2 times a square, b square, यानि x square plus y square plus 2xy, I hope समझा आ गया, बिलकुल मिलेगी रूपम, बस अच्छे से अटेंट करो, मेरा suggestion यह रहेगा, live में चीजों को निप्टा हो, और आगे कुछ और प्लान करेंगे, बाकि आपको recording इसके मिल जाएगी, बेफिकर रह ना, यानि अब उपर ध्यान से देखो, नीचे लिखा, a square plus b square plus a, b, ये लिखा, x square, ये x है, ये y है, x square minus y square, यानि x plus y, x minus y, यानि x कितना है, a square plus b square plus a, b, a square plus b square minus a, b, ध्यान से देखो, जल्दबाजी नहीं है कोई, हर एक जने को समझा आना चाहिए, नीचे लिखा, a square plus b square plus का AB, देखो, ऐसा इसलिए करा है, जिससे automatically यह आपका cut जाए, अब महनत हो गई कम, अब थोड़ा सा smart work का time आगया है, अब बचा गया अपने पास, अपने पास बचे, A square plus B square, minus का AB, क्या मैं कैसा तो यही अपना answer है, बाकी सब तो cut पिड गया, यही अपना answer है x minus y बचेगा बिल्कुल सही यानि x है a square plus b square y है आपका a b यही बचेगा अपना बिल्कुल सही अब देखो आगे चलते है a square plus b square plus a b थोड़ा और दिमाग लगाए जाए क्या करा जाए इसमें काम करते हैं किसी तरीके से दूसरे तरीके solve करके देखते हैं क्योंकि 4.6, 5.4 और जो मुझे a b की value पता है वो पता है 24.84 यह a b है यह a है और यह b है अब basic calculation बची है बस सिरफ एक basic calculation बची है वो कैसे बची है देखो ध्यान से अगर मैं इसे solve करता हूँ मैंने फिर से इसमें क्या करा minus a b करा और plus a b करा यानि a minus b का whole square plus का a b ऐसा इसा इसलिए करा मैंने जिससे मेरी calculation थोड़ी सी असान हो जाए a minus b किता है ध्यान से देखो 5.4 में से जब मैं 4.6 घटाओंगा तो आएगा 0.8 यह 0.8 का square है 0.64 प्लस का 24.84 मुझे बताओ सभी को समझा है इपने 24.84 में 0.64 जोड़ूँगा तो क्या मैं कह सकतो 25.48 मेरा answer आएगा सिर्फ एक ही है ऐसा option में देखो बस मुझे इतना बताओ क्या multiplication एक भी step पे करने थी सवाल को देखके लगा था कि 101% multiplication होगी एक भी step पे multiplication देखो बढ़ेगा सभी लोग वीडियो को like कर दो share कर दो और इसी तरीके चलते रहो कोई अगर नया है चैनल को ज़रू subscribe कर लेना और अगर कोई भी pdf के लिए पदेशाण हो दा, pdf के लिए बिलकुल पदेशाण मत हो ना, pdf आपको हमारे टेलिग्राम चैनल पे मिल जाएगी प्रतियोगी ता अमंत्रा को आप आप वहां join कर लो आपी इस session के साथ बाकी sessions के भी pdf एजी ली आपको available ैचलो बहुत बड़ी है मजा आदा understand कर पारे हो, बहुत बढ़ी है, शाबाज, अगला सवाल देखो, 5x-3 का cube, 2x-5 का cube, अब सेम है, देखो, मैं चाहता हूँ, आप करो, इस सवाल को आप करो, सेम पार्टन में समझा चुको हूँ, इस 27 को 3 का cube मानो, और इसे अंदर भेच दो, इसे मानो 3x3, इसे फिल से अंद फेच दो, इस टाइब से चीजों को करो, फटा फट से एक बार ट्राइ करो, फुल एनरजी रखनी है, कोई ऐसा नहीं, रात के 10 बज गए है, तो क्या हो गया, पूरी रात भी पढ़नी पड़े, पूरी रात भी मुझे पढ़ाना पड़े, कोई दिक्कत की बात नहीं, बस सेलेक्शन होना चाहिए, माइनस का तेरा, अनुराग का अंस लाग है, माइनस का तेरा, एक बार अनुराग अंसर एक बार चेक करो, फटा फट से, कुछ सिली मिस्टेक हो सकती है, अब यहाँ पर सिली मिस्टेक के कहां चांसे थे, यह है 3x माइनस 4, यह है 4 माइनस 3x, यह ह 5x-3 और यह है 3-5x shortcut समझो shortcut क्या है इससे minus common लो पहले सुनो ध्यान से pen copy छोड़ो इससे minus common लेके अगर आप इसे दे दोगे तो क्या मैं कह सब तो यह बन गया 5x-3 यह तो ऐसे यह बिचारा 2x-5 और यह बन गया 4-3x मैंने इससे minus लेके इससे दे दिया plus 5 and 5x-3 यह 3 times है 15 आ रहा है बिलकुल सही हर्षित अनुराग चलो सही है self correction is the best remedy बिलकुल सही 25.48 है पहले वाले का सही है यहां तक हम पहुँच गए अब ध्यान से सवाल को देखो यह क्या लिखा है 5x-3 का Q plus 2x plus 5 का Q plus आपका 12 minus 9x का Q क्या मैं कह सकता हूँ यह AQ plus BQ plus CQ is equal to 3 ABC लिखा है last step time saving है चलो बहुत बढ़िया है सीख रहे हो बहुत बढ़िया AQ plus BQ plus CQ is equal to 3 ABC that means what A plus B plus C is equal to 0 यानि कुछ मत करो तीनों को जोड़ दो तीनों को जैसे ही आप जोड़ोगे तो क्या आएगा अपना निकल के देखो 5x minus 3 2x plus 5 और minus का 9x plus 12 जैसे ही आप इसे लिखोगे क्या आएगा अपना देखो minus का 2x plus का 12 plus का किता हैगा plus का 14 x अपना किता है निकल के साथ अब पंगा ये है पंगा ये है कि आपको x नहीं निकालना आपको निकालना 2x plus 1 तो क्या हो गया भई 14 plus 1 15 देखो TCS का अनुराग मैं बताता हूँ TCS एक certain pattern follow करता है अगर आप उस pattern को समझ गए अगर आप उस type को समझ गए ना तो सब कुछ असान है जो सवाल अपको दिख रहे है अक्चुल CGL 18 के ही सवाल है और आप सवालों को देख पारे होगी अगर वहां तक पहुँच गए तो काम अपना बन साथ क्या attention है बिल्कुल सही 2-minus कट कर positive रह जाएगा बहुत बढ़िया I hope सभी को सेशन में मज़ा आ रहा होगा चीज़े सीखने को मिल रही होगी 2x प्लस 1 निकालना है 14 प्लस 1 करा 15 आंसर आ गया चलो अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं भी फटाफट से क्या मैं कह सकता हूँ फिर से वही pattern है लेकिन twist के साथ है ट्विस्ट न यहां पर सभी लोग मेरे कहने से try करेंगे देखो हर एक जो type मैं आपको यहां पर सिखा रहूना हर एक की कोई कीमत है कीमत क्यों है क्यों कि आप जो मैं आप से सिखा रहूँ यहां पर हर एक चीज की कीमत इसलिए important है क्योंकि यह repeat होते है टाइप repeat होते हैं बार बार repeat होते हैं इन्हें कर लिया समझो maximum portion cover हो गया और भी chapter कराएं चलिए बिलकुल plan करते हैं और भी chapters कराएंगे बेफिकर रहो 5, 6, 3 and 4 कौन कौन ऐसे जिसे सवाल लग रहा है टिपिकल है फटाफट से बताओ भी एक बार comment section में आगे किस किसको लग रहा है कि यह सवाल सा थोड़ा टेड़ा है इसे हमें skip कर देता है या कर देती एक्जाम में अब यह दिखाता हूँ typical है यह नहीं बहुत असान सवाल है कैसे है वो भी बताता हूँ जो अब तक पढ़ाया है न सिरफ उसी knowledge में अपना इससे काम बन जाएगा कैसे बनेगा यह देखो x plus y plus z पता है x square plus y square plus z square पता है x z is equal to y square पता है बस इसे use करते है प्रौतीक 5 आया है चलो देखो कैसे use करते हैं x सबसे पहले तो यह निकाल लो x plus y plus z का whole square अगर मैं करता हूँ यह आएगा x square plus y square plus z square plus 2 times x y plus y z plus z x यह क्यों करता हूँ इसका एक reason है अभी reason दिखाता हूँ कोई बात नहीं इस सवाल को सभी लोग बिल्कुल ध्यान से समझो इसे समझ लिया तो स x plus y plus z किता है 19 19 को करोगे किता है 361 is equal to x square y square z square 133 plus 2 times यहाँ पर गौर फर्माना star बना रहा हूँ x y plus y z plus y का square ध्यान से देखो x z की जगा मैं y का square लिख रहा हूँ यहाँ पर इस चीज़ को ध्यान से देखो अब मैं 361 में से 133 जब यहाँ से हटा के इस में से घटाऊंगा तो मेरा आ जाएगा 228 इस इकोल टू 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 टाइम्स यह पूदा अब दो से भी से काटो क्या मैं कह सकता हूँ यह आपका सीधा 114 लिखा हूँ है 114 is equal to यहाँ से y common ले लो देखो ध्यान से y common लेक जा एकस प्लस जेड प्लस वाई एकस प्लस जेड प्लस वाई है 19 19 इंटू यह इस इकोल टू 114 मुझे बताओ य की वैल्यू आ गई 6 अब बहुत बच्चे क्या करेंगे 6 पे टिक कराएंगे और आंसर हो जाएगा गलत क्या उसने सवाल में 6 पूछा है उसने सवाल में 6 प इंटू जेड की वैल्यू होगी वाई का स्क्वाईर यानि 36 वाई का स्क्वाईर क्यों लिखा क्योंकि ये कोशन में अनुराग हमें गिवन है यहाँ पे एकस जेड इस इकोल टू वाई का स्क्वाईर यानि एकस जेड इस इकोल टू वाई का स्क्वाईर बोले तो 36 और द आपका 13 निकल के आगया combination बनाओ दिमाख लगाओ क्या ऐसा combination है कौन सा ऐसा जोड़ा है जो की इस value को satisfy कर सकता है सोचो यहाँ पर अगर मैं एक और 12 लिखूँ दो ऐसे कुछ लिखूँ चलो बहुत बढ़िया welcome आदिते यहाँ पर सुचो 9 और 4 लिखा है और यहाँ पर लिखा है 9 into 4 is equal to 30 करो और आगे बढ़ो सबी लोग बढ़ा होई किस-किस को सवाल बढ़िया लगाए अब यह सवाल देखो खास बात क्या है कहने कोई आपका सवाल जो है easy है कहने कोई सवाल मुश्किल है यह आप से पूछा x cube plus y cube plus z cube minus का 3 x y z बताओ क्या अंसल होगा इसका अगला try करो अब असान है बहुत बढ़िया अनुराग बहुत बढ़िया सही answer था well done फिर से same pattern लेकिन थोड़ा सा twist सादे twist यहाँ पर ही निचोड़के रग देंगे अगली बाद जब एक्जाम में बैठोके लगेगा अधिस सादे ने यह तो पढ़ाया था यह तो repeat है बहुत बढ़िया x plus y plus z 19 है x y y z z x 114 है x cube plus y cube plus z cube minus 3 x y z आप से पूछा है एक बाट try करो same है बिलकुल same यहीं से इसे निचोड़ना शुरू कर दो सवाल को यहीं से खेलना शुरू कर दो क्या मैं कह सकता हूँ under root में ही यह लिखा है x plus y plus z x square plus y square plus z square minus का x y plus y z plus z x 17 आया है एक आंसा अनुराक का आगे चलो under root x plus y plus z 19 given है x square plus y square plus z square अब देखो मैं यहाँ पर shortcut मालूँगा shortcut इसलिए मालूँगा क्योंकि यह चीज़ हम पहले समझ चूके यहाँ पर क्या करना है plus 2 minus 2 करना है तो यह तो बन जाएगा x plus y plus z का whole square minus 3 times बनेगा x y plus y z plus z x जैसे ही मेरा यह बना तो ध्यान से देखो है 19 अंदर के x plus y plus z 19 का square 361 minus 3 times 114 3 into 114 यह सब root में चलदा है ध्यान लखना is equal to under root में 19 into 361 minus 342 यह 342 लिखा है into 19 यानि answer भी अपना हो गया 19 I hope सभी को समझ आया होगा कैसे निकला answer अनुराग I hope समझ आ गया होगा जैश्री बिलकुल सही शुभा 19 है बिलकुल सही answer 19 सही होगा बस रहाई नमबर का नुकसान हो जाता मैं repeat करता हूँ फटा फट से देखो मैंने क्या करा इस पूरे की formula को लिखने है मुझे पता एक XQ प्लस YQ प्लस ZQ माइनस 3XY की identity यह होती है अब मैंने इसे whole square में बदलना है तो मैंने क्या करा X square प्लस Y square प्लस Z square में 2X पूरा जोड़ दिया माइनस 2 पूरा घटा दिया यह दोनों तो combine होके 3 times आ गया और यह एक बन गई मेरी identity A plus B plus C whole square की यानि A plus B plus C मुझे given है 19 यह हो गया 361 यह हो गया 3 times 114 342 माइनस करके 19 आ है 19 यह भी है under root में हो गया 19 into 19 यानि answer में आ गया 19 I hope point समझ आ गया होगा यह मुना आगे चलते हैं अगला सवाल देखते हैं यह सवाल देखो इस सवाल को मैं थोड़ा सा clearly लिख देता हूँ यह लिखा X is equal to A plus 1 upon Y is equal to A minus 1 upon पूछा क्या है पूछा ध्यान से देखना X की power 4 plus Y की power 4 minus 2 X का square Y का square बढ़िया से करो बई चलो बहुत बढ़िया है कौन-कौन ऐसा है जिससे नहीं बनादा सवाल एक बाद मुझे comment section में बताओ कौन-कौन ऐसा है जो सोच रही से skip करना है सवाल को कि सर इसमें कम से कम 4-5 मिनिट तो खराब हो जाएंगे 2-3 मिनिट लग सकते हैं से बढ़िया skip करके अगला देख लेते हैं सवाल एक्स पता है य पता है एक्स की पावर 4 प्लस य की पावर 4 माइनस 2 टाइमस x स्क्वार y स्क्वार देखो सब बिलकुल ट्राय करना है 100% ट्राय करना है अंदर तो एक सिंपल सा पाटन दिख रहा है यहां पर यह लिखा a-b का होल स्क्वार ध्यान से देखो यह लिखा a-b का स्क्वार यह सवाल easy है और यह अपने आप पे fresh टाइप है अंसर आ है 4 यह लिखा x स्क्वार minus y square अब बहुत बच्चे क्या गलती करते है देखो गर option में यहां पर 1 होता न तब मज़ा आता 1 होता तो मज़ा आता क्योंकि जब x plus y करोगे तो तो आप क्या करते हो 1 upon a plus a minus 1 upon a करते होगे इससे यह कटा यह आगया 2 a इसी type से जब दूसरा निकालते हो तो बहुत बच्चे 1 upon 2 a कर देते हैं वो पता नहीं क्यों करते हैं answer क्या होगा 2 upon a a से एक अठा answer आ गया 4 सभी लोग बताव भी समझा है c would be the correct answer c बिल्कुल सही answer है और मैं एक चीज आप सभी को बता दूँ इस बात को मेरे बिल्कुल ध्यान से सुनना कि जो तयारी है न वो एक दिन में नहीं होती तयारी के लिए आपको इस हिसाब से जैसे मैंने आपको एक घंटा यहां पढ़ाया है और मैं आगे भी पढ़ा रहा हूँ इस हिसाब से आपको रोश तयारी करनी है और कहां तयारी करनी, कैसे तयारी करनी, सब चीज़े ध्यान से सुनो, पहली बात तो PDF का परेशानी नहीं लेनी, टेलिग्राम ग्रूप पे जाना है, हमारे टेलिग्राम चानल जो प्रतियोगीता मंत्रा है, वहाँ पर जाके सारी PDF, यह जितने सवाल है, मेरा सजेशन सुनो, यह सभी सवाल खुद भी ट्राय करने है, और क्लिरली सुनो एक और बात तयारी, अभी से अपनी जान लगा दो तयारी में, और फोकस करो अपनी तयारी पे, कुछ भी हो जाए, सिलेक्शन लेना ही लेना है, बात आ रही है सभी को समझ, मुझे बताओ, अनक आड़मी प्लस किसी भी कैटिगरी में आप तयारी कर रहे हैं, आपको maximum discount मिल जाएगा, मान लेते हैं, आप SSC कैटिगरी में code लगाते हैं, तो बहुत बच्चों confusion होता है, क्या सर्फ आपके batches मिलेंगे, answer is no, आपको एक single plan से सारे educators के सारे batches मिल जाते हैं, उसमें 100 प्लस educators, 50 प्लस batches, सब कुछ इसके अंदर cover होता है, जितने भी आपके नए batches आने वाले हैं, जितने भी पुराने batches हैं, और जितने भी recorded batches है, सब कुछ इसके अंदर cover है, और ऐसा नहीं है, सिर्फ डिली पुलिस cover होगा, SSC category के सभी exams, चाहिए वो CGL हो, चाहिए उसमें tier 1 हो, tier 2 हो, tier 3 हो, चाहि batches सारे exams पूरे के पूरे cover होते हैं, और दो साल का plan आपको पढ़ता है, 5832 का, एक साल का plan आपको पढ़ता है, 4860 का, अगर आप discount code लगाते है, PMYT without space, और आपको यह बाद ध्यान रखने हैं, इसके साथ अपने credits भी आप लगा सकते हो, जिससे कि आपको maximum discount मिल जाएगा.